येस वेरी वेलकम तो अल अफ यू दिस ये विजय साड़ा फ्रॉम वी स्मार्ट अकाडमी पुने मैं आ चुका हूँ जैसा कि हमने वादा किया था कि हम आपके लिए लेके आएंगे मैराथॉन आपको इसको पूरा देखना है जैसा कि मैंने आपको इसके पहले वीडियो में भी बताया था ये मैराथॉन आप तब देखेंगे जब आपने एक बार एक बार अटलीस्ट डीटी पढ़ लिया हो रही चाहिए आप सीए कर रहे हैं सीएस कर रहे हैं डजन्माटर आप ओल्ड सीलेबस के अंदर में रामरें डजन्माटर तक में कुछ बातें यहाँ पर फटा फट क्लैरिफाय कर देता हूँ पहली बात आप ओल्ड स्सेय अंदर में है या निज भीडियों से लिWith के लिए देखेंट सर्व सर आप इसे जुलाई 20 के लिए भी एक तर आदिखेंटे है क्या इसे CA वाले कवर कर रहा है, yes, CS वाले कवर कर रहा है, yes, CMA वाले कवर कर रहा है, yes, हला कि मैं आपको बता दू, इस Marathon के अलावा, CS और CMA में कुछ separate topic है, जैसे assessment and other thing, उसके लिए मैं एक और separate video अपलोड कर दूँगा, जो CA के अंदर में नहीं है, हाला कि आपको अच्छे से देख पाएंगे, जो common topics है, उसका है कि common video मैं आपके सामने लेकर के आगया हूँ, ठीक है sir, sir, क्या ये Marathon देखते वक्त मुझे कुछ रखना होगा, आपने पास कोई book रखनी होगी, जिससे मुझे बहुत अच्छे से असानी हो जाई, अगर आप possible है, तो fast track रख ले मेरा, जो मैंने fast track issue किया है, वो fast track आप रख ले, अगर आपके बास ये fast track नहीं है, इसके अलावा आपके पास charts है, तो charts से भी आप ये कर सकते हैं, कोई भी regular book चलेगी, आप अगर regular book है, आपके पास regular book भी चलेगी, कोई problem नहीं है, मेरी नहीं है, किसी और teacher की है, तो बिल्कुल ले लीजे, क्योंकि almost हर teacher ने similar sections cover किये होंगे, तो आप बिल्कुल regular book भी ले सकते हैं, और कुछ मेरे भाई तिरको नहीं मिल रहा है, तो तिरको भी डरने की ज़रत नहीं, तो अगर module भी ले करके इस चीज को पढ़ेगा, तो बिल्कुल बहुत अच्छे से तेरे चीज हो जाएगी, ठीक है, अच्छा जी सर, सर, इसके अंदर में कौन से amendments cover है, इस amendments को देखने से पहले मैं आपको कुछ बता दू, सर, जो Finance Act 2020 आया, क्या ये मुझे पढ़ना है for July 20 और November 20 attempt, answer is no, आपको Finance Act 20 बिल्कुल नहीं पढ़ना, इसके तरफ बिल्कुल धान नहीं देना, इसमें जो प्रोविजन लिखिये, उसके तरफ बिल्कुल धान नहीं देना, आपको जो पढ़ना है, वो पढ़ना है, Finance Act 2019, Act 1 and Act 2, राइट, सो जो Finance Act 19, Act 1 और Act 2 आया था, आपको ये पढ़ना है, और ये marathon ये दोनों चीजे cover कर रहा है, सर, क्या ये marathon के अंदर में amendment cover है, जैसे कि मैंने कहा, Finance Act 2019 में cover कर रहा हूँ, 1, 2, including the amendment circular and notification जितने हैं, आप लोगों के, वो सारे मैं इसके अंदर में cover कर रहा हूँ, so everything is covered, इवन दो अगर किसी को separately amendment देखना है, तो मैंने amendment video separately record करके डालावा है, आप वो देख सकते हैं, but आप ये cover करेंगे, इसके अंदर में सब कुछ cover हो जाएगा, maximum, sir, we all know, CS और CMA के अंदर में था, CA के अंदर में इस साल एक topic add हुआ है, उस topic का नाम है AMT, तो क्या AMT भी हम इसमें cover कर रहा हैं, answer is yes, हम इसमें alternate minimum tax, जो नया topic आया है, हम वो भी इसके अंदर में cover कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल टेंचन लेने की ज़ुरत नी है, ये marathon आपको complete topics cover कर देगा, including मैं इस marathon के अंदर में ये भी वताऊँगा, कि total income के problems को किस तरीके से solve करना है, प्लस हमें किस तरीके से वेपर को view लेना है, अच्छा जी सर, सर मुझे एक और बात बताईए, क्या इसके अंदर में problems covered है या नहीं है, see practically speaking, अगर आपको problems भी चाहिए, तो आपको मेरा fast track देखना चाहिए, जो website के ओपर available है, लेकिन ये जो marathon है, इसके अंदर में हमसे provision cover करने की देखते हैं, और ये marathon आपको essentially कब देखना चाहिए, जब आपका duty complete हो चुका हो, या exam से एक दिन पहले भी आप देखेंगे, तो फटा-फट इसके अंदर से सारी provision recall हो जाएगी, right, so essentially आपने exam से एक दिन पहले, इसके पटा-फट देख लेना चाहिए, और आपका सारा चीजे cover हो जाएगी, इस बात की मैं guarantee देता हूँ, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, अगर आपने इससे पहले मुझे कभी नहीं देखा है, सिफ सुना होगा मेरे बारे में, तो भी बिन्दास इस marathon को देख लो, मैं आपको guarantee देता हूँ, आपको भी smart का assurance मिलेगा, और knowledge के मामले में आपको वह problem नहीं होगा, येस, अच्छा जी, हलागे आपको question answer solve करना है, तो questionnaire मेरे available है, जिसके अंदर में questions है, MCQ book available है, वो आप देख लीजे, साथ-साथ में जब मैं marathon में पढ़ाता रहूँगा, तो मैं आपको बताते जाऊँगा, कि कहां कहां पे आपको ये point MCQ में आ सकता है, या नहीं आ सकता है, ठीक है, अच्छा जी sir, सर मुझे आप बताएंगे कि sir, कितने topic इसके अंदर में cover हो रहे हैं, जितने आपके CA inter में दिये हैं, CS में दिये, CMA में दिये हैं, sir, क्या कोई topic मैंने skip कर लेना, इस बात को बहुत जादा ध्यान से सुनना, क्या कोई topic मैंने skip कर देना, answer is no, let's say, कई बच्चे होते हैं, मुझे salary आता है, कई बच्चे होते हैं, सब मुझे house property आता है, कई बच्चे होते हैं, मुझे agriculture income आता है, आपको सब कुछ आता है, आपको इस चीज की जरुवती नहीं है, मैं बहुत अच्छी से believe करता हूँ, पर जिनोंने मेर से पढ़ा है, जब इस marathon को देख रहे होंगे, तो बागे सब चीजे बाजू कर लो, आप, मैं और आपका book तीनों चीजे होंगी, इस marathon के दोरान आपको पूरे provision recall करवा के दे दूँगा, ये guarantee मेरी, आपने अगर मेरे बारे में सुना होगा, तो आपने ये चीज़ जरूर सुना होगा, कि extra time गएठे चलेगा, पर हम लोग पूरा का पूरा complete करेंगे, अच्छा जी sir, मुझे पूरी उम्मीद है, कि आप ये marathon को बहुत अच्छे से enjoy करेंगे, साथ साथ में, हम बीच बीच में break लेंगे, उस टाइम पर आप जाईए, थोड़ा से enjoy कर लीजेगा, आप लोग बे ब्रेक के अंदर में, बट आपको accordingly marathon पूरा कपूरा complete करना है, कि बच्चे मुझे से message करके पूछेंगे, कि सारी कितने देर का है, मैं नहीं बता सकता कितने देर का है, क्योंकि मैं बहुत अच्छे जानता हूँ, knowledge is important, time ठीक है, हम थोड़ा कम यह जादा कर सकते है, right, so focus कीजेगा, provisions के उपर बहुत जादा मजा लीजेगा, और मैं आपको guarantee देता हूँ, इसलिए मैं request नहीं करूँगा, मैं आपको guarantee देता हूँ, कि marathon में आपको इतना जादा मजा आएगा, कि आप खुद इसे like और share जरूर करेंगे, इसे हर बच्चे तक पहुचाना है, COVID-19 में हम सब की यह जिम्मेदारी है, मैं घर बैठके आपके लिए महनत कर रहा हूँ, आपको भी मेरे लिए थोड़ी से महनत करनी होगी, तो मुझे पता है यह चीज हो जाएगी, इसके लिए मैं इसके लिए आप से separate request नहीं करूँगा, so let us start with the marathon, yes welcome marathon के इस पहले topic के अंदर में, आप सभी लोगों का स्वागत है, पहले topic जो हम लोग ले रहे हैं, जैसे कि आपने नाम से जैस देख लिया होगा, return of income, आपके पास अगर मेरी fast track book होगी, तो fast track book ले लिजे, chart होगा तो chart ले लिजे, regular book होगी, तो regular book ले लिजे, आपके जो भी teacher होगे, उसका मेरा होगा तो मेरा ले लिजे, या फिर आप लोग module भी ले सकते हैं, return of income, अगर आपके पास अगर मेरे fast track book है, तो आप देख सकते है, return of income में, आपने book के उपर बड़ी मैनत की है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, return of income के अंदर आप देखेंगे, तो आपको सारे sections यहां पर arrange करेंवे दिख रहे हैं, साथ साथ मैं आपको important notification, amendment and circular भी यहां पर डालावा है, और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, आप एक बात अपनी सोच के रखेगा, मैं firmly believe करता हूँ, पढ़ो तो हद कर दो, वरना program रद कर दो, तो आज हम जब यह marathon शुरू करेंगे, तो हम लोग इस द्रिड निश्चे के साथ करेंगे, कि हम लोग हर sections के साथ हद कर देंगे, मजे के साथ पढ़ेंगे, थोड़ी जग़ा पे मैं आपको कहीं-कहीं पे उस section में मजा आने के लिए story सुनाने वाला हूँ, आपने बहुत ध्यान से देख लेना है, request है बच्चों से, मैं तो time stamp लगाऊंगा ही लगाऊंगा, अगर possible है मैं time stamp नहीं लगा पाया time पे, तो आप लोगोंने time stamp लगा लेना है, ठीक है, 100% focus, topic के उपर आते हैं, सबसे पहले return of income, यह topic सबसे पहले मैंने इसके लिए उठाया, क्यूंकि मैं जानता हूँ, मेरे सारे नलायक बच्चे, पांच head के उपर focus करेंगे, deduction के उपर focus करेंगे, TDS के उपर focus करेंगे, और इस topic को भूल जाएंगे, जबकि अगर आप statistics उठा करके देखें, तो institute, चाहे वो CACS या CMA institute हो, यह continuously इन topic के उपर question पूछे जा रहा है, and hence, amendment भी है, तो हमें इन topic के उपर focus करना है, बहुत ज़्यादा time ने लगेगा, max to max, 45 minutes to 50 minutes के अंदर में, इस topic आप complete कर लेंगे, आपको क्या करना है इस marathon के बाद, अब जब एक बार हमने provisions पढ़ ली है, आपकी जिम्मेदारी है, module के question या आपके teacher ने जो भी दिया होगा, वो questions उठा करके आप तुरंत फटा-फट देख लेंगे, चीक है मालिक, चलो आजाओ, so motivation के लिए एक और बात बता दू, जब भी आप कोई time pass कर रहे होंगे, अपने आप से ज़रूर पूचेएगा, time will pass, will you, let's start, return भरने के लिए आज के तारीक में क्या चीज़ी है, सबसे पहली बात return भरा का जाता है, income tax india.gov.in e-filing portal के उपर, तो e-filing के website भी है, आप उस पे जा सकते हो, या income tax india से जा सकते हो, e-filing करने के लिए, return जो आज भरा जाता है, उसके अंदर में क्या चीज़ी होती है, 2019 से एक ऐसी चीज़ी है, जहाँ पर pre-filing आया है, pre-filing का मतलब क्या है, the moment हम किसी भी client के लिए login करेंगे, वहाँ पर automatically उसके return की details दी भी है, वह सारी चीज़े चेक करके automatically fill भी कर सकता है, या फिर वह किसी CA से अपना return भरवा सकता है, ठीक है, return भरने के लिए दो major prerequisite है, कौन से दो prerequisite है, पहला आपके पास pan number होना चीए, इस साल से एक और amendment आया है, कि आपके पास अगर pan नहीं है, तो interchangeably आप अधार भी यूज़ कर सकते हैं, आईए start करते हैं, दोनों के लिए यहाँ पर section दिये हैं, और दोनों के अंदर में specific amendment है, उसके उपर focus करेंगे, सबसे पहले आते ही आपको आना है section 139A के अंदर में, जिसमें हुआ है amendment, लाल कलर आपको दिखा देगा कि क्या amendment हुआ है, 5E, 6A, 6B, यह तीन amendment वाले part आए वे हैं, तो ज़रा ध्यान से सुनियेगा, साथ-साथ में यहाँ पर notification number 82 2018 भी आया है, जो आपको बताएगा कि किस तरीके से यह amendment को effect देना है, पर्मेनेंट अकाउंट number, pan number जिसे हम कहते है, थेरी में यह पुराने जमाने में बहुत पुराने जमाना मतलब old syllabus, तो जहां जहां पर मेरे word जाएंगे, थोड़ा सा दिमाग लगा लेना, पुराने जमाना that is old syllabus के अंदर में थेरी गाई बहुत famous question हुआ था pan number, pan number, पहली बात, important है क्या, answer is yes, 139A, जो important की list होगी, मैं यहाँ पे इस section की list लगा दूँगा, मतलब यह आपको इस topic में exam में, by default में exam से पहले पढ़के जाना है, पढ़के जाना है, मतलब जाना है, बस इसमें कोई बात नहीं होगी, आंदी आए, तूफा आए, यांबर फढ़के जाना है, pan number किसको लेना था, पिछले साल 2017 तक, 2017-2018 तक, इसके अंदर में सिर्फ और सिर्फ तीन से चार लोग कवर थे, जिसको mandatorily pan लेना था, फिर ऐसा क्या हुआ, फिर इसका scope बढ़ाया गया, इसका scope बढ़ाने के पिछे का logic क्या था, 2017, अरुन जेटली साब, vision था, finance minister का, कि boss, आधार जो था, वो more than 100 करोड लोगों के पास था, लेकिन pan जो था, ये सिर्फ और सिर्फ more than 30 करोड लोगों के पास ही था, at that time, right, यहने आधार के मुकाबले pan, बहुत कम लोगों के पास था, अगर वैसे भी देखा जाए, तो overall 6-8% ही भारत का full population है, जो tax पे करता है, और इसी vision के साथ उनने क्या किया था, कि pan की requirements को बढ़ा दिया था, कुछ लोगों के लिए, और ये कैसे किया था, इस section में amendment करके, over the period of time, देखा गया कि amendment के बाद भी जितने pan आने चीए तो उतने pan नहीं आये, और लोग pan ले ही नहीं रहते, लोगों के पास आधार था, लेकिन pan नहीं था, निर्मला सीता रमण जी आई, निर्मला सीता रमण जी ने इस provision को change कर दिया, कहा कि जिन जिन के पास आधार है, अब कोई बात नहीं, पहले आप pan देते थे, तो ही return भरते थे, अब आप आधार देंगे, तो भी return भर पाएंगे, तो जहां जहां पे भी provisions के अंदर में pan लिखा था, उसमें oblique करके आधार नंबर भी डाल दिया गया, और साथ में income tax में एक और section अड़ किया गया, 139AAA से आधार, जिसके अंदर में provisions लाई गई, कि आपको आधार देना अब अनिवारिया हो गया, pan और आधार को link करना mandatory हो गया, इसके वाद एक और trump card खेला गया, trump card खेला गया, क्या खेला गया, कि बॉस जितने लोगों के पास आधार है, लोग खुद होके pan apply करने की fees लगती थी, अब इन्होंने चाल करा, उल्टे तरीके से game खेला, उन्होंने कहा, अगर आपके पास आधार है, हम आपको instant pan provide कर देंगे, और इसी के लिए अभी अभी, मैंने विडियो भी डाला है YouTube पर, वो देख लीजेगा, कि हम आपको अभी instant pan दे देंगे, without any fees, मतलब अगर आप आधार डाल देते हैं, हम आपको straight away pan provide कर देंगे, without any fees, आपको straight away क्याद कर दिया जाएगा, pan allot कर दिया जाएगा, अगर आपके नाम पे pan नहीं है तो, so एक बहुत बड़ा master stroke, master stroke ऐसा, कि आपको straight away pan दे दिया जाएगा, by default के अंबर में, अब income assess जादा लोगों की होगी, और बहुत सारे लोग income tax bracket में आएगे, सरकार का, सरकार का जो overall objective है, वो clear है, maximum लोगों से tax collection, जो सच में taxability में आते हैं, पर tax नहीं देते, आईए चेक करते हैं, किसको pan देना जरूरी है, पहला, every person who is liable to pay the tax, हर वो व्यक्ति जिसको tax pay करने की liability है, इसको आपको pan देना mandatory है, so let's say, if a person who has a taxable income, exceeding 250, or 3, or 5, उसको आपको pan लेना mandatory है, is liable to pay tax, second, person carrying on PGPP, having a sales turnover, exceeding 5 lakh, अगर वो व्यक्ति बिजनस कर रहा है, और उसका sales turnover, या gross receipt, 5 lakh रुपे से उपर जा रहा है, तो उसको pan लेना, उस business के लिए mandatory है, third category of person, जो पहली भी था, every person required to furnish return, under 139.4 A, what is 139.4 A, 139.4 A के अंदर में, हर charitable trust को क्या करना जरूरी है, जो charitable trust है, as well as religious trust है, जो section 11, या section 12 के benefit क्लेम कर रहे हैं, उन्हें return बरना जरूरी है, मतलब, जो charitable trust वाले people है, इनको mandatory है return बरना, तो अब तक हमने देखा, तीन लोगों को return था, पहला हर्ववेक्टी जिसको tax भरना है, दूसरा हर्ववेक्टी जिसका sales टर्ण वर 5 लाक रुपए से उपर है, तीसरा हर्ववेक्टी जो charitable trust है, religious trust के अंदर आ रहा है, उसे देना जरूरी था, 2017 के बाद इसके अंदर में और दो changes लाए गए, पहला every person, every person, जिसका financial transaction, वर्ड क्या लिख दिया देखिये साब, financial transaction 2,500,000 के उपर है, उसको क्या करना है, पैन लेना है, मतलब अब आपकी income गया, तेल लेने के लिए, अगर आपके financial transaction, 250,000 के उपर है, तो आपको क्या लेना है, पैन लेना mandatory है, सो एक और चीज़ अमेंड की गई, being a resident other than individual, individual को छोड के, being a resident other than individual, which enters the financial transaction, in aggregate, साल भर में, in aggregate, exceeding 2.5,000,00 or more in a financial year, सो अगर, let's say, कोई AOP है, इसके financial transaction है, तीन लाक रुपे के, और income है, income है, let's say, 70,000 रुपीज की, क्या इने return of income बरना है answer is yes sorry क्या इने plan लेना है answer is yes return की बात 139 में करेंगे then point number five बहुत जबरदस्त amendment क्योंकि मैं practice में हूँ मैं इसका practicality समझ सकता हूँ मैं आपको समझाता हूँ क्या sir होता क्या था अगर आपको किसी भी company का director बनना है आपको दिन नंबर लिना ज़रूरी है company law में दर्शन सर ने आपको ज़रूर पढ़ाया होगा right अगर आपको किसी का trustee बनना है तो आप उस trust के लिए trustee बनना चाहते है तो अगेन आपको क्या करना पड़ता था CIT that is Commissioner of Income Tax के पास जाकर के अपने KYC details देने होते थे अब एक डिरेक्टर का example लेते होता क्या था एक परसन है जिसको डिरेक्टर बनना है वो जाता था दिन लेने के लिए right अब जब ये दिन लेने जाता था दिन लेते वक्ट जब फॉर्म भरते थे तो वहाँ पर मंगते उसका पैन नंबर वो आदमी बोलता था मुझे पैन लेने की जौरती नहीं है income tax में कहीं नहीं लिखा कि मुझे पैन लेना है specifically further मेरी income basic exemption से लिमिट से नीचे है मैं तो पैन लूंगा नहीं आप जबरदस्ती कर रहा है आपको मेरे को दिन देना चाहिए अब यहाँ पे company law और income tax के बीच में proper communication नहीं था that is income tax के अंदर में directors के लिए pan number requirement ही नहीं थी plus वहाँ वो लोग दिन के time पे pan require कर देते थे ऐसे cases में income tax में amendment किया गया और कहा गया अगर आपको specific positions ले रहे हैं किसी specific entities के अंदर में तो आपको pan लेना mandatory है अब आपकी income हो financial transaction हो नहीं हो इससे कोई लेन देनने क्या लाया गया person who is a managing director director trustee founder करता CEO या principal officer आप इन में से कोई भी position ले रहे हूं MD director trustee founder करता CEO principal officer आपको क्या लेना है pan लेना है game over इसके अलावा finance act 2019 से यहां पे एक और amendment किया गया और any other person so prescribed who entered into a specified transaction इसके अलावा central government ने खुद के पास एक power रख दिया कि हम इसके आगे कभी भी notification के तुरू बता सकते हैं और किस को क्या लेना है pan लेना है तो पड़ पड़ रिकॉल करते हैं पहला हर व्यक्ति जिसको tax pay करना है उसको पैन लेना है दूसरा जिसकी sales पांच लाग से उपर है उसको पैन लेना है तीसरा जो charitable religious trustee इसे पैन लेना है चौता जिसके financial transaction अधर देन इंडिविजवल 250,000 से उपर जा रहे है उसको पैन लेना है पांच हुआ अगर trustee, director, md, ceo, principal officer बन रहे है या आप notified person के अंदर है तो आपको क्या करना है pan लेना है ठीक है सर अच्छा जी pan लेना था ये तो ठीक था लेकिन कई लोगों के पास in sum में भी वो आनी रहे थे pan का requirement ही नहीं आ रहा लेकिन ये सरकार को tax नहीं देना चाहते सरकार नहीं भूल दिया कोई problem नहीं आपके पास pan नहीं है बिल्कुल चलेगा एक percent गा भी problem नहीं तुम क्या करो pan के जगा आधार दे दो interchangeability of pan and आधार कर दिया right अच्छा जी so एक और इसके अंदर में provision add की गई 5E insert किया गया और ये provision लाई गई मेरे साथ ज्यान से पढ़िएगा notwithstanding anything contained in the act every person who is required to furnish or intimate or coat his pan जहां जहां पे भी उसे अपना आधार intimate करना है फरनिश करना है या coat करना है and has not been allotted a pan उसको अब तक pan मिला नहीं है क्योंकि उसने apply किया वा है अब तक अलोट नहीं हुआ and has not been allotted a pan but possess आधार उसको क pan अभी नहीं है पर आधार है, has not been allotted a pan but possesses आधार, may furnish आधार number in lieu of pan, आप क्या कर सकते हैं, आधार number ले सकते हैं in lieu of pan and shall be allotted and shall be allotted a pan in such manner as may be prescribed और यही वो point है जो मैं आपके साथ कह रहा था, सिर्फ इतना ही नहीं कि आप आधार दे देंगे, अगर आपके पास आधार अब pan नहीं है, हम आपको हमारे तरफ से allot कर देंगे that to free of cost, move, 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 free of custom आपको provide कर देंगे, कोई problem नहीं है, दूसरा, has been allotted a pan, उसको pan मिल चुका है, has been allotted a pan and has intimated his आधार number, may furnish or intimate or quote his आधार number in lieu of pan, मान वीजे उसके पास pan भी है, आधार भी है, अब तक इसने यह लिंक नहीं कर आधा है, इसी amendment से एक और practical change आया, जितने भी ITRs थे, वहाँ पे पहले सिफ pan का column होता था, उसी के नीचे आधार का column भी आचुका है, यह आप जब articleship में जाएंगे, या CA final में आएंगे तो मैं आपको और भी बहतर तरीके से बताऊंगा, CA final में हम इसको और बहतर तरीके से enter करता है कोये transaction के अंदर में, तो जो person के साथ वो enter कर रहा है, सामने वाले को require कर दिया, कि आप इसके क्या obtain करेंगे, pan obtain करेंगे, या आधार नमबर अच्छी, साथ इसाथ, देने वाले को भी mandate कर दिया, लенे वाले को भी क्या कर दिया, mandate कर दिया, कि आपको ऑके से pan number लेना ह साथ साथ में income tax एक और planning के अंदर में है अब होता क्या था कई बार सामने वाले से pan मांगते थे क्यों मांगते थे मैं आपको बताओं अगर मैं payment करने वाला हूं मैं TDS deduct करना वाला हूं तो सामने वाला क्या करता था pan number provide करता था लेकिन ये plan number कई बार वो गलत provide कर देता था और सरकान ने एक और plan मना है सरकान ने कहा कि boss अब हम क्या करेंगे जो payment दे रहा है और जो payment ले रहा है लेने वाले के भी जिम्मधारी है कि इस आधार को authenticate करे अथेंटिकेट करने का मतलब क्या जैसी वो transaction डालेगा उसका pan number डालेगा might be OTP जैसा आता है आज हमको और वैसे ह फाइदा क्या होगा अब जो आदमी बचके निकल जाता था transaction शो नहीं करता था अब वो ऐसा नहीं कर पाएगा दो प्रोविशन और एड की गई चेक कीज़ेगा मेरे साथ 139A6A every person entering into such transaction as may be prescribed shall quote his pan और अधार number वो वो transaction जो वो prescribe करेंगे कौन prescribe करेगा मेरे भाई CBDT prescribe करेगा shall quote his अधार number किसके बारे में बात कर रहे है साब देने वाला जो भी दे रहा है transaction में enter कर रहा है right as the case may be in document pertaining to such transaction and also authenticate such pan और अधार in such manner as may be prescribed so मान लीचे मैं आपके साथ transaction कर रहा हूं तो जब मैं मेरे pan और अधार दूँगा मैं इसे authenticate करके दूँगा मतलब मैं या तो sign करके दूँगा या आपको OTP communicate करूँगा at the second time every person receiving any document हर वो परसन जो receive कर रहा है यह क्या हुआ लेने वाला हर वो परसन जो receive कर रहा है कोई भी document relating to such transaction shall ensure pan और अधार has been duly quoted in such document and also ensure that pan और अधार is so authenticated लेने वाला जब कोई transaction में कोई लेने वाला होगा वो भी check करेगा सामने वाले का pan और अधार उस लेक्ति से match कर रहा है या match नहीं कर रहा है तो तीन changes इसके अंदर के बड़े changes है पहला 5E जो कहता है आप pan के जगा अधार भी चलेगा at the same time 6a 6b लेने वाला भी अधार को authenticate करेगा और documents देने वाला भी documents देने वाला भी आधार को क्या करेगा authenticate करेगा यह हुए पहले changes अब आते आगे notification notification क्या कहता है मैं आपको बता देता हूँ notification 82 2018 कि इस बारे में बात करता है problem क्या था आपने section ला करके 139A ला करके यह तो कह दिया कि आधार लेना है pan लेना है या आधार pan interchangeably चलेगा पर pan कब तक लेना है इसकी कोई date ही नहीं थी अब होता क्या था जर समझेए मान लीजे मेरे financial transaction धाईलात रुपए से उपर जा रहे है ठीक है मुझे pan लेना mandate रही था मैं pan नहीं लेता था एओ मुझे क्या कर देता था penalty order send कर देता था कि आपने आधार नहीं लिया या आधार quote नहीं लेट से pan नहीं लिया और pan number quote नहीं किया pan आधार interchangeable है इसलिए मैं word ऐसे बोल रहा हूं अब पहले मैं ऐसे नहीं कहता था अब होता गया था यह assessi जाता था एओ के पास एओ को बोलता था sir एक मिनिट आप यह penalty order लगाई नहीं सकते आपके पास अधिकारी नहीं है एओ बोलता था क्यू भाई मैं तो लगा सकता हूं क्या problem में बिल्कुल लगा सकता हूं आपने यह तो कहा कि pan लेना है लेकिन कब तक लेना है उसकी तो कोई due date ही नहीं बताई तो आप penalty किस बारे में लगा रहे है आपने बोला लेना है लेंगे बिल्कुल लेंगे जरूर लेंगे वह होता है ना जैसे शादी करनी है करेंगे अभी कौन सी चल रही है तो मैं CA कर रहा हूं बिल्कुल उसी तरीके से अब income tax आप एक problem face कर रहा ही इसी लिए notification आया, notification number 82 2018 जो कहता था कि मेरे भाई आपको कब-कब PAN apply कर लेना है PAN किस-किस case में आता है जरह याद कीजेगा पहला अगर आपकी total income basic exemption limit से उपर जा रही है अगर आपकी total income basic exemption limit से उपर जा रही है आपको on or before 31st May of assessment year कब बिटा 31st May of assessment year let's say आपका previous year 1920 है तो 31st May 20 that is 31st May 20 तक आपको आपका PAN apply कर देना है अगर आपका business sales का turnover 5 लग से उपर जा रहा है by the end of financial year let's say financial year क्या है आप लोग का 1920 तो 1920 31st March 2020 is the last date आपको क्या करना है PAN number ले लेना है charitable trust और religious trust before the end of that financial year उनको क्या करना होगा अपना PAN लेना होगा जिसके financial transaction 2,50,000 से उपर जा रहे होंगे 31st May of the following financial year that is assessment year तक के उसको क्या करना है PAN लेना है जो specific position पर बैठने जा रहे है डिरेक्टर करता trustee etc उन्हें 31st May तक के ले लेना है याने कूल में लाकर मैं कह सकता हूँ जो businessman है और जो charitable trust है इससे before the end of previous year लेना है otherwise हर एक को 31st May तक के ले लेना है बहुत logical date दी गई है 31st में क्यूंकि June या तो September आपका क्या आता था return filing date आता था तो उससे पहले आपको PAN लेने के लिए बोल दिया गया है this was the first section जो कहता था आपको क्या provide करना है PAN साथ साथ में एक और जगव amendment आया 272B यहाँ पे क्या penalty थी मैं आपको समझा जेता हूँ आपको दू मिनिट में समझ में आ जाएगा अगर कोई भी वेक्ती अपना PAN जो है यह रॉंग कोट करता है यहां जहां पे PAN कोट करना था नहीं करता तो 10,000 रुपे तक की क्या थी penalty थी इस section में amendment आया यहां पे PAN को oblique करके आधार भी provide कर दिया गया है जिसका मतलब यह हो गया कि अब अगर आपने अपना PAN नंबर गलत कोट किया या आधार नंबर गलत कोट किया तो यह जो 10,000 रुपे की penalty है जो पहले से wrong PAN के अपलाए करती थी अब वो आधार के लिए भी as it is apply करने लग जाएगी हैंस 10,000 रुपीज के penalty अब PAN as well as आधार के लिए भी है पहला section यहां complete होता है जिसको आमने बहुत detail के अंदर में कर लिया return भरने के लिए पहला section था 139A बिल्कुल काम की चीज़े important मैं यहां पे अलग ही mark कर दे रहा हूँ आपकी जिम्मेदार यह important को ध्यान में रखना अगर आपको अब तक यह समझ में आ गया होगा या मेरी depth समझ में आ गया होगी तो मेरे भाई दोस्तों तक के share करना बिल्कुल मत बूलना दूसरा section है 139AA साब बास 139AA बिल्कुल काम का section है पिछले बार भी इस पे question थे इस बार भी इस पे question रहेंगे मैं important में डाल रहा हूँ 139AA section को याद रखना बहुत easy आ से आधार बोलो कैसे आ से आधार page number 15.5 जिसके पास notes है जल्दी से आ जाओ 15.5 139AA से आधार section के पहले history बताता हूँ आपको दो मिनट पर पट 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 चले जाएगा section section के पहले और यह बताना मैं इसलिए भी ज़रूरी समझता हूँ और मज़ा भी आता है बताने के लिए क्योंकि CA final में हम लोग आधार लाया गया एक विजन जो Congress ने चाली तो किया था लेकिन वो पूरा नहीं कर पाय थे मोधी सरकार आई उन्होंने हर चीज को आधार से लिंक करने का जोड़ा क्योंकि इसके अंदर में जो अपने पुराने अगर आपको पता होगा आपके घर पर राशन कार्ट हुआ देती है तो बहुत कम पैसा ही सिर्फ किसके पास पहुचाता है एक्चियर बेनिफिशरी के पास पहुचता है डैरेक बेनिफिट स्कीम के लिए आधार को लाया गया आधार लिंक बैंक अकाउंट किये गया और लोगों को डैरेक बेनिफिट प्रोवाइड किया गया बहु को आपका आधार लिंक करना है लोगों ने कुछ लोगों ने सवाल उठाया लोगों ने कहा कि भीया अगर हम अपने हर चीज के साथ आधार जोड़ देंगे तो यार इसमें तो हमारी personal information चले जाएगी और ये बहुत हानी का रगे हो सकता है कोई hack कर ले हो सकता है कोई other misuse कर ले इस information का तो ये गलत है आप जोड़ना चाते हैं आप bank account के साथ जोड़िये और personal number, sim card इन सब के साथ जोड़ने की ज़ुरत नहीं है Supreme Court में ये मामला चलते गया at the same time finance department ने सोचा कि boss ये बहुत अच्छा time है जब तक Supreme Court judgment देगा तब तक के finance act में change कर लिया जाए finance act में तुरण change किया गया, एक section insert किया गया 139 AA जिसने कहा अगर आपको अब return भरना है या pan obtain करना है, return भरना है या pan obtain करना है return भरना है या pan obtain करना है, आपको आधार नंबर जरूरी है game over, मतलब हर वो वेक्ति जिसको return भरना है उसने आधार लेना ही होगा July 2017 की वो दिन, July 2017 का वो time था जब ये section को ला लिया गया और बोल दिया इसके आगे pan नंबर लेना है या return भरना है, आपको आधार जरूरी हो गया 2018 आते आते, एक Supreme Court का judgment आता है जो कहता है कि Boss आधार को बाकी चीजों के लिए और निश्चित काल के लिए पोस्पॉंड किया जाता है लेकिन income tax purpose के लिए ये valid माना जाएगा मतलब ये हुआ कि Supreme Court ने कह दिया बाकी कहीं जगह पे आपको आधार की Mandation है या नहीं है पर Finance Act, Income Tax Act के अंदर में आपको इसकी Mandation है और इस section को मनजूरी मिल गई जिसके तहट ये section बन गया mandatory, अब इसके कुछ technical points, problems थे technical problems क्या थे, discuss कर लेते हैं पहला, non-resident को section 9 के इसाप से income या taxable होनी चाहिए, इंडिया में जो income deemed to accrual rise in India हुई होगी मैंने आपको पहले बुला है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये सारे sections पताऊंगे, तभी आप marathon में है सर, income deemed to accrual rise in India होगी अब इसको मान लीजे, return filing की liability भी आ जाती है tax pay करने की liability भी आ जाती है, tax pay करना है मतलब return बरना है, return बरना है मतलब उसके पास आधार चीए सवाल उठाया लोगों ने, कि भाई साब, आधार तो residency proof है non-residency के लिए अब क्या करोगे, आपने तो section में लिख दिया भाई साब की जब तक के आधार नहीं होगा, return नहीं होगा, इसका मतलब non-resident को return नहीं बरना है, ऐसा ही ना, finance minister बरना है, इस बारे में तो अपनने सोचा ही नहीं था, दूसरा सवाल उठाया गया, मान लीजे, वो व्यक्ति जो जम्मू कश्मीर में है, आसाम में है, मेगालिया में है, यहाँ पर अपने अलग issues थे, जम्मू कश्मीर वी ओल नो, जब तक आर्टिकल 370 वाले issues तो थे ही नहीं, आर्टिकल 370 रिमूब नहीं हुआ था, उसके अपने अलग issues चल रहे थे, आस कुल नहीं करेंगे, क्योंकि आपने तो कह दिया, कि रिटर्न तभी भरना है, जब आधार होगा, हमारे पास तो आधार ही नहीं है, या आधार की applicability नहीं है, जबकि income tax extend to whole of India, including जम्मू कश्मीर, from the starting, आर्टिकल 370 का इससे कोई लिन दिन नहीं, from the starting only, so the point was, यह क्या है, तीसरा, 80 प्लस पर्सन, 80 प्लस पर्सन का taxability तो income tax नहीं दिया था, कि अगर इनकी income 5 लाग रुपे से उपर जा रही होगी, तो इन्हें रिटर्न भना mandatory है, इन्हें taxability आएगी, सवाल एक, 80 के उपर वाले पर्सन को तो खुद आधार एक ने exempt कर रखा है, अब इनके लि ऐसे होंगे, जिनके लिए आधार क्या नहीं है, mandatory नहीं है, अब एक और point, कुछ और point जिसके उपर discussion जरूरी है, पहला, क्या आधार और PAN को link करना जरूरी था, येस, आधार PAN जब तक कि interchangeability नहीं आई थी, जो भी हमने पढ़ा PAN के provision में, तब तक कि आधार और PAN को link करना था, जरूरी है, लेकिन अब इसके जरूरत कम ही पढ़ने वाली है, हाला कि मैं बता दू, हर CA के offices में अब तक के link हो चुके है, जितने भी tax payers थे उनके लिए, right, so, इसकी last date दी गए थी, September 2019, जो बढ़ा के कर दी 20, और COVID-19 situation के अंदर में, वो बढ़ा करके, June में लेकर के आ आ चुके है, वो लोगा अल्रेडी, right, so, ये date के उपर ध्यान मत देना, कि जो circular के तहरे date आई है, last date क्या है, बस हां, link करना, इतना ध्यान देना, इस section में दो जगा आपको ध्यान देना है, पहला, आधार के applicability किस पे है, दूसरा, किस, किस व्यक्ति को आधार code करने की ज़ आधार करने भाई, every person shell quote आधार, at the time of filing return of income, and making a PAN application, किन दो टाइम में भाई, दो टाइम, एक जब रिटर्न भरना है, तब, जब दूसरा PAN apply करना है, तब आपको क्या करना है, mandatory आधार code करना है, if आधार is not available, enrollment ID, provide कर दो, मानलो, आपके पास आधार नहीं है, जब आप enrollment ID होता है, वो enrollment ID डालो, if आधार is not quoted, PAN shall deem to be invalid, यहाँ हुआ amendment, ज्यान दे सुनना, यहाँ हुआ amendment, amendment कहता है, ज्यान दे सुनिएगा, lawmaker ने जब law लिखा, तो law लिखते वक्त लिख दिया, अगर आपने आधार code नहीं किया, या आधार को link नहीं किया, तो हम आपके PAN को क् declare कर देंगे, अब यह word invalid थोड़ा सा गलत था, कि मान लीजे अगर वो बाद में condone करवा देता है अपनी इस गलती को higher authorities के पास जा करके, या बाद में वो क्या कर देता है, let's say, बाद में वो आधार apply करता है, और आधार apply करके उसको link करवा देता है, सवाल यह उठ रहा था, अगर आपने उसका pan ही invalid कर दिया, तो जो word था permanent account number, वो तो खतम ही हो गया, क्योंकि आपने उसे जब invalid declare कर दिया, तो उसका तो existence ही खतम हो गया, इस बात को समझा गया, और income tax ने एक change किया, इस invalid word को cut करके inoperative word डाल दिया, मैं जानता हूँ कई बच्चे हैं, जिन्होंने पहले ही पड़ा है, और fast track class उनने अभी तक ली नहीं है, मैं आपको बता दूँ यह जो changes है, ऐसे, यह मैंने fast track के अंदर में करवाए थे, यह मैंने fast track के अंदर में करवाए थे, तो अगर आप उन लोगों में हैं, जिन्हों मैं PGPP में जम करता हूँ, डारेक में capital gain पर जम करता हूँ, यह गलती मत कर देना है यहाँ, यहाँ बिल्कूल में साथ ठीके रहना है आपको, तो पहला 2017 के बाद आपको pan और return के time पर आधार रखना है, ज़रूर यह आधार नहीं है, enrollment ID कोट कर दो, और अगर अब आपने pan न नहीं कोट करना है, चार लोग जिनको आधार नहीं कोट करना है, काम की चीज बिटा, लाला काम की चीज, चार लोग जिनको आधार कोट नहीं करना है, individual residing in Assam, Jammu Kashmir, Meghalia, सर, Assam में, Jammu Kashmir और Meghalia में, जो लोग रह रहे हैं, इन्हें आधार कोट करने की ज़रूरत नहीं, ये लोग return without आधार भी दे सकते हैं, इसलिए pan-ाधार interchangeability काम आ सकती है, दूसरा non-resident person, जो person खुद ही non-resident है, या citizen है ही नहीं इंडिया का, इसे आधार की कोई ज़रूरत नहीं, return भरा जा सकता है, without providing आधार, या individual जिसकी उम्र 80 and above होगी, उसको आधार देने की ज़रूरत नह ही है, quoting आधार mandatory on ROI filed, intimation of order to the prescribed authority before September, as of now ये हो चुका है, 30 June, but आपको ये सब याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप बिलकुल शान्ती से यही date को याद रखेंगे, 39 2019, हाला कि आप पूचने वाला है, न MCQ में, न अधर्वाइस बस याद रख लेना, so return भरने से पहले, दो आपके पास आधार होना चाहिए, आधार नहीं है, तो आपके पास क्या होना चाहिए, पैन होना चाहिए, यहाँ से हम आते हैं, तीसरे सेक्षन के उपर, again important, important मतलब भयानक important, तीसरा सेक्षन, 139, including 139.1, filing of return of income, क्या यह काम है, भयानक, क्यों, amendment हुआ है, सरकार, amendment, amendment हुआ है, और amendment ऐसा वैसा नहीं, बहुत जबरदस्त amendment, मैं आपको बताता हूँ, क्या, आईए topic के उपर, 139 and 139.1, section बात करता है, किन-किन लोगों को return file करना mandatory है, अब तक चार लोग, अब तक थे चार लोग, इस साल, इस साल से और बहुत सारे लोग बढ़ा दिये गए है, return filing requirement को बहुत ज़ादा increase कर दिया गया है, बहुत काम की चीज, मतलब confirm आने वाला section है, मेरी बात लिख के रख लीजे, जुलाए में आएगा, जुलाए मेनी आए, नवंबर confirm आएगा यह section, ठीक है, किन-किन को return बरना है, पहला, company को return बरना है, yes, mandatory है, company, private, public, OPC, listed, unlisted, government, non-government, liquidation में हो, या ना हो, foreign company, company, company है, return बरना है, game over, पूछेने का नहीं, profit में होना, नुक्सान में होना, private, public, OPC, सब company, दूसरा firm, जहां जहां पे भी हम firm बोलते हैं, firm include, yes, मेरे भाई, firm include, LLP, LLP को भी return बरना है firm को भी return बरना है, तीसरा criteria क्या था, जहां पे हुआ है, amendment, तीसरा criteria था, हर वो व्यक्ती, हर वो व्यक्ती, हर वो व्यक्ती, हर वो व्यक्ती, जिसकी income, basic exemption limit से उपर है, before claiming any deduction under chapter 6A, यहीं तक था, मतलब, आपकी gross total income, before claiming deduction under chapter 6A का मतलब क्या था, gross total income, अगर basic exemption limit से उपर है, तो आपको return बरना क्या है, जरूरी है, अब practical problem क्या था, जरा समझीगा, मान लीजे, किसी ने अपना कोई capital asset sell किया, let's say, किसी ने house property sell करी, house property sell करके क्या हुआ, दो करोड रुपए में sell किया, capital gain compute किया, capital gain computation आया, 45 lakh, final long term capital gain, ये 45 lakh रुपीज उठा करके उसने दूसरे घर के अंदर में invest कर दिया, मतलब 54 का exemption भी मिल गया उसको, बरबर, capital gain liability 45 lakh, exemption आ गया, उसका 45 lakh, capital gain हो गया, 0, अब problem क्या होती थी, जरा समझीए, जब ये व्यक्ति return भरता था, return भरने के बाद दिखता था, एक section पढ़िएगा, 194 IA, 194 IA कहता है, अगर कोई व्यक्ति को consideration मिला है, 50 lakh के उपर गा, तो व्यक्ति क्या करेगा, उसका TDS deduct होगा, जिस व्यक्ति को consideration मिला है, उसका TDS deduct होगा, मतलब बायर deduct करेगा, 1% से, अब होता ये था, income tax के पास information पहुच जाती थी, कि इस आदमी ने 2 करोड रुपे का क्या किया है, property sale किया है, लेकिन जब ये व्यक्ति return of income भरता था, इसका 45 lakh capital gain, 45 lakh exemption ये अपना income दिखा रहे रहता, zero, assuming कोई और other income नहीं है, अब होता क्या था, income tax department इसके नाम से notice निकाल देता था, जब notice निकाल के effort लिए जाते, एओ को दिखता यार, ये तो बिल्कुल सही है, 2 करोड का sale हुआ, cost of acquisition improvement minus करके 45 lakh आया, 45 lakh इसने section 54 के अंदर में invest किया, इसके income की क्या आ रही है, zero आ रही है, अब ऐसे cases में होता ये था कि income tax department के efforts पूरे के पूरे चल जाते थे, waste, at the same time एक और issue था, income tax department ये tracing नहीं कर पा रहा और कहा गया, कि अगर आपकी income before claiming deduction and exemption, exemption word इसमें add कर दिया गया, कौन से exemption, section 10 वाले, ना मुनन ना, section 10 वाले नहीं, 54 के exemption जो हम capital gain में पढ़ते हैं, 54, 54B, 54F, 54D, 54GA, GB, वो वाले section, लेकिन lawmaker एक section लिखना भूल गया है, हाँ, yes, they forgot to write a particular section, 54EE, which has a logical reason, 54EE is a very new section and there may be no investment or very few investment related there too, इसे के लिए उनने रखा भी नहीं, इसे लिए जब आप प्रोविजन पढ़ेंगे, वाह पे आपको 54EE वाला पाट जो रहेगा, वो मिसिंग लिखेगा, right, so किन को return भरना है, पहला, हर असेसी जो company है, firm including LLP, every person whose income, income, before claiming deduction under chapter 6A and exemption under the 54 series, and exemption under the 54 series, excluding 54EE, अगर किसे उपर जाती है, basic exemption limit से उपर जाती है, तो return भरना है, return भरने का tax payment से कोई लेन ने नहीं मैं आपको बता दू, हो सकता है कि व्यक्ति का 45 lakh rupees capital gain आया तो long term capital gain, ये long term capital gain पूरा का पूरा 54 में क्या कर लिया, exempt कर लिया, tax liability 0, return भरना है, yes, condition में आगे हो बाभू, So, a person other than a company, a person other than a company or firm, if his total income during the previous year exceed maximum basic exemption limit before giving effect to deduction and exemption, exemption, exemption की पूरी series वहां पे cover है, 54 B, D, E, C, F, G, G, A, G, B, क्या missing है, 54 E, E, यहां पे missing है, Sir, लिख दे हम missing है, अरे नालायक, वो law में ही नहीं लिखा है, तो लिखने की ज़रूत नहीं है, Next, Assessi, who is beneficial owner or beneficiary being an ROR, having asset, including the financial asset or signing authority outside India, बात कब किये ज़र समझी गए, यह provision कब आड़ की गए थी, 2014, Modi government आने वाली थी, और उस time पे सभी लोग चिला रहे थे, including the Rambev Baba की black money बहार से यहां लेके आना है, black money बहार से यहां लेके आना है, सवाल मेरे भाई एक था, पहले पता तो चले किस-किस का black money बहार पड़ा है, क्योंकि अब तक ऐसी कोई provision ही नहीं थी, कि आपका अगर foreign calendar में asset है, या signing authority है, signing authority मतलब क्या, maybe a bank account, let's say Swiss में मेरा bank account है, जब तक मैं sign नहीं करूँगा, पैसे नहीं निकलेंगे, I have signing authority outside India, ना हो, पहले पता तो हो ना किस-किस का बाहर पड़ा है, तो तो आप वहाँ से लेकर क्या होगे ना मेरे भाई, provision insert की गई, कहा गया, हर वो व्यक्ति जो ROR है, having the asset or signing authority, including financial interest, अगर कोई बाहर shares, debentures भी है, तो भी आपको return भरना है, आपकी income basic exemption limit से उपर जा रही हो, नहीं जा रही हो, अब इससे कोई lin-lin नहीं है, assessing who is a beneficial owner, or beneficiary, या तो वो owner है, या beneficiary है, तो भी covered है, having asset including financial interest, or signing authority outside India, आपको क्या करना है, return भरना है, तो यहाँ तक के technically चार लोग cover हो गए, पहला company, दूसरा firm, तीसरा हर वे वेक्ति, जिसकी income before deduction, chapter 6 है, and exemption exceed basic exemption limit, चौता, assessing being an ROR, having asset or financial interest outside India, इन्हें रेटरन भरना है, यहाँ तक के life बिल्कुल सही चल रही थी, बिल्कुल कोई problem ही नहीं था, इस साल से कुछ और चार लोगों को insert कर दिया गया, मतलब अब यह चार और यह चार, आठ लोगों को return भरना हो गया, mandatory, आईए, दिमाग लगाते हैं, किस किस को, any person who has deposited, word क्या बुला है, every person, any person, any person, any person who, is not required to furnish the return under the subsection, उपर के चार में अगर आपकी responsibility नहीं भी है, तो भी, आपको क्या करना पड़ेगा, return file करना पड़ेगा, on or before the due date, in such form and verified in such manner as may be prescribed, भले आपकी उपर के subsection में requirement नहीं था return भरने का, लेकिन अब आपको क्या करना पड़ेगा, return भरना पड़ेगा, अगर आप इन conditions को क्या कर रहे होंगे, satisfy कर रहे होंगे, ठीके साब कौन कौन से, पहला has deposited, has deposited, has deposited an amount, or aggregate of amount exceeding one crore in one or more current account, maintained with a banking company, cooperative bank, त्यान से सुनना, बड़े अच्छी चीज़ है, अगर आपने deposit किया है, अगर आपने क्या किया है, deposit किया है, एक साथ या in aggregate, एक साथ या in aggregate, कौन से account में मालिक, एक या ज़ादा current account में, एक करोड के उपर, किसी भी banking company के साथ, या cooperative bank के साथ, आपको return भरना है, जालिम provision है साब, सरकार पूछती है, जरा हम भी तो देखे, साल भर में किसके पास, एक करोड रुपए आ गए, ये काई से आए हैं वो नहीं बताया, deposit हुआ है, ये cover है, एक सवाल जो यहाँ पर अधूरा रहे गए, income tax department, बोलना भूले, और इसके लिए हम, हम offices में practical problem आते हैं, CA final वालों को तो मैं हर बार, इसमें confuse करता हूँ, CA final वालों को तो मैं पहला सवाल ये पूछता हूँ, इनने word लिखा है deposit, ये कहां लिखा है कैसा deposit, I mean cash deposit, check deposit, any Ftk through deposit, ये कहां clear किया है उन्होंने, आप section को देखिये word, तो clear cut bare act के लिखे हैं, उनने सिर्फ word लिखा है deposit, ये कहीं नहीं लिखा, कि भया cash deposit होना चाहिए, कि महाँ पे देखिये, महाँ पे कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा, उनने सिर्फ बोला deposit होना चाहिए, चेक के थूद देपॉजित होना चाहिए, account entry के थूद देपॉजित होना चाहिए, ये practical problem create कर रहा है अब हमें, CA final वालों को तो मैं भयानक confuse करता हो इस point पर, आईए, दूसरा, आप बिल्कुल confuse नहीं होना चाहिए, वहाँ पे सिर्फ deposit लिखा है, institute आपको बहलाने की कुछिशिस करेगा, बोलेगा cash deposit है, bank deposit है, deposit मतलब deposit, एक करोड रुपे के ऊपर, इन एग्रिगेट, एक bank account में आपके डेपोजिट हो गए, दूसरा, has incurred expenditure, incurred expenditure, incurred expenditure, incurred expenditure, of an amount or aggregate, exceeding 2 lakh for himself or any other person, for travel to foreign country, खुद के लिए, या उस के लिए, सर उस मतलब कौन ये नहीं बताया, income tax भी बड़ा समझदार है, हो सकता है, आप उसमें किसी और को भी लाले, जो आपके घर वाले ना हो, कुछ point, पहला, foreign travel बोला, नेपाल भी foreign है, शिलंका भी foreign है, आजू बाजू में इसलिए ये मत समझना, ठीक है, कोई भी जगह पे आप क्या करने है, foreign travel हुआ, आपका including उसका खर्चा, जानते सुनिएगा, आपका including उसका खर्चा, इन aggregate अगर दो लाक रुपे के उपर जा रहा है, सरकार आप से पूछे की बटा, return भरो, foreign में दो लाक रुपे खर्चा करके आ रहे हो, तो हमें भी तो बताओ, ये पैसा, income, यहां कहां से था है, आपको return बनना है, वहाँ पे other person लिखा है, जानते सुनिएगा, अब इसमें एक और twist है, ये provision अभी नहीं आई, कई सालों पहले भी ये provision थी, मैं आपको बताता हूँ, कई सालों पहले भी ये provision थी, provision क्या थी मैं आपको बताता हूँ, पहले जब ये law आया था, एक time था, जब ये provision थी, वहाँ पे लिखा था, aggregate on foreign travel, ये experiences है, income tax के जो अब काम आ रहे है, on foreign travel लिखा था, और लोगों ने इसका interpretation क्या निकाला था पता है, लोग अमेरिका गए, पर परसाद, दो लोग गए, टिकेट कॉस्ट आया, लेट से 60,000, 60,000, इन टोटल 1,20,000, सरकार को वो बोलते थे, हमको return भरने का obligation ही नहीं है, travel पे, on travel, travel दो लाक रुपे से ज़्यादा का तो खर्चा ही नहीं हुआ है, तो हमें return भरना ही नहीं है, सरकार को ये बात समझाई, उन्होंने इस on को cut किया, और इस साल जब लॉल आया, तो लिख दिया, for foreign travel, जिसका meaning यह हो गया, अब इसके अंदर में हर तरह के का खर्चा इंक्लूड हो गया, नासिफ traveling, on travel नहीं लिखा है, for travel लिखा है, मतलब hotel में जाना, रहना, वहां पे, जो कुछ भी आप कर रहे हैं, जो कुछ भी आप कर रहे हैं, वो सब इसके अंदर में cover हो गया, अगर यह दो लाख रुपे से उपर जा रहा है, covered, and government has their own means to find this out, has incurred, यह और ज्यादा भयानत, has incurred an expenditure in aggregate exceeding 1 lakh towards the consumption of electricity, अगर साल भर में आपका electricity bill, electricity bill एक लाख रुपे के उपर आता है, सरकार आप से पूचेगी, भाया, ऐसा क्या कर रहे हो कि electricity bill एक लाख रुपे के उपर का आ रहा है, चलिए return भरिये, and fulfill such other condition as may be prescribed, इसके अलाबा सरकार कुछ और लोगों को जो condition prescribed के तहता आ रहे होंगे, return filing के लिए क्या कर सकती है, mandatory कर सकती है, तो पहले ते सिफ चार अब हो गए, 8 including the amendment part, इन लोगों को return भरना है, वापस से एक बार फटा-फट रिकॉल कर लेते हैं, company, firm, including LLP, अर्वबेक्ती, जिसकी income before deduction and exemption, exemption की पूरी 54 की CD's, except 54 EE, अगर basic exemption limit से उपर जा रहा हो, return भरना है, ROR having asset, including financial interest और signing authority outside India, उसे return भरना है, aggregate deposit current account में, एक करोड रुपे के उपर हो भरना है, साथ-साथ के अंदर में, 2,00,000 रुपे से उपर का foreign travel के उपर खर्चा किया जा रहा हो, तो आपको करना है, 1,00,000 रुपे से उपर का electricity consumption है, तो करना है, या such person as may be prescribed, इनको return भरना है, कब before the due date, सवाल आती है, टाइम लिमिट लिखे है, 139,1, यह एक ऐसा section है, जो recall करना ही करना है, क्या कहता है, company है, अगर transfer pricing report mandatory है, 30th November of the assessment year, आप लोग का assessment year क्या है, सब 2021 आप लोग का assessment year है, previous year आप लोग का 1920 है, यह बिल्कुल दिमाग में fit करके, 50,000 बार repeat कर लेना, आपका previous year 19-20, assessment year 2021, date बन गई 30th November 2020, अगर आप transfer pricing report के अंदर होंगे, नहीं है transfer pricing report के अंदर में, तो 30th September of assessment year का मतलब, 30th September 2020 को आपको क्या करना है, return भरना है, अगर आप tax audit and working partner है, अगर आप tax audit में cover है, या working partner है, आपको 30th September, ITRs में भरना है, जिसके लिए आपको details देने की ज़रात नहीं है, yes sir, so ये था 139, बिल्कुल return filing करने का तरीका, एक और है 139, 1A, काम का है बिल्कुल नहीं, अब तक काम वाले कितने हुए, मेरे साथ recall करते जाए, pan, 139, आधार, फिर क्या भरेंगे, return, return भरने के बाद, return की क्या होगी, due date, ये चार चीजे काम की, अब हम पढ़ रहे है, 139, 1A, काम का है, बिल्कुल नहीं, बल्क return, ज्यान दसुनिए, काम का नहीं है, पर प्रोविजन आपको यादो नीचे, 139, 1A, क्या था, प्रॉब्लम ये था, कि मानली चे, return filing date है, ये कोई holiday तो होता नहीं है, employee, बिचारे ओफिसर में जाते हैं, नहीं जाएगी, उनकी तनख्वा कटेगी, अब वो बेक्ती return नहीं भरता था, जब income tax department पूछता था, बताईए, क्यों तुमने return नहीं भरा, तुम्हारी income है, tax कट रहा है, तुमने return क्यों नहीं भरा, सर, मेरी बहुत इच्छा थी, दिल से इच्छा थी, कि मैं return भर दू, लेकिन मेरे साथ problem यह था सर, मेरे boss नहीं छुट्टी नहीं दी, और मैं return भरने के लिए, तो at least अपनी पगार नहीं कटा सकता, मैं बहुत गरीब आदि में हूँ, बिल्कुल नहीं कर सकता है ये काम, सकान मुलायर बात तो सही है, ऐसे cases में, बड़ी cities के अंदर में, पहले टाइम पे 16 cities के अंदर में, पाइलेट प्रोजेक्ट बोल के launch किया गया था, बल्क return, जहां पे employee, employer को अपनी सारी detail दे देगा, और employer, employee के भिहाव पर return भरेगा, ये जो employee, अपनी employer को detail दे रहा है, इसे मान लिया जाता था कि employee ने क्या कर दिया, अपना return दे दिया, employer, employee से जितनी भी detail मिलता था, इसे एक CD, disk, floppy या pen drive के अंदर में डालता था, साथ-साथ में क्या करता था, एक list लेता था, क्योंकि पूने के कई companies हैं जिनने option opt किया था, यह क्या करते थे, सीधा 100 employees की detail, CA firms को दे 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 थे, CA firms 100 return बनाते थे, contract basis पे होता था, साथ-साथ में एक Excel sheet बनाते थे, उस पे नाम लिख दे थे, कितने के details आई है, यह pen drive उठा करके सीधा income tax department में दे दिया जाता था, कि साब yellow list, इतने लोगों का return है, और यह है इनकी details, इस तरीके से return filing होती थी, जिसे हम कहते थे bulk return, एक साथ बहुत सारे लोगों का return बढ़ देना, इसे हम कहते थे bulk return, हलाकि अब इतना famous नहीं है, पर provision दी है income tax में, इसलिए हमें भी पढ़ना होगा, specified assize, salaried, यह जो return दिया गया, मान लिया जाएगा, that it is a return by employee, game over, इसके साथ साथ साव, return भरने का एक और तरीका था TRP, आई है, बड़ा मज़े दार है, 139B, page number 5 पर दिया है, exam point of view, बिल्कुल काम का नहीं, exam point of view, बिल्कुल काम का नहीं, बढ़ा, provision दिया पढ़ना है, return filing through TRP, history समझ लिजा, आपको provision वैसी समझ में आ जाएगे, और मैं यह सर, हर बार करता हूँ, मतलब मैं C.A. final level पे, हो, inter level पे हो, मैं पूरा आपको basic detail बता दूँगा, फिर बच्चा, जब उसको bear act पढ़ता है न, उसको वैसी सारी चीज़े समझ माया जाती है, तो bear कीजेगा, history समझ लिजा, आपको provision दो मिनड़ पे नहीं समझ माया है, सर आप बोल दीजेगा मेरे को, ठीक है, point समझ यह, return through TRP, जमाना था Congress का, जमाना था Congress का, इस टाइम पे कई लोग जा करके Congress के पास चिला है, कि सर, यह जो Chartered Accountant लोग है, यह जो Chartered Accountant लोग है, Company Secretary है, CMA है, यह लोग बहुत लूटते हैं, सहा, बहुत लूटते हैं, यह बहुत high fees charge करते हैं, मैं तो कहता हूँ, हाँ, करना चाहिए, हम करेंगे, 3.5 तीन साल महनत करी हैं हमने, 3.5 तीन साल मिनिमम में महनत करी हैं हमने, आर्टिकल चिप के अंदर में 15,000 रुपए में काम किया है, जहां office boy 15,000 से ज़्यादा कमा रहा था, तो हम deserve भी करते हैं, वापस आते हैं, emotion में नहीं जाते हैं, तो पॉइंट इस कि ये कह रहे थे कि सर ये लोग बहुत जादा fees charge कर रहे हैं हमें कुछ तो alternative solution दीजे, सरकार को इस ताइम और एक पॉइंट था कि बहुत कई लोगों को क्या देना था, employment भी देना था, कॉइंट सरकार आई एक जबरदस स्कीम के साथ, स्कीम का नाम रखा गया, TRP, Tax Return Preparer, एक अलग, you know, wing बनाया गया, TRP wing, जिसके तेहत, कुछ लोग, जो क्या थे, ध्यान जा सुनिये, graduates थे, उन्हें उठाया गया, लोगों के रिटर्न भरने के लिए, मतलब, a person who requires to file return of income, can come to income tax department, and income tax, he can give his detail to TRP, TRP shall file the return on his BR, in the income tax department, imagine, a person who has done a graduate, will file return of income, so graduate means what, it may be a commerce graduate, it may be a science graduate, it may be an arts graduate, कोई भी, मैं एक बहुत important सवाल सरकार से पूचता हूँ, आपने science वाले को, tax का आई नहीं पड़ा, आपने उसको यह पावर दे दिया, कमाल है साब, कमाल है मतलब, respect, क्या वोस, उठा करके दे दिया, साथ-साथ मैं प्रोविशन लए गई, TRP कौन नहीं हो सकता, यह पॉइंट इस सेक्षन का है अधर रखना, CA cannot be TRP, CA, CA में नहीं लिखा है, CA cannot be TRP, advocate can't be TRP, that is legal practitioner can't be TRP, and other specified person, which is a employee of schedule bank, जो एक specify किया गया था, यह TRP नहीं बन सकते, point clear था, CA के उपर target करता वा, एक provision लाय गया था, अब ऐसे cases में क्या हुआ, scheme भयानक फेल उई, 2018 में, इस scheme को उठाने के एक आखरी कोशिश फिर से हुई, आखरी कोशिश फिर से हुई, जो definition था, किसका TRP का, who can be TRP, इसमें graduate के साथ साथ, एक और word add किया गया, जो again मेरे इसाब से, एक जबरदस disaster होगा, मैं आपको बताता हूँ, सुनके हसिएगा ज़रूर, दो मिनिट के लिए smile ज़रूर आनी चाहिए आपके चेहरे पर, पहले आजएए, education qualification पर इबात कर लेते हैं, notification चार 2018 आया, जिसने कहा, कि boss इनका क्या होगा, qualification क्या होगा, graduate तो पहले से भी था, what देखेगा, an individual who holds the bachelor's degree, आपने बीकॉम भी किया होगा, आपको भी पता है, हमारा university भी एक साल पीछे चलता है, ये रिटन भरेंगे, respect, an individual who holds a bachelor's degree from a recognized Indian university or institution, or amendment लाया, amendment लाया, has passed the intermediate exam of CA, CSCMA India shall be eligible to act as TRP, जबर्दस सहब, मतलब आपको हमारा finished product नहीं चाहिए, पर आपको हमारा raw material ज़रूर चाहिए, इसका क्या logic को आई like you as a friend, तुमको हमारा raw material चाहिए, बढ़ हमारा finished product नहीं चाहिए, who has passed, मतलब वो final वाला होना चाहिए, नहीं तो ऐसा मत सोच लेना, चलो एक काम करते हैं और कुछ नहीं हुआ, तो life में TRP तो बनी जाऊंगा, उसमें भी final के student होना चाहिए, मैं सवाल पूछता हूँ, हर बार final level पे तो पूछते हैं पूछता हूँ, कि जो बच्चों already final में हैं, वो TRP बनना चाहिएगा, बिल्कुल नहीं, still, दिया है, तो चाप पढ़ लेने का, who cannot be TRP, CA, legal practitioner, officer of schedule bank, can't be a TRP, TRP, किस-किस के return file नहीं कर सकता, ये भी पढ़ लेना, TRP किस के return file नहीं कर सकता, एक company के return, TRP file नहीं कर सकता, क्यों, company law नहीं आइडिया होगा ना, नहीं कर सकता, दूसरा, person covered in tax audit, tax audit वाले cases, TRP cover नहीं कर सकता, और क्यों, income tax का detail knowledge ना, इसके साथ और भी है, मैं आपको बता दू, non-resident, non-resident के return, TRP नहीं बढ़ता, हाँ, possible है न, क्या है, बीकों वाले एक्जाम में, NR taxation नहीं होता न, तो कहां से भरोगे, and, D, एक और है, वो भी लिको, D, एक और है, if, original return, is, not, filed, by, TRP, revise return, can't be filed, अगर, original return, TRP नहीं बढ़ा है, तो, revise return, TRP नहीं बढ़ सकता, हाँ, क्यों, हाँ, क्यों, इसके लिए बेटा, क्योंकि तुम को समझेगा ही न, कि original return, original में क्या किया था, और अभी क्या कर रहे है, कमाले साब, क्या provision मनाई है, मतलब lawmaker को, sir, मेरा बहुत जूर से respect, जिसने भी एक आनून मना आना, sir, मैं इसको हमेशा ऐसे ही याद रख सकता हूँ, 139B, बक्वा स्कीम ओफ फाइलिंग रेटन ओफ इंकम, इसको बस इसी तरीके से याद रखा जा सकता है, बक्वा स्कीम ओफ फाइलिंग रेटन ओफ इंकम, चलिए साब, let us start further, bulk return, we have done, important की list चल रही है, not important की list चल रही है, 139B इसके अंदर में cover कर दिया, 139 1A इसके अंदर में cover कर दिया, बिल्कुल पढ़ना, बुल जाना, आईए, 139 1C, not important की category में डाल दीजे, दो इसके अंदर में amendment है, पर not important की category में बिल्कुल रख सकते हैं, कोई problem नहीं है, आईए समझते हैं क्या है, 139 1C, क्या provision है, provision कहती है, central government कुछ class और classes of person को क्या कर सकता है, exempt कर सकता है, return filing से, कुछ सालों पहले, जिनकी income 5 लाग रुपे से उपर रही थी, उन्हें exempt किया भी गया था, हलाकि टाइम के साथ साथ वो notification फेड हो गया था, notification नमर 55 2019 आया, जिसने कुछ और classes को exempt किया, आईए देखते हैं, central government is empowered, central government is empowered, to notify classes of person who will be exempt, from the requirement of filing return of income, notification 55 oblig 2019, central government hereby exempt, following class of person from filing return, किस को non-resident and foreign company, so non-resident or foreign company को return भने की ज़रौत नहीं है, central government ने क्या कर दिया है, exempt कर दिया है, लेकिन कब, आईए बात करते हैं, who has any income chargeable under the act in the previous year, from any investment in investment fund, set up in IFSC located in India, history समझ लीजे, amendment एक मिनट में समझ महा आ जाएगा, मोधी जी, visionary, मैं सपोर्टर वाला ऐसा कुछ भी नहीं है, हाँ मैं उन्हें पसंद जरू करता हूँ, पर सपोर्टर वाला नहीं है, ऐसा कुछ, मैं आपको ये भी बताऊँगा, कि खाएंन की गल्तियां भी हुई है, ध्यान दे सुनना, now, मुधी जी, कई कंट्री में ओल्रडी है, इंटरनाशनल पनाशनल सविस सेंटर्स, कई कंट्री में ओल्रडी है, दो जगा इंडिया में लाया गया, एक गांधी नगर गुजराद, दूसरा तिलंगाना के हंदर में, इसे गिफ्ट सिटी के नाम से भी कहा जाता है, गूगल पर जाएए gift city डालिया आपको मिल जाएगा IFSC इसी जगह है जहाँ पर foreign investors non-designant को बुला जाता है आप भारत में आईए make in India बनाईए और यहाँ पर business कीजे आपको हम हर तरीके के exemptions provide किये जाएगे ठीक उसी तरीके से non-designant और foreign company जो IFSC में आ रही है और यहाँ पर investment कर रही है investment कर रही है और investment से income कमा रही है इसको पूरी तरह किसे exempt किया गया इससे कई फाइदे है पहले भारत में foreign exchange आएगा employment बढ़ेगा investments भारत के अंदर में बढ़ेगा और manufacturing growth increase होगी तो बहुत अच्छा vision और यह काम भी बहुत अच्छे से कर रहा है अब इन्होंने क्या किया इन्होंने income तो already exempt करी रही दी जो non-resident और foreign company IFSC के अंबर में trade कर रहे है इनकी income exempt है ये तो बिल्कुल करी रखा था उनने क्या कर दिया अब जब income exempt है ये वेक्ति के अगर income basic exemption limit से उपर चल जाती तो इसे return भरना पड़ता 139 उन्होंने कहा ये क्या बात हुई जब हमको tax नहीं दिना तो हम return के compliance क्यों आएंगे मोजी सरकार ने बुला बात तो एकदम सही है provision लाएगे provision लाके कहा गया कि जो वेक्ति इन्वेस्टमेंट इंकम कमा रहा है IFSC से non-designant या foreign company इनने return मरने की भी ज़ुरत नहीं मतलब इनकी income तो exempt है है इनने return मरने की भी ज़ुरत नहीं याने easy anti easy exit का option दे दिया गया so who has an income chargeable under that in the previous year from any investment investment in investment fund set up in IFSC located in India condition क्या है TDS has been deducted at applicable rate कुछ interest income है या आपको CA final में non-resident taxation में सीखने को मिलेगा कुछ interest income है जो taxable है उस पे TDS कटा होना चाहिए there is no other income liable to tax और कोई भी department की proceeding ना हो ये जितनी भी है ये सब क्या है notice है income tax department की CA final में आएंगे हम बहुत ज़्यादा detail में discuss करेंगे है complete 30 marks रखते हैं उसके लिए आपके ऐसी कोई भी proceeding इस पी ओपर ने होनी चाहिए TDS कट हो जाना चाहिए प्लस इसके और कोई income ने होनी चाहिए apart from investment income अगर ये तीन condition satisfied है उसको return बने की ज़रवत नहीं है हाला कि ये amendment है पर मैं बिल्कुल इसे not important मैं रख रहा हूं मैं एक और बात आपको clarify करतूं मैं not important बोल रहा हूं ये मेरा personal opinion है मैं आपको पढ़ा भी इस लिए रहा हूं क्योंकि हम थोड़ी देर पहले डिसकस कर रहे थे कि किस-किस को pan लेना है और किस-किस को return बरना है उस criteria के अंदर में 139.4A Charitable or religious trust प्रोविजन समझ लिए वैसे भी easy हो जाएगा Charitable or religious trust भारत में जितने भी है maximum of them maximum क्या बोड़ा हूं मैं all of them claim the exemption under 11 and 12 CA final में इसके उपर एक specific topic है assessment of various entities उसमें आपको यह बहुत detail में explained होता है अभी इसके सिर्फ return angle समझ लेते हैं point क्या है sir यह जो charitable or religious trust होते हैं यह अपनी income exempt यह जो अपनी income होती है इनका exemption claim होता है section 11 and 12 ने law ने कहा हर उस charitable or religious trust को right जिसकी income exemption claim करने से पहले 11 and 12 में exemption claim करने से पहले अगर basic exemption limit से उपर जा रही होगी इन्हें return भरना है tax भरने का कोई requirement नहीं return भरना है इनके return जाते कब तक है मैं आपको एक और point बता दू exemption claim करना है अगर तो इस charitable trust को क्या करना होता है audit भी करवाना होता है audit अगर करवाना है तो by default में return की date क्या हो जाती है 30th September right अच्छा जी अगर इन्होंने ऐसा नहीं किया तो इनको penalty लगेगी 100 rupees for each day of default आईए पूरा provision एक साथ पढ़ते हैं if total income without giving effect to the provisions of section 11 and 12 exceed the maximum amount chargeable to tax covered audit mandatory है अगर income exceed कर रही है basic exemption limit से उपर तो इनको audit भी mandatory है audit mandatory हो जाता है तो by default में due date के आ जाती है 30th September 272 A case आप से अगर comply नहीं किया तो 100 rupees for every day of default लगेगा साथ साथ में fees भी लगेगी in addition to 272 A fees भी लगेगी in addition to 272 A discuss करेंगे fees के बारे में point काम का है मेरे इसाब से नहीं general provision है बिल्कुल याद रखेगा 1394 A और charitable trust आप ऐसे याद रख सकते हैं 1394 B political party again CA final का topic लेकिन यहाँ पर return requirement आपको बताई भी है क्या है मैं आपको समझा देता हूँ political party और electoral trust यह अपनी income section 13 A and 13 B के अंदर में exempt करते हैं एक पूरा topic is CA final में बहुत detail में discussion करेंगे करीब 2 घंटे लगा हूँ आपके साथ point is 13 A और 13 B के अंदर में यह अपनी income exempt करते हैं law कहता है अगर यह exemption 13 A और 13 B claim करने से पहले income अगर basic exemption limit से उपर जा रही है आपको return भरना है simple point है 11 12 या 13 return भरने से पहले अगर आपकी income यह exemption claim करने से पहले basic exemption limit से उपर है return भरना है अच्छा साथ साथ में एक और बात बता दू जो political party है इनको audit जो होता ही है mandatory होता है अगर आपको exemption claim करना है तो अगर exemption claim करना है audit mandatory है obviously due date क्या वन गई 30th September चेक कीज़ेगा so if the total income without giving effect to the provisions of 13 A exceeds the maximum amount which is not chargeable to tax audit is mandatory due date of filing return will be 30th of September 4C specified entities hospitals trust institution fund infrastructure fund board authorities so on and so forth एक बहुत बड़ी list 139 4C में यह सभी institute जिसे मैं प्यार से कहूंगा चोर institute सिर्फ याद रखने के लिए 139 4C कहता है अगर यह सारे चोर institute right हला कि मैं आपको बता दू अगर hospital ना हो तो हम आज बिलकुल लाचार होंगे doctors are playing an important role in COVID-19 हम सबने उनको बहुत जादा दिल से salute करना चाहिए यह सिर्फ और सिर्थ recall करने के लिए और कुछ नहीं अगर यह सारे hospital, trust, institutions इनको अलग-अलग section 10 के अंदर में exemption दिया गया है under the various subsections अगर कोई भी exemption claim करने से पहले जो section 10 में दिया है इनकी income अगर basic exemption limit से उपर जारी होगी इन्हें return भरना है return की due rate क्या होगी, since हम यहाँ पर बहुत सारे assessi cover कर रहे हैं तो यहाँ पर July भी हो सकता है, September भी हो सकता है, depend on assesses को audit mandatory है या नहीं comply नहीं किया, 100 rupees per day के इसाफ से क्या लगेगी, penalty लगेगी, याद रखना है exam point of view से बिल्कुल नहीं so सारी चीज़ है, if the total income without giving effect to the provisions of section 10 exceeds the maximum amount not chargeable to tax, depend करता है, July या September non-compliance की fees है, 100 rupees for every day अब तक क्या बात होई, 139, 4A charitable trust, B भाजपा a political party, C सारे 4 institutions, जैसा कि मैंने आपको करा दिया, यह से फिर याद करने के लिए, so A, B, C, तीनों में exemption claim करने से पहले अगर income basic exemption limit से उपर है, तो आपको क्या करना है, आपको return भरना है, अब आते हैं D, D के अंदर में आते हैं university, college और other institution, आप बुलेंगे यहां और यहां तोनों same ही तो है, नहीं, C के अंदर में सिफ specified होते हैं, और D के अंदर में जो specified नहीं है, पर college और institution से, CBTNA ने separately notify नहीं किया है, वो यहां cover होते हैं, exemption हो, नहीं हो, return भरना mandatory है, so एक सब्द में हमने यहां पर लिख दिया, return mandatory, 1394E, a business trust, again एक ऐसा topic जो CA final पर आता है, dedicatedly one hour देते हैं, हम इसके ओपर CA final के अंदर में, business trust को mandatory return भरना है, उनके income हो या loss हो, तीसरा आत investment fund, future वाला investment fund, याद रखने का तरीका, A, charitable trust, भाजपा और political party, C, सारे चोर institute, D, the university, E, a business trust, F, future वाला investment fund, future वाला investment fund, जो भी investment funds है, set up by SEBI, इन्हें return of income भरना है, game over, A, B, C, income basic exemption limit से उपर जारी होगी, तो भरना है, D, E, F, return भरना है, profit or loss or doesn't matter, 139, 3, इदर आजाईए, 139, 4A to 4E, मैंने not important category में डाल दिया, उठा करके, अब हम आ रहे हैं, 139, 3, important category के list में डाल रहों है, 139, 3, important category, वो section है, जो mandatory लिए याद रखना है, और वेसी बात है, मैं बिल्कूल समझ पा रहा हूँ, कि तुम लोगों ने, कई बच्चे तो ऐसे होंगे, जो नलायकों ने, ये section बिल्कूल पढ़ा ही नहीं होगा, अभी तक के चाप्तर ही नहीं पढ़ा होगा, पहले 5 head, कई बच्चे ऐसे हैं, क्योंकि मुझ तक message आते ह कि कई बच्चे ऐसे हैं, जिनको ये topic पढ़ा ही नहीं जाते, बस बोल लिया जाता है कि 5 head है, काम खतम, तो साव ऐसा मत कीजे, ये सारे topic है, आप module खुल के देखिए, ये सारे provision आपको वहाँ पर दिख जाएंगे, ऐसा नहीं है कि मैं बता रहा हूँ, सारे provision आपको module में मि जादा बेथर हो जाता है, प्रोविजन क्या है, अगर आपको loss carry forward करना है, loss carry forward करना है, तो return time पे file करना जरूरी है, time मतलब July September, 139, 1 का time limit, अगर आपको loss carry forward करना है, तो आपको return file करना mandatory है, अगर आपने return file नहीं किया, loss set off तो हो जाएगा, carry forward नहीं होगा, उस साल का loss set off तो हो पाएगा, यह बात याद रखेगा, साथ साथ में, दूसरी बात, return कब तक file होना चीए, return time limit के अंदर में file होना चीए, return कब file होना चीए, time limit के अंदर में file होना चीए, तभी यह चीज हो सकती है, हाला कि दो return time पे file नहीं हुए, तो भी carry forward हो सकते हैं, पहला HP, that is house property, दूसरा unabsorbed depreciation, यह दो cases ऐसे cases हैं, जहाँ पे return आपने time पे file नहीं भी किया, तो भी loss carry forward हो सकता है, एक और point, एक supreme court judgment है, जो कहता है, unabsorbed depreciation, it becomes the part of the depreciation in next year, hence, अगर आपने return file नहीं भी किया, तो भी unabsorbed depreciation क्या हो सकता है, carry forward हो सकता है, हला कि HP की case में ऐसा नहीं है, HP की case में return तो नहीं है, भले ही लेड बरो, return तो भर नहीं है, तो यह आपका loss क्या होगा, carry forward होगा, अच्छा जी सर, so assessi cannot, cannot carry forward the loss unless he files within the time limit under 139.1, 139.1 मतलब कौन सी date हो गई, या तो हो गई September, या तो हो गई July, एनको अपने return भरने है, हाला कि दो loss, however two loss can be carried forward even if return is not filed on time, HP loss and unabsorbed depreciation, unabsorbed depreciation इनके बाद हो bracket करके लिख लिजे, can be carried forward even if ROI not filed, institute के एक MCQ आपको याद दे रहा हूँ, institute ने क्या क्या है, एक MCQ घुमाने की कोशिश किया, वह MCQ ऐसा है, मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जब यह MCQ दिया, मेरे को बड़े सारे बच्चों के message आए, उन्होंने कहा, sir institute ने देखो, यह answer गलत दिया, मैंने उन्हें कहा, नहीं बड़े तुम प्रोविजन नहीं से नहीं पड़ी है, यह answer बिल्कुल गलत नहीं, answer बिल्कुल सही है, क्या है provision मैं आपको बता जेता हूँ, provision क्या है बड़े, same provision है, उन्होंने क्या किया है, loss जिस year में arise हुआ, उस साल में set off कर लिया, carry forward नहीं किया, बच्चे का interpretation था, sir न set off हो सकता है, न carry forward हो सकता है, गलत interpretation, set off हो जाएगा, carry forward नहीं हो सकता, and that is the provision, तो उस साल का loss set off आप बिल्कुल कर लोगे, carry forward नहीं हो पाएगा, इस बात को याद रखीगा, पाकि कोई बात याद रखो, नहीं रखो, so, if assessi wants to carry forward the loss, he has to file return, हाला कि दो return आपने time पे नहीं भी file किये, तो भी चलेगा, HP and unabsorved depreciation, unabsorved depreciation की case में, Supreme Court judgment भी कहता है, return नहीं भी बढ़ा, तो भी unabsorved depreciation क्या हो जाएगा, आपको बिल्कुल available हो जाएगा, 139.4, belated return, काम के sections में आता है क्या, as of now, मैं इसे important में डाल रहा हूँ, बिल्कुल पढ़के जाएगा, 139.4, belated return, यार रखने का बहुत simple तरीका, जब आप late हो गए, जब आप क्या हो गए, लेट हो गए, आप 4 कंदों पे जाओगे, जब आप late हो गए, आप 4 कंदों पे ज COVID-19 के अंदर में आया होगा, घर के अंदर आपने पहली बार इतने दिनों बाद celebrate किया होगा, आईए, focus करते हैं, 139.4, A, 139.4, belated return, belated return, मतलब क्या, return कई बार किन special कारणों के वज़े से time पर final नहीं हो पाता, that is July and September, आप belated भी इसे कर सकते हैं, कब तक क्या जा सकता है, by the end of assessment year, or before completion of assessment, whichever is earlier, by the end of assessment year, or before completion of assessment, whichever is earlier, point समझे, by the end of assessment year, मतलब क्या, आपका previous year क्या है बावू, 1920, assessment year क्या है बावू, 2021, याने, 31st March, 2021 is the last date of filing a belated return for the previous year, 1920, एक, और before completion of assessment, अब यह कौन सा assessment है, अगर आप return फाइल नहीं करते है, तो यह जो assessment होता है, यह assessment होता है, section 144, जिसे हम CA final में बड़े मज़े से पढ़ते हैं, जो होता है, best judgment assessment, कौन सा assessment होता है, बोलो, best judgment assessment, हम इसे कहते हैं, बजा, यहापे लिखके रख assessment, so by the end of assessment year, और before completion of assessment, whichever is earlier, जो भी earlier होगा, आपको वो consider करना होगा, completion of assessment means passing order and not the date of service, जिस दिन order पास किया, उसके पहले आपको यह करना होगा, so क्या belated return हो सकता है, yes belated return हो सकता है, by the end of assessment year, और before completion of assessment, whichever is earlier, ठीक है मालिक, चलिये, अब आते हैं हम लोग 139 file के उपर, जो हमसे बात करता है, revise return की, important category में डाल रहा हूँ, बिल्कुल डाल रहा हूँ sir, important category में, इसके उपर, inter level पे काफी question आ सकते हैं, final में एक time था, बड़ा famous हुआ करता था, अब बहुत जादा famous नहीं है, final में, revise return, sir, गलतियां इंसान का part है, और return भरते वक्त भी गलतियां हो जाती है, कई बार ऐसा होता है, ये client हमें details ही नहीं देता, वो deduction हम claim करना बूल जाते हैं, उसको बाद में याद आता, अरे मैंने ये भी किया था, please अब इसको सुधार हो, आता है वो, हमारे पास बोलता है sir, ये रह गया था, इसको डालो, स अगर इसे बदलना चाहते हैं, तो बिल्कुल हो सकता है, कौन सा return revise हो सकता है, sir, आपने जो original return 1391 की time limit के अंदर भराता, ये return बदल सकता है, बिल्कुल, sir, क्या belated return revise हो सकता है, हाँ, कुछ सालों पहले ये भी permit कर दिया गया, कहा, original return या belated return, दोनों भी revise हो सकते है 1395 के answer में आना ही चाहिए, there must be error or omission, आपके जो return आपने पहले file किया, उसमें या तो कोई error होना चाहिए, या तो कोई omission होना चाहिए, आप इसको क्या कर सकते हो, return file कर सकते हो, error, कोई गलती हो गयो, omission, कोई deduction claim करना भूल गयो, कोई exemption claim करना भूल गयो, कोई detail देना भूल गयो, so return file under 1391, जो normal return, जिसे हम कह सकते है, original return, या 1394, जिसे हम कह सकते है, belated return, ठीक है, so एक सबाल जो आपको बहुत बार पूछा जाएगा, क्या belated return revised हो सकता है, answer is, हाँ, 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 बिल्कुल हो सकता है, so return file under 1391, oblique 1394, can be revised before the end of assessment year, or before completion of assessment, whichever is earlier, यहां assessment का क्या मीनी है, यहां assessment का म 1433, जिसे हम कहते है, regular assessment, यहां best judgment assessment नहीं है, यहां है regular assessment, लिखके रख लीजे, हो सकता है, institute आपको MCQ में घुमाने की कोशिश करे, क्योंकि मैंने जो मेरी MCQ book दिये, उसमें आपको यह लिखके दिया है, regular assessment, so, आपको यह लगता है, एक बात बहुत common है, revise return और belated return का time limit, same है, answer is yes, by the end of assessment year, or before completion of assessment, whichever is earlier, कई बच्चे मुझसे सवाल पूछते है, sir, original return revise हो सकता है, मैंने का हाँ, revise return revise हो सकता है, answer is yes, revise return जो होता है, क्या यह फिर से revise हो सकता है, answer is yes, इसके ओपर courts के judgments भी available है, कि revise return भी फिर से revise हो सकता है, फिर सवाल एक और आता है, sir, एक return कितने बार revise हो सकता है, इसकी कोई limit नहीं है, अगर time limit बचा है, तो आप एक return को कितने बार भी revise कर सकते है, so, return filed under 1391, or 1394 can be revised before the end of assessment year, or before completion of assessment, whichever is earlier, if the assessor has discovered error or omission, यादर के, revise return replaces the original return, एक बार आपने revise return फाइल कर द करेगा ना कि original return पर, return can be revised even after receiving intimation, ये points ये final वालो के लिए छोड़ दीजे, थोड़ा सा point समझा देता हूं, क्योंकि मेरे मन नहीं मानेगा, income tax department जब आप return फाइल करते हैं, तो इस return को process करते हैं, और process करके आपको एक intimation देते हैं, भले आपको intimation आ चुका हो, intimation के बाद भी अपना return क्या कर सकते हैं, revise कर सकते हो, no restriction on number of times revision, कितने भी बार कर लो, कोई problem नहीं है, time limit के अंदर कितने भी बार कर लो, कौन कौन से return revise हो सकते है, or, original return हो सकता है, yes, belated हो सकता है, yes, lost return हो सकता है, yes, in fact, revise return भी हो सकता है, yes, so कोई भी तरह का return है, चाहे वो original हो, belated हो, revise हो, ये सारे डिटर्न क्या हो सकते हैं फिर से एक बार रिवाइज हो सकते हैं सेक्शन ओवर साहब देख लीजे हमने इतने सेक्शन अभी तक पड़े हैं करीब एक से सवा घंटा हो चुका है पर मैं आपको किसी भी तरगी कसर नहीं छोड़ रहा हूँ हम बहुत डीटेल में जा रहे हैं फिलीज उस तक के ज़रूप उचा देना 139.5 भी हमारा हो गया कम्प्लीट आगया आते हैं सब यह करम 139.9 डिफेक्टिव रिटर्न क्योंकि देख बिटा मैंने माराथान में सबसे पहले यह टॉपिक इसलिए उठाया क्योंकि मुझे 100% पता है कि तुम तो इसलिए मैंने सबसे पहले टॉपिक उठाया जो ऐसे इस को तुम हाथी नी लगाते मिलकूल पताई 139.9 डिफेक्टीव रिटर्न । बड़ी सिमपल सी चीज को अ नीकाए काम का नीए एकड़म प्राक्टिकल नहीं बात कर रहा हूं किसी भी CA final वाले से बूच लेना आर्टिकल शिप में होंगे तो उन्हें पता होगा यह कोई काम का नहीं क्योंकि आज हर रिटर्न जो है वह सौफ्ट्वेर से बरा जाता है और कोई भी टीटेल मिस हो जाए तो आपने जो रिटर्न भरा है इसमें यह पर्टिकलर डिफेक्ट को सुधार यह इसको सुधारन के लिए आपको टाइम दिया जाएगा वह सुधार यह अपने सुधार मं लिए जाएगा आपने रिटर्न का भी बह राए नहीं था, return of income considered as defective return of income considered as defective unless, unless column, an extra is duly filled proof of tax has been given audit report if any has been submitted along with the balance sheet and P&L rectify the defect within 15 days as given in the notice if rectified valid return not rectified invalid return game over 139.9 important categories are not important category bill cool not important category में डाल देना टेंशनी मत लेना देखिए मैं इन इंपोर्टन और नन इंपोर्टन इसलिए भी बोल रहा हूं क्योंकि इसके अंदर में अमेंडमेंडमेंट है plus at the same time हम सबको पता है यार हम या तो 50 CA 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 में कर रहा है या तो 60 marks अगर हम CA कर रहा है depending on old or new delivers 60 marks के लिए इतना सब कुछ है you have to really be very smart yes I'm not talking about V smart but yes you have to be very smart in choosing the specified sections आपको अपकी study को कटेल करना है क्योंकि हम 60 marks के लिए पड़ रहा है अभी GST बाकी है फिर सवाल बच्चे सवाल कूचेंगे sir क्या GST का भी महारत होन आएगा क्या yes विशाल सर आपको इसकी बारे में डीटेल दे देंगे हाला कि विशाल सर ने revision lectures already V smart के ओपर डाल ही दिये हैं सथ-साथ में accounts का भी है FM का भी है audit का भी है और ऐसे law का भी है ऐसे अलग-अलग है जो आप teachers से respectively पूछ लीजे आपको V smart के channel पर यह सारी चीज है मिल जाएगी right आज हो साब 139 we have done अब बात कर लेते हैं लास्ट के दो important sections की return नहीं भरा तो क्या होगा return भरना है return भरना है return भरना है sir नहीं भरा क्या कर लोगे निख भरना ही नहीं है क्या हो जाएगा one of the thing अगर आप return नहीं भरते तो आपको lost carry forward करने नहीं मिलेगा पहला consequences क्योंकि return नहीं भरा lost carry forward नहीं हो सकता दूसरा consequences आपके उपर interest लगाया जाएगा 234 A का आईए 234 A 234 A में क्या amendment हुआ है answer is yes 234 A में का amendment हुआ है जो बहुत ही minor सा amendment है generally assessments करने जाते थे तो यह benefit दे देते थे कुछ AO नहीं देते थे जिसके कारण amendment आया है जरह समझेगा 234 A क्या है 234 A अगर आपने return time पे file नहीं किया तो आपको interest लगना शुरू हो जाता है from the next day only yes due date के next day से आपको interest लगता है interest किसके उपर लगता है tax payable जो आपका tax payable था as determined by AO minus आपने जो tax pay किया है advance tax TDS कटा है वो सब minus करने के बाद balance tax आता था is balance tax के उपर आपको 1% per month और part day off देना होता था so 234 A 1% per month और part day off आपको देना होता था मतलब salver का interest 12% per month on the tax payable यह जो tax payable है यहाँ है amendment यहाँ सुनना यह जो tax payable था यह AO के determine जो AO ने tax निकाला है वो इसमें से हम क्या-क्या minus करते थे हम minus कर लेते थे कोई भी advance tax हम minus कर लेते थे कोई भी TDS TCS हम minus कर लेते थे किसी भी प्रकार का relief जो section 90 और 91 के अंदर में मिल रहा हूँ relief जो किसके अंदर में मिल रहा हूँ 90 और 91 के अंदर यह कौन सा relief है इसे हम कहते है double taxation avoidance agreement double taxation avoidance agreement again CA final international tax का एक point था जो यहाँ पे आपको दिया था और इसलिए 234 A का theory important है practical important नहीं था क्योंकि 90 और 91 का relief आपको अब तक पता ही नहीं है इसके अलावा कोई MAT या AMT credit था आप वो minus करते थे कैसे निकालते थे tax payable tax payable मतलब जो final payable था AO ने जो आपका tax निकाला था हो minus advance tax minus advance tax जो आपने pay कर दिया है TDS, TCS जो आपके नाम के against में कड़ गया होगा relief जो section 90 और 91 के अंदर में है वो MAT और AMT बरबर यह minus होता था अब इसका एक practical problem क्या था जरह समझेगा आपने एक जरूर relief सुना होगा relief मतलब relief under section 89 1 fast tracking में might be यह point जो है यह हमने miss किया है मैं आपको बता रहा हूँ but it has got amendment हलाकि इसका practical aspect आपको नहीं आने वाला इसके लिए वो बिल्कुल relevant नहीं है ध्यान से सुनना एक relief है relief under 89 1 कहां पढ़ते हैं salary में पढ़ते हैं साहब कई बार advance salaries or years of salaries मिल जाती है तो tax rate increase हो जाता है जिसके against में relief मिलता 89 1 अब practical issue क्या था practical issue यह था कि जब AO computation करता था कई लोगों के case में वो क्या करता था जब यह tax payable compute करता था तो 89 1 का relief assessi को eligible भी है तो भी वो relief वो देता ही नहीं था 89 1 का relief अगर assessi को eligible भी है तो भी वो यह relief provide ही नहीं करता था और assessi बोलता था कि sir मिर्जे 89 1 का relief मिलना चाहिए मैं eligible हूँ यह को कहता था वो सब तो ठीक है पर इस section में हमें चारी चीजे माइनस करने को कहा गया है advance tax TDS TCS 1991 के relief MATE IMT credit इसके अलावा कोई relief माइनस करने को नहीं कहा गया है और जब act ही नहीं कहता मेरी करने की जिम्मधार ही नहीं है और ऐस इसे सवाल डिपार्टमेंट के बास कई सालों से आ रहे थे finance 2019 amend किया गया और कहा गया इसके साथ साथ एक और चीज़ हम कवर करेंगे relief under section 89 1 relief under section 89 1 यह भी क्या किया गया इसके अंदर से माइनस किया गया So AO amendment क्या है 89 1 का relief relief भी माइनस किया जाएगा जब आप 234 A निकालेंगे मैं फिर से एक बार बता दू इंटर लेवल पे CA, Inter, CS, Executive CA में लेवल के उपर यह बिल्कुल काम करेंगे यह क्योंकि 234 A के practical problem अब तक आपको आई नहीं है राइट हाँ और theory point of view से याद रखेगा जब आप माइनस करेंगे tax payable निकालेंगे तो 89 1 का relief आ सकता है लेकिन यह theory पूछेगा उससे उपर नहीं पूछ सकता अगर आपने return नहीं बरा 234 A का 1% का interest लगेगा tax payable पे लगेगा tax payable जो same advance tax में है advance tax में भी बिल्कुल इसी तरीके का क्या किया जाता है computation किया जाता है बोलने के बिल्कुल तरुत नहीं है same amendment का हुआ होगा advance tax के अंदर में हुआ होगा return file नहीं किया और एक चीज लगती है क्या 234 F fees fees लगती है आपको अगर आपने return time पे file नहीं किया let us start fees क्या है sir अगर आप return time पे file नहीं करते that is July या September आपको fees लगनी शुरू हो जाती है उस assessment year के 31st December क्या आपने अगर return भर दिया after the due date fees is 5000 December के बाद भरा fees is 10,000 rupees this is apart from any interest or any tax आपको fees भी लगता है अगर आपकी income 5,000,000 रुपे तक के ही है fees will not exceed 1,000 rupees so what is the fees depends करता है सबसे पहले आपकी income कितनी है 5,000,000 तक के होगी तो 1,000 fees 5,000,000 के उपर है तो देखा जाएगा आपने return कब भरा है अगर due date के बाद up to 31st December तक के भर दिया 5000 rupees is the fees उसके बाद भरा December के बाद let's say 1 January को 10,000 rupees आपको लगनी शुरू हो जाएगी एक सवाल मेरी income basic exemption limit से उपर है ही नहीं क्या मुझे fees लगती है क्या practical aspect answer is no आपको fees ही नहीं लगती क्योंकि tax payability नहीं आती तो आपको fees का provision आता ही नहीं वहाँ पर 234F पिछले attempt में आपको exam नहीं आ गया था this is the provision 234F और इसी के साथ साथ हमारा पहला topic खटम होता है along with the amendment आप चेक कर सकते हैं यह सारी चीज हमने पड़ी है notification जहां-जहां पे amendment वे and circular सब कुछ including amendment हमने खटम कर दिया यह सारे वो provision थे जो हमने complete किये एक बार आप लोग देख लीजेगा नजर गुमा लीजेगा कुछ बचा तो नहीं है and this is it पहला topic return of income हमारा होता है खटम करीब करीब एक घंटा 20 या 25 मिनिट लगे पर हमने इसे कर दिया complete exam point of you very important topic को बिलकुल मत छोड़ना is that done चलो जी next topic के साथ शुरू करते हैं बिलकुल ठकना नहीं है पानी पीलो पानी पीलो अच्छे से हो सके तो marathon के time पे chocolates अपने पास में रखना जो आप you know candies बोलते हैं आप candies अपने पास रखना है सुपारी रखना अपने पास में बिलकुल चूजते रहना कान में डाल देना और बिंदा सुनते रहना मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको बहुत जादा मजा आ रहा है और अगर आ रहा है तो मुझे कमेंट करके जरूर बता देना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या मेरे नंबर पर आपका मेसेज बिलकुल आ जाए तो बहुत अच्छी बात होगी राइट ओके सब्सक्रिप्शन पर आपके पास नहीं होंगे मोड्यूल से देख रहे होंगे जहां गई भी देख रहे होंगे फटा फटा जाओ एडवानश टैक्स के ऊपर ठीक है एडवानश टैक्स कुछ इस तरह से दिएवे हैं आपको एडवान्स टैक्स क्यों जैसा कि मैंने कहा यह अगें वह टॉपिक है जो आप चोड़ने वाले हैं वह सबसे पहले लेने वाला हूं यह बात बिल्कुल लॉजिकल है अम मोटिवेशन के लिए आपको बता दूँ वरकिंग ऑन माइसे चाहि यह है रूल होना चाहिए क्योंकि हमारे लाइफ में कई वार ऐसे लोग आएंगे परिवार वाले जो हमें जानते हैं ऐसे लोग आएंगे जो आपको गएंगे आप से नहीं होगा CPT, foundation था, ये तो लक से निकल गया था, एक बात याद रखना, आप अपने लिए वक कर रहे हो, अपने आप पे वक कर रहे हो, अपने काम के लिए वक कर रहे हो, और इसको बिल्कुल मत छोड़ना, कोई कुछ भी बोल दे, आपने अपना गोल बिल्कुल चालो रखना, हो सकता है, एक बार फेल हो, बहुत जल्दी चीजे ना मिले, लेकिन चीजे मिलेगी जरूर, ये बात याद रखना जाएगी कहीं ने, आज आते हैं टॉपिक, एडवांस टैक्स के उपर, क्या कोई अमेंडमेंट है, 234 B और C में है, लेकिन ये ऐसा अमेंडमेंट है, जो मुझे कोईशन एडवांस टैक्स के उपर बनते है, purely theory topic at CA Inter, CA final level पे हम इसके उपर करीब करीब 3 से 4 गंटा इंवेस्ट करते हैं, इस topic के उपर, क्यूंकि इसमें 234 B C बहुत जादा डीटेल के अंबर में होता है, इंटर लेवल पे ये बहुत जादा डीटेल में नहीं है, पर final level क के उपर बहुत जादा डीटेल में होना हम dedicatedly 3 अवर इसके उपर इंवेस्ट करते हैं, आई ये topic बताते है, 6 question है जो आपको आएंगे, पहला question, who is liable to advance tax, दूसरा question, who is not liable to advance tax, तीसरा question, what are the due dates of advance tax, चौता question, non payment of advance tax से consequences क्या होंगे, पाच्वा question आपको बनेगा, क्या capital gain and casual income क है या नहीं है, छटबा question आपको बन सकता है, क्या AO ऐसा को order issue कर सकता है क्या advance tax टेक करने के लिए, so मुटा मुटी तौर पे 6 question है, जो आपको इसमें बन सकते हैं, आईए सबसे पहले हम आपसे बात कर लेते हैं, who is liable to pay advance tax, right, section ने दो लोगों के उपर mandate लगाया है, दो या उससे जादा उससे advance tax परना है, after calculation, obviously जो इस section के अंदर में दिया है, या फिर जो person 44 AD and ADA, यानि presumptive income जो PGBP के अंदर में आता है, 44 AD, वो 8%, 6% वाला, 44 ADA, professionals, अगर आप अपनी income 44 AD, ADA के अंदर में disclose कर रहे हैं, आपको mandatory advance tax भरना है, आपकी tax liability 10,000 सो उपर जा रही हो, या न every person who is, who is liable to advance tax and liability exceeds 10,000 or more, second, every person disclosing his income under 44 AD and ADA, तो section दो स्वांट बड़ा क्लियर है, इन दो लोगों का advance tax liability देना है, वर्ड देखिएगा मेरे साथ साथ और highlight भी किजेगा, advance tax shall be payable during the financial year, एक मिनट पेक अप करना है, during the financial year, previous year में ही आपको advance tax देना होता है, in every case where the amount of tax payable, वर्ड क फोकस कीजेगा, tax payable, during the year, computed in accordance with the provision is 10,000 or more, इन सी क्यों देकर कि आपको destruct किया जाता है, क्या 10,000 पे भी advance tax liability आती है, answer is yes, computation अगर 10,000 पे आ चुका है, 10,000 पे भी advance tax liability आएगी, further, assessee who is covered under 44 AD and 44 ADA is also liable to pay advance tax, जो 44 AD और 44 ADA में आ रहा है, 44 AD presumptive income, presumptive income by professionals, इनको advance tax देना है, यह है पहला थेरी question जो आपको आएगा, दूसरा थेरी question जो आपको आता है, who is not liable to advance tax, advance tax किस को नहीं देना है, provision बड़ी clear है, पहला, जिसकी liability 10,000 से नीचे है, उसे advance tax देनी की ज़रूरत नहीं, दूसरा, senior citizen जिसे PGBP की income नहीं है, इसे advance tax देनी की ज़रूरत न नहीं है, तो दो लोग जिनने advance tax नहीं देना, पहला, हर परती जिसकी liability 10,000 से उपर जा ही नहीं रही है, दूसरा वेक्टी, जो senior citizen है, लेकिन उसकी PGBP income नहीं है, तो उसे advance tax देनी की ज़रूरत नहीं है, चेक की ज़रूरत नहीं है, चेक की ज़रूरत असेशी exempt from paying the advance tax, किस क इसको advance tax नहीं देना है, पहला, there is no income chargeable under the head of PGBP, तो assessi is individual, resident and is 860 or more, तो simple शब्दों में, senior citizen, senior citizen not having PGBP, अगर कोई भी senior citizen है, जिसको PGBP नहीं है, उसको नहीं देना है, या tax payable is less than 10,000 रूपी, यह 28 हो गया है, इसे 208 होना चाहिए, राइट, तो अगर आपकी tax liability 10,000 से उपर नहीं जारी, या आप senior citizen है, और आपको PGBP income नहीं है, आपको advance tax देने की ज़रौत नहीं है, अब आते हैं, computation के उपर, advance tax computation, जो section 209 में दिया है, advance tax कैसे compute किया जाता है, बड़ा simple है, क्या आपको compute करने बूला जा सकता है, क्या मुझे नहीं ल matter, यह सिफ और सिफ एक theory point है, कैसे निकालते है, advance tax payable, आजकल इतना hassle free हो चुका है, कि offices के अंदर में, automatic software से भारा जाता है, कि इसके advance tax liability क्या है, but still, आप जब तक कि, you know, academics में है, आपको यहां पर वही लिखना होगा, जो ICI कह रहा है, sir, so कैसे निकालेंगे, सबसे पहले, आ pay as you earn scheme भी कहा जाता है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, pay as you earn scheme भी कहा जाता है, तो sir, आपको सबसे पहले अपनी पांचो head की income estimate करनी पड़ेगी, यह estimation आपके पिछले सालों के details पे भी हो सकता है, income estimate करो, उस पर tax computation निकालो, tax में से आप क्या-क्या minus करेंगे, any advance tax paid, अगर करते है, DTAA relief, आप वो minus कर दीजे, MAT या EMT credit आपका कुछ होगा, तो आप वो minus कर दीजे, यह 4 minus करने के बाद, जो आया, यह आया आपका advance tax payable, यह अगर 10,000 यह इसस आता है, तो आपको advance tax देने की ज़रत है, check कर दीजे, वापस आपको याद दिरा दू, सबसे पहले आपको आपकी income estimate करनी है, चेकीजेगा, आपको आपकी income estimate करनी है, इसमें से brought forward losses के adjustment करने है, gross total income निकालना है, gross total income में से मेरे भाई, deduction minus करते हैं, tax payable निकालते हैं, कोई rebate है, वो minus कर देते है, final tax payable, सरचार्ज, if any, CES, if any लगा करके, एक net tax liability compute करते हैं, यहां से computation शुरू होता है, को अगर यह balance amount, अगर 10,000, और more है, तो आपको advance tax क्या करना है, देना है, computation का practical angle might be आपको नहीं आएगा, चीक है, तो अब तक example under few से क्या काम का, 208 काम का, यह, important की अगर हम list बनाएं, वापस से हम important की list बना दें, तो 208 अब तक आपके काम का है, 209 मैं not so important में रख रहा हूँ, not so important, ठीक है, important, अब आते हैं, तीसरे point पे, what are the due dates of advance tax, ठीक है, यह जो due dates अभी हम पढ़ रहे हैं, यह due dates 44 AD और ADA के लिए नहीं है, क्योंकि 44 AD और ADA के लिए एक ही due date दी गई है, जो end में है, इसके ओपर सबसे साथ MCQ आपको बन सकते हैं, कैसे MCQ इसके ओपर आएंगे मैं percentage पूछ ले, हो सकता है, what is the second percentage आप से पूछ ले, आपको पूछ ले, second installment का due date क्या है, इसलिए आपको काम का है, एक समय था, जब company SSC के लिए और individual SSC के लिए, यह जो due dates होती थी, अलगल होती होती थी, और इसके बाद अरुन जेटली साब ने आ करके, इसे streamline कर दिया था, हर क्या बोला मैंने, quarter, three months quarter, quarter खतम होने से 15 दिन पहले, आपको आपका advance tax देना है, पहला quarter कित तेगा, April, May, June, 15 June is the date, second quarter, July, August, September, 15 September will be the date, quarter खतम होने से 15 दिन पहले, right, December का बताओ, 15 December, March का बताओ, 15 March, बिल्कुल सही यही चार डेट है, 15 June, 15 September, 15 December, 15 March, यह चार डेट है, आपको देना है, सर किन किन percentage में देना है, मैं आपको बता देता हूँ, 15, 45, 75, 100, that is 15%, 45%, 75% and 100% of the overall liability, मतलब बिल्कुल किलियर है, जब भी next due date आएगी, you have to again estimate your income, क्योंकि हो सकता है, जैसे जैसे आप आगे बढ़े, आपकी income के estimations change होते जाए, yes or no, for example, जब पहला quarter चालू किसी ने नहीं सोचा होगा कि COVID-19 वाला situation आएगा और इस situations में losses जेलने पड़ेंगे, imagine, अब income estimate बिल्कुल आप पिछले पिछले साल हो सकता है, इसी टाइम पे कोई theater वाले का बहुत अच्छा profit हो और अभी COVID-19 situation के अंदर में, दो महिने से सारे theaters बंद है, now the point is, आप estimation करेंग in English 15% on 15 September, sorry 15 June, 45% on 15 September, then 75% on 15 December and 100% on 15 mark, you have to pay, now 44 ADA और ADA के अंदर में जो assesses आ रहे होंगे, क्या इन्हें भी 4 बार देना होता है, answer is no, याद करो PGBP, presumptive income वाले section याद करना, presumptive income तो आपके जो होते हैं, यह किसके उपर dependent होते हैं, presumptive income जो होते हैं, सर, यह आपके dependent होते हैं, sales के उपर, किसके उपर dependent होते हैं, sales के उपर, और sales के actual figure आपको at the end of the year ही मिलते हैं, hence, इनके लिए एक ही due date रखी गई है, साल भर में 15 March, 100% of the advance tax इन्हें कब देना है, 15 March के दिन ही, provide कर देना है, without any, you know, anything, आपको 15 March के उपर देना है, तो इसके उपर कैसे MCQ आ सकते हैं, in case of 44 AD, ADA, they have to pay advance tax in following installment, 1, 2, 3, 4, only one installment, 100%, advance tax इने क्या करना है, pay करना है, okay, अब सवाल एक को और उठा, किसर, मान लिजे, 15 June, 15 September, 15 December, 15 March, ये जो due date से जिन पर advance tax pay करना है, अगर ये कोई banking holiday हुआ, तो क्या, for example, आपको भी पता है कि second Saturday and fourth Saturday holiday होता है, मान लिजे, अगर ये इसी date पर आ करेंगे, आप इंडिया में है, एक दिन बाद, so, अगर किसी दिन, particularly, जो due date आ रही है, इस दिन अगर bank बंध हो, तो आप next working day के उपर pay कर सकते हैं, right, हलाकि अब ये बहाने थोड़े से अजीव है, क्योंकि आज हम already जिस situation में आ चुके है, हम online payment के जमाने में, तो आप ये situation के सामने कि बहुत, you know, bank बंध था, you know, आपको clear cut बोलेगा, online payment क्यों नहीं किया, so, ये बहाने आप थोड़े सोच समझ के बना ही है, अच्छा जी, एक और सवाल, sir, क्या जब हम advanced tax का computation करते रहते हैं, क्या हमें agriculture income भी consider करना है tax liability के अंदर में, हाँ, या हाँ, जल्दी से बो agriculture income भी consider करना होता है, जब हम advanced tax देते हैं, sir, ऐसा क्यों, agriculture income तो exempt है, agriculture income is not directly taxable, but indirectly taxable, याद रखना होगा method of aggregation, जहाँ agriculture income 5000 से उपर गई, और other income basic exemption limit से उपर गई, आपके tax computation का तरीका बदल जाता है, याद रखना पड़ेगा advanced tax के time पे, so, अगर कोई आप से पूछे, बहुत simple सवालों में, कि क्या, advanced tax compute करते वक्त, agriculture income को consider करना है, आपका जवाब आना चीए, yes, अब एक बहुत important practical issues था, जिसको address किया गया, department वारा, issue क्या था, अब होता ये था, कि चार्ट जो due dates बन रहे थी, वो बन रहे थी, जून, सब्टेंबर, डिसेंबर और मार्च, जबकि year end हो कोने वाला है, ठीक है, अच्छानक 17 मार्च को एक बहुत बड़ा new customer आ जाता है, और मेरे को एक लाग के sales all मिल जाते है, मेरा तो पूरे estimation chain, अब अगर advanced tax मैंने proper नहीं भरा, तो AO आएगा, AO बोलेगा, चल बेटा, मुझे क्या दे, interest दे, क्योंकि तूने advanced tax का computation सही नहीं किय तुझे interest देना होगा, मैं उको क्या बोलूगा, सर एक मिनिट, आप totally गलत काम कर रहे हैं, बिल्कुल गलत काम कर रहे हैं, पहली बाद तो आपने मुझे करने दिया estimate, आप जो advanced tax पे करवा रहे हैं, यह तो estimation based है, आपने मुझे करने दिया estimate, भला मैं आदमी मेरा result estimate नहीं कर सकता, आपने मुझे advanced tax estimate करने के लिए दे दिया, और एक मिनिट, year end होता है 31st of March को, तुम मेरे को बोल रहे हैं, पंदरा तारिक को estimate करके कर दो, logic ही गलत है, हट, मैंने भर रहा है, मैंने ख़ल रहा है, यह क्या बात हुई, आपने due date सी गलत दिया, last due date हो नीच यह थी, 31st March क कई business हैते होते हैं, जो रात के 12 बज़े तक चलते हैं, और उसके बाद भी, hotel की बात कर रहा हूँ, सर यह तो गलत है, सरकार को समझ में आ है, कि उनने एक technical default कर दिया है, law लिखते वक्त उनने लिख दिया 15 March, जबकि year end होता है 31st March को, कोई भी SSC बोलेगा कि हम कैसे सी estimation करे, ऐसे cases में सरकार ने एक और point insert किया, कहा, yes, last date is 15 March, पर अगर assessi 31st March के पहले भी advance tax दे देता है, या tax pay कर लेता है, इसे हम advance tax से consider करेंगे, जिसका मतलब यह हो गया, overall due date क्या है, आपकी due date है 15 March, लेकिन 31 March तक के भी जो आप tax pay करते हैं, during the previous year, इसे advance tax मान लिया जाता है, और यह तो आपके ऊपर कोई interest नहीं लगाता, यह बात याद रखिएगा, so आईए चेक करते है, 211, due date for payment of advance tax, क्या लिखा है, other than the person covered under 44 AD and ADA, 4 due dates है, 15 June, 15 September, 15 December, 15 March, कित्ता कित्ता pay करना है, 15%, 45%, 75%, the whole amount, MCQ कैसे पूचे जा सकते है, what is the percentage in case of second installment, याद रखना होगा, 45% of the liability calculated, calculation किसे साब से होंगे, यह, 209 के हिसाब से, और हर due date के उपर, calculation फिर से करना होता है, practical life में, आईए, वापस सलते हैं, a person covered under 44 AD and ADA, will pay the advance tax by 15th of March, कित्ता percent pay करेंगे मालिक, 100% क्या करना होगा, pay करना होगा, right, any amount of paid by advance tax, on or before 31st day of March, shall also be treated as advance tax, तो sir, जो आप 31st March के पहले भी tax pay कर रहे हैं, इसे भी क्या माना जाता है, advance tax माना जाएगा, if, third point, if on any due date, advance tax, this is a banking holiday, the payment is to be made on next immediate following working day, and no interest shall be levied under 234 B and C, so, अगर कोई date के उपर, आपको कोई holiday मिल जाता है, और आप उस दिन पे नहीं कर पाते, next working day पे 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 कर दीजा, आपको कोई interest नहीं लगाया जाएगा, while taking calculating advance tax, net agriculture income shall also be taken into consideration, method of aggregation, if at all applicable, तो आपको agriculture income को भी consider करना होगा, otherwise करने की जोड़त नहीं है, if the assessor does not pay any installment within the due date, he shall be deemed to be assessor in default, he shall be deemed to be assessor in default, अगर आपने advance tax पे नहीं किया, तो क्या हो जाएगा, अगर आपने advance tax पे नहीं किया, तो आपको BC हो जाएगा, अगर आपने advance tax पे नहीं किया, तो आपको हो जाएगा, एड्स, सर कैसी बाते कर रहे हैं, पहले हम कोरोना के अंदर है, आप एड्स की बाते कर रहे हैं, नहीं, यह science वाला नहीं, commerce वाला एड्स है, एड्स मतलब क्या, एड्स, सर एड्स हो गया, तो क्या हो जाएगा, BC, सर BC, हाँ, 234B and 234C का इंटरस लगेगा, अगर अगर आपने advance tax पे नहीं किया, तो क्या हो जाएगा, एड्स, कौन सा एड्स, commerce वाला एड्स, commerce वाला एड्स हो गया, तो क्या हो जाएगा, BC, BC, 234B और 234C का आपको क्या लगेगा, interest लगेगा, check it on, 234A, यह वो था, जो हम लोगों ने कहां पढ़ा था, return of income में, उसका एक detail यहां पे दियावा है, आप नहीं भी पढ़ेंगे, तो भी चल जाएगा, य यहां यह, 234B, यह है वो चीज़ जो आपको mandatorily पढ़नी ही पढ़नी है, 234B, कब लगता है, अगर आपने advance tax पे नहीं किया, या जो पे किया, it is less than 90% of assessed tax, आपने advance tax नहीं दिया, 234B, काम की चीज़ है, yes, काम की चीज़ है, मतलब, अगर कोई काम की चीज़ है, after 208, तो व वो है 234B, 234C, दोनों काम की चीज़ है, मतलब, एक दिन पहले कुछ पढ़ना है, 1, 2, 3, यह confirm पढ़के जाना है, 234B क्या कहता है, 234B कहता है, अगर आपने advance tax पे नहीं किया, liability थी, पे ही नहीं किया, या जो advance tax पे किया, it is less than 90% of assist tax, it is less than 90% of assist tax, अब आप ये पूछेंग ये ये assist tax मतलब क्या है, assist tax का मतलब है, tax which is calculated by income tax department, so if you have not paid the advance tax or advance tax is paid, but it is less than 90% of the tax calculated by AO, then interest under section 234B shall be applicable at the rate of 1% per month or part thereof, sir कब से, from the 1st day of previous year, till the date of assessment, so this is a huge interest, from the 1st day of assessment year, from the 1st day of assessment year, till the date of assessment, मतलब एक अपरिल से ये इंटर्स चालू हो जाएगा, the interest will start from 1st April and this will continue till the AO completes the assessment, till the AO completes the assessment, 1% per month, sir this 1% will be levied on what? this 1% will be levied on the net tax liability, net tax liability, tax liability calculated by AO, minus tax calculated by, tax already paid by assessor, right? now, here also comes an amendment, here also comes an amendment, which is relevant at CA final level, amendment है, पर मुझे ये लगता है, ये amendment CA final level पर है, क्योंकि आपको यहाँ पर ये computation ये नहीं दिये जाते है, फिर भी सुन लीजे, जब ये 234B का computation होता है, assess tax जो निकाला जाता है, वो क्या होता है, AO के द्वारा calculated, minus assessi ने जो pay किया वो, अब ऐसे cases में कई बार assessi 89.1 के रिलीफ के लिए भी क्या होता है, eligible होता है, पर AO क्या करता था? अगेन वही बात करता था कि 89.1 वाला पार्ट पे यहाँ लिखा ही नहीं है, तो मैं ये रिलीफ आपको नहीं दूँगा, law को amend किया गया, जहाँ पे 234A वो भी सुधारा गया, वहाँ पे इस section को भी सुधारा गया, और कहा गया, कि जब आप net tax liability निकालते रहेंगे, for the purpose of interest 89.1 का relief यहाँ पे भी minus करेंगे, तो यहाँ पे, कहीं पे आप लिख दीजे, relief under section 89.1 will also be reduced, यह एक point है, हाला कि मैं इसे important नहीं समझ रहा हूँ, बिल्कुल भी, हाला कि मैं amendment आपको जवरू बता रहा हूँ, पर मैं इसे important मन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है, final level पे पूचा, जाने वाला point है, So, again coming back to the topic, if advance tax is not paid, आपने advance tax pay नहीं किया, और paid, but less than 90% of assessed tax, interest at the rate of 1% per month और पाट देर, on the tax payable, calculated, minus paid and relief, इसके उपर आपको 1% देना होगा, कब से कब तक, from the first day of assessment year, till the date of assessment आपको ये interest देना होगा, हाला कि, एक और चीज है, कि, क्या इसकी माफी दी जा सकती है, 234B कि माफी दी जा सकती है, हां माफी देने का अधिकार, सिर्फ और सिर्फ CB, DT के पास है, और किसी के पास नहीं, आईए, चेक करते हैं, An assessee, who is liable to pay advance tax, failed to pay such tax, or assessee, who has paid the advance tax, but it is paid less than 90% of assessed tax, So, you have not paid the tax, or paid, but less than 90% of assessed tax, interest is payable, at the rate of 1% for every month, or part thereof, on what? Assess tax minus advance tax, which has been paid, जो आपने पे किया होगा, अब तक के वो, and साथ साथ में, relief under section 89.1 भी, इसमें से क्या किया जाएगा, minus किया जाएगा, कब से कब तक apply किया जाएगा, from 1st April of assessment year, पहले दिन के, कब तक to the date of determination under 143.1, और regular assessment is made, तो जब तक कि आप तो आपका income return assess नहीं हो जाता, या तो आपकी income assess नहीं हो जाती, तब तक कि आपका ये interest लागू रहेगा, ये एक नीचे वाला point है, ये point आप बिलकुल छोड़ सकते हैं, क्योंकि 143.1 आपको see, final में, detailed में cover है, topic, you know, assessment procedure के अंदर में, वो वहाँ cover है, तो ये point के उपर आप ध्यान नहीं देंगे, तो भी चल जाएगा, वो कह रहा है सिर्फ कि अगर 143.1 के अंदर में आपकी income change होता है, return process होने पे तो आपकी वो income को consider किया जाएगा, as income determined by A.O. तो अब तक हमने क्या पड़ा, हमने पड़ा, who is liable to advance tax, who is not liable to advance tax, calculation of advance tax, due date of advance tax, ये 4 question हमने कर दिये, पाचवा question हमने किया, अगर आपने advance tax pay नहीं किया, तो क्या हो जाता है, अगर आपने advance tax pay नहीं किया, तो AIDS हो जाता है, commerce वाला और उस पे 234B, और C लगता है, B के उपड़ का calculation हमने कर लिया, आईए 234C पे चलते, another very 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 interesting point, including the amendment, amendment same, 891 का relief मिलेगा, तो अब तक के हमने क्या पड़ा, 234A हो, या 234B हो, या 234C हो, जब भी interest calculate होगा, 891 का relief माइनस होगा, बस काम कतम, amendment इतना ही, 234A, 234B, 234C, जब भी calculation होगे, 891 के relief इसमें से क्या किये जाएंगे, माइनस किये जाएंगे, game over, यह amendment है section में, आईए section की बात करता है, wrong deferment का मतलब है, कि आपने जो 15%, 45%, 75% और 100% जो है, यह appropriately differ नहीं किया, यह appropriately calculate नहीं किया, as per the tax computed by AO, तो आपको 234C लगाया जाएगा, so after you file the return of income, AO will again verify that whether you have actually paid the correct advance tax or not, if he founds that you have not paid the advance tax or the installment of advance tax, are not appropriately bifurcated, he will live in an interest of 234C at the rate of 1% for each month, at the rate of 1% for each month will be live in, अच्छा जी सर, धान जसुनिया, so in case of assessi covered, 15% अगर वो पे नहीं करता, तो उसको directly 3 months का interest लगेगा, क्योंकि अब next due date जो आने वाली है, वो कब आने वाली है, सीधा 3 महीने बाद, so default के उप़र, जो भी उसका shortfall होगा, what is shortfall, 15% of tax due, minus any advance tax already paid, 15 September को 45% होना चीए था, यह shortfall हुआ, directly 3% का interest, so 15 December को directly 3% का interest, 3 months, 1 into 3, इसलिए 3% का interest, और अगर last due date में आपने पूरा tax सही पे नहीं किया है, तो 1% का आपको लगेगा, 1 month ही क्यों, और वैसी बात है, आप पे करने की due date सिर्फ क्या बचती है, March, so अगर पहला quarter सही पे नहीं किया, 3% का interest, तीसरा quarter सही पे नहीं किया, 3% का interest, च्वाथा quarter सही पे नहीं किया, आपको एक महीने का interest क्या हो जाएगा, लग जाएगा, अब यहाँ पे कुछ revolt हुगा department के साथ, वो revolt क्या हुआ, मैं आपको समझाता हूँ, revolt यह हुआ, कि जब ऐो, 234C लगा देता था, कि आपने estimation प्रॉपर नहीं किया, और इसलिए मैं आपके उपर क्या लगा रहा हूँ, 234C लगा रहा हूँ, आपको 234C का interest बरना पड़ेगा, असेसी कहता था, सर एक मिनिट, यह क्या मज़ा के, यह मतलब, मतलब, यह क्या मज़ा के, पहली बात तो आप हमें बोलते हो, कि अपनी income खुद estimate करो, हम estimate करें, गलत estimate किया, तो आप हमारे उपर interest भी लगा रहे हो, नहीं मतलब हम कौन, कौन हम, कौन, यह ना, यह बात department को समझ मैं, कि estimation में 19-20 थुड़ा बहुत होता ही होता है, yes or no, nobody could correctly estimate, 19-20, हला कि हम अब तक के जिन्दगी में कहते थे, 19-20 में कोई फरक नहीं होता, पर मैं कहूंगा, COVID-19 situation में, 19-20 में बहुत बढ़ा फरक है, यह अंदर सुनना, तो कहता थे, ठीक है, तो हम आपको 234C लगाएंगे, otherwise नहीं लगाएंगे, जिसका मीनिंग क्या हुआ, let's say, you estimated, instead of 15%, your tax paid is 14% of the liability calculated by department, it is less than 15%, 234C would have been applicable, पर department case 12% वाले provision से अब होगा, कि भलही आपने 15 पे नहीं गया, पर 12 से तो कम नहीं पे गया, it's okay, no 234C, पहले case में, एक और threshold limit ला दी गई, कि 15 नहीं पे गया, it's okay, पर 12 से नीचे नहीं चलेगा, एक और लाया, second estimation में, second estimation में हमें पे कित्ता करना होता है, 45%, if it is not less than 36%, no 234C will be applicable, so अगर 234C, 36% से नीचे है, तो ही आपको 234C लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा, कुल मिलाकर के बाद कित्ती कह दी, पहले दो installment में, अगर आपने 15 और 45 नहीं भरे, पर 12 और 36, 12 और 36 से नीचे नहीं है न, 234C नहीं लगाया जागा, इतना relief आपको दिया गया है, लेकिन ये last two के लिए नहीं दिये गया, क्यों, क्योंकि पहले दो installment देखोगे, तो अलरड़े हम हाफ येर में आ जाते, हाफ येर में आके किसी भी बिजनस्मेन को समझ जाता है, कि उसका next six months का turnover, मोटे-मोटे तौर पे क्या होता होगा, और इसी के लिए ये आगे के लिए नहीं दिया गया, चेक करते हैं, however, if advanced tax paid by SSE on the current income, on or before 15th June और 15th September, is not less than, not less than 12 or 36% on the tax due on the returned income, जो आपने return income किया है, उसके उपर, then the assessi shall not be liable to pay any interest on the amount of shortfall, interest is payable at every 1% for month और part दे रहो, तो पहले due date में सोई, by default में तीन मेने का ही interest लगेगा, 234 B, 234 C, game over, वापस एक बार फटा फट रिकॉल कर लेते हैं, आपने advanced tax pay नहीं किया, तो क्या होगा मालिक, advance tax अगर आपने पे नहीं किया, तो आपका क्या होने वाला है, एड़ जो जाएगा, commerce वाला, commerce वाला एड़ जो जाएगा, 234 B और C का आपको interest लगेगा, 234 B and 234 C का interest लगेगा, 234 B कब लगता है, जब आपने advance tax pay नहीं किया, या जो advance tax pay किया, it is less than 90% of assessed tax, 234 C कब लगता है, when there is a no proper deferment of advance tax, तो आपको 234 C लगता है, चाहे वो 234 A हो, 234 B हो, 234 C हो, all time जब हम calculation करेंगे, relief under section 89 1 minus होगा, और ये है finance tax 2019 का amendment, याद रखिएगा, exam under view, not so relevant, क्योंकि आपको इस पर practical question नहीं आने वाले, थेरी आ सकता है कि क्या, इस में से minus किया जाएगा, क्या आपका answer होना चीए, yes, payment of advance tax in case of capital gain and casual income, एक ऐसा थेरी question जो बहुत ज़्यादा, पूछा जाता है, तो यहाँ पर 234 का importance रखा गया है, और सवाल पूछा गया, क्या capital gain और casual income पे भी advance tax आता है क्या, मैं आपको बता दू, capital gain and casual income are such kind of income, which cannot be predicted, yes or no, suppose I have taken a lottery, I cannot say that yes, I am going to get the price, no, so whether advance tax is payable on such kind of income, I should say you, yes, advance tax is payable on all kind of income, when I say all kind of income, it encompasses capital gain as well as casual income, it encompasses capital gain as well as casual income, so hence the answer is yes, advance tax is payable on all kind of income, be it capital gain, be it casual income, however since this income can't be predicted, advance tax liability will arise on the next due date, on the next due date after the income so arised, so let's say if I won the price on 1st August, 15 June date gone, what is the next date, 15 September, you have to pay by 15 September, if so paid, no interest would be levied, so whether it is liable to advance tax, yes, check it on, advance tax is payable on all, all, all type of income, including the capital gain, winning from lottery, crossword puzzles, and such kind of etc income, however, it is not normally possible for an SSC, to estimate, to estimate the capital gain, or casual income, which is generally unexpected, therefore, it is provided, if any income such arise, after the due date of any installment, then the entire amount of tax, shall be paid, in the remaining installment, of advance tax, sir suppose, none of the due date is pending, let's say it arise on 17th of March, 15 March due date to be gone, so, remember, I told you, 15 March to 31 March, के बीच में भी, जो advance tax paid होता है, या जो tax paid होता है, उसे क्या नाम दे देते है, advance tax, so, if no due date is pending, on or before 31st March, you have to pay, so, where no such installment is due, by 31st March, of the relevant financial year, you have to pay, if amount so paid, then no interest, interest मतलब, किस बारे में बात कर रहे, 234 B और 234 C, on late payment will be levied, बड़ा थेरी कोश्चन है, बिल्कुल इतने 3 पूंट लिख दीज़, आपको पूरे के पूरे मार्क्स आ जाएंगे, पूरे के पूरे मार्क्स आ जाएंगे मालिक, येस, ओके, so, 234 payment of advance tax, in case of capital gain and casual income libel, now, 210, काम का है, येस, सर काम का है, मैं आप उताते हैं, तो क्या है, 210, मान लीजे, आप return भरते हैं, the assessi files the return, after this return, filed by the assessi, AO completes his duty of doing the assessment on this particular return, so, AO will do assessment on this return file, now, AO को अगर ऐसा लगता है, कि इस assessi ने क्या पे करना चाहिए, advance tax पे करना चाहिए, या, मान लीजे, पिछले returns को देखते हैं, AO को ऐसा लगता है, कि इस साल assessi को क्या करना चाहिए, advance tax भरना ही चाहिए, तो ऐसे cases में, AO क्या करेगा, एक order issue कर देगा, किस को issue करेगा, assessi को issue करेगा, और order दे करके, assessi को बोलेगा, you should pay advance tax, by this date and this much percentage, no appeal is possible against such kind of order, if this order is received, the assessi is liable to pay the tax as given, yes or no, otherwise he will pay the consequences, now question arises, how AO will compute his liability, मतलब AO किस basis पे लिए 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 करेगा, generally AO compute the liability, on the basis of his past returns, on the basis of his past return, or the return filed in the current year, इसके basis पे, whichever is higher generally, whichever is higher, उसके basis पे वो decide करता है, कि क्या assessi से, इस साल advance tax भरवाना है या नहीं भरवाना है, so what is 210, 210 is simple power with AO, he can order the assessi to pay the advance tax in the current year, based on his past records, check, if the assessi has not paid, or short paid the advance tax, so assessi ने advance tax पे ही नहीं किया, या short pay किया है, then AO may make an order, कौन करेगा, AO assessing officer, may make an order, and ask the assessi to pay advance tax, in installment, or installments due, after the date of order, AO can pass the order, up to the last date of February, मतलब 28 और 29 फरवरी तक, आपको क्या किया जा सकता है, यह order दिया जा सकता है, the AO shall compute the advance tax, by taking into account, the total income assessed, from the latest previous year, or total income declared in return, तो पिछले साल की जो income है, या इस साल जो declare किया है, whichever is higher, यह basis लेकर किया, आपको इस order को issue किया जा सकता है, no appeal is possible against this order, and if this order is received, the assessi will be liable to pay the tax, otherwise, interest and penalty will work out, so is that done, yes sir, एक है rule 119A, इसे भी समझ लीजे बहुत easy है, rule 119A क्या कहता है, जब भी आप advanced tax compute करते रहेंगे, या interest compute करते नहींगे, sorry not advanced tax, जो advanced tax का income है, यह advanced tax, या इसके उपर का interest, तीनो, income और tax, और interest, shall be rounded off, in multiple of rupees 100, so, it shall be rounded off, in the interest जो आप calculate कर रहे हैं, या tax जो आप calculate कर रहे हैं, it shall be rounded off in multiple of 100, ignoring the fraction of 100, and accordingly, the interest under 234A, B and C, this procedure of round off should be followed, so 234A, B and C, जिस इस purpose के ले calculate कर रहे है, will be rounded off in multiple of rupees 100, otherwise, normal income या normal tax, जो है, वो 288A या 288B के साफ से, round off होते हैं, in multiple of rupees 10, पर जब हम 234A, B and C का calculation करते हैं, that has to be rounded off, in multiple of rupees 100, ये MCQ बोल करके, if any, पूचा जा सकता है, आप देख सकते हैं, हम लोगों ने complete कर लिया है, ये भी topic, आपको एक question दिया है, मैंने ये question देख लेना, ये कैसा question है, fast track book के अंदर में, जो almost पूरे provisions, इसके अंदर के cover करता है, तो एक बार देख लेना, practical question है, मैंने जान मुझके डाल रखा है, CA final पे मैंने ये question डाल रखा है, वहीं से निकाल करके, आपको देदिया है, तो एक बार इस question को देख लेना, again exam point of view से, क्या क्या important, 208 किसको liability है, 234 BNC, interest वाला theory का portion, and 234 capital gain and casual income वाला point, यहां पे हमारा, एक और topic खतम होता है, advanced tax, किस-किस को applicable है, किस-किस को applicable नहीं है, 6 question कुल मिला करके आएंगे, बहुत easy, purely theory, आदा गंटा max लगता होगा, आदा गंटा 40 मिनट बहुत हो गया, इतना आपने कर लिया, advanced tax खतम हो गया, इससे अलावा आपका advanced tax कुछ नहीं करना, वो question एक बार देख लेना, थेरी question देख लेना, आपका काम खतम हो जाएगा मालिक, so by this time, almost two hours, हम लोगों ने दो topic खतम कर दिया, return of income, जिसमें substantial amendment थे, and advanced tax हम लोगों ने खतम कर दिया पर हूँ, so do topic खतम, अब आते हैं, तीसरे topic के उपर, so let's start, चलो मेरे भाई, next topic पर आ जाते हैं हम लोग, next topic है capital gains, yes, आ जाओ भाई साब पड़ा पड, दो topic अब तक हम लोगों ने complete कर लिये हैं, topic के नाम थे, आपके return of income as well as advanced tax, अब हम आ चुके हैं, capital gains के उपर, तो आओ मेरे भूस्तों, capital gains वाला topic उटा लेते हैं, head उटा लेते हैं, head उटाने में सबसे बड़ा benefit यह होगा, कि आप लोग भी छोटे इड़ा topic से परिशान हो गये होगे, एक मस्त बड़ा head complete कर लेते हैं, marathon का time में एक मस्त बड़ा head complete कर लेंगे, मजा आ जाएगा, ठीक है, topic के उपर आ जाते हैं, सबसे पहले तो मैंने आपको यहां पे पूरी list दिये हैं, along with the page number, कि आपको कब कौन सा section कहां से करना है, आप यहां से देख सकते हो, साथ-साथ में मैंने आपको दिया वाए, यहां पे important sections अगया, amendments जहां पे हुए हैं, मैं आपको बता दू, तीन जग़ा, चार जग़ा ऐसी जहां पे amendment हुए है, buyback related provisions में, exemption 54 की series में, non-regarded as transfer में, non-resident के case में और 112 एक calendar में, मेहनत की शुरुवात करते है, capital gain से कुछ section important में रखूँगा, कुछ section not important में रखूँगा, जो not important में रखूँगा, उसके ओपर बहुत जादा time नहीं लगाएंगे हम लोग, क्योंकि हम लोग को पता है, हमार का पास marathon के अंदर में time कम है, regular batch होती है या fast track होता, तो हम इसके उपर बहुत जादा दिमाग लगा भी लेते हैं, सबसे पहले capital gain चालू होता है, 45 से लेकर के 55 तक के, याने section 45 से लेकर 55 तक की series, पूरी की पूरी capital gain की series, आप लोग को दी भी है, section 45 1 की बात करें, charging section, important बिल्कुल नहीं, right, so again मैं यहां पर अगर एक list बना दू, important and not so important, ठीक है, तो इसके अदर में सबसे पहले दालूँगा, 45 1 की series डालूँगा, क्यों क्योंकि आपको यह सिर्फ बताती है, capital gain rise कब होता है, एक्जाम में इसके उपर कोई question नहीं पूचा जाता, inter-level पर, सवाल क्या है, कब capital gain taxable होता है, 4 condition है जो आपको satisfy करनी है, जिनके satisfy करने पर, आपको capital gain की taxability आ सकती है, पहला there must be capital assets, capital asset क्या होना चाहिए, transfer होना चाहिए, gain must arise in the previous year, and such gain is not exempt, चाहर कंडिशन वापस से, there must be capital asset, capital asset must be transfer, gain must arise in the previous year, and such gain is not exempt, so यहाँ पर आप लोग देख सकते है, capital gain, capital gain must arise in the previous year, capital asset must be transferred, and such gain is not exempt, एक-एक करके detail पर बात करते है, सबसे पहले बात करते है, capital asset के उपर, capital asset defined है, section 2, subsection 14 के अंदर में, section 2, subsection 14, capital asset को define करता है, क्या यह important category के list में है, या not important category के list में है, बता दू आपको, यह not important category के list में है, sorry, 45, 1 मि मैंने important में डाल दिया, यह भी not important को ही बोल रहा था, मैंने गलती से यह डाल दिया, 2, subsection 14, again not so important, capital asset के definition है, क्या कहता है, capital asset क्या क्या है, capital asset means, capital asset means property of any kind, connected to business, not connected to business, movable, immovable, tangible, intangible, so capital asset, मतलब, वो property, किसी भी तरीके से हो सकती है, चाहे वो business से connected हो, नहीं हो, movable हो, immovable हो, tangible हो, intangible हो, हर तरह की property, capital asset के अंदर में, cover होती है, right, and includes, दो चीज़े, इसके अंदर में include होती है, पहला, right, in relation to any Indian company, of control and management, यह provision नहीं थी, Voda phone के कारण, हमने Voda phone case बहुत अच्छे से discuss किया था, चाहे वो fast or regular close हो, तो अगर किसी Indian company का control and management भी हो, तो भी वो क्या माना जाएगा, yes, वो माना जाएगा, that it is capital asset in India, और Indian company का control, अगर कोई sell करता है, तो इसके उपर capital gain आएगा, second, FII having asset, FII holding security in India, see, FII क् करते थे, FIIS that is foreign investment mutual funds, वो इंडिया में आते थे, इंडिया में सबसे पहले investment करते थे तो, capital asset को बाद में PGP बता करके अपने expenditures भी claim कर लेते थे और high tax liability से बाहर निकल जाते थे, भारत सरकार को पता चला कि यह लोग तो हमें बेवकूप बना रहे हैं, provision में change किया गया, कहा ग लाएगा, so property of any kind connected to business, not connected to business, movable, immovable, tangible, intangible, includes control and management of an Indian company, shares and securities holded by FIIS, always capital asset, but capital asset exclude, capital asset में कुछ चीज़े नहीं आती, कौन कौन सी, पहला, stock in trade, मैं जब आपको capital gain पढ़ा रहा हूँ, तो मैं आपको कई बार यहां से TDS में लेकर जाऊँगा, कई बार यहां से agriculture में लेकर आपने बिलकुल यहां से stick रखना है, जिससे कि मैंने आपको पहली कह दिया था, आपको मेरे साथ ही चलना होगा, skip बिलकुल करने की कोशिश मत करना, पहला stock in trade, stock को अगर sale करके कोई भी income आती है, that income has to be PGBP and not the capital gain, hence stock in trade will not be treated as capital assets, second, personal effects, what is personal effects, the things, the assets which are used for personal purpose, will not be regarded as capital assets and therefore, you are not li to capital gain, हला कि personal effects has got exceptions, personal effects को क्या है, exceptions है, मतलब कुछ चीज़े capital gain मानी जाएगी, personal effect means movable property, इस point के उपर बहुत जादा focus करना, personal asset means movable property, जिसका meaning है, immovable property, भले personal use के लिए क्यों न हो, वो हमेशा capital asset मानी जाएगी, for example, आपका घर, आपका घर आप रहने के लिए use करते हैं, पर personal effect के अंदर में सिर्फ movable property cover होती है, so personal effect means movable property, but excludes जड़ पास, बहुत simple है, याद रखने का तरीका, जड़ पास, यह जड़ पास क्या है, यह, यह सारी चीज़े आपकी capital asset मानी जाएगी, और इसको transfer करने पे capital gain ज़रूर आएगा, कौन कौन सी चीज़े, j, jewelry, a, archaeological collection, d, drawings, p, p, painting, s, sculptures, any work of art, और मैंने last में जान मुझके, immowable property लिका है, हला कि definition का यह part नहीं है, but उसका interpretation है, so what is capital asset, property of any kind, whether movable, immowable, tangible, intangible, control and management include होता है, security is holded by FII includes होता है, क्या include नहीं होता, stock interest में include नहीं होता है, personal effect include नहीं होता है, but personal effect exclude, जड़ पास, जिसका मतलब, मान लिखे, jewelry, let's say bracelet, bracelet मैं अगर sale करता हूँ, मैं भले personal use के लिए use कर रहा हूँ, movable है, पर इसको बेचने पर capital gain आएगा, क्या answer is yes, आएगा, क्योंकि यह personal effect की definition से क्या गिया गया है, exclude क्या गया है, एक घर जिसमें मैं रहता हूँ, अगर मैं वो sale करता हूँ, क्या इसके उपर capital gain आएग to capital gain, but silver utensils जो आप use कर रहे हैं, this would not be liable to capital gain, silver utensils जो आप sell कर रहे हैं, this would not be liable to capital gain, इसके उपर महराजा सिंगी का एक case है, बस इस तना याद रखना है, these are not liable to capital gain, उससे आदा आपको बिलकुल याद नहीं रखना, तीसरा, rural agriculture land in India, yes, ये काम की चीज, rural agriculture land in India, अगर agricultural land, urban ना ह रूरल agricultural land है, तो इसे capital asset नहीं माना जाता, और इसके उपर capital gain arise नहीं होता, now the point is, sir, rural urban क्यों नहीं, मतलब क्या urban land आपका capital asset होगा, answer is yes, urban land capital asset होगा, पर rural को exclude किया गया है, specifically, चौता specified bond, कुछ bond है, जो भारत सरकार में notify किये है, जिनको बेचने पर क्या नहीं आएगा, capital gain नही में दिया है, मेरे regular book में भी दिया है, पर ये bond को अब आपको याद रखने की जौरत नहीं है, हलाकि discuss जरूर कर लेते है, national defense bond, gold bond, 6.5% gold bond, 7% gold bond and any other notified bond by the government, हलाकि इन में से अब कोई भी specifically work नहीं कर रहा, तो आपको याद रखने की जौरत नहीं है, चार चीज़े याद रख company plus FII जो investment rule कर रहा है, whether as a investment or stock in trade, पर चार चीज़े capital asset नहीं है, stock in trade, rural agriculture land in India, personal effects and specified bond, ये capital asset नहीं है, मतलब इन को sale करने पर क्या नहीं आएगा, capital gain नहीं आएगा, one of the condition was capital asset, capital asset क्या होनी चाहिए, transfer होनी चाहिए, क्या transfer कहीं defined है, answer is yes, section 2, subsection 47, 2, subsection 47, यहां लिखा है साब, 2, subsection 47, किस बारे में बात करता है, transfer के बारे में बात करता है, sir, important category, not important category, again not important category, क्योंकि आपने जितने भी capital gain वाले problems all की होंगे, आपने देख लिया होगा, ये सिप एक बार first time understanding के लिए है, इसके बाद इसके उपर बहुत ज्यादा time नहीं लग transfer मतलब कब capital gain rise होता है, capital asset transfer करने पर capital gain rise होता है, तो transfer में क्या सिप sale आता है, ना मुन्ना ना, इसके अंदर में आता है, sale, exchange, relinquishment of right, extinguishment of right, मतलब अगर आप asset base देते हैं, cover, exchange करवा लेते हैं, for example, मैंने, मेरे पास एक land पढ़ा था, मैंने builder को दे दिया, builder ने क्या किया, इसक exchange is liable to capital gain, answer is yes, मान लीजे gold, पुराना gold देके नया gold ले लिया, whether it is liable to capital gain, answer is yes, so, sale, exchange, relinquishment of right, खुद हो के हमने अपने अधिकार छोड़ दिये, this will amount to relinquishment of right, तो अगर आपने अपने अधिकार छोड़ दिये किसी चीज के उपर, तो इसके उपर capital gain rise होगा, and आपको tax देना हो extinguishment of right, कई बार ऐसा होता है कि आपसे आपके अधिकार ले लिये जाते है, right, let's say redemption के उपर होता है, compulsory acquisitions के उपर होता है, सरकार आपसे क्या करती है, अधिकार ले लेती है, और बदले में आपको compensation दे देती है, ऐसे cases में आपको जो amount मिलती है, that is also liable to capital gain, so, sale, exchange, relinquishment of right, extinguishment of right, compulsory acquisition, सरकार आपसे आपकी ले लेती है, road, dam, bridge, canal, port, airport, they use it for that particular purpose, right, so, if the government compulsorily acquies your land, this will amount to transfer, then, another is, conversion of capital asset into stock in trade, it was in earlier case, which says, if a capital asset is converted into stock in trade, अगर अपका capital asset stock in trade में convert हो जाता है, इसके वो transfer माना जाएगा और इस पे capital gain जरूर आएगा, redemption of zero coupon bond, though many of the companies now do not issue zero coupon bond, what is a zero coupon bond, a bond which is issued at discount and redeemed at par, so, nowadays, company tends to issue rupee denominated bond, instead of zero coupon bond, but still, law says that, if a zero coupon bond is redeemed, it will be treated as transfer and it will be liable to capital gain, So, sale, exchange, relinquishment of right, extinguishment of right, compulsory acquisition, conversion of capital asset into stock in trade, redemption of zero coupon bond, and any transfer, any transfer under the part performance of contract under the TOFA, for example, if I have transferred the asset, but it is not registered, I have transferred the asset, but it is not registered in other's name, however, consideration and rights of the properties are transferred, I have received the consideration, but registry is not done, whether liable to capital gain, answer is yes, because registration is just a formal process, and hence, capital gain is liable, so, any transaction, in part, performance of contract covered, any transaction of becoming member of a society, having home, building home, or scheme, now understand, now understand, what happens, let's say, today, when property sale happens, specifically, where I will tell you, when property sale happens, maximum case, flat sale happens, when property sale happens, if you go to property sale happens, you will call then, it can be a member, so, when property sale happens, if you are a member, not it will be a member, not that owner becomes a member, owner, cooperative society is shown on stolen condition, in order to take the benefits of exemption, as well as time duty, और आप उसके कौन होते हो, मेंबर होते हो, तो आपने अपना मेंबर्शिप भी किसी को ट्रांसपर किया, ओनर्शिप तो कौपरेटिव के पास ही रहेगी, मेंबर्शिप भी किसी को ट्रांसपर किया और इसके लिए कंसिडरेशन मिला, that will be regarded as transfer, हलागी इतने सारी चीज़े याद मत रखना, sale, exchange, relinquishment, extinguishment, ये चार वर्ड में भी पूरा आपका transfer का definition cover हो जाता है, so definition एक बार फटा-फट दिख लिजे, sale, exchange, relinquishment, extinguishment, हम आजाते हैं वापस से section 45 के उपर, section 45 क्या बात कर रहा है, there must be capital asset, capital asset can't define the two subsection 14, important no, उसके बाद क्या होना चीए, transfer होना चीए, transfer 247 के अंदर में, तीसरा word है gain, ज़र ध्यान से सुनना, तीसरा word कहा है बिटा, gain, यहाँ मैं आपको कुछ लिखवाना चाहूँगा, in fact ध्यान देना चाहूँगा, gain, gain दो प्रकार के, it may be positive, gain may be negative, मतलब, जब हम gain की बात करते है capital gain में, तो यह positive gain भी हो सकता है, और negative gain भी हो सकता है, तो याद रखे, कभी खुशी, कभी गउं, लेकिन जो भी होगा, जो भी होगा, या तो होगा long, या तो होगा short, there is no middle term gain, या तो यह long term capital gain है, या तो यह short term capital gain है, long term capital gain या short term capital gain किस basis पे arise होता है, पोहा, किस basis पे arise होता है, पोहा, सर पोहा, हाँ, period of holding of asset, asset long term है या short term है, क्या यह price पे depend करता है, answer is no, क्या यह size पे depend करता है, answer is no, यह depend करता है, पोहा के उपर, किस के उपर depend करता है, पोहा के उपर depend करता है, आपने कितने दिन उस asset को hold किया, holding capacity के basis पर depend होता है न size न price न अधर चीज़ों पर dependent होता है यह सिर्फ और सिर्फ पोहा पर depend होता है period of holding of assets के उपर अब long term कब माना जाएगा और short term कब माना जाएगा ध्यान दे सुनियेगा अगर financial asset है कौन सा asset बेटा? financial asset है financial asset आपने hold किया है for 12 months or less अगर आपने कोई financial asset 12 महीने या उससे कम dot 12 महीने या उससे कम hold किया the nature of property will be a short term capital asset special asset special asset की category में दो पहला immovable property दूसरा unlisted shares immovable property unlisted shares holded for 24 months or less अगर immovable property है जो आपने 24 महीने से कम hold करी या dot 24 मेंने hold करी या unlisted share है जो आपने 24 महीने या उससे कम hold किया तो इस property को हम short term capital asset कहेंगे इसके अलावा बाकि सब को फेक देते है others की category में जहाँ पे आपने hold किया for 36 months or less या आपने hold किया for 36 months or less so let's say तीसरा बढ़ हमें मिला था gain gain दो प्रकार के हो सकते है positive और negative इन्हें हमें classify करना पड़ता है या तो long term में या तो short term के अंदर में short term कम मानेंगे अगर financial asset 12 महीने या उससे कम hold किया तो special asset being immovable property and unlisted share 24 months या उससे कम hold किया तो और other asset 36 महीने या उससे कम hold किया तो ये short term होंगे और यही अगर इससे जादा हुए that is financial asset holded for more than 12 months holded for more than 24 months special asset और other asset holded for more than 36 months तो इसे हम कौन से category में लेके आ जाते है long term में लेके आ जाते है तो देखा आपने ये इसके उपर depend नहीं करता कि उसका price किया है let's say 2 करोड का asset 2 करोड का एक घर हम लोगों ने 9 महीने के अंदर में sell कर दिया nature will be short term और वही उससे 42 months के बाद sell किया the nature will be long term तो price पर depend नहीं करता size पर depend नहीं करता ये depend करता इस सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ पर और वो क्या है बिटा पोहा period of holding of asset इसके उपर depend करता है अब आपको कुछ चीज़े जो समझनी है पहला financial assets में क्या-क्या आता है यहीं पर page 1 पर दियावा आपको financial assets में क्या-क्या आता है financial assets में सबसे पहले आता है listed shares जी हाँ इसलिए हम unlisted shares को special category के अंदर में डालते हैं जिसका पोहा 24 months रखा जाता है तो पहला listed shares दूसरा securities being debenture or government securities which are listed so debentures and government securities इसको financial assets में डाला जाता है units of UTI whether quoted or not being unlisted or not UTI के units इसके अंदर में covered है zero coupon bond financial assets की definition में आता है units of mutual fund whether quoted or not यहाँ आता है कुल मिला के क्या नहीं आते दो चीज़े नहीं आती financial assets में याद रखने वाला point दो चीज़े financial assets में नहीं आती कौन सी दो चीज़े unlisted shares और दूसरा debt oriented mutual fund यहाँ जो यह mutual fund कवर कर रहे है यह equity oriented mutual fund है दो चीज़े इसके अंदर में नहीं आती एक unlisted share और debt oriented mutual fund इसका पोहा कितना पकड़ा जाता है याद रखे इसका पोहा है 24 month whereas इसका पोहा है 36 month पोहा period of holding of asset जिसका मतलब अगर कोई debt oriented mutual fund है debt oriented mutual fund है यह sale करता है 36 month के बाद तो long term 36 month से पहले अगर sale कर देता है तो इसे हम क्या मान लेंगे short term मान लेंगे is that done साथी साथ में type of capital asset भी यही निप्टा दीजे financial asset, special asset, other asset special asset के category में कित्ते बिटा दो ही चीजे immobile property, unlisted shares financial asset, hold it for more than 12 months 24 months, 36 months याद रखने का बहुत simple तरीका 12-12, 12-24, 12-36 मतलब क्या, 12-1s are 12, 12-2s are 24 12-3s are 36 simple basis for calculation काय के उपर depend करता है पोहा के उपर depend करता है period of holding of asset, यहाँ आजो, यहाँ आपको मिल जाएगा period of holding of asset, आपने asset कितने दिन hold किया अब asset का holding period कैसे निकालते हैं वैसे तो आप module देखोगे, मेरा book देखोगे, इस पर पूरा एक page दियावा है कब, कहा, कैसे holding period calculate किया जाता है लेकिन मैं आपको marathon purpose से बहुत short के अंदर मैं आपको clear कर देता हूँ कि holding period कैसे compute करते है, बहुत simple तरीका है let us understand अगर मेरे पास ये एक asset है, assume this is a capital asset, ठीक है अभी capital asset मेरे पास किस तरीके सा सकता है, दो तरीके है या तो मैंने इससे purchase किया होगा या तो मैंने इससे gift, will या inheritance में लिया होगा या other mode, हो सकता है, कौई बोले च॔री किया होगा चकारी किया होगा, whatsoever, other mode it may be amalgamation, demerger whatsoever, किसी भी तर अगर तरीके से understand करते है अगर मैंने इसससे purchase किया है तो कहां से कहां तक के मैंने इसे hold किया होगा, जहां से लिया, से लेकर के जहां तक बेचा, completed months हमें count करना है, number of fraction of months ignore होता है, to be very honest, आपको problem देख करके वैसे समझ जाएगा, long term है या short term है, इसके holding period से, यह सब इतना important है भी नहीं, पर फिर भी मैं आपको बता रहा हूं, हो सकत will और inheritance में मिला है, तो क्या सिर्फ मेरा holding period होना चाहिए, for example, let's say, मेरे dad में year 2002 में लिया, मुझे 2011 में gift किया, मैं 2019-20 में sell कर रहा हूं, तो बताइए, holding period मैं कब से count करूं, मेरा 2010 से count करूं, या 2002 से count करूं, बिल्कुल सही जवाब, 2002 से हमें count करना पड़ेगा, that is holding period of assessi plus holding period of previous owner कई बच्ची आपे सवाल पूछते हैं, कितने previous owner, हाला कि अब तक के सवाल से final level पे भी नहीं आया है, पर मैं आपको बता दू, previous owner means any number of previous owner, let's say, मेरे dad के dad ने purchase किया था, तो वहां से जब से आया है, वहां तक कि हम क्या करेंगे, consider करेंगे, वापस से, so पोहा, कैसे calculate किया जा होगा, तो holding period of assessi plus holding period of previous owner, हमें क्या करना पड़ता है, count करना पड़ता है, check कर लिजे एक बार, पटा-फट, where, where it is purchased, where it is purchased, from the date of acquisition to date of transfer, gift, will, inheritance, amalgamation, demerger, holding period of assessi plus holding period of previous owner, ये last वाला point छोड़ दीजे, मैं थोड़ी देर बात पढ़ाऊंगा, आपको, right sir, so देख सकते हैं, आप अपना पहला page पूरा का पूरा complete हो चुका है, यहां कि हमने तीन word खतम कर दिये, तीन word कौन-कौन से थे, there must be capital asset, capital asset must be transferred, gain must arise, exam under view, तीन हो बिल्कुल काम के निया, relevant नहीं है, एक बार पढ़ना, छोड़ देना, आगे बढ़ जाना, यहां आप exam से एक दिन पहले यह देख र होता है, अब आपका सबसे जादा बड़ा important section 48, सबसे जादा काम का और आदे से जादा capital gain computation, इस section के उपर depend करता है 48 के उपर, तो 48 के उपर बहुत ध्यान लगा लेना, सबसे पहले 48 आपको देता है, computation of capital gain, capital gain को compute करने का तरीका, next page पे आएंगे, तो यहां आपको दिख capital gain का computation कुछ इस तरह से है, short term capital gain, long term capital gain, पूरे income tax में, पूरे income tax में सिफ दो ही ऐसे head है, जहां computation का format दिया है, एक capital gain, दूसरा house property, यह दो ही जगह है जहां पर format दिया हो है, capital gain की शुरुबात करते है, सबसे पहले full value of consideration, क्या बोला बटा, full value of consideration, full value of consideration में से क्या minus करेंगे, expenses on transfer minus किया जाएगा, right, so full value of consideration, इसमें से expenses on transfer minus करेंगे, क्या मिलेगा, net consideration, दोनों जगह देख लो, दोनों जगह सेम है, इसमें से minus करेंगे, cost of acquisition, cost of improvement, जब आप short term के अंदर होंगे, लेकिन अग जब आप long term के अंदर में आ जाते हैं, हम इसे कहते हैं, index cost of acquisition, index cost of improvement, तो फरक क्या है, long term capital asset पे indexation का benefit मिलता है, जबकि short term capital asset पे indexation का benefit नहीं मिलता, मिलेगा आपको short term capital gain या long term capital gain accordingly, short term capital gain में से और long term capital gain में से क्या मिलते हैं, exemptions मिलते हैं, short term capital gain और long term capital gain में से exemption मिलते हैं, long term में किते exemption मिलते हैं, 54 to 54 GB, 54 to 54 GB, कितने GB के exemption मिलते हैं long term में 54 GB के exemption मिलते हैं जबकि short term में Lady Gaga की भेन BD Gaga मिलती है Lady Gaga की भेन BD Gaga yes 54 B, 54 D, 54 G, 54 GA चारी exemption मिलते हैं 54 B, 54 D, sorry 54 B, 54 D, 54 G, 54 GA Lady Gaga की भेन BD Gaga Game over, respect, तो format बड़ा simple है Sir, क्या हमें easy format में draw करना है, answer is yes, क्या answer इसी format में होना चाहिए, answer is yes यह नहीं करेंगे तो marks करेंगे, answer is yes, आपको बहुत clear शब्दों में है Sir, format यह होना चाहिए, पहला क्या, full value of consideration, क्या minus करेंगे, expenses on transfer क्या मिलेगा बिटा, net consideration, short term होगा तो cost of acquisition, cost of improvement, long term होगा तो index cost of acquisition, index cost of improvement, short term capital gain, long term capital gain, long term capital gain, long term में 54 GB तक के exemption मिलते हैं, short term में मिलेगा लेडी गागा की भेन, बीडी गागा, काम कतम, अब जाते हैं, इनके एक, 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 डीटेल पॉइंट पे, format कहां से शुरू होता है, format शुरू होता है, इसाब word से, full value of consideration से, अब मेरी बाद ध्यान से सुनना, ठीक है, यहां से हम थोड़ा, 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 अब जाएंगे, क्योंकि यह पॉइंट मुझे आपको सिखाना है, यह particular point आपको समझ गया, तो capital gain का कोई ऐसा point नहीं होगा, जो आपको नहीं समझेगा, full value of consideration, जिसे मैं प्यार से लिख रहा हूँ, FVC, full value of consideration, तीन अलग section में लिखा है, full value of consideration, तीन अलग section में लिखा है, कि कैसे compute किया जाता है, ठीक है, normal capital asset, immovable property, and third, unlisted shares, सबसे पहले तो यह देखना होगा, problem के अंदर में, कि तुम sale क्या कर रहे हो, सबसे पहले तो यह देखना होगा, problem के अंदर में, तुम sale क्या कर रहे हो, ठीक है, अगर immovable property sale हो रही है, तो full value of consideration जो निकलेगा, वो निकलेगा section 50C से, और जब तुम 50C पढ़ते रहोगे, तब यहाँ पर 43CA भी पढ़ना होगा तुमें, प्लस section 56 to 10 भी पढ़ना होगा तुमें, पहली समझ लो, लगेगा कि यह difficult है, पर बिल्कुल difficult निकलेगा, बहुत easy है, ठीक है, अगर तुमें immovable property का full value of consideration निकलना है, 50C पढ़ना होगा, यह दो section इसके नीचे लिख के रखना समझ में आ जाएगा, unlisted share का full value of consideration निकलना है, तो आपको लगेगा section 50CA, तो आपको लगेगा section 50CA, अब अगर other asset का निकलना है, section 48 ही काम कर देगा, सबसे पहले हम कहां गए, हम format में गए, जो कहां लिखा था, section 48 के अंदर में लिखा था, इसमें पहला word मिला full value of consideration, हम ढूंडने निकले कि full value of consideration निकालते कैसे हैं, full value of consideration निकलता है तीन चीज़ों के हिसाब से, फुल value of consideration निकलता है, तीन अलगले section में, देखना होगा हम बेच क्या रहे हैं, normal capital asset बेच रहे हैं, immovable property बेच रहे हैं, या फिर बेच रहे हैं हम लोग unlisted share, उसके ओपर depend करेगा कि हम जो section apply कर रहे हैं, यह section कौन सा section होगा, right, suppose, suppose, हम normal asset बेचते हैं, याने immovable property नहीं हैं, और unlisted shares भी नहीं हैं, तो computation कैसे होता है, तब तो बड़ा simple है, section 48 की अगर मैं बात करूँ, चीक है, section 48 की अगर मैं बात करूँ, तो आपको जो consideration मिलेगा, consideration मतलब क्या, consideration मतलब amount, against a capital asset, यह दो तरफ से मिल सकता है, या तो आपको मिला होगा cash, या तो मिला होगा आपको kind, kind में मिल सकता है, हाँ, exchange is also liable to capital gain, यादे मेरे भाई, अगर तुझे cash मिला होगा, तो जितना actual मिला होगा, जितना actual amount मिला होगा, इसी को full value of consideration मान लेना, जितना तुझे actual cash मिला होगा, यहाँ पर cash का मतलब है cash, bank, check, account paid, draft और ECS, किसी भी तरे के का covered, अगर तुझे consideration kind में मिला होगा, तो यहाँ पर एक और section आता है, section का नाम है section 50D, कौन सा section है, section 50D, जो कहता है, इस asset का fair market value निकालना, और fair market ही, इसका full value of consideration पकड़ लिया जाएगा, तो section 48 कहता है, जो normal capital assets के लिए होगा, consideration आपको दो तरफ से मिला होगा, या तो आपको मिला होगा cash में, या तो मिला होगा kind में, अगर cash में मिला, तो जितना पैसा मिला, इसे ही मान लेना full value of consideration, अगर आपको kind में मिला होगा, तो 50D, section 50D picture में आता है, और 50D बोलता है, इस asset का fair market value निकालो, और इसका fair market value ही, आप क्या लेलो, as a full value of consideration लेलो, for the purpose of computation of capital gain, इसे लिए, जब आप नीचे आएंगे, तब आपको सबसे पहला section दीखेगा, full value of consideration, ये है section 48, वर्ड पढ़िएगा, आपको एक मिनट में समझ में आ जाएगा, full value of consideration is the amount of consideration received or receivable by transferor, without making any deduction therefrom, if it is in cash, take actual amount, if it is in kind, section 50D, you have to take the fair market value, wherever it cannot be determined, तो उस case में आप क्या लेंगे, fair market value ही ले लेंगे, full value of consideration, तो ये था बड़ा simple section 48, जो आपको normal capital gain compute करने के लिए आता है, एक्जाम में अगर 10 problem आये हैं आज तक capital gain के, तो उसमें 9, 9 बार आपको computation आया है, immowable property का, मतलब ये है भयानक important, भाईसा 50C भयानक important, important की category में गया मैं, important की category में मैंने लिख दिया 50C, एक और section पढ़ा हमने 50D, एक और section पढ़ा हमने 48, दोनों को भी non important की category में fit कर दिया, चेक कर लिजे, 50D को भी non important category में डाल दिया, बहुत simple है, fair market value को ही full value of consideration ले लो, 48 computation की बात कहता है, तो ये आपको वैसे भी याद रहेगा, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, 50C को हम लोग यहाँ पे ले करके आ गए हैं, ठीक है, अब 50C पे चलते हैं, 50C पे चलते हैं, बहुत ध्यान ज़र सुनना, okay, 50C कब apply करता है, और इसके साथ साथ जो ये मैंने section लिखा, इसके meaning क्या है, ध्यान ज़र सुनना, अगर जो मेरी immovable property है, अगर जो मेरी immovable property है, if it is held as investment, ये मेरा investment है, हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये investment हो, we will apply 50C, हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये stock in trade हो, अब जैसे जो property traders होते हैं, जो property dealers होते हैं, इनके लिए immovable property stock in trade है, इनके लिए ये investment नहीं होती, और ऐसे cases में, इनका जो computation होता है, वो 43CA में होता है, ना कि 50C में, और ये चल जाता है, PGBP head के अंदर में, ना कि capital gain के अंदर में, अगर आप investment बोल करके hold कर रहे हैं, तो ही आप 50C लगाएंगे, अगर आप इसे stock in trade बोल के hold कर रहे हैं, तो section 43CA लगाएंगे, कहाँ पर पढ़ेंगे हम लोग ये इसे PGBP के अंदर में, हो सकता है, ये आपको gift के तौर पे मिली हो, मतलब आपने खुद का investment नहीं किया है, ना आपके लिए ये stock in trade है, आपको gift बोल करके मिली हो, अगर ये property आपको gift बोल करके मिली है, तो इसके ओपर 56 to 10 apply होगा, 56 to 10 apply होगा, मतलब receiver के हाथ में gift के provision applicable होगे, और gift के provision कहा taxable है, IFOS में taxable है, हाला कि तीनो जगा section के wording सेम है, हाला कि तीनो जगा section के मोटा मोटी तोर पे wording सेम है, बट आप इसे कैसे deal कर रहे हैं, उसके ओपर depend करता है section के apply किया जाएगा, institute के कई MCQ इसके ओपर है, CA final का तो बहुत ज़ादा time इसके ओपर लगता है, मतलब जब आप CA final में आएंगे, तो almost इस point के ओपर मैं तीन घंटा इंवेस्ट कर दूँगा, इन तीनों point को समझाने के लिए, क्योंकि institute maximum of time, inter level पे भी और final level पे भी इसके ओपर combined question पूछता है, combined, maximum time, या तो 50 CA और 56 to 10 पूछेगा, या तो 43 CA with 56 to 10 पूछेगा, fast track में हमने इसके ओपर question सौल किये, regular batch में हमने इसके ओपर question सौल किये, क्या आपको पता होना चाहिए, वापस एक बार बता देता हूँ, हम कहां थे, हम full value of consideration में थे, 3 section से full value of consideration मिलता है, normal 48 में जाएगा, immowable property के लिए 50 CA अप्लाए होगा, plus 43 CA कब, जब ये stock, provisions तीनों की same है, आप एक जगा समझ लोगे, तो आपको income from other sources के provision, apply करने होंगे, in the hand of receiver, आते हैं 50 C, फिलहाल हम capital gain पे हैं, 50 C में आते हैं, बाकी words मोटा मोटी same हैं, तो आप बिल्कुल cut copy paste कर सकते हों, 50 C, अगर आपने property, cash बूल करके hold कियोगी, investment बूल करके hold कियोगी, तो आपको 50 C apply करेगा, आप 50 C किस बारे में बार्थ करता है, immobile property being land building और both, यह section सिर्फ land building और both पे ही apply करता है, क्या कहता है section, एक time ता जब section कहता था, कि अगर stamp duty value, stamp duty value, considerations यह उपर हो, तो stamp duty value will be full value of consideration, मतलब, अगर stamp duty value, if exceed the consideration, then stamp duty value will be full value of consideration, ऐसा इसलिए होता था, क्योंकि लोग stamp duty की चोरी करते था, सरकार ने यह law ला लिया था, लेकिन अब इस law से एक और problem हो रही थी, जो genuine लोग है, इनके उपर भी इसका impact हो रहा था, genuine कैसे, अब कई बार ऐसा होता है, कि property जो बिक्ती है, यह stamp duty value पर ने बिक्ती, हमें कम में बेचना होता है, जिसके कही factors हो सकते है, जिसके कही factors हो सकते है, सिर्फ tax story ही एक factor ने होता है, इसके कही factors हो सकते है, आप अभी का situation ले लिजे, COVID-19 का situation, जो builder होगा, भयानक financial crisis के अंदर में आ चुका होगा, उसे अपने लेबर्स को भी payment करना होगा, अपने employees को भी payment करना होगा, stock in trade पढ़ावा होगा, भले 43 CA के context में बोल रहा हूँ, लेकिन provision बिल्कुल apply करेगा, अब यहाँ पे वो क्या करेगा, कुछ properties को, कुछ property को stamp duty से कम में भी निकाल देगा, as of no अपने financial crisis को handle कर लेगा, ठीक उसी तरीके से, property stamp value से कम में कई reasons के वज़े से बिकती है, पहला वास्तू, इंडिया में हम वास्तू को बहुत मानते हैं, और इसके कारण क्या होता है, कि कई बार जो south facing property है, यह stamp duty से कम में बिकती है, दूसरा, property के अंदर में कोई issue, for example, मान लीज़े कोई property थी, वहाँ पे ऐसा कहते हैं, कि भूत भूत था या ऐसा था, जो उसे नहीं मानते, वो इसे कम में buy कर लेते हैं, और it's a very good deal, तीसरा, property का location, कई बार property ऐसे location पे होती है, कि उसका actual value आप लोग को name मिल पाता, जिसके कारण stamp duty से कम में इसे क्या करना पड़ता है, बेचना पड़ता है, तो ऐसे genuine buyer CBTT के पास गया, और CBTT के पास जाकर के बुला, कि यार सर, हमारा angle कोई texture नहीं है, we are genuine person, और हमारे लिए कुछ तो consider कीज़े आप, जिसके होता के रहा, पहले जो law लिखा था, अगर stamp duty value consideration से उपर है, तो stamp duty value consider कर लेना, अब होता ये था, मान लीजे, consideration है 50 लाख, और stamp duty value निकली 50 लाख, 50 अजार, अब इसमें वह issue क्या होता था, वो 50 अजार रुपय जो मुझे नहीं भी मिले, उस पे भी मुझे capital gain tax दे देना होता था, और ये genuine hardship थी किसके उपर, taxpayer के उपर, सरकार को ये बात समझ में है, और सरकार ने एक provision लेकिया आई, इस provision को किया गया amend, और कहा गया, if stamp duty value, stamp duty value exceed 105% of consideration, stamp only stamp duty value will be full value of consideration, जिसका meaning ये हुआ, मान लीज़े आपका consideration है 40 lakh, और इसका stamp duty value आ रहा है, let's say 50 lakh, अब क्या लेना चाहिए, हमें as full value of consideration for the purpose of capital gain, हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले consideration को लेंगे, consideration में 5% add कर देंगे, this is called as 105% of consideration, so आप check करेंगे, 40 lakhs plus 5% इसके अंदर में add कर देंगे, क्या stamp duty value इस value से उपर है, answer is yes, अगर stamp duty value consideration के 105% से उपर है, हमें stamp duty value को लेना पड़ेगा, मतलब अब इस case में lawmaker कहेगा, हमने 5% consider किया, 5% price इदर उदर हो सकता है, because of all these reasons, पर 5% के उपर अगर ये जा रहा है, तो जरूर दया कुछ तो गड़ड है, और ऐसे case में अब हम stamp duty value लगाएंगे, अब आपका reason कुछ भी हो, हम नहीं मानेंगे, आपका point था हमने consider किया, 5% हम लोगों ने consider किया, 5% के उपर अगर ये matter जा रहा है, अब हम आपको कोई रियायात नहीं रहेंगे, simple, आपको stamp duty value पे pay करना होगा, अब आपने transaction कितने में भी किया होगा, ये आपका problem है, सर पर ये तो गलत है, हाँ गलत है, 5% consider कर लिया, इस से उपर सरकार नहीं consider करेगी, so, now the point is, if stamp duty value exceed 105% of consideration, stamp duty value will be full value of consideration, एक और सवाल आया, जिसके कारण law को change करना पड़ा, सवाल कहता जरह समझिये, कई बार ऐसा होता है, कि लोग अगर जानकार हो, एक दूसरे को जानते हो, तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, property buying का 2 minute का पार्ट समझिये, आपको बहुत अच्छे से provision समझ में आएगा, property buy करने जाते हैं, आपको टीशेट बाई नहीं करने जा रहे, जहां गए, पसंद किया, पैसे दिया, टीशेट उठा के bag में लेके आगए, it's a property, कई चीज़े होती है, लाखोर रुपय इन्वेस्ट होते हैं, आप सबसे पहले जाते हैं, property देखते हैं, फूरा point समझेगा, बिल्कुल skip नहीं करना, क्योंकि इससे आगे, 194 IC भी जुड़ावा है, not IC, 194 A भी जुड़ावा है, another point is, आप जाते हो, आप property को देखते हो, property देखा, आपको समझ में आ गई, फिर बैठते हैं, negotiation होता है, negotiation में price decide होता है, कच्चा, जिसके तहट, आप क्या करते हो, आप उसके साथ एक agreement to sell करते हो, कुछ money आप उसको तुरंट दे देते हो, as a token की हां मैं ये property ले रहा हूँ, जिसे आप advance भी कह सकते हो, against the property, आप इसे ये दे देते हो, और इसका एक proper agreement बनता है, जिसे हम कहते है agreement to sell, कई लोग बनाते हैं, कई लोग नहीं बनाते, depend करता है, आप कित्ता जानते है, सामने वाले के साथ जो deal कर रहा है, वो कैसे party, उसके ओपर ये पूरे transaction depend करता है, अब agreement to sell हो गया, उसके बाद दोनों parties ने decide कर लिया, general law, तीन महिने का time दिया जाता है, agreement to sell से registry करवाने के लिए, तीन महिने का time होता है, ये तीन महिने भी बहुत logical है, एक महिना दिया जाता है, आपको bank finance और चीज़े arrange करवाने के लिए, एक महिना और कुछ delays और चीज़े consider करने के लिए, जो इन टोटल तीन महिने का time दिया जाता है, agreement to sell से registry में, अब ऐसा हो सकता है कि agreement to sell के time पे, इस property का stamp duty value कुछ और हो, और registry के time पे इसका stamp duty value कुछ और हो, अब ये तीन महिने का time इन जन्रल टाइम है, मान लिजे अगर मैं relative के साथ transaction कर रहा हूँ, मैं दर्शन सर के साथ कर रहा हूँ, मैं जै चावला सर के साथ कर रहा हूँ, मैं आदिप्ते शर्मा सर के साथ कर रहा हूँ, इनके साथ अगर मैं कोई transaction कर रहा हूँ, और विसी बाते mutual understanding है, रजिस्ट्री करवा देंगे बाद में कभी, उनके पास time नहीं है, वो batches में है, मैं batches में हूँ, हमने कहा कि चल, हम future में registry करवा देंगे, एक साल बाद registry करवा ही हमने, कोई problem नहीं, पर हो सकता इस एक साल में stamp duty value बदल जाए, तो लोग सरकार के पास आए, बुले अब इस situation को कैसे deal करोगे, क्योंकि agreement के time पर stamp duty value अलग थी, रजिस्ट्री के time पर stamp duty value अलग थी, अब बताओ stamp duty value लेना कौन सी, रजिस्ट्री के time पर, यह stamp duty के time पर, रजिस्ट्री के time पर या date of agreement के time पर, इस question के लिए एक law meant किया गया, law में लाया गया, आप generally जो stamp duty value लेंगे, वो date of agreement की लेंगे, अगर दो condition satisfy होती है, अगर दो condition satisfy होती है, तो जो आप stamp duty value लेंगे, यह agreement की time की लेंगे, रजिस्ट्री के time की नहीं, agreement की time की लेंगे, कब, पहला, आपने consideration या part there of, agreement के time पर दिया हो, अगर आपने consideration या part there of, किसके टाइम पे दिया हो, agreement के टाइम पे दिया हो, दूसरा यह जो consideration या part consideration है, यह mandatory, account, pay, check, draft, ECS, amendment, other electronic mode, यह जो word है other electronic mode, इसने बहुत जगा amendment किया हुआ है, इनमें अगर आपने provide किया हुआ है, तो yes, आपको क्या करना पड़ेगा, यह consider करना पड़ेगा, date of agreement, अगर इनमें स पैसे दिये, यह cash में दिये, in that particular case, stamp duty जो लेंगे, हम stamp duty as on the date of registration लेंगे, ना कि as on the date of agreement, so यह law है, law कहता है, कौन से date का stamp duty value लेना, stamp duty value, agreement का लेना, अगर दो condition satisfy हो रही होगी, पहली condition, payment करना है, date of agreement पे, और यह payment, account, pay, check, draft, ECS, amendment, other electronic mode, so what is the amendment in 50C, other electronic mode, add हो गया है, date of agreement के जाइ जी, और भी discussion है, जो इसी का part है, और इसी पर question आते है, आप देख सकते है, मैं जान मुझके बहुत ज़्यादा deep में जा रहा हूँ, क्योंकि जहां important है, वहां important है, और हम इसके उपर time लगाएंगे, कई बार assessi को ऐसा लगता है, कि यह stamp duty value है, यह correct नहीं है, यह जो stamp duty value government ने change कीजिए, now the point is, stamp duty value को क्या object किया जा सकता है, answer is yes, और जब भी stamp duty value को assessi object करता है, इसका valuation जाता है, वो के पास, that is valuation officer, one of the officer in income tax department जो चीज़ों की fair market value निकाल करके देता है, now, fair market value निकाले का आप कौन, valuation officer, जिसे हम कहते है, वो, इसे divisional valuation officer का जाता है, practical life में, अब valuation officer क्या करता है, तीन बाते हो सकती है, valuation officer में जो value निकाली, right, ये ज़्यादा निकल गई, more than stamp duty value निकल गई, ये more than stamp duty value निकल गई, दूसरा situation हो सकता है, less than stamp duty value, but higher than consideration, तीसरा situation क्या हो सकता है, lower than consideration, ये तीन situation possible है, let us understand, consideration था 40 lakh, stamp duty value आ रहा था 60 lakhs, तीक है, अब तीन situation हो सकती है, इसने निकाल दिया 70 lakh, इसने निकाल दिया 50 lakh, इसने निकाल दिया 30 lakh, this three situation could be possible, say yes or no, right, आप ये example लिखे रखे रखे फटाफट, done हो गया, okay let's start, अब situation क्या होगी, मान लिजाए stamp value authority ने जो value निकाली, ये more than stamp duty, valuation officer ने जो value निकाली, ये stamp duty के भी उपर है, अब क्या करेगा, ये हो क्या करेगा, assessi पर चड़ेगा, क्यों, हो गया, देख लिया, मैं कितने पर निकाल रहा था 60, valuation officer ने कितना निकाला 70, लगाओं मैं भी 70, assessi क्या बूलेगा, अरे sir मैं तो I was just joking, मैं सिर्फ जोक मार रहा था, मैं सिर्फ चेक करना चाह रहा था, ऐसे cases में क्या लेंगे, full value of consideration वो होता है, जो stamp duty value हो, full value of consideration फिर वही हो जाता है, जो क्या हो बिटा, stamp duty value हो, कई बार ऐसा होता है, कि valuation officer ने जो value निकाली, ये less than stamp duty value है, but higher than consideration है, ऐसे case में क्या करेंगे, full value of consideration जो valuation officer ने निकाला है, है हम वो ले लेंगे क्योंकि ऐसे case में Assessy और A.O. दोनों Mediocre Way में जाएंगे और जो value निकला वो consider हो जाएगा अगर lower than consideration निकला अब Assessy A.O. पर चड़ जाएगा देखा sir I was a law abiding citizen मैं आपको ज़्यादा दे रहा था 40 लाग पर दे रहा था valuation officer में 30 लाग निकाल दिया चलो 30 लाग पर करें compute यह बोलेगा अरे sir आप तुम जोग था sir दीजे ना मैं जानता हूं आप law abiding citizen है ऐसे case में full value of consideration क्या माना जाएगा मालिक consideration माना जाएगा तो यह एक point पटा-पट लिख लीजे यह बहुत इंपोर्टन है यह बहुत इंपोर्टन है इसका मतलब क्या है हम यहां पे लिखके रखते हैं कि भी यह stamp duty value as on the date of agreement लेंगे कब-कब अगर दो condition satisfy हुई की तब पहला, part of payment is given and दूसरा, such payment is given by account paycheck or draft or ECS or other electronic mode यह जो other electronic mode word आया है यह है amendment आया है यह आया है amendment के अंदर में यह आप लिखके रख लीजे यह यह ही है date of agreement वाला point फिर आता है valuation officer वाला, if valuation officer ने जो value निकाली higher than stamp value authority, stamp value authority का value लेंगे otherwise वो का value लेंगे या फिर SSC ने जो value दिया है वो लेंगे, इतने short के अंदर में हमने इसको ले करके आ गया है, हाला कि जब आप bare act पढ़ेंगे तो यह almost एक पेज में जाता है या regular book पढ़ेंगे तो almost एक पेज में जाता है इसो short, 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 short करके यहां पे लेके आया, क्योंकि exam से पहले ना मेरे भाई तिरको ऐसी चीज लगेगी जो ति दिनाना बहुत जरूरी है मुझे इस provision में, same उसी तरीके से 43 CA है, 43 CA भी मैं यहीं पढ़ा देता हूँ, अगर आपने property क्या करके रखी है, stock in trade बोल के hold करके है, तो क्या लेंगे, उस property का value क्या लेंगे, cost या फिर stamp duty value, sir हम stamp duty value लेंगे if it exceed 105% of consideration, so आपको stamp duty value लेना पढ़ेग for the, if the conditions are satisfied unlike 50 C, 56 to 10 का provision समझी, बहुत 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 ज़्यादा important, बहुत ज़्यादा important, मान दीजे, इसने gift इसको दिया, ठीक है, let's say, यह है विशाल बत्तर, sir और यह है इशामाम, ठीक है, विशाल बत्तर, sir ने क्या किया, एक immovable property, उठा करके क्या दे दिया, इशामाम को दे दिया, आप दूनों की taxability समझते हैं, सबसे पहली बात, विशाल, sir अपना capital asset क्या कर रहा है, relinquish कर रहा है, वो किसी को उठा के दे रहे, क्या इस पर capital gain आना चीए ता, answer is yes, इस इस पर capital c आना चीए ता, हाँ, बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर एक section लाया गया, section 47, जो कहता है, अगर कोई भी वेक्ती, gift, will या irrevocable asset में transfer कर रहा है, तो it will not be regarded as transfer and not liable to capital gain, जिसका मतलब यह है, कि अगर कोई वेक्ती, कोई capital asset gift कर देता है, will या inheritance में transfer कर देता है, तो इसके उपर फिर 47 apply होगा, 47 कहता है, कि भी या, there will be no transfer, और अगर यह transfer ही नहीं है, तो विशाल सर के हाथ में capital gain आने वाला नहीं है, यह provision कहा है, आईए यहाँ से start करते हैं, linking, यह provision कहा है, आप सबसे नीचे जाएंगे, 47 के transaction दिखेंगे, page number 5.11 पे, 5.11 पे जब आप देखेंगे, तो सीधा आपको मिल जाएगा, जो आपको link करेगा, 50C से, any transfer of capital asset under gift will irrevocable trust other than ESOPs, इसके उपर कोई capital gain tax नहीं आने वाला, क्योंकि यह transfer ही नहीं माना जा रहा, जब transfer ही नहीं तो capital gain नहीं, आते हैं फिर से, यहाँ पर, विशाल वट्टर सर ने, अपना capital asset, immowable property, उठा करके, किसको इशा माम को दे रही, क्या 50C लगना चाहिए था, हाँ, पर 47 specific provision will always prevail over general provision, और specific provision कहती है, कि अगर कोई capital asset, gift will inheritance या irrevocable trust के नहीं में transfer क्या जा रहा है, तो it will not be liable to capital gain, clear है प्रभू, ओके, अब इशा माम को मिला, 562, जो receiver है, इसके हाथ में तो यह gift हुआ, receiver है, इसके हाथ में तो यह gift हुआ, since इशा माम के हाथ में gift मिल रहा है, it will be covered under 56 to 10, receiver के हाथ में यहाँ पर 56 to 10 apply कर देगा, receiver के हाथ में मालिक क्या अपलाए करेगा, 56 to 10 apply करेगा, since इशा माम wife है, relative है, इशा माम wife है, relative है, 56 to 10 में क्या हो जाएगा, exemption में cover हो जाएगा, 56 to 10 में क्या cover हो जाएगा, exemption में cover हो जाएगा, no doubt, game over, यह हुआ पहला transaction, अब इसी transaction को थोड़ा बदलते हैं, यहाँ पे अगर, विशाल सर यही immobile property, विजय को उठा करके देदेते, तो क्या होता है, नो विशाल सर, विजय सर का relative तो है नहीं, वो बले ही भाई मानते होंगे, यह अलग विशाय है, पर relative तो है नहीं, और अगर relative नहीं है, तो क्या 56 to 10 apply कर रहा है, answer is yes, gift का provision है, 56 to 10 apply ज़रूर करेगा, और इस case में, यह हो जाएगा, acquisition for inadequate consideration, क्या कहलाएगा बूलो यह, यह कहलाएगा, acquisition for inadequate consideration, यह माना जाएगा कि, विजय ने, यह purchase किया है, विजय ने क्या किया है, यह purchase किया है, और इसे gift की सकल दे दी जाएगी, क्योंकि यहाँ पे consideration भी था, यहाँ पे क्या था, consideration भी था, let's say, मैं थोड़ा सा situation change कर रहा हूँ, यह immobile property, अगर gift कर देते हैं, so, दो situation, acquisition for, let's say, पहला situation, अज्यूम करते है, acquisition for, without consideration, let's say, विजय से विशाल सर को एक रुपए भी नहीं मिलता, situation one, विजय से विशाल सर को क्या नहीं मिलता, एक रुपए भी नहीं मिलता, इसे हम कहेंगे, acquisition without any consideration, मतलब gift is received without any consideration, इस case में क्या होगा, if gift is received without consideration, and stamp duty value exceed 50,000, the whole stamp duty value is taxable to विजय as gift, तो situation, एक एक situation को बड़े detail में समझते हैं, पहला situation, situation one, विशाल सर ने उठा करके किसक को दे दिया, इशा मैम को दे दिया, इशा मैम कौनती, relative थी, since relative थी, gift totally क्या हो गया, exempt हो गया, मैं आपको दो section mix करके पढ़ा रहा हूं, 50C को जोड रहा हूं किसके साथ, income from other sources के साथ, य आपके teacher ने जोड़ा होगा, नी जोड़ा होगा, आपने कहां पढ़ा होगा, नहीं पता, पर ये provision ऐसे ही है, आप institute का कोई भी problem उठा करके देख लो, ऐसी चीजे पूची है, कोई आपको direct question ने पूच रहा, दो चीजे मिला करके पूचा जा रहा है, तुमारा knowledge test किया जा आने लायक हो या नहीं हो, तुमारा knowledge testing होगा और ये है knowledge, विशाल सर ने उठा के इशा माम को दे दिया, विशाल सर के हाथ में, since immowable property है, transfer है, capital gain आना चाहिए था, लेकिन 47 बोलता है, since it is transferred under gift, will or evocable trust, इस पे capital gain tax नहीं लगाएंगे हम, since इशा माम के हाथ में ये receive हो रहा है gift, immowable property received हो रहा है, पर इशा माम relative है, इसके लिए, इनको taxability नहीं आएगी, gift के provision से क्या हो जाएंगे, exempt हो जाएंगे, situation number two, यही gift इशा माम के जगए विजे को मिलिया, विजे क्या कोई relative है, answer is no, मान लो विजे ने एक रुपया भी नहीं दिया, without consideration विजे ने ले लिया, अ बदल जाएगी, विजे के हाथ में situation क्या जाएगी, अगर stamp duty पचास हजार के उपपर जा रही होगी, तो whole stamp duty value is taxable, कैसा बढ़ा, whole stamp duty value विजे के हाथ में क्या हो जाएगी, taxable हो जाएगी, और suppose, हुआ क्या था, मैं आपको बताता हूँ, gift के provision में आपको तीनो रिकॉल करव पारों, हुआ ये, कि जब इस तरीके से receiver के हाथ में tax होना शुरू हो गया, तो लोगों ने एक और tax planning अपनाई, और वो tax planning थी, कि विजे क्या करता था, अब, let's say, immovable property का stamp duty value है 5 लाक रुपे, विजे क्या कर देता था, एक consideration देता था, एक लाक रुपे का, क्यूंकि law तो क जब आपको without consideration मिल रहा है, तो taxable होता था, अब, विजे क्या कर देता था, एक लाक रुपे का consideration देता था, इस पाच लाक के property के against में, और वो gift के provision से बाहर हो जाता था, सरकार को कई सालों बात समझ आया, साला ये लोग तो हमें, हाहा, बेवा कूब बना रहे हैं, जहां पह inadequate consideration में purchase कर रहे हैं, कैसे बेटा वापस बोलो, inadequate consideration में purchase कर रहे हैं, पाच लाक की property एक लाक में दे रहे हैं, कौन किसे gift देता है, साब कोई किसी को gift नहीं देता, फालतु की बाते हैं, यहां लोग दुआये भी free में नहीं देते, gift तो बहुत दूर की बात है, yes or no, आपके cousin न रबढ़ है, 5 लाख का asset, 1 लाक में बेज़ दिया, क्यों बेज़ दिया, विशाल सर के हात में, क्या कोई impact, answer is no, उनने तो, क्या कर दिया, sell कर दिया, क्या 46 वाला, 47 वाला provision लगेगा या नहीं लगेगा, तरहां दो सुनना, 47 वाला provision लगेगा या नहीं लगेगा, answer is no, नही लगेगा और इस case में 50C आ जाएगा क्योंकि उनने यहां पे sale किया है gift नहीं क्योंकि उनने क्या किया है sale किया है gift नहीं पांच लग के पर ले एक लग मिला गिफ्ट नहीं हुआ विशाल सर के हाथ में 50C अपलाई करेगा यैसे ही 50C अपलाई किया चेक होगा consideration is 1 lakh, stamp duty value 5 lakh क्या अपलाई करेगा 50C विशाल सर के हाथ में कितना taxable 5 lakh रुपे taxable विशाल सर के हाथ में कितना taxable 5 lakh रुपे taxable कौन जा section लगाया 50C क्यों लगाया gift नहीं है गिफ्ट होता तो क्या लगाते 47 लगाते गिफ्ट नहीं है इसलिए क्या लगाया 50C लगाया और विशाल सर के हाथ में taxability आई अब सवाल उठता है विजय के हाथ में क्या होगा बिल्कुल सही जवाब विजय के हाथ में 56 to 10 आएगा इस concept को कहते हैं acquisition for inadequate consideration और इसे gift बोलके tax किय जाता है और law कहता है अगर difference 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 between stamp duty value minus consideration exceed higher of A. 50,000 और B. 5% of consideration whole difference is taxable मतलब क्या हुआ ज़र समझे है मैं capital gain के साथ 7 other sources का एक provision भी पढ़ा गया आपको और ये ऐसे ही पढ़ना जरूरी है तब तक आपको समझ में नहीं आ सकता था क्या point था inadequate consideration पांच लग का सेट एक लग में ले लिया विशाल सर के हाथ में 50C apply होगा विजय के हाथ में विजय के हाथ में difference difference जो stamp duty value का और consideration का है ये exceed कर रहा है higher of 50,000 या 5% से ज्यादा का difference आ रहा है तो पूरा difference विजय के हाथ में taxable होगा सर ये तो double taxation हुआ हाँ पर law इसे double taxation कहेगा नहीं apparently मोटा मोटी आप देख सकते हैं विशाल सर के हाथ में भी चार 4500 रूपए extra tax हो गये बिलकुल tax हो गये विशाल सर के हाथ में कैसे tax होगे पांच लाक कसे लाक में दिया ता 4,5,000 इननके हाथ में tax होगे जबकि मिलला कि इतना 1,000 reste और विजय के हाथ में भी टैक्स होगे विजय के हाथ में भी टैक्स होगे क्यों CA final में पता चलेगा chapter होगा DTW जो paper 6C में भी है और paper 7 में भी है जो कहता है हम double taxation तब कहते हैं जब एक आदमी दो बाल tax भरे यहाँ एक आदमी नहीं है दो आदमी अलग अलग है विशाल सर अलग है विजय सर अलग है दो अलग अलग आदमी हैं इसे double taxation नहीं कह सकते जबकि clear cut दिख रहा है यह double taxation है सर पर यह तो गलत है न ऐसा ही है मैं खुद मान रहा हूं गलत है हर tax teacher मानेगा गलत है और यह ऐसा ही है सर तो ऐसा किया क्यों गया है डी मोटिवेट करने के लिए जो आदमी ऐसे कोई transaction कौन किसी गिफ्ट देता है यार पांच लाग का से टेक लाग में दिया जा रहा है क्या हुआ देने वाले के हाथ में यही अगर गिफ्ट बोल के देदिया कौन सा provision apply करेगा बोल मेरे भाई जिफ्ट बोल करके देदिया क्या apply करेगा गिफ्ट बोल के देदिया अपलाई करेगा 47 apply करेगा receiver end पे चलते है receiver end पे चलते हैं, कौन से end पे चलते हैं, receiver end पे चलते हैं, receiver end मतलब हमें तुरंत जाना होगा, income from other sources पे, जो आपका next topic भी है, yes, I'll take income from other sources after capital gain, और इसको बिल्कुल साथ साथ में पढ़ना, क्योंकि आधे provisions जो है, ये capital gain के और income from other sources के साथ में होते हैं, तो दोनों को अगर आप सा में पढ़ोगें, जादा मजाएगा, let's say, मैं इसे हें ला लेता हूँ, अब भी पढ़ाता हूँ, ताकि हम जब उदर जाए, अरे यार, खुड़ रहा, इनकम from other sources, इनकम फ्रम अदर सूर्स Misamalik, हम लोग गया?. K guer вли है मालीक हम चलेगा घंवार के परोविशन में? इसान पर डिप्ड के शुचले ददर है? किदर है किदर है किदर है किदर है जब बात करें गिप नहीं गया येस 56-10 इंकम फ्रॉम अधर सूर्सेस पेज नंबर 6.2 और जैसे कि मैंने कहा था यहां से मैं बिलकुल ऐसी चीज़े चालू करूंगा जो इंस्टूट आप पूछता है और इंस्टूट में आप देख लिए गिफ्ट का प्रोविजन किसके लिए टाक्से बले है जो रिसीव कर रहा है बात कर रहे हम सिचुएशन 2 के बारे में जहां विशाल सर ने विजय को दे दिया और एक भी पैसा चार्ज नहीं किया अब यह गिफ्ट माना जा सकता है विशाल सर 47 ले सकते है विजय के हाथ में तो 56 to 10 रहे गई रहेगा जो कहता है इस्टाइम डूटी वैल्यू कितने से nou सकते है पंचाइक सीड कर रही है तो और लूटी वैलू इस टेकसाबल किसको टेकसेबल अरे भाज साब रीसीवर को टेकसेबल जिसने रीसीव किया उसको टेकसेबल हो जाएगा यह दूसरा इन एडिक्वेट कोंसेडरेशन इसको 50 से क्टी से सबसे माक्सेमूम टाइ चाहे इंटर लेवल पे हो, फाइनल लेवल पे हो, एक्जिकुटिव लेवल पे हो, दसन्ट मैटर, सबसे ज़्यादा पूचा जाता है, inadequate consideration, विशाल सर के हाथ में 50C apply करेगा, yes विशाल सर के हाथ में 50C apply करेगा, receiver के हाथ में 56 to 10 apply करेगा, जो कहता है, if stamp duty value, exceed 105% of consideration, लेकिन यह word कुछ ऐसा लिख दीजे, तो आपको ज्यादा बहतर समझ में आएंगे, इसके word लिख दीजे, if difference between stamp duty value minus consideration, exceed higher of 5% of consideration or 50,000, whole difference is taxable, खतम साब, तीन provision एक साथ पढ़ी, actually 6, कौन कौन से, 50C, 43CA, 56 to 10, wordings पूरे के पूरे वही है, यह 5% of consideration, simply denotes 105% of consideration, वही वाली बात, जो 50C के अंदर में लिखी वी थी, the whole difference is taxable, साथी साथ में वो इशा माम वाला point भी पढ़ा देता हूं, जो यहां लिखा है, gift received from relative is exempt, इशा माम को जो विशाल सर से gift मिला था, since विशाल सर and इशा माम, husband and wife, gift received from relative is totally exempt, वो यहां लिखावा है, game over, एक साथ, जब भी आप पढ़ो, self study कर रहा हो, 50C, 43CA, 56 to 10, तीनों को एक साथ ही पढ़ना, जबर्दस समझ में आएगा, और अगर समझ में आया होगा, तो please नीचे comment कर देना, सर बहुत मज़ा आ गया, आ जाईए, यही मेरे लिए motivation होगा, COVID-19 के अंदर में, आ जाईए, फिर से चलता हूँ आगे, कहाँ थे हम, सर कहाँ थे हम, बेटा, income tax है, income tax में अभी कुछ भी नहीं आया हो, capital gain में, यह तुम भी जानते हो, पहले word पे हूँ, 48K, full value of consideration, और तुमको 6 section में घुमा के ला चुका हूँ, अब, चाहूं तो एक section और घुमा दू, इतना जबरदस्क मज़ा आ जाएगा तुम्हार को, कि अगर कोई problem बना, तो almost CA final level के लड़के के साथ बढ़ जाओगे, बिल्कुल बढ़ जाना कोई problem नहीं, कोई CA final पे भी मैं यह पढ़ा रहा हूँ, एक TDS का section है, हाँ मैं यहीं पढ़ा रहा हूँ, TDS का section है, TDS का section कौन सा है, TDS का section है 194 IA, जब एक person, दूसरे person को property बेच रहा है, जो buyer है, buyer है, buyer है, अगर property का consideration 50 लाग के ओपर जा रहा है, अगर property का consideration 50 लाग के ओपर जा रहा है, तो वो 1% से TDS deduct करेगा, याद रखना TDS में जाएंगे जब हम इसको वापस से recall करेंगे, चीक है, तीसरे section पर आते हैं, तीसरा section क्या है, full value of consideration पहला वढ़ता, full value of consideration तीन section में लिका है, 48 में लिका है, other assets के लिए, immobile property के लिए 50C plus 43CA plus 56 to 10, I hope आपको यह तीनों point clear हो गए होंगे, क्योंकि यह साथ में ही पढ़ने होते हैं, और तीसरा है unlisted shares, तीसरा कौनसा है वढ़ता, unlisted share, unlisted share, अब एक problem क्या है, ज़र समझेगा, unlisted shares के case में consideration कैसे निकाल जाए, क्योंकि property का shares अगर listed होता तो हम value निकाल लेते, unlisted shares के case में कैसे निकाला जाए, law बड़ा clear है, law ने कहा, unlisted shares के case में, अगर fair market value, क्या बटा, अगर fair market value consideration से उपर जा रही है, याना obvious ही बात है, इनकी fair market value निकालेंगे, कैसे निकालेंगे valuation officer को, या registered value अब होते हैं, AO निकालेंगे तो valuation officer के पास जाएगा, assessi निकालेंगे तो registered value के पास जाएगा, बुलेगा मुझे shares के value निकाल करके तो, they have their own mechanism and means, वो value निकालेंगे, और अगर fair market value, consideration से उपर जा रहा होगा, तो fair market value ले लेंगे, यादा के यहाँ 105% वाला कोई point नहीं है, यादे सीधे शब्दों में, if fair market value exceed consideration, fair market value will be full value of consideration, game over, right? अच्छा, sir, क्या हम यहाँ पे भी valuation officer के पास जा सकते हैं? Answer is yes. Sir, क्या यहाँ पे भी valuation officer ने अगर fair market value से जादा निकाला, तो क्या हम, you know, fair market value लेंगे? हाँ, sir, valuation officer ने fair market value से कम निकाला, consideration से जादा निकाला, क्या लेंगे? valuation officer का value, sir, consideration से कब कम निकाला, क्या लेंगे? consideration जो assessi ने दिया, बाकी पूरा section 50C का same, बस यहाँ पे क्या है? अगर fair market value consideration से उपर है, fair market value, full value of consideration, अब जो 50CA पढ़ते हो, again 56 to 10 पढ़ना चाहिए, 50CA जब पढ़ रहे हो, again 56 to 10 पढ़ना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे भी, last point जो है, वो इससे related है, पर हम वो other sources में पढ़ेंगे, या नहीं पढ़ेंगे, चलिए, कहां थे हम? पहला word complete किया है सब, पहला word complete किया है, पहला word क्या था? full value of consideration, capital gain बड़ा है, और इसके उपर time लगाऊँगा, मैं head के उपर, और जो बड़े head है इसके उपर, अब हमने पहला पूरा word पढ़ लिया, जिसके अंदर में हम करीब 7 आट section गूम के आगए, full value of consideration, उमीदे मज़ा ज़रूर आ रहा होगा, दूसरा, expenses on transfer, दूसरा word है, expenses on transfer, expenses on transfer, जो transfer के उपर, asset जब आप बेच रहे हो, इसके उपर जब आप खर्चा कर रहे हो, yes ये खर्चा आपको deduction गूल के मिलता है, practical life, बेचने वाला तभी खर्चा नहीं करता, buyer खर्चा करता है, बट स्टिल, अगर बेचने वाले ने कोई खर्चा किया है, तो yes वो इसमें से क्या किया जा सकता है, minus क्या जा सकता है, दूसरी important बात, जब आप बेच रहे हो, तो हो सकता है, shares भी हो, और आज जब आप security market में share sale करते हैं, तो आपको STT लगता है, क्या STT का भी deduction मिलता है, लोग claim किया करते थे, लेकिन सरकार को STT का deduction देना ही नहीं था, इसलिए proviso 7 लाया गया, जान दो सुनना, 7th proviso to section 48 लाया गया, 48 को 7th proviso लाया गया, और कहा गया, जो आप STT पे कर रहे हैं, it is not allowed as deduction, जो आप STT पे कर रहे हैं, it is not allowed as deduction, मतलब expenses on transfer कोई भी minus किये जा सकेंगे, लेकिन STT जो आप पे कर रहे हैं, ये minus deduction बोल करके मिलने वाला नहीं है, अच्छा, institute आपको दो तरीके से घुमाने की कुशिश करेगा, expenses on transfer में, वो expenses on transfer आपको cash में भी देगा, याद रखना, percentage हमेशा actual consideration का लेना, क्योंकि full value of consideration stamp duty का भी हो सकता है, stamp duty value भी हो सकता है, और ये जो खर्चे की होंगे, आपने ये actual consideration के ही होते हैं, for example, जो आप let's say brokerage pay करते हैं, it is 2% of the actual consideration, ना कि stamp duty value, stamp duty value कुछ भी हो, उससे कोई लिन निन नहीं होता, practical life में भी, so expenses on transfer is allowed as deduction, not expenses on acquisition, if it is given in cash, take actual, if it is given in percentage, take percentage of sale consideration, and not full value of consideration, तो जो आपको लेना है, वो sale consideration का लेना है, brokerage and other legal expenses allowed है, ये है काम की बात, 7th proviso to section 48 केता है, STT is not allowed as deduction, game over, आईए तीसरे पार्च पे चलते हैं, बिल्कु टाइम लगा रहा है याँ पे, full value of consideration से expenses minus कर दोगे, automatically पहुच जाओगे net consideration पे, फिर आता है cost of acquisition, ये है काम की चीज़ बावू, cost of acquisition, cost of acquisition, दो sections के अंदर में लिखा है, ध्यान दे सुनिए, cost of acquisition, दो sections के अंदर में लिखा है, कुछ चीज़ों के cost of acquisition 49 में है, जबकि कुछ चीज़ों के cost of acquisition, आपको section 55, subsection 2 में भी देखने को मिलते हैं, तो ये 2 sections में आपको देखने को मिलेगा, इससे डरने की बात नहीं है, ठीक है, अब सबसे फेली बात, tangible और intangible assets, ठीक है, सबसे फेले बात कर लेते हैं, intangible assets की, let's say, let's start करते है 49 से, 49 से जाएंगे तो और easy हो जाएगा, cost of acquisition, सबसे ज़ादा, पूरा capital के इनका problem, right solve करेंगे, wrong solve करेंगे, इसके उपर depend करता है, cost of acquisition क्या है, cost of acquisition, हो सकता asset आपना purchase की हो, दूसरा situation, gift will, inner returns में मिली हो, अगर आपने asset purchase की है, तो दो बाते हो सकती है, before 2001 purchase किया, या after 2001 purchase किया, sir ऐसा क्यों, क्योंकि, जब capital gain पहली बार लेकर के आया थे, तो जो भी asset थे, 1981 के पहले, त्यान से सुनना, 1981 के पहले के जो assets थे, इनको fair market value लेने का option दिया गया था, मतलब, या तो आप cost ले लो, या fair market value ले लो, whichever is higher आपके मुताबिक, और वेसी बाती हर एक जन fair market value लेता था, क्योंकि, इससे आपका capital gain बचता था, जब अरुन जेटली साब आये, अरुन जेटली साब ने, इस 1981 के year को change करके ला लिया, 2001, ये कहते वे कि अब हम 21st century में आ चुके हैं, और अब 1981 काफी old हो चुका है, और इन्होंने index को renumber किया, 2001 से, जो भी हम थोड़ी दिन में दिखेंगे भी index में, अब इसी लिए हम कहते हैं, हो सकता है जो आपने asset purchase किया हो, ये before 2001 हो या after 2001 हो, अगर asset before 2001 आपने acquire किया है, तो you can take either cost or the fair market value as on 2001, whichever is higher at your option, if the asset is acquired after 2001, you have no option to take the fair market value, you must take the actual cost of acquisition, so if the asset is acquired before 2001, cost of acquisition or fair market value, whichever is higher, whichever is higher, हला कि आप after 2001 लेते हैं, you have no option, you have to take cost of acquisition, game over, हो सकता है, आपको assets, gift, will, inheritance, amalgamation, demerger, succession, और other business reorganization में मिला होगा, अगर asset आपको in options में मिलता है, तो आपका cost क्या लगा, zero, बट क्या आप zero लेंगे, answer is no, law ने आपको यहाँ पर benefit ढिया है, that yes, you can take the cost as cost to previous owner, so अगर asset मुझे gift विल्या inheritance में मिला है, तो मेरे लिए cost का मतलब होगा, cost to previous owner, so section 49.1, अगर आपको asset distribution में मिला है, gift, inheritance, succession, revocable, trust transfer, liquidation assets में मिला है, so cost means cost to previous owner, हम लोग ले सकते हैं, अच्छा जी सर, अब आते हैं यहाँ पर, उपर, जान मुझ के, intangibles, सबसे बहली बात के, intangibles defined है, answer is yes, intangibles defined है, this covers goodwill, right to manufacture, carry on business, trademark, tenancy, root permit, loom hours, definition याद करनी है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल मत याद रखना, intangibles याद रखना ठीक है, intangibles अगर है, अगर self generated intangibles है, self generated मतलब आपने खुद develop किया है, दूसरा आपने acquire किया है, किसी का, अगर self generated है, तो इसका cost of acquisition, आपको हमेशा निल पकड़ना पड़ेगा, जिसके पीछे case भी है, PC शिनिवासा शेटी, अगर आपने purchase किया है, तो actual purchase price आपका cost of acquisition भान लिया जाएगा, सबसे काम की बात, अगर आपने 2001 से पहले acquire भी किया है, तो भी intangibles के case में, आपको fair market value लेने का option अविलिबल नहीं है, अगर आपने 2001 से पहले intangibles लिया भी है, तो भी आपको fair market value लेने का option अविलिबल नहीं है, so benefit of fair market value as on 1-4-2001 not available in case of these assets, no capital gain on goodwill sell as per PC शिनिवासा शेटी, capital gain जो profession पर आता है, goodwill of profession sell होती है, इसके उपर कोई capital gain आया, वो compute नहीं हो सकता, as per PC शिनिवासा शेटी, ये case आपको दिये वे भी है, आप चेक कर सकते हैं, module के अंगर में, so sell generated का value हमेशा क्या पकड़ेंगे, nil पकड़ेंगे, acquired अगर होगा, before 2001 और after 2001, दोनों cases में आपको actual cost of acquisition को ही consider करना होगा, in case of intangibles, right, आईए, next आते हैं, जैसे कि यहा, cost of acquisition of sell generated, if the asset is purchased, then purchase price, fair market value is totally ignored, यही जो अभी हम बात कर रहे थे, अब आते हैं shares के उपर, सबसे ज़्यादा मुझे लगता है, कि इस बार आपके कोई question आ सकता है, तो shares के उपर आ सकता है, क्योंकि 111A और 112A के अंदर में भी क्या हुए है, बहुत सारे changes हुए है मेरे भाई, तो आपको shares के उपर question आ सकते हैं, तो इसका cost of acquisition बहुत अच्छे से दिखना, original shares मतलब जो हमने actually purchase किया है, जितना purchase price हमने pay किया होगा, वो दिया जाएगा, सर क्या यहाँ fair market value 2001 से पहले लेने का option है, answer is yes, अगर shares आपने 2001 से पहले लियोंगे, you can take the fair market value, no doubt, right, अच्छा जी, sir, so original shares, actual amount paid, fair market value option available, right share, right share अगर है, तो जितने में आपने right acquire किया है, वो आपका क्या बनेगा, actual price बनेगा, right share subscribed by other person, आपको पता होगा, right share को हम लोग renounce भी कर सकते हैं, so मान लीजए मैंने renounce कर दिया मेरे भाई को, जो price company को प्रे किया, plus मेरे को किया, इसके लिए तो cost of acquisition हो गया, so purchase price paid to person renouncing such right, plus amount paid to company allotting such share, cover किया जाएगा, right, right जो renounce कर रहा है, मतलब मैं, मेरे लिए तो 2 रुपे का consideration मुफ्त में हो गया, मेरी cost कित्य थी 0, so the person renouncing the right, इसके लिए cost क्या होगी, nil मतलब 2 रुपे, purely मेरे लिए क्या बन जाएगा, capital gain, bonus share 2001 से पहले अगर मिला होगा, cost क्या लेंगे, तोटली आपकी cost तो लगती नहीं, पर 2001 से पहले मिला होगा, you will take fair market value, as on 1 for 1981, क्योंकि अगर लो याद होगा, cost और fair market value, whichever is higher लेते हैं हम लोग, अगर 2001 के बाद bonus लोट हुआ होगा, तोटली आपको क्या लेना होगा, nil लेना होगा, yes actual value, sweat equity share, sweat equity share का value क्या होगा, sweat equity share का value होगा, value we have taken for calculation of perquisite, मैं आपको बताता हूँ क्या होता है, अगर employer employee को sweat equity share देता है, तो जो shares का fair market value होता है, वो employee के हाथ में perquisite बोलके taxable होता है, hence जो amount salary में taxable होती है, employee के हाथ में वही उसके लिए क्या बन जाती है, cost of acquisition बन जाती है, अच्छा जी, यह वाला पाड़ आप छोड़ सकते हैं, यह वाला पाड़ भी अठा दीजे, मैं आपको बताता हूँ, इसको पढ़ ना कब है, उसका एक साही time आएगा, पढ़ेंगे हम, पर एक साही time पर पढ़ेंगे, यह था आपका cost of acquisition, इधर आईए फिर से, सबसे पहले हमने पढ़ा, full value of consideration, full value of consideration में से क्या माइनस करेंगे, expenses on transfer माइनस करेंगे, tangible और intangible हमने दोनों का देख लिया, 2001 से पहले, 2001 के बाद का हमने दोनों का देख लिया, इसके बाद आएगा net consideration, net consideration में से क्या माइनस करेंगे, cost, cost के टाइम पर दो section हम लोग ने पढ़े, एक पढ़ा हमने 49, एक पढ़ा हम लोग ने 55, 50 C A काम का, 43 C A मैं not important में डाल रहा हम, प्यूकि आपने 50 C पढ़ लिया, तो 43 C A आ जाएगा, 56 to 10 मैं income from other sources में उसे important लिखवा दूँगा, मैं इसलिए उसे यहाँ पर नहीं गंसे देख कर रहा, cost of acquisition के बाद आता है, दूसरा वर्ड cost of improvement, यह दो definition आपको याद होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि cost of acquisition को ही आप index करेंगे, तो आपको याद होना चाहिए cost of acquisition क्या है, उसी को आप क्या करोगे, index करोगे, फिर आता है cost of improvement, cost of improvement मतलब क्या, यह होते है capital expenditure, यह है MCQ, cost of improvement कभी भी revenue expenditures नहीं होते हैं, वो हमेशा capital expenditures ही होते हैं, capital expenditures cost of improvement होते हैं, ध्यान ज़र सुनिएगा, खाली land पर घर बनाया, that becomes part of cost of acquisition, existing structure पर दूसरा structure बनाया, that is cost of improvement, यह याद रखना, तीक है, अच्छा जी साब, cost of improvement capital expenditures होते हैं, इंकर के जाते हैं, cost of improvement के अंदर में, हर तरखे के capital expenditures कभर होते हैं, cost of improvement, assessi ने इंकर किया, या previous owner ने इंकर किया, ध्यान ज़र सुनिया, assessi ने इंकर किया हो, या previous owner ने इंकर किया हो, दोनों का आपको deduction मिलेगा, लेकिन, 2001 से पहले की गई, कोई भी improvement का deduction आपको law नहीं देगा, मतलब, अगर cost of improvement 2001 से पहले हुई होगी, चाहे assessi ने किया हो, या previous owner ने किया हो, उसे totally ignore किया जाता है, problem आपको देगा भेकाने के लिए, पर बुलाती है मगर जाने का, हाँ, बुलाती है मगर, जाने का नहीं, जो improvement 2001 से पहले हुई है, उसे totally ignore करना है, जो improvement 2001 के बाद हुई है, आपको इसे क्या करना है, consider करना है, so आईए फटाफट देखते हैं, cost of improvement, यहां लिखावा है आपको, cost of acquisition के बाद, 551B के अंदर में, cost of improvement means expenditure, which increase the productivity and quality of the asset, it includes all expenditure of capital nature, तो ध्यांद से सुनिएगा, capital nature वाले ही cover किये है, only capital expenditure is considered, any improvement incurred before 2001, to be ignored while computing capital है, अब यह assessi द्वारा हो, या previous owner द्वारा हो, फरक नहीं पड़ता, right, income tax, it can be incurred, either by assessi और previous owner, जैसा के हम कह रहे थे, cost of improvement shall be nil for falling, ध्यांद से सुनिएगा, intangibles की cost of improvement नहीं होती, intangibles की cost of improvement नहीं होती, intangibles की cost of improvement नहीं होती, तो जो intangibles है, इनके case में cost of improvement आप वैसे भी क्या पकड़ेंगे, nil ही पकड़ेंगे, मतलब सिफ tangible assets के लिए cost of improvement हो पाएगी, otherwise किसी के लिए cost of improvement होने वाली, नहीं है, है इस बात का बहुत जादा ध्यान रखना होगा, is that done, चलिए, वापस चलते हैं 48 के अंदर में, 48 के कितने वर्ड अब तक हमने पढ़ लिए है, full value of consideration done, expenses on transfer done, net consideration done, cost of acquisition done, cost of improvement done, cost of improvement कहा निकाता साब, 55 के अंदर में उसी तरीके से हम यहां तक के तो आ गए है, अब आते हैं, index cost of acquisition पे, सबसे ज़्यादा चलने वाला point, जिस पर सबसे ज़्यादा question आ सकते हैं, index cost of acquisition, right, regular class के अंदर में, हम index cost of acquisition के उपर एक चार्ट बनाते हैं, वो चार्ट मैं आपको बता रहा हूँ, past track में भी हमने बनाया ही है, index cost of acquisition, इसके दो पार्ट, हो सकता है, asset आपने purchase किया हो, हो सकता है, asset आपको gift में मिला, inheritance में मिला, will में मिला, या कोई भी other mode में मिला, other mode आप खुद समझदार है, अगर asset purchase किया होगा, तो दो बाते हो सकती है, before 2001 या फिर after 2001, अगर asset purchase किया होगा, दो बाते होंगी, before 2001, after 2001, gift, will या inheritance में मिला, तीन बाते हो सकती है, गिफ्ट, will या inheritance में मिला, तीन बाते हो सकती है, previous owner acquired, ये कहीं पे भी आप बना के रग लीजे, before 2001, and given, before 2001, एक situation, previous owner ने 2001 से पहले लिया, मुझे भी 2001 से पहले दिया, ये एक situation हो सकती है, ठीक है, आते हैं, दूसरी situation के, previous owner acquired, before 2001, and given to a sesee, after 2001, तो previous owner ने 2001 से पहले लिया, मुझे 2001 के बात दिया, तीसरा situation, previous owner acquired, after 2001, and given, after 2001, दिया 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 6, 5, 6, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 7, 7, 7, 7, 9, 8, 9, 10, 12, 6, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 10, 9, 10, 11, 10, 11. देंजर चलिए तो प्रीवियस और दो बाते हो सकती है इसमें मैं थोड़ा सा आराम से जाओंगा इंडेक्सेशन कैसे मिलता है सेकेंड प्रोवीजो टू सेक्शन 48 अब तक हमने सेवन्त प्रोवीजो पढ़ा था जिसमें एस्टेटी का डिदक्शन नहीं मिलता इस इस कॉल्ड एस सेकेंड प्रोवीजो टू सेक्शन 48 इंडेक्सेशन जो मिलता है यह सेकेंड प्रोवीजो तो section 48 के तहत मिलता है, right, हो सकता है asset आपने 2001 से पहले लिया, since आपने purchase किया है, ये point, second proviso पढ़ने के time पर आपको हमेशा 49 में जाना चाहिए, अगर आपको गलती नहीं करनी है तो, 49 क्या कहता है, asset अगर 2001 से पहले लिया, asset का cost क्या होगा, क्योंकि हम किसको index कर रहे, cost को index कर र ये ही option था, cost of acquisition जिसको याद नहीं आ रहा हो, जाके अपनी book पलटा है, 49.1 में दूसरा point दे था, कि asset अगर 2001 से पहले लिया है, तो cost of acquisition और fair market value, whichever is higher, into CII for the year of transfer, what is CII, cost inflation index for the year of transfer, इस साल का cost inflation index कितना है, right, इस साल का cost inflation index कितना है, आईए हम लोग discuss कर लेते, इस साल का cost inflation index कितन है, सर, ये भी यहाँ पे दियावा है, आप देखोगे, इस book में, page number 5 पे, आपको notification number 63 2019 दिखेगा, जो बताएगा, इस साल का cost inflation index 289 है, इसलिए आपको हर problem जो module के solve दिख रहे होंगे, वो 289 के हिसाब से दिख रहे होंगे, जो लोग November 19 से July 20 में आ रहे हैं, याद रखे हैं, यह आपके लिए क्या है, amendment है, पहले आप लोग की book के अंदर में, जितने भी problem थे, यह 280 के हिसाब से solve थे, अब आपके 289 के हिसाब से solve होंगे, तो याद रखना, so CII for the year of transfer, इस year, previous year में होगा, अगर 1920 में, तो यह आएगा 289, divided by 100, sir 100 क्यों, क्योंकि अगर asset 2001 से पहले लिया जा रहा है, तो base index जो रखा है, वो लोगने क्या रखा है, 100 रखा है, अगर asset 2001 के बाद है, तो क्या लेंगे, तो आप लेंगे cost of acquisition, क्योंकि अब fair market value लेने का option आपके पास available, नहीं है, into, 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 CII for the year of transfer, कितना होगा, 289, अगर 1920 में होगा तो, divided by CII for the year of acquisition, फ cost inflation index ले लेना है, तो डरने के आपको बिल्कुल बात नहीं है, क्योंकि ये चीज़ में मैंने fast track में डाल रखी है, मतलब आप समझ सकते हैं कि हमने fast track को कितना जबर्दस बनाया होगा, second provision to section 48, अगर आपने acquire किया है, before 2001, after 2001, अगर asset acquire किया है, तो आप क्या लेंगे, cost of acquisition of fair market value, whichever is higher into CIF for the year of transfer divided by 100, और अगर 2001 के बाद लिया होगा, तो divided by CIF for the year of acquisition, ये situation तब हो सकती है, जब आपने क्या किया हो, एक wire किया हो, हो सकता है, gift will ya inheritance में मिला हो, right, ऐसे cases में हो सकता है, पूरा transaction 2001 से पहले हुआ हो, मतलब previous owner ने भी 2001 से पहले लिया, मुझे भी 2001 से पहले दिया, ऐसे cases में क्या करेंगे, since asset 2001 से पहले आया है, क्या fair market value लिया जा सकता है, yes, पर cost क्या लेंगे, मुझे तो gift में मिला ह प्रिवेस owner, so cost to previous owner और fair market value, whichever is higher, into CII for the year of transfer divided by 100, so यहां पे भी cost means cost to previous owner लेंगे, CII 289, अगर हो 1920 में transfer होगा, और divided by 100 करेंगे, 100 क्यों, क्योंकि asset 2001 से पहले है, दूसरा situation haunted है, haunted है, last के दो haunted है, क्यों haunted है, इसमें आ जाती है, मन्जु दीदी, कौन आ जाती है, मन्जु दीदी आ जाती है, यहां पे ध्धान्त सुनिएगा इस point को, अगर asset previous owner ने 2001 से पहले लिया, मुझे 2001 के बाद दिया, प्रिवेस owner ने 2001 से पहले लिया, मुझे 2001 के मन्जुला शाह जी का केस हाइलाइट करके रिया हुआ, Bombay High Court Judgment, in fact, हर institute का problem, ऐसे situation में दो बार solved होता है, एक बार act के हिसाप से और नीचे alternative solution दिया जाता है, मन्जुला शाह के हिसाप से, right, तो यह एक बहुत important judgment है, जो आप सभी को याद रखना चाहिए, आप CACCMA कर रहे ह है, in fact, final पे भी यह case बहुत ज़दा relevant है, final पे भी हम इसके ओपर बहुत ज़दा time लगाते हैं, so, previous owner ने 2001 से पहले लिया, आपको 2001 के बाद दिया, क्या consider करेंगे, sir, 2001 से पहले लिया, तो cost of fix है, cost of acquisition और fair market value, whichever is higher, into CII for the year of transfer, CII for the year of transfer क्या होगा, 289, divided by, act क्या कहता है, act कहता ह CII for the year of first held by SSE, अब इसका meaning समझेगा, मान लो, previous owner ने लिया था, let's say, 1999, right, मुझे gift किया, in the year 2011, और मैं sale कर रहा हूँ, in the year 1920, अब law क्या कह रहा है, law कह रहा है, cost of acquisition और fair market value, whichever is higher, sensible, into CII for the year of transfer, sensible, let's say, हमने cost था 5,00,00, 5,00,00, into 289, अब act क्या कह रहा है, act बोल रहा है, तुम index session कहां से लो, जिस साल में assessi, assessi मतलब कौन जो अभी sell कर रहा है, उसको gift मिला, उस साल का index लो, मतलब 2011-12 का index तुम उठा करके यहां पे रखो, इस बात से manjula जी बढ़ी hurt हो गई, manjula शा जी न holding period means holding period to previous owner, और जब index session देने की बारी आई, तो तुम क्या कर रहे हो, assessi का ले रहे हो, वो भी previous owner से लो, sir, क्या ही फरक पड़ जाएगा, sir, फरक पड़ेगा, जितना पीछे जाएंगे, उतनी cost उपर जाएगी, जितनी cost उपर जाएगी, उतना capital gain निच्छे आएगा, hence, मन्जूला शाजी कह रहे थी, कि फिर, यहाँ पर 2011-12 का index न लगा के, आप 100 लो, cost means cost to previous owner, previous owner ने 2001 से पहले लिया, तो base index आना चीए 100, यह बहुत बड़ी आ है, जब cost लेने की बारी आती है, previous owner पर आ जाते हो, जब holding period लेने की बारी आती है, previous owner पर आ जाते हो, तो जब index session लेने की बारी है, तब भी previous owner पर आओ, बहुत logical Bombay high code judgment, sir, तो हमें क्या solve करना है, act या मन्जू, दोनो, sir पर दोनो, sir लेकिन दोनो, sir पर दोनो, sir क्या ICI, ICS, ICMI यह करते हैं, तीनों भी जगह same है, provision same है, lawi same है, आप क्या CACCM है, अलग क्यों consider करते हैं, सब same है, आओ इदर, Manjula Shah, if ASSEE acquired capital asset by way of gift transfer of such asset, then index cost of acquisition would be with reference to the year in which previous owner has held the asset, therefore CII should be based on the year in which previous owner acquired the asset and not the ASSEE became the first owner, classic cases में सबसे पहले act solve करेंगे, पहले act solve करेंगे, पहले act case आप से solve करेंगे, और फिर Manjula Shah करेंगे, sir Manjula Shah नहीं किया, तो क्या marks cutting है, answer is yes, क्योंकि module में जब भी आप problem देखेंगे, right, उसमें Manjula Shah alternative में mandatory ली दीवी है, hence आपको भी करना चाहिए, साथ साथ में Manjula Shah is a Bombay High Court judgment, तो आपके module में दिया है और बहुत बड़ा दियावा है, तो आपने ये consider करना ही चाहिए, तीसरा situation क्या बोल रहा है, याद करना, अगर previous owner ने भी 2001 के बाद लिया, मुझे भी 2001 के बाद दिया, क्या तब भी Manjula apply करती है, yes, for example, previous owner में मेरे डैड ने 2003 में लिया, मुझे 2011 में दिया और मैं 2019 में sale कर रहा हूँ, act कहेगा, first held by SSC 2011, Manjula Shah कहेगी, cost means cost to previous owner, holding period means holding period to previous owner, तो index session भी कहां से मिलना चाहिए, previous owner से हमें मिलना चाहिए, hence previous owner consider होगा, तो last के दो haunted है, क्या आता है, Manjula Shah versus CIT, यह था आपका index session, जिसे हम कहते हैं, second proviso to section 48, index session, मैं आपको request करूँगा, कि इस पर बहुत ज़्यादा problem है, questionnaire में मैंने दिये वह है, questionnaire तुम solve कर लो, सब कुछ बहतर हो जाएगा, questionnaire solve कर लो, MCQ solve कर लेना, चार्ट देख लो, आपका पूरा का पूरा complete है, अगर इस चार्ट को आप देखोगे, तो last में, last में, यह दो point पे, इसको दो तरह से solve करना है, पहले act से solve करना है, और फिर manju के हिसाब से आपको solve करना है, यह case law, ऐसा case law, जो आपको confirmly याद रखना है, confirm याद रखना है, मतलब रखना है, कतम काम, सर हम कहां है, याद दिरा तो 48 में, सर 48 में, हाँ, हम 48 घूम रहे हैं बिटा, 48 के एक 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 वर्ड को तोड़े जा रहे हैं, और इसी से पूरा capital gain करे जा रहे हैं, हम full value of consideration कर consideration कर चुके थे, cost of acquisition कर चुके थे, cost of improvement कर चुके थे, फिर हम आए, index cost of acquisition पे, second proviso, क्या था यह, second proviso to section 48, important not important की list में आई यह, important में है क्या, mandatory, second proviso, seventh proviso to section 48, mandatory में आता है, compulsory ले पढ़ना है, याद भी रखना है, mandatory में आता है, मन्जू, श्रीमती मन्जूला शाह, versus CIT, एक important judgment, जो आपको confirm याद रखना है, so what is second proviso, second proviso is nothing but indexation, law की भाशा में इसे second proviso कहा जाता है, but this is simply indexation, game over, ये तो था index cost of acquisition, long term में एक और वड़ाता है, index cost of improvement, कुछ भी नहीं है, बहुत simple शब्दो में समझा देता हूँ, 2001 के पहले का improvement का cost मिलता है, या नहीं मिलता, नहीं मिलता, हम section 55 में पढ़के आ चुके हैं, चाहे assessi ने किया हो, या previous owner ने किया हो, indexation 2001 के पहले का होगा, तो नहीं मिलेगा, So, if cost of improvement is incurred prior to 2001, totally ignore it, if it is incurred after 2001, whether incurred by assessi or by previous owner, indexation shall be available, how indexation will be calculated, cost of improvement, there is no question of fair market value, क्योंकि 2001 के बाद है, So, cost of improvement into CII for the year of transfer, that will be 289, if it is sold in previous year, divided by CII for the year of improvement, जिस साल आपने improvement क्या होगा, वो साल को आपो क्या करना है, consider कर लेना है, game over, यह चीज़ भी हमने notes में लिखके रखी है, Cost of improvement, cost of improvement of the asset into CII for the year of transfer, divided by CII for the year of improvement, any improvement before 2001, whether by assessi or previous owner is to be ignored, तो आप देख सकते हैं, बहुत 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 ज़्यादा मेहनत करी है, notes बनाने के उपर, और Vsmart का हमेशा से यह रहा ही है, कि notes के उपर आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है, हम हमेशा try करते हैं, यह notes अगर आपके पास नहीं है, तो मैं request करूँगा, आप Vsmart Academy से जाक करके इसका PDF copy plus physical copy भी ले सकते हैं, और क्योंकि अभी क्या चालू हो चुका है, delivery शुरू हो चुके है, तो हम आपको फटा-फट डिलेवर भी कर देंगे, these moves are on sale, आप इसके साथ साथ questionnaire भी मंगा सकते हैं, MCQ भी मंगा सकते हैं, बिल्कुल कोई problem नहीं है, अच्छा जी, अब आते हैं हम, अभी हमने क्या पड़ा, indexation पड़ा, everybody come to page number 5, अभी हमने पड़ा indexation, index cost of improvement, index cost of capital gain, index cost of acquisition और index cost of improvement, याने by this time, या तो आप short term capital gain पर आ चुके होंगे, या तो आप long term capital gain पर आ चुके होंगे, 48 को एक बार फिर से देख लेना, benefit of indexation is not, not, ये not बढ़ा होट आई से benefit of indexation नहीं देंगे, benefit of indexation नहीं देंगे, in transactions पे, मतलब इन transactions पे indexation का benefit नहीं मिलेगा, मतलब second provision to section 48 नहीं मिलेगा, कौण कौण सा, bond or debenture, except capital index bond, issued by government, एक ये चीज़ को बड़े डीटेल से पढ़ना है, क्योंकि ही काम क्या, bond or debenture, except capital index bond, issued by government, except capital index bond, clear है, capital index bond पर indexation, मिलेगा, bond or debenture पर नहीं मिलेगा, clear, bond or debenture पर indexation मिलता क्यों नहीं है, कुछ तो logic होगा, इसके पीछे हा logic है, bond or debenture की value ही chain नहीं होती, हम indexation तब देते थे, अब उसकी value कुछ change हो, तो index से bond or debenture की value ही chain नहीं होती तो indexation मिलने नहीं वाला, दूसरा share or debenture acquired using convertible forex इसे हम कहेंगे first proviso to section 48 first proviso to section 48 हाला कि यह international tax related है CA final के उपर इसके उपर पूरे तीन lecture जाते है पूरे तीन lecture इसे हम taxation of non-residence में भी डालते हैं इसे हम capital gain में भी डालते हैं CA final में आपस आपको यह topic repeat करना ही है तो जब तुम वहाँ होगे मेरे साथ तब में आपको यह तीन lecture भर चलता रहेगा यहां पर बहुत छोट में दिया है इंटर पर हम उसको समझेंगे तीसरा depreciable assets depreciable assets पे indexation का benefit नहीं मिलता अब आप यह पूछेंगे के depreciable assets पे indexation का benefit क्यों नहीं मिलता पूछो ना पूछ रहे हो मैं बता देता हूँ सर क्योंकि इनके ऊपर मिलता है depreciation section 32 के अंबर में और जिस पे already depreciation मिल रहा है वो already fair market value पे इसको फिर से fair market value पे लाने की कोई भी ज़ौरत नहीं है hence depreciable assets indexation benefit अवेलेबल नहीं है और इसलिए depreciable assets पे जब भी कोई gain आता है यह हमेशा short term capital gain होता है next slum sale slum sale 50B 50B एक section है हम जाएंगे पढ़ेंगे as of now बस इतना समझना है slum sale के ऊपर indexation का benefit नहीं मिलता and last gold bond scheme 2015 gold bond scheme 2015 indexation का benefit आपके लिए अविलेबल नहीं है इन सब में से याद क्या रखना है depreciable asset याद रखो slum sale याद रखो first provision याद रखो बाकी कुछ याद नहीं रखा तो भी चलता इतना याद रख लो इस point में से ओके सर आते हैं आगे 48th section में क्या बचा है बहुत कुछ बचा है रुख जाओ 48 में फिर से जाओ by this time या तो तुम long term capital gain निकाल चुके होगे या तो तुम short term capital gain निकाल चुके होगे और exemption पढ़ने से पहले exemption पढ़ने से पहले है तुम्हें कुछ और proviso पढ़ने चाहिए अभी तक जो तुमने 48 के proviso पढ़े है ध्यान से सुनना अभी तक जो तुमने 48 के proviso पढ़े है वो क्या है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अभी दख तुम ने पढ़ा है 7 अभी दख तुम ने पढ़ा है 2 जिसको हम कहते हैं indexation 7 no STT allowed as deduction अब आते हैं first proviso, second, third proviso and all first proviso to section 48 CA final international tax का कुछ पाल्ट मुझे आपको यहाँ पढ़ाना पढ़ेगा पढ़ लेना, समझ लेना और easy भी है कोई hard बात नहीं है जर्द समझेगा non-residence को इंडिया में लाना था यह पूरी कहानी शुरुवात होती है श्री मनमुहन सिंग जी के साथ 1991 जब LPG आया 1991 जब LPG आया that is liquid petroleum gas ना लायक liberalization, privatization, globalization जब LPG आया तो हुआ यह कि non-residence के investments इंडिया में करवाने बहुत जरूरी हो गए जिससे stock market भी boom हो इसके लिए क्या किया गया, non-residence को बुलाया गया लेकिन non-residence ने आने से पहले एक शर्त रखी वो शर्त थी कि चलो हम आ तो जाएं लेकिन आप अपने foreign company का tax rate आपने 40% दे रखा है non-residence को आपने कोई benefit भी नहीं दे रखा है तो हमार को आके मतलब क्या है मतलब investment भी हम करें और higher tax भी हम ले लें तो ये तो गलत हो रहा है इस बात को समझा गया government भारा और need अपनी थी इसलिए क्या किया गया एक provisio insert किया गया section 48 में जिसे कहा गया कि हम indexation का benefit नहीं देंगे पर इनके जो tax rate थे ये reduce कर दिये जो आपको सीखने को मिलेंगे CA final international tax में 115A करके एक section है वहाँ आपको ये चीज सीखने को मिलेगी येस वहाँ पर ये कहा जाता है कि जो capital gain है इनके tax rates जो है ये बहुत कम रखे गए है 10% रखे गए है जबकि इंडिया में normal capital gain का tax rate कितना है 20% है अगर आपको basics याद हो तो long term capital gain 20% लेकिन यही अगर NR है non resident है तो इसको 10% ही है पर फिर हम उसको indexation का benefit नहीं देते पर उसके condition है अगर ये lower rate लेना है और indexation का benefit नहीं लेना है तो एक condition है ये जो shares वो acquire करेगा ये foreign currency में acquire करेगा ये condition लाना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि इंडिया में forex आ जाए yes or no इंडिया में क्या आ जाए forex आ जाए तो at least चलो हम उसको indexation का benefit नहीं दे रहे tax rate कम कर रहे पर हमारा forex reserves भी बढ़ रहा है ये objective था इस प्रोविजो को लाने के पीछे right plus at the same time जाए झाल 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 माफ किजेगा बैटरी चले गए थी मैंने बैटरी चेंज किया है मैं पूरा प्रोविजन एक बार वापस से आपको रिकॉल करवा रहा हूँ बिल्कुल आपको टेंचन लेने की ज़रूरत नहीं है नहीं है कॉस्ट प्रोविजिशन जो लेंगे वो बाइंग दिन का अवरेज लेंगे बाद में कैपिटल के इनको कनवर्ट कर देंगे बाइंग रेट पे यहां अवरेज नहीं है यह प्यॉरली बाइंग रेट है तो यह था फर्स्ट प्रोविजो फॉर्टी एट का फर्स्ट प्रोविजो क्या कहता है फर्स्ट प्रोविजो टु कहता है नॉन रेसिडेंट देर विल बी नो इंडेक्सेशन सिंपल शब्दों में याद रखें फर्स्ट प्रोविजो टु कहता है नॉन रेसिडेंट नो इंडेक्सेशन एंड कनवर्जन रूल क्या बात करता है कि फॉर्ण करन्सी को यहां पे कैसे कनवर्ट करना है अगर आप मेरे साथ ऐसा कोई चार्ट बना रहे हैं आप यह बना अल्मोस्ट चार घंटे होने आये हैं ऐसा लग रहा होगा कि एक बार उट जाओ अभी तक के ब्रेक नहीं लिया है रुग जाओ कैपिटल गेन में देता हूं ब्रेक रुग जब मैरेथान में बैटे तो मैरेथान में ब्रेक नहीं होता बेटा यह याद रखना हां आपके पास option है कि आप इसे क्या कर दोगे pause कर दोगे pause करने के बाद में देख लोगे बट मेरे भाई अगर बैट रहा हो तो मेरे साथ मैं तुम्हारे लिए मैनत कर रहा हूं तुम भी बैट टिक आ करके बिल्कुल yes or no अब नहीं करोगे तो कभी नहीं होने वाला और अपने आप स इसके तो exception है फिर यह क्या लेना वो क्या लेना पचास चीजे आती है सिए फाइनल में ऐसी थोड़े ना तुम फाइनल में पहुच जाओगे फाइनल में अगर कोई पहुचा है तो दम पर पहुचा है नॉलेज पर पहुचा है उसके patience level पर पहुचा है और तुमें भी यह दिखा रहा हूँ यह time देख लीजे आप क्या है यह time यह time रात के 2 बच के 18 मिनट रात के 2 बच के 18 मिनट पर मैं record कर रहा हूँ दिन में record नहीं कर सकता उसका reason है कि मेरा baby है जो recording वो मेरे पास रहेगा recording के अंदर में बहुत परिशान कर रहा था उसको सुलाने के बाद रात क दो बच के 18 मिनट पर मैं आपके लिए recording कर रहा हूँ क्यों कि हर बच्चा चाहे उसने virtual में पढ़ा हो PD में पढ़ा हो live में पढ़ा हो मेरी जिम्मेदारी है as a teacher COVID-19 हो कुछ भी हो मेरे को उसको पढ़ाना है मतलब पढ़ा नहीं है तारीक भी आप देख लीजे 5 जून की त पूने और मुंबई के अंदर में कल ही यहां पर क्या आया है तूफान आया है निसर्व तूफान पर इसके बावजूद भी यहां पर हम लोग बैट करके रिकॉर्ड कर रहा है किसी भी तरीके से वेट कर रहा था कब आय और मैं इसको रिकॉर्ड कर दालू क्योंकि यह commitment द तुमने मेरे अंदर invest किया तो और सोचा था कि end तक के विजय साड या वी smart academy तुमारे साथ कड़ा रहेगा उसी तरीके से तुमारे parents ने भी तुमारे साथ में investment किया है और वो चाहते हैं कि जब तुमारे अंदर इतना बड़ा investment किया हो ना तो तुम उसका result हो ना कि ऐसा कि थक गया बस हो गया चार घंटे से पढ़ रहा हूँ चार घंटे से आदमी पढ़ाये जा रहा है तुम तो बॉस बैट करके देख रहे होंगे लेट करके देख रहे होंगे मैं खड़े रहे करके यहाँ पर तुमारे को पढ़ाये जा रहा हूँ और बस एक चीज समझाना च करते हैं, थर्ड प्रोविजो क्या आते हैं, थर्ड प्रोविजो टु सेक्शन 48, क्या कहता है, यह कहता है, जब भी आप long term capital gain compute करेंगे section 112A का, तो ना हम first प्रोविजो फॉलो करेंगे, ना हम second प्रोविजो फॉलो करेंगे, मतलब ना हम जो calculation है, वो TTVR, buying rate, selling rate के हिसाब से लेंगे, ना ही हम indexation देंगे, अगर यह capital gain, long term capital gain का है, जो 112A के अंदर है, 112A हम थोड़ी देर बाद डिसकस करने वाले हैं, जो एक अलग ही method of computation देता है, जो 2018 में पूरा market हिला चुका था, चेक करते हैं, first and second proviso is not applicable, मतलब, जहां 112A section आया, तो ना हम वो TTVR वाला buying rate calculation में लेंगे, ना हम indexation का benefit देंगे, हम calculation ही अलग तरीके से करेंगे, और यह चीज़ बताने के लिए third proviso आई, so the first proviso and second proviso are not applicable for computation of long term capital gain, which is covered under 112A, बीच के सारे word card देना, सिपित्ता समझ लेना, कि जब आप 112A का long term capital gain compute करते रहोगे, तब ना first proviso लगाना, ना second proviso लगाना, computation ही altogether different तरीके से होगा, computation ही altogether different तरीके से होगा, चलिए, आते है fourth proviso to section 48, fourth proviso to section 48 के इस बारे में बात करता है, यह है जो आपने उपर पड़ा, fourth proviso to section 48, यह कहता है, debenture और bond पे हम लोग indexation नहीं देंगे, हाला कि capital index bond and sovereign gold bond, capital index bond and sovereign gold bond, इन पे हम indexation देंगे, otherwise यह दो चीजों को छोड़ करके, हम किसी भी bond या debenture पे indexation का benefit नहीं देंगे, so indexation benefit is not allowed on any kind of bond or debenture, except capital index bond and sovereign gold bond, so इन दो पे हम लोग देंगे, इसके अलावा हम कभी भी नहीं देने वाले, plus section 47 एक और बात करता है, no capital gain will arise on redemption on sovereign gold bond, अगर कोई sovereign gold bond है, जो redeem होता है, इसके उपर कोई capital gain tax नहीं आएगा, इसे transfer ही नहीं मना जाएगा, as per section 47, so यह point था, जो हमने यहीं पर discuss कर लिया, chart पर आईए, 48 वाले, third proviso क्या कहता है, for long term capital gain under section 112A, first and second proviso, not apply, for four क्या कहता है, bond oblique debenture, there will be no indexation, except capital index bond, sovereign gold bond, 1, 2, 3, 4, done, 7, done, 5 और 6 बचे हैं, आई यह 5 और 6 पे चलते हैं, बहुत easy है, ते आम ज़े सुनेंगे, 5th proviso, अच्छा जी, sir, recent times मोधी government ने इसके उपर बहुत काम किया है, CA final में, इसके उपर एक topic है, sir, मतलब, since capital gain आपको final में भी है, मुझे बार-बार आपको final refer करना पड़ता है, और RDBs, rupee denominated bonds, बहुत जबरदा scheme, जो मोधी government ने फिर चोट है, हाला कि यह पहले भी थी, ऐसा कुछ निए कि मोधी government ने लाया, हाला कि यह पहले भी थी, बढ़ा, मोधी government ने इसको promote बहुत अच्छी से किया, Indian company इसको कहा कि आप foreigners, non-residents को rupee denominated bond issue करे, आपको याद होगा, आपने ADR, GDR कहीं पढ़ा होगा, company law के अंदर में, और ADR, GDR के अंदर में हम लोग को foreign currency पे issue करना पड़ता है, जिसके अंदर में forex बहुत ज़्यादा लग जाता था, इसी का alternative लेकर किया है, rupee denominated bond, जो आपको कहा गया, कि आप RDBs issue करो, ADR, GDR छोड़ो, RDBs issue करो, और RDBs में benefit provide किये गए, क्या benefit दिया गया, मान लीजे, RDBs है, right, किसी non-resident ने RDB लिया वा है, यहाँ पे अब अगर rupee appreciate हो जाता है, बहुत rare situation है, पर एक benefit दे के रखा है, अगर rupee appreciate हो जाता है, तो जो gain हो रहा है, इस gain को ignore किया जाएगा, इस पर capital gain tax नहीं लिया जाएगा, मतलब, मान लीजे, अगर कोई non-resident, again the provisions is for non-resident only, non-resident as a see only, यहने first proviso as well as this provision non-resident के लिए है, आपको sir, अभी से क्यों पढ़ाया जा रहा है, इंटर level पे, क्योंकि final level पे आपको international tax 100 mark का है, plus paper 7 के साथ international tax 30 marks का है, तो अभी से prepare किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि अगर कोई non-resident ने RDB लिया, कल चलके अगर rupee appreciate हो गया, rupee appreciate होने पे अगर उसको gain हो गया, इस gain पे तो आप फिर से tax लगा देंगे, जबकि non-residents को RDBs invest करने के लिए, RDBs में invest करने के लिए क्या किया था, आपने लालज दिया था, कहा था non-residents, आप आईए Indian companies के RDBs लिजे, हम आपको tax free करेंगे, कल चलके मान लिजे, appreciation तो हुआ नहीं, क्योंकि bond है, appreciation तो हुँआ नहीं उसके उपपर, उसके उपपर interest मिलेगा, इसका benefit आप ने दे दिया non-residents को, आप इस interest जो आप RDBs पे लेंगे, हम इसको low tax या no tax पे tax करेंगे, पर rupee appreciation अगर हो गया, तो non-residents को gain हो जाएगा, और ये gain आप कर दोगे, taxable, non-residents ने बुला नहीं, इसके लिए भी कोई proviso बनाओ, ये proviso लाई गई, कहा गया, अगर RDBs है, और RDBs के उपपर अगर किसी non-residents को gain होता है, ये gain को हम क्या करेंगे, ignore कर देंगे, मतलब हम इसके उपपर capital gain tax उससे नहीं लेंगे, दूसरी बात, एक और benefit दिया गया, non-residents ने एक और सवाल पूछा, non-residents ने कहा, एक बात बताईए, जो अगर, जो अगर rupee depreciate हो गया, और हमको loss हो गया, तो, ये तो गलत हो गया, अगर loss हुआ, आप इसे normal loss के जैसे carry forward कर लो, gain हुआ हम ignore कर देंगे, loss हुआ हम आपको set off and carry forward का provision allow कर देंगे, जिसका मतलब at both the end, सिर्फ और सिर्फ आपका फायदा, non-residents इससे बहुत कुश हुए, और RDP से बहुत hit mechanism साबित हुआ इंडिया के अंदर में, provision पढ़ते हैं, easily समझ में आ जाएगा, any gain, word देखेगा, any gain arising on rupee appreciation against foreign currency at the time of redemption of Indian company, RDPs shall be ignored, यानि अगर rupee appreciate हो गया, तो जो पाइदा किसको हो रहा है, non-residents को हो रहा है, हम इस पे capital gain tax नहीं लेंगे, सर पर यह तो गलत है ना, उनसे tax लेना चाहिए न, investment बुला रहे हैं, भाई साथ, investment बुला रहे हैं, कभी ना कभी इसको tax जरूर करेंगे, यह अभी के लिए माफी दी गई है, for capital gain computation, first provisor to section 48 apply, अब इनका computation कैसे होगा, जब RDP sale होंगे, या redeem होंगे तो इनका computation कैसे होगा, 48 के इसाब से, सर मतलब, मतलब बड़ा simple है, हम इनको indexation का benefit नहीं देंगे, computation जो होगा, वो foreign currency में होगा, और बाद में उसे convert कर दिया जाएगा, वही rule जो हमने उपर पड़े उस हिसाब से, if there is a loss due to rupee depreciation, then it shall be allowed as capital loss, and it can be set off and carry forward, अगर यही loss हो जाता है, तो हम आपको normal provision में loss में allow कर देंगे, कोई problem नहीं है, exemption is not available if RDB is transferred before maturity, यह benefit तब बिलकुल नहीं मिलेगा, अगर maturity से पहले आपने क्या कर दिया, RDB transfer कर दिया तो, यह सिफ maturity पे है, exemption is available to any person who holds the bond, that is even a secondary holder as well, आपको benefit मिलेगा, आप चाहे primary holder हो, या secondary holder हो, doesn't matter, अगर आपने online market से भी purchase किया है, आपको इसका benefit जरूर देंगे, so, 48 में आईए, 5th proviso क्या कहता है, appreciation on RDB ignored, 6th proviso कहता है, appreciation on RDB is ignored, हलाकि inter-level पे, मैं हमेशा बच्चो को बोलता हूँ, 1st proviso और 5th proviso को, आप थोड़ा सा एक बार पढ़ के छोड़ भी देंगे, तो भी चलेगा, क्योंकि यह non-resident taxation से related है, final level पे थोड़ा जादा relevant हो जाता है, inter-level पे इतना relevant नहीं हो जाता, आए लास्ट proviso पढ़ लेते हैं, 6th proviso, सर, यह किस ने बनाया, इतना बड़ा law, सर, law बनाने वाले हम लोग ही थे, हम लोग, हाँ, येस, हम लोग ही थे, क्योंकि law जब बनाया गया, वो बहुत simple था, बहुत छोटा था, इसको तोड़ते गए, तोड़ते गए, आप तोड़ने का प्रोविशन लेके आते, वो इसको पैक करने का प्रोविशन लाते, आप तोड़ने का प्रोविशन लाते, वो इसको पैक करने का प्रोविशन लाते, और law बस इतना छोटा बन गया, कुछ दिनों पहले मैंने Instagram, मैंने Instagram पे आप अगर मेरे साथ connected नहीं है Instagram पे तो मैं link दूँगा Instagram पे connect हो जाएगा, कुछ दिनों पहले ही मैंने डाला था, income tax की बस इतनी सी book, मैंने कहा था कि यह income tax, science वाली डिदी है, science वाली डिदी केती है, income tax बड़ा easy होगा, CA student कहता है, CA student कह और इतना सब भी हो जाए, तो explanation भी है, फिर amendment भी है, notification भी है, circular भी है, और बस इतना easy है, इसलिए आप कहलाते हैं, CA, CA, CA में, क्योंकि आप इतनी चीज़े पढ़के, retain और apply करने का power रखते हैं, आम humans की बात नहीं है, सर, इतना सब याद रखना, seriously, इतना सब याद रखना, आम humans की बात नहीं है, और इसलिए आप की इतनी value है, जहां नाम के आगे आगे आपके degree का नाम लगता है, साब इंडिया में बहुत कम डिग्री ऐसी है जो नाम के आगे लगते हैं जिनमें सच में बहुत ज़्यादा मेहनत है बहुत ज़्यादा मेहनत है एड़ोकेट हो गया डॉक्टरी हो गई CA, CA, CA में हो गया नाम क्या आगे लगता है सर इनके क्योंकि महनत और टेक्निकल वर्क बहुत जादा होता है आगे सब डिगरी नाम के पीछे लगती है सर तो 6 प्रोवीजो 6 प्रोवीजो क्या खेता है अच्छा जी बहुत सिंपल है जब शेर, डिबेंचर और वर्रेंट ट्रांसपर होंगे अंडर गिफ्ट एन इर्रिवोकेबल ट्रस्ट दा मार्केट वैल्यू जो होगी जब इतना ज़्यादा पावर्फुल नहीं बचा क्योंकि सेक्शन 47 इसको क्या कर देता है not regarded as transfer कर देता है यह सिर्फ और सिर्फ cost of acquisition purpose के लिए काम आता है बाद में चलके So that's it अब चलके हमारा क्या खतम हुआ 48 खतम हुआ यहां 48 में हमने 7 प्रोवीजो पड़े 6 प्रोवीजो हमें deemed full value of consideration लेने के लिए कहता है अब देखो अब तुम्हें समझ में आएगा कितना time लगाया है सर सिर्फ यहां तक पहुचने के लिए शायद करीब करीब 2 घंटा लगाया हम लोगों को और पहले के 2 घंटे में 2 topic हो गए थे सिर्फ capital gain यहां तक के क्या हुआ है और इसमें भी आपका capital gain अब तक के भी सिर्फ और सिर्फ आदा ही हुआ है अभी भी आपका capital gain बहुत सारा बाकी है भी तो बिटा मैं याद दिरा दू 54 के exemptions बाकी है और सब सारी आगे की चीज़े बाकी है याद होगा तो 45 के special provisions बाकी है 50 वाले 50 भी बाकी है 54 की series बाकी है इस बाकी है आईए एक एक करके चलते हैं सर ब्रेक capital gain के बाद दूँगा सर पर बहुत बेटा तिर पास option है तू पॉस कर दे चले जा राइट मैं तो बाद में ही दूँगा मेरे रिसाब से आपने capital gain के बाद ही ब्रेक लेना चीह है आगे आपकी मर्जी capital gain exemption अगर आपको यादो तो 48 का last point exemption पे बात करता है डेख लीजे exemption अंडर 54 as well as 45 का भी एक last point छोड़के आयते हम there must be capital asset, capital asset must be transferred, gain must arise and such gain is not exempt अब हम आगए है exemption के उपर exemption in capital gain exemption in capital gain दो अलग-अलग sections में लिखा है, एक section 10 की series के अंदर में लिखा है और दूसरा 54 की series में लिखा है मतलब exemptions in capital gain दो तरफ से मिलता है आपको एक कुछ exemptions capital gain के section 10 के अंदर में मिलते है जबकि कुछ exemptions capital gain के 54 के अंदर में मिलते है सबसे पहले बात करते हैं 1043 की 1043 क्या है जब भी आप यह रीड करें आपको दो सेक्षन एक साथ रीड करने चाहिए 47 भी रीड करना चाहिए प्लस 1043 भी रीड करना चाहिए आइए दोनों को एक साथ रीड करते है सब्सक्राइब क्या थी कॉंग्रेस का एक बहुत अच्छा स्कीम लाया गया था आपने देखा होगा जो एक मुवी कभी बागबान मुवी आप लोगो ने देखे होगी इसे मैं मेरी रेगुलर क्लास में बागबान टांजक्शन क्याता हूं यह उस टाइम की बात है जब इं अगर कोई senior citizen है इसके पास house property है यह house property हो किसको देगा bank को देगा और bank इसके बदले में आपको क्या देगी एक annuity एक principal amount दिया जाएगा एक amount दिया जाएगा इस amount can be either in lump sum और in monthly payment जैसा जो भी आपको लेना होगा उसे साब से now यह जो consideration आपको मिल रहा है पहला senior citizen किसी bank को transfer कर रहा है senior citizen किसी bank को transfer कर रहा है whether it is regarded as transfer answer is no इस बारे में कहा section 47 ने section 47 ने कहा अगर कोई भी senior citizen transfer करता है किसको किसी bank को under the reverse mortgage scheme it will not be regarded as transfer while not be treated as capital gain ठीक उसी तरीके से bank क्या करेगा या तो lump sum payment देगा या तो annuity provide करेगा क्या यह इनके हाथ में taxable है एक और section लाया गया section 1043 और कहा गया reverse mortgage scheme में जो आपको amount मिल रही है either lump sum और annuity मिल रही है it is totally not regarded as transfer और इसके उपर कोई tax नहीं आने वाला है so section 1043 capital gain exempt if received under the reverse mortgage scheme साथी साथ में section 47 में आए 47 में आ करके आप देखेंगे page number 12 पे आए any transferred under the reverse notified reverse mortgage scheme not be regarded as transfer not liable to capital gain यह हो गया दोनों का part game over उपर आईए वापस से section 10 का दूसरा part 1037 compulsory acquisition काम का है हाँ थेरी पूछी जाती है अगर कोई urban agricultural land रूरल तो वैसे भी capital asset नहीं है urban agriculture land compulsorily acquire हो जाती है urban agriculture land compulsorily acquire हो जाती है और यह land को at least 2 साल use किया गया हो इदर by SSC और by his parents और यह compensation 2004 के बाद मिला होगा individual या HOF को it is not regarded as income and exempt under section 1037 मतलब अगर कोई individual और HOF की urban agricultural land compulsorily acquire हो जाती है 2004 के बाद जिसे वो at least 2 साल तक या उसके parents 2 साल तक use कर रहा होगे उन्ड का condition नहीं बुला है use कर रहा होगे as an agricultural purpose yes capital gain is exempt compulsory acquisition so capital gain on compulsory acquisition of urban agricultural land assesses individual or retire such land is used for at least 2 years prior to transfer for such agricultural purpose and acquired by way of compulsory acquisition received after 2004 totally exempt 1037A 1037A किस बारे में बात करता है साब बात है जब आंदरप्रदेश और आंदरप्रदेश के 2 हिस्से हुए एक आंदरप्रदेश बना दूसा तिलंगाना बना जब तिलंगाना बनाया गया तो इसके लिए land pooling हुई मतलब कुछ एरिया तिलंगाना में shift हुआ कुछ एरिया आंदरा में shift हुआ और road dam bridge canal port airport बनाने के लिए compulsory acquisition हुए इस ताइम पे आंदरप्रदेश capital city land pooling scheme लाई गई और इसके तहत क्या किया गया road dam bridge canal port airport दोनों state के अलग-अलग करने के लिए क्या किया गया compulsory acquisition हुए जिन जिन लोगों से acquire किया उन्हें एक certificate दिया गया और जो भी compensation मिला इन लोगों को इसे exempt किया गया under section 1037A so law कहता है transfer of land building और बोट under the आंदरप्रदेश capital city land pooling scheme by individual or HUF holding ownership certificate shall be exempt under section 1037A अब मैं आजाता हूँ 1034A superb amendment superb amendment superb amendment superb amendment बहुत ज्यादा ध्यानते सुनना यहां लगाँगा मैं time sir आप time ही तु लगा रहे हो sir और कर क्या रहे हो sir आप बताओ यार sir पढ़ाना बड़ा जरूरी है ध्यानते सुनियेगा बात करते हैं buyback की मैंने amendment lecture में भी इसको बहुत प्यार से समझाया है आप भी जरूर ध्यानते सुनियेगा राइट buyback listed company द्वारा unlisted company द्वारा ठीक है ध्यान से एक एक point को समझना अगर listed company buyback करती listed company buyback करती there was no consequences in the hands of company there was no liability in the hands of company while shareholder was liable to capital gain under section 46A तो section 46A है जो कहता था shareholder was liable to capital gain under section 46A ध्यान से सुनना buyback हुआ listed company का buyback company के उपर कोई liability नहीं होती shareholder के हाथ में capital gain taxable हो जाता under section 46A बिल्कुल normal computation कोई tension नहीं बस फिर provision 46A के अंदर में था कि अगर shareholder को buyback के अंदर में कोई amount मिलती है तो यह taxable होती है shareholder को किस के अंदर में amount मिलती है buyback के अंदर में amount मिलती है तो यह amount क्या होती है taxable होती है बहुत simple provision कोई कुछ अलग नहीं एकड़म simple case अब आते हैं point पे unlisted company अगर buyback करती unlisted company अगर क्या करती buyback करती पहली बात वो buyback क्यों करती यह buyback नहीं था यह simply shareholder को या promoters को profit करने का tax planning route था जहां पे private company understand unlisted company majorly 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 private company हलांकि public company भी unlisted हो सकती है यह क्या करते थे अगर dividend देते ध्यान दर सुनना अगर dividend देते tax planning समझो कितनी जबर दस tax planning थी company क्या करती थी dividend देते तो company को dividend distribution tax देना हो जाता था which was covered under section 115-0 यह सारी बाते मैं C.A. final पे भी बतारा हूँ पर मैं inter पे भी story समझाना चाहता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ इंटर लेवल को भी उस बात का knowledge मिले है वो final level का मजा है जो सच में वो deserve करता है ध्यान से सुनिएगा So company क्या करती थी DDT नहीं देती थी DDT avoid करने के लिए क्या करती थी profit तो transfer करना है अब कैसे transfer किया जाए वो क्या करती थी dividend ना दे करके shares buyback कर लेती थी और buyback value high कर लेती थी buyback value high करने में होता ये था कि उसको capital तो मिली जाता था साथ साथ में क्या चल जाते थे reserves and surplus भी चल जाते थे वो dividend के नाम से ना जाके buyback के नाम से जाते थे इससे company का DDT भी बच जाता और shareholder भी खुश हो जाता था जादा मिलता था benefit कई सालों बाद department को पता चला साला ये लोग तो हमें बेवकूफ बना रहे हैं इन्होंने क्या किया unlisted company unlisted company unlisted company जो क्या कर रही है buyback कर रही है इसके लिए एक section लाया 115 QA और इसके उपर लगाया distribution tax क्या लगाया बोलो बटा distribution tax की अगर ये buyback करते हैं तो जो भी amount buyback हो रही है इसके उपर ये क्या करेंगे distribution tax पे करेगी कौन पे करेगी company पे करेगी और since company पे कर रही है तो एक और section लाया गया 1034A जहां पे shareholder के हाथ में क्या किया गया इसे exempt किया गया चीक है so buyback listed company होती company के उपर कोई liability नहीं होती shareholder tax देता 46A के अंदर में जैसे normal compute किया जाता है वैसे computation होता था unlisted company जब buyback करती तो objective clear था लोग profit transfer कर रहे थे dividend ना दे करके buyback कर रूट लिया जा रहा था DDT से बचने के लिया और ऐसी चीज जब department के ध्यान में आ गए उनने 115 QA नाम का section लाया और इस distribution tax के उपर उन्होंने सीधा सीधा मोहर लगा दी कह दिया कि अब तुम जो distribute कर रहे हो हमको आपको इसके उपर क्या करना पड़ेगा एक specified amount देना पड़ेगा along with surcharge and sys along with surcharge and sys देना होगा since company tax दे रहे थी तो shareholder को tax देने की कोई जरुत नहीं थी shareholder के हाथ में यह exempt कर दिया जाता 1034 A के अंदर अब amendment क्या हुआ finance act finance act 2019 19 बहुत बड़ा chain मुझे लगता है confirm पूचेगा उन्होंने देखा जिसमें निर्मला सीतरमन जी का speech था उनने speech के अंदर में खा कि हम यह देख रहे थे जो यह route पहले unlisted company अपना रही थी अब बहुत सारी listed company भी यह route अपना रही है जिसके कारण हमें यह measures लेने पड़ रहे है और उन्होंने क्या किया 1034 A के अंदर में आके यह unlisted word को cut कर दिया जिसका meaning क्या हो गया जिसका meaning यह हो गया अब जो listed company के उपर कोई liability नहीं होती listed company को भी 115 QA में cover हो गया मतलब अब listed company हो या unlisted company हो अगर buyback कर रही है तो इनको distribution tax देना होता है 115 QA के तहत और 46 A को हटा दिया गया और 1034 A में भी amendment हुआ जिसके तहत अगर कोई shareholder है जिसको buyback पर amount मिल रहा है चाहे वो listed से हो या unlisted से हो यह totally उसके हाथ में exempt होगा अब कुल मिला करके provision क्या है buyback का provision बदल चुका है buyback का provision बदल चुका है buyback का provision नया वाला कहता है अब कार company listed हो या unlisted हो buyback करने के उपर इनने distribution tax देना होगा plus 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 since company tax दे रही है shareholder के हाथ में क्या होगा यह exempt होगा अब listed company के उपर भी 115 QA आ चुका है और unlisted company unlisted company knee के उपर तो यह already था ही shareholder listed company का हो या unlisted company का हो इन्हें क्या देना होगा बूलो मेरे भाई जल्दी से बूल दो इन्हें देना होगा yes कोई tax नहीं under section 1034A आई आगे बढ़ते हैं राइट तो यह unlisted word कट चुका है अब तो अगर आपको मिला है buyback किसी भी domestic company से तो yes it shall be exempt in the hands of shareholder अब यह listed के हो unlisted के हो फरक नहीं पड़ता 115 QA के उपर आप बहुत जादा दिमाग लगाने की ज़रूत नहीं है बट आप चाहें तो मैंने amendments के इंदर में उसको और भी ज़दा detail में बताया है कितना rate होगा exact rate क्या आता है वो 20 point something आता है that is rate तो आपको वो एक बार देख लेना है यह हुए section 10 के exemption एक और exemption हुआ करता था 1038 1038 को कर दिया abolish और इसके जगल आया 112 A 112 A फटाफट डिसकस कर लेते हैं बहुत जबर्दस इसके अंदर में amendment भी हुआ है 112 A क्या था एक फरवरी 2018 इसकी कहानी शुरू होती है एक फरवरी 2018 2018 का budget था dream budget कहा जा सकता था क्योंकि 2019 में election होने वाले थे election से पहले वाला budget को generally dream budget कहा जाता है क्योंकि इसमें हर party try करते हैं भर-भर के लोगों को दिया जाए लोग खुशों और फिर से इस सरकार के लिए क्या करें वोट करें 2018 एक फरवरी सारे शेर सारा शेर मार्केट एकडम जबरदस्त बूम कर रहा था बूम इसलिए कर रहा था क्योंकि सबको एक्सपक्टेशन थी द्रीम बजट उने वाला और मोधी का फर्स टर्म खतम होने वाला था अगें अगें इट वस कंप्लीटली एक्सपक्टेट कि मोधी गवर्मेंट वापस आने वाली है तो शेर मार्केट पे इच्छे खासे बूम कर रहे थे बट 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 एड दे सेम टाइम अरून जेटली साफ थे और मैं दो फिनान्स मिनिस्टर को बहुत यह मांदा हूं कि इनने बहुत मेजर चींजेस की मतलब वेरी गुड एक थे प्रनम मनमोहन सिंग जी जिन कर दिया इस सच्चमे रीफर्म लाहा और धूसरे अगर मतलब आप फाइनल लेवल पर आएंगे तो आपको संजीगा कि अरुन जेटली साम ने कितने स्टुक्चिरल रीफर्म किये यह आपको के यह अरु ने सामने जो structural reform के ना very firm and very bold moves मतलब इतने bold moves मतलब मैंने बहुत कम देखे वे या तो लिये थे मोहन सिंग जी ने या तो इतने bold moves लिये अरुन जेटली सामने जबर्दस परसन जबर्दस तो इन्होंने क्या किया इन्होंने पूरा का पूरा जो 1038 में long term capital gain था जो exempt दुआ करता था without any particular limit इनने कह दिया अगर कोई equity share sell करता है listed equity share sell करता है equity oriented fund sell करता है या units of business trust sell करता है equity share sell करता है units of equity oriented fund sell करता है या units of business trust sell करता है और इसके उपर STT pay करता है STT कैसे अगर आप shares है तो at the time of buy and sell and अगर आप unit है तो only at the time of sell अगर आप STT pay करते हो तो हम आपको indexation का benefit नहीं देंगे second provision not applicable third provision apply होता है एक सुबराई का computation right हम आपको indexation का benefit नहीं देंगे दूसरा हम आपको tax rate जो लगाएंगे यह 10% ही लगाएंगे instead of long term जहां पे 20% लगता है हम आपको 10% ही capital gain लगाएंगे for further जो capital gain लगेगा वो लगेगा beyond 1 lakh rupees जिसका मतलब यह है यह जो special tax rate है यह लगेगा भी कब beyond 1 lakh 1 lakh तक exempt नहीं है यह बात याद रखिएगा right क्योंकि यह बहुत जगा काम आता है एक लाग रुपह तक exempt नहीं है tax एक लाग के बाद लगना चालोगा दो अलग अलग विशह है ठीक है यह units के time पे at the time of sale तो इनके ओपर हम 10% लगाएंगे प्लस जो यह 10% लगेगा वो beyond 1 lakh rupees लगेगा प्लस हम इसको indexation का benefit नहीं देंगे पर हम cost differently calculate करने का mechanism देंगे जो long term capital gain है 112A के अंदर है rebate मिलता नहीं long term capital gain under section 112A indexation का benefit नहीं मिलता long term capital gain under section 112A 87A का rebate नहीं मिलता 87A का rebate नहीं मिलता 87A का rebate भी नहीं देंगे provision क्या है आईए चेक करते हैं long term capital gain on transfer of equity shares or equity oriented units or units of business trust in excess of 1 lakh 1 lakh tax 1 lakh तक exempt नहीं है word ही क्या लिखाए in excess of 1 lakh यह tax लगेगा shall be tax at the rate of 10% plus HEC 4% plus applicable says if any right STT कब acquisition share equity shares के काएं पे acquisition पे भी होना चाहिए और transfer पे भी होना चाहिए units के time पे सिर्फ और सिर्फ at the time of transfer होना चाहिए acquisition नहीं है if above conditions are not satisfied still 112 apply जरूर करेगा मतलब 20% मिलेगा indexation भी रेंगे अगर 112 A apply कर रहा है तो computation का mechanism बिल्कुल बदल जाएगा कैसे computation होगा full value of consideration जितना amount मिला होता expenses on transfer बिल्कुल minus करो STT allowed नहीं है याद रखना net consideration cost of acquisition क्या लेंगे यहां है पूरा का पूरा game cost of acquisition क्या लेंगे module में ना problem मिथुन नाम का मेरी बुक में भी दिख जाएगा and lower of sale consideration या fair market value as on 31-3-2018 simply अगर कहा जाए तो अरुन जेटली सामने बोल दिया कि 31-1-2018 की value होगी तुम इसे cost पकड़ लो इसे cost पकड़ लो यहने automatically capital gain वैसे भी reduce हो गया plus capital gain का rate भी 10% से reduce हो गया win-win situation for a shareholder और इसी लिए बाद में share market ने 12,000 रुपए का जो आकड़ाता निफ्टी ने वो भी cross किया because of this superb provision और market जबरदस बूम कर गया so cost कहलेंगे higher of actual cost of acquisition be lower of sale consideration या fair market value 31-2-2018 की एक फरवरी से पहले वाला date 31-1-2018 की सवाल उठा लोगों में 31-1-2018 को fair market value कैसे निकालेंगे इसका भी mechanism अरुन जेटली साब ने निकाल दिया कहा कि अगर 31-1-2018 को shares listed होंगे तो उस दिन का आपको highest price लेना है अगर उस दिन listed तो था पर trade नहीं हुआ तो इसके पहले जब भी trade हुआ उस दिन का higher value लेलो fair market value अगर units है तो 31-1 का NAV लेलो 31-1 का क्या लेलो NAV लेलो और अगर मान लीजे उस time पे shares unlisted थे और बाद में list हुए उस time पे shares unlisted थे और बाद में list हुए तो क्या value लेंगे unlisted अगर shares थे और वो बाद में list हुए तो आप मान लो 17-18 में आपने उसे sale कर दिया है 17-18 का index cost लेलो और यही इसका fair market value बन जाएगा जो एकदम logical बात थी 17-18 तो sale मान लो यही इसका index cost लेलो और यही आपका क्या मान लिया जाएगा fair market value मान लिया जाएगा मैं कहता हूँ confirm आपको इसके उपर question है इस बार भी confirm question है confirm so let's say अगर कोई equity share sell कर रहा है या equity oriented unit sell कर रहा है या units of business sell कर रहा है एक लाग के beyond 10% plus 4% मिलने वाला है याद रखना होगा यह section apply नहीं भी किया तो एक सुबार अपलाए करेगा capital gain कैसे compute करेंगे index session का benefit नहीं देंगे third proviso to section 48 index session का हम इसको benefit नहीं provide करेंगे and आपको fair market value कैसे लेना है वो यहाँ पे लिख करके दिया भाई आपने यहाँ का index cost ले लेना है अब इसके अंदर में क्या हुआ sir इसके अंदर में sir आया एक amendment amendment press note 20th September 2019 बड़े changes है साब बड़े changes है page number 5.7 पर आई यह press note आई क्या कहती है press note जरह ध्यांद सुनेगा press note कहती है क्या 2019 आया 2019 में सर्चाज increase किये गए basic tax calculation का topic आएगा बताऊंगा सर्चाज increase किये गए आपको आपने एक बार पढ़के आया होगा दो करोड के उपर 25 परसेंट पांच करोड के उपर 37 परसेंट लाया गया हलाकि यह सर्चाज rate अगर हम investors पर लगा देते तो stock market भयानक crash कर जाता क्योंकि major investments जो हमारे stock market के अंदर में है वो है non-residents के और अगर यह higher सर्चाज rate इनके उपर लगाते तो market जबर्दस तरीके से crash कर जाता और इसी लिए तुरंत 20 September को जब ordinance लाया गया taxation amendment ordinance जिसे हम finance act 2 भी कहते हैं यहाँ पे जब लाया गया तो इन्होंने कहा enhanced surcharge 25% 37% enhanced surcharge is not applicable to long term capital gain under section 112A और short term capital gain under section 111A so enhanced surcharge 111A and 112A only 112 की बात नहीं चल रही है 111A और 112A के ओपर enhanced surcharge applicable नहीं है मतलब इनका जो surcharge rate होगा यह surcharge rate होगा 15% ही यह यह 2 करोड के उपर हो चाहिए 5 करोड के उपर हो doesn't matter इनका surcharge rate 15% ही रहेगा क्योंकि इन्होंने क्या कहा सरcharge नहीं लगेगा ऐसा नहीं कहा इन्होंने क्या कहा, enhanced surcharge applicable नहीं होगा, मतलब 25% और 37% apply नहीं होगा, बाकी सब बिलकुल apply, ओने वाला है जाथ, right, so enhanced surcharge rate shall not apply, enhanced surcharge rate, enhanced surcharge rate मतलब 25% और 37% जाथ, shall not apply in case of capital gain arising out of sale of equity share or equity oriented fund or units, of business test in case of individual HOF, AUP, BIAJP, enhanced surcharge shall not apply to capital gain arising on sale of security, including derivative in the hands of foreign portfolio investor, जैसा कि मैंने कहा, ये वोई point आ गया, हा, साथ साथ में, एक और चीज आई, हलागे मुझे लगता है, ये CA final level पर जादा relevant है, पर मैं कोई भी point छोड़ना नहीं चाहता है, जो amendment का है, जान जे सुनिये, notification है, 60 2018, कुछ problems थी, जो problems को notification लाकर के curve up किया गया, हलागे मुझे अभी भी सच में लगता है, कि inter level पर ये चीज नहीं बोली जाता है, final level पर है, for all notification circular, six months before exam are applicable, plus आपके ही module के basic chapter के अंदर में notification लिखा है, और it is a component of income tax, तो मुझे ये पढ़ाना पढ़ेगा, because it is a notification, द्यान से सुनी है, और वैसे भी, अगर कोई कहता है, कि आपको inter level पर notification नहीं आता, तो मैं कहूँगा, बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो CII है, वो हर साल notification के थुरू ही आता है, तो ये बुलना बिल्कुल, मतलब मेरे हिसाब से सही नहीं होगा, फिर भी, मैं पढ़ा दे रहा हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से पढ़ाना, मेरी जिम्मदारी है, मैं पढ़ा दे रहा हूँ, हाला कि exam पढ़ा क्यों से, मुझे नहीं लगता है, ये वाला particular notification आपको आ सकता है, क्योंकि थोड़ी high level की बात है, फाइनल लेवल की बात है, आपको करमाईगी, क्या notification आया है, जरह समझेगा, notification के बीछे logic क्या था, logic यह था से notification के बीछे, कि अब कुछ लोग क्या कह रहे थे, कुछ लोग कह रहे थे, मान लिजे मैंने shares 2004 से पहले लिया, अगर 112 A लगाना है, तो आपको STT पे करना mandatory है, 112 A लगाना है, तो STT पे करना mandatory है, now question arises is, 2004 से पहले STT नहीं रहा, STT आया है 2004 में, अब किसी ने अगर share 2001 में लिया है, उसको आज 112 A लेना है, वो क्या करेगा, वो सरकार के पास जाएगा, सरकार को बोलेगा, सर एक मिनिट, एक बात बताओ, में को 10% से tax देना है, long term पे, ठीक है, index session के जगा, आप मेरे को higher cost वैसे भी दे रहे हो, तो मेरे लिए तो हमेशा इन-विन situation है, पर वो क्या बोलता था, 2004 से पहले, मैंने 2001 में shares लिये, उस time पे, set उस time पे, index session, STT था ही नहीं, given an option में STT पे करता, मेरे को क्या problem थी, STT था ही नहीं, मेरी क्या गलती, मेरे को 100 बाराई का benefit दो, दूसरा व्यक्ती, जिसको ESOPS में shares मिले वे हैं, shares अगर ESOPS में मिले वे हैं, तो generally STT का criteria ही नहीं रहता है, एक्जम्ट होता है, बहुत बार से भी की guidelines की हिसाब से, ये आदमी बोलता है, मेरे को जो shares मिले थे, मैंने जो acquisition किया था, ESOPS के अंदर में, मेरे को STT का requirement ही नहीं था, तीसरा, share acquisition जो हुए, high court या supreme court के order से, for example in case of amalgamation, इस case में STT का requirement ही नहीं है, shares FDI की guidelines, foreign direct investment की guidelines से आये वे हैं, इनको STT exempt किया था, था कि हम foreign direct investments को promote कर सके, ये कहते थे, अगर आपने STT हमारे लिए रखा ही नहीं था, और आज आप ये section लेके आते हैं, कहते हम STT नहीं दिया, तो 112 A नहीं लगेगा, 112 लगाएंगे, 20% से देना होगा, और indexation लेके जाओ, असे सी बोल रहा है, जब मेरे को higher cost, plus lower tax का benefit मिल रहा है, मैं क्यों जाओ, आपने ध्यान रखना चीए था, कि ऐसा भी कोई situation हो सकता था, कई बार shares acquisition, government से होते हैं, जिनमे STT का class, ये ही नहीं है, क्राइटेरिया ही नहीं है, क्योंकि government से जब आप acquisition करते हैं, shares के, तो STT होता ही नहीं, अब बताइए, ऐसे केस में क्या करें, सरकार को समझा, हाई ये point, notification आया, in the following cases, even if STT is not paid, even if STT is not paid, still the benefit of 112B is applicable, क्या कहा सरकार ने, सरकार ने कहा दिया, कुछ following cases, कुछ following cases, आपने STT पे नहीं भी किया, आपने STT पे नहीं भी किया, तो भी हम 112A का benefit देंगे, पहला, shares acquired prior to 2004, 2004 से पहले अगर आपने shares acquired किया, STT था ही नहीं से, STT पे कहा से करते, तो acquisition के time पे, तो STT पे ही नहीं हुआ होगा, और law के रहा है, 112A लगाना है, तो acquisition के time पे भी STT चाहिए, लगी नहीं सकता, दूसरा, after 2004 लिया है, but the acquisition of shares, is approved by High Court Supreme Court NCLT, Amalgamation Demerges के case में, shares acquired under the FDI guidelines, acquisition of shares by the investment fund, investment fund को STT से exempt किया गया है, for the timing, या shares acquired through the preferential issue, as per SEBI, या फिर, they are acquired through the order, they are not entered into recognized stock exchange, acquisition through ESOP, acquisition through SEBI, acquisition from government, या venture capital company, या in the mode of 50B, 50B मतलब क्या, slum sale में acquire किया, STT पे ही नहीं होता, आप कहां से apply कर रहा है, इन provisions को, ऐसे cases में, सरकार ने बूल दिया, ठीक है, आपने STT पे नहीं भी किया होगा, तो भी, हम 112 A का benefit आपको देंगे, जाओ जा करके enjoy करो, तो ये बहुत बड़ा benefit, बहुत बड़ा relief दिया है, हाला कि मुझे ऐसा लगता है, कि इंटर लेवल पे ये नहीं पूचा जा सकता, फिर भी मैंने जान मुझे करके, फास्ट आग बुक में डाला इसे, ताकि बच्चे पढ़ ले, चलिए सर, taxation of buyback मैंने यहाँ पे दिया भा है, इसको आप एक बार read कर लेना, हलाकि मैंने आपको इसको concept समझा दिया, आप इसको एक बार फटा-फटा read कर लेगे हैं, तो easy हो जाएगा आपके लिए, हम कहां थे, दिरा रहूँ, याद दिरा रहूँ, आपको याद दिलाना बहुत जरूँ है, क्योंकि capital के नित्ता बड़ा topic है, हम थे exemption under section 10 में, 1034A किया, 1043 किया, 1037 किया, 1037A किया, और 1038 हुआ करता था, जिसको abolish करके क्या आगया, 112A के बारू में आपने 2 point लिखना है, एक point लिखना है, एक तो आपका लिखावा ही है, 87A, rebate not available, अगर आपकी income में, सिर्फ 112A की income है, तो 87A का जो rebate है, वो आपको नहीं मिलता, वैसे भी नहीं मिलता था, जब से provision आई है, तो याद रखिएगा, chapter 6 के तो deduction वैसे भी नहीं मिलते, तो हमें इस पर बात करके भी कोई मतलब नहीं है, is that done, चलिए, हम exemptions में दे, याद होगा, तो exemptions दो sections में लिखे वे हैं, याद होगा, तो exemptions दो section में लिखे वे हैं, exemption लिखा था, section 10 के अंदर में भी, और 54 के अंदर में भी, 10 वाली सारी सीरीज हमने कतम कर दी, अब बचता है 54 वाली सीरीज, कौनसी सीरीज बचता है मालेक, 54 वाली सीरीज बचती है, आईए जयान देते हैं 54 वाली सीरीज पे, सबसे पहले, exemption under section 54, क्या कहता है मैं फटाफट बता रहा हूँ, मैं इसको read नहीं करूँगा, प्लस amended वाल अपार्टमेंट डेफिनेटली read कर लूँगा, या दिरा तो आपको क्या कहता है provision, आप लोग भी पानिया नहीं पी लीजे साब, पीदे रही है पानी बीच बीच में, रात के तीन बज़ने हैं साब, मेरे घरवाले सो रहे हैं, मेरे को तो ऐसे भी पागल डिकलेर कर दिया, जब से मैं सीखी कर रहा था, या आदमी का कोई बरोसा है नहीं, रात के तीन बज़ने हैं, मेनज चालू है, उम्मीदिया आप जब भी देख रहे होंगे, दिन में देख रहे होंगे, रात में देख रहे होंगे, दुपैर में देख रहे होंगे, मुझे दुआए जरूर देंगे, थांक्यू जरूर कहेंगे, और अपने दोस्तों की भी मदद जरूर करेंगे, Core Regains lecture को उन तक्हें पहुचा के वर्ट देखते क्या है 54, Exemption 54 के जितने भी exemption है इनन्हें हम कहते हैं Re-investment exemption क्या कहते हैं Malik Re-investment exemption क्या होता है in investment exemption मतलब अगर आपको KIP-Dilik inna is a capital gain aap invest करेंगे sale consideration capital gain invest करना specifically 54 की बात चाहँ 54 कहता था nature of asset अकर अगर लॉंग टर्म क्या लेना है वन रेसिडेंचल हाउस प्रॉपटी इन इंडिया लेना है आपको यहां आया है अमेंग्मेंट्ट पिछले साल तक के यहां पर वड़ था कि आप सिर्फ एक प्रॉपटी ले सकते थे लेकिन कई सालों से रियल एस्टेट उठा ही नहीं है इंडिया में और रियल एस्टेट को बूम देने के लिए एक प्रॉविजन इंसर्ट की गई यहां पर का गया कि आपका अगर कैपिटल गेन दो करोड रुपए के उपर नहीं होगा तो एक से जादा घर भी आप ले सकते हैं दो गर ले सकते अपरियो में प्रोविजन अविलेबल यह बात आपको याद रिक नहीं है मिलेगा इंडियोini डmond का यह एक प्रॉप संब्योजओ अचयोव है ईकमशन मिलेगा अमांच फोटर दो गर ले सकते हो रृ सब्सकुत की ना इक और यह benefit only once in a lifetime मिलेगा, यह MCQB है, चेक कीजेगा, if capital gain does not exceed rupees 2 crore, then he can purchase to residential house property, right, and this option is available only once in a lifetime, यह only once in a lifetime option अविलेबल है, अच्छा जी सर, सर कब तक परचेस करना है, one year, before two years after the date of transfer, right, अच्छा जी सर, सर कितने साल तक के hold करना है, नया property आपको 3 साल तक के hold करना है, नया property आपको कितने साल hold करना है, 3 साल hold करना है, और 3 साल से अगर पहले आपने transfer कर दिया, तो उस जब भी आपने transfer किया, right, उसके cost of acquisition में से उतना amount minus किया जाएगा, जितना आपने 54 में exemption claim किया था, so where such asset is transferred within a period of 3 years from the date of its acquisition or construction the cost of acquisition of such asset will be reduced by the amount of exemption withdrawn आपकी cost of acquisition कम कर दी जाएगी for example आपने A को बेचके B खरी जाता यह B आपने 3 साल के अंदर में sell कर दिया full value of consideration होगा जब cost of acquisition इसमें से minus करते रहेंगे तो हम उतना exemption cost of acquisition से कम कर देंगे जितना आपने 54 के अंदर में claim क्या था और बचावा ही cost of acquisition आप इस full value of consideration से minus कर पाएगे तो एक बहुत बड़ी penalty के दौर पे इसे दिया जाएगा तो बेचना क्या है residential house property लेना क्या है residential house property individual NHUF one year before three years after अगर आपका current year में return भरने से पहले investment करना नहीं है आपको तो current year में ही return भरने से पहले आपको capital gain account scheme जिसे हम कहते हैं CGAS capital gain account scheme के अंदर में आप पैसा डाल देंगे return भरने से पहले अगर आपने capital gain account scheme के अंदर में पैसा डाल दिया return भरने से पहले तो भी हम यह अजूम करेंगे कि आपने appropriate investment कर ली आपने क्या कर लिया, appropriate investment कर ली और हम आपको exemption दे देंगे, तीन साल के अंदर आपने कभी भी इसको transfer किया, या ये capital gain account scheme का पैसा, other than property किसी और purpose के लिए use किया, आपके cost of acquisition से हम क्या कर लेंगे साब, reduce कर लेंगे, right, so amount आपको कहां डालनी है, up to the date of furnishing the return of income, the unutilized amount of such capital gain should be deposited into capital gain account scheme कितना exemption मिलेगा, amount invested or capital gain whichever is lower, बात simple है, आपको sale consideration नहीं capital gain invest करना है, right, ये था 54, क्या amendment है, yes, exam point of view से very important, तो हम वापस से उपर आ रहे हैं, important, not important की list में आ रहा हूं, मैं वापस से, इसके बाद यहाँ पर 1034A important हो गया, 1037 important की category की list में आ गया, 54 important category की list में, 54 EC important category की list में, 54 EE important category की list में, डाल रहा हूं मैं, बाकी 54B, 54D, 54F, इसे मैं important category में नहीं डाल रहा हूं, इसे मैंने कर दिया है, बाज़ू, plus 1037A मैं not important category में डाल रहा हूं, 112A बहुत ज़्याद है important category की list है, इसको आपने पढ़ना है, बिल्कुल पढ़के ही जाना है, इसमें कोई exception नहीं है, पढ़ना है, मतलब पढ़ना है, काम खत्म, 48 को मैंने वैसी important mark करवा दिया, तो इसके proviso को मुझे अलग से important mark करवाने की ज़रत नहीं है, हलाकि 1 और 5 और 6 इतना दा important नहीं है, तो आप एक बार पढ़के समझ के छोड़ सकते हो, वैसे इन marathon में देख लेना, exam में अगर कुछ आ जाए तो apply करना नहीं तो छोड़ देना ठीक है मालिक, आ जाओ जी, 54 में amendment क्या है, एक के जग़ा दो घर ले सकते हो, इसके बाद आता है 54B, 54B क्या कहता है, बड़ा simple है सा, 54B कहता है, अगर assessi individual और होफ है, property का nature long term भी हो सकता है, short term भी, याद होगा तो 54BD गागा, 54B को short term का भी benefit मलता है, तो assessi अगर individual और होफ है nature of property long term भी, बेचना क्या है, urban agricultural land, लेना क्या है, any agricultural land, बेचते वक्त अर्बन इसले जरूरी है, क्योंकि rural land, capital asset है नहीं, तो capital gain आनी सकता, तो बेचते वक्त urban agricultural land भीचनी है, खरीदते वक्त आपको क्या खरीदना है, any agricultural land आप purchase करेंगे, be it urban, be it rural, कितने दिन में purchase करना है, within two years, कितने दिन में purchase करना है, within two years आपको purchase करना है, अगर आप ऐसा कर लेते हैं, तो क्या होगा सर, amount invested or capital gain, whichever is lower का क्या मिलेगा, benefit मिलेगा, सर तब तक क्या, दो साल तक के पैसा कहीं भी use कर लो, answer is no, फिर ये पैसा कहा जाएगा सर, ये पैसा आपको डालना पड़ेगा, again capital gain account scheme के अंदर में ये पैसा आपको deposit करना पड़ेगा, okay sir, तो sir, ध्यान से सुनिया, ये जो नया land आप लेंगे, new agricultural land, इसको कितने साल hold करना है, again three years आपको hold करना होगा, अगर तीन साल से पहले कभी भी wage दिया, तो उसके cost of acquisition में से जो capital gain है, वो taxable हो जाएगा, sir, कितना exemption मिलेगा, amount invested और capital gain, whichever is lower का benefit मिलेगा, कोई amendment बिल्कुल नहीं, एक बार चेक कीजे, 54B 54D, not so relevant, आपस से बता देता हूँ, land और building जो industrial purpose के लिए थी, compulsory लिए acquire हो गई, मान लीजे, आपका कोई एक factory shared unit है, जो industrial purpose के लिए use होता है, road damn bridge कनाल, port airport बनाने के लिए, ये compulsory लिए acquire हो जाता है, आपको compensation मिलता है, ये compensation taxable है, क्योंकि compulsory acquisition taxable है, अगर ये compensation आप again invest कर देते, land and building लेने के लिए, जो industrial purpose के लिए होगा, within 3 years from the date of transfer, तो आपको capital gain और amount invested, whichever is lower का क्या मिलेगा, benefit मिलेगा, जो नया land and building ले रहे है, again आपको इस वो 3 साल hold करके रखना है, otherwise ये cost में से क्या किया जाएगा, minus क्या जाएगा, simple सब्दों में taxable हो जाएगा, so कोई भी SSE, any SSE, long term और short term, land and building जो industrial purpose के लेता, उसे compulsory लिए acquire कर दिया गया, इसके बदले में आपने लिया land and building for industrial purpose within 3 years, amount invested और capital gain, whichever is lower का आपको benefit मिलेगा, ये amount invest करना है, या तो return बनने से पहले, और अगर आप return बनने से पहले invest नहीं करना चाहते, तो capital gain account scheme में आपको return बनने से पहले डालना है, और आपको क्या मिलेगा, benefit provide मिलेगा, 54 EC important की category में हैं और mark कर गिये, इस पे लगाएंगे हम time, 54 EC एक समय था जो ये, किसी भी asset के against में मिल जाता था, लेकिन इसमें amendment इसे सिर्फ अब land and building के against में claim किया जा सकता है, तो अगर कोई भी assessor, transfer करता है land and building, जो consideration आता है, इससे वो invest क कर देता है, काई के अंबर में, सर, invest कर देता है, bonds के अंबर में, सर, कौन से bond, 4 bonds इसके अंबर में already है, NHAI, National Highway Authority of India, REC, Rural Electrification Corporation, then Power Finance Corporation, Indian Railway Finance Corporation, Power Finance Corporation, Indian Railway Finance Corporation, अगर इनके bond में invest करता है, जिसका redemption period 5 years का होगा, एक time था जब्यापर 3 years लिखा था, जिसका redemption period 5 years का होगा, यह amount कब तक invest कनी है within 6 month from the date of transfer amount invested or capital gain whichever is lower का benefit मिलेगा however maximum benefit in a financial year cannot exceed 50 lakhs, for a financial year cannot exceed 50 lakhs वापस से देखे, कोई भी SSE transfer करता है land and building लेना क्या है, bond, कौन से वो 4 bond जो मैंने बूले, एक और amendment any other notified by central government यह redeemable होने चीए, कितने साल के लिए, 5 years के लिए कितने दिन में investment करना है 6 month from the date of transfer 6 month from the date of transfer के अंदर invest करना है, capital gain scheme applicable नहीं है क्योंकि आपको सीधा bond में investment करना है कितने साल तक के लिए यह bond होना चीए, redeemable for 5 years अगर ऐसा होता है capital gain exam, amount invested capital gain, whichever is lower but the benefit in a particular year cannot exceed 50 lakhs benefit in a particular year cannot exceed 50 lakhs यह रखेगा any SEC transfer land and building nature of assets is long term bond लेना है NHI के, REC के, Power Finance Corporation, Indian Railway Finance Corporation के और यह redeemable होने चीए, 5 years के maximum benefit 50 lakh रुपीज का मिलेगा amount invested और capital gain, whichever is lower का मिलने वाला है, benefit investment कितने दिन में करना है, within 6 month के अंदर में क्या करनी है साहब, investments करनी है कुछ भी बेचो, any long term asset other than house property, house property चोड़के कुछ भी बेचो, लेना क्या है house property, साहब तो फिर 54 और 54 F में फरक क्या हुआ 54 कहता है, घर बेचो, घर खरीदो 54 F कहता है, कुछ भी बेचो, घर चोड़के और क्या लेना है, घर लेना है बाकी पूरा section 54 के जैसे वरक करता है, दो फरक, पहला यहाँ पे आप capital gain नहीं, sell consideration invest करते हो, यहाँ पे आप capital gain नहीं, sell consideration invest करते हो दूसरा फरक, capital gain और amount invested, whichever is lower नहीं, यहाँ पे है capital gain into amount invested divided by net consideration, यह है benefit चेक किज़ेगा individual long term, any long term capital asset other than residential house property लेना क्या है, one residential house property, whether acquired or constructed, कब तक के, within one year before, two years after और construction की case में, three years कितना exemption, proportionate capital gain that is, capital gain into amount invested divided by net consideration is the benefit तो हर जगा आपको लिखा है, amount invested capital gain, whichever is lower, इस case में आपको लिखा है, sales consideration invest करना है up to the date of filing return, अगर आप investment नहीं कर पाई capital gain account scheme में आप पैसर डाल दीजे और आपको इसे three years तक के hold करना है, otherwise capital gain would have been taxable 54 EE क्यों लाया गया, बहुत important reason, अगें stock market को boom करने के लिए, क्या कहा गया अगर कोई भी assessi है, कोई भी long term capital asset sell करता है, कोई भी long term capital asset sell करता है और इसके बदले में specified security ले लेता है, which is nothing but investment in a stock market, yes or no listed security और specified units अगर कोई भी assessi है, कोई भी capital asset transfer कर रहा है, क्या कर रहा है कोई भी capital asset transfer कर रहा है and यह amount वो क्या कर देता है invest कर देता है specified security के अंदर में within six months, पूरा section 54 EC जैसा है, दो बदलाव based the time कोई भी capital asset होना चीह है, लेना आपको specified security है, यह दो change अगर छोड़ दिया तो 6 मेने के अंदर invest करना है amount invested capital gain, whichever is lower का benefit मिलेगा, maximum exemption 50 lakh for a financial year so यह point है, पढ़ लिजेगा 3 years तक के आपको इसे क्या करना है hold करना है, sir आप देख सकते हो, around around 3 घंटे से हम सिर्फ और सिर्फ capital gain पड़े जा रहे हैं, लेकिन एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है, जो हम छोड रहे हैं, हम कर रहे हैं, सारे point कर रहे हैं, पढ़ो तो हद कर दो, वनना program रद कर दो, हो सकता है marathon one day का ना हो, करके two day का हो जाए, मैं try करूंगा इत्ता बड़ा ना हो, क्योंकि बाकि सारे topic छोटे, major topic बड़े हैं, उसके अंदर में PGPP बनता है, capital gain बनता है, some part of salary बनता है और वेका जाए तो TDS बनता है, इसके अलावा कोई बड़े topic बनते नहीं है, guess on तो यह में ही और बाकि सब तो यह बहुत चोटे चोटे जैसे clubbing, setup, you all know, कि इसके अंदर में हमको बहुत जादा time लगना नहीं है, तो जहां सच में time लगने वाला है, वहाँ invest कर देते हैं, बाकि सारे topic, IF, OS हो गया, HP हो गया, यह सब चोटे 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 topic है, मतलब माक्स एक गंटा, आदी गंटा, एक गंटा, आदी गंटे के अंदर में topic खतम होने वाले topic है, तो don't worry, आजो, आते हैं section 51 के उपर, section 51 for feature of advance, आपको यहां पे भी दो topic के साथ मिक्स करूँगा, capital gain as well as PGP, यहां पे हम आपको mix करेंगे, ज़र समझेगा for feature of advance, जैसे कि आपको यहाद हो गया negotiation, तो जितना amount आपने दिया था, वो क्या हो जाता है, forfeit हो जाता है, सवाल उठता है कि जो amount forfeit हो गया, इसका taxability क्या होता है, 2014 तक जो amount forfeit हो जाता था, इसे cost या WDV में से reduce कर दिया जाता था, cost या WDV में से reduce कर दिया जाता था, और फिर indexation calculate होता था, 2014, जब अरुन जेटली साव आए, उन्होंने बोल दिया, इसे cost में से बिलकुल reduce करने की जोरत नहीं है, असेशी को cost का 100% benefit लें दो, उल्टा ये जो amount आपको मिल रही है as a forfeited amount, ये आपके income from other sources के अंदर में taxable होगी, तो ये date बिलकुल याद रखना है, 2014 के बाद अगर आपको forfeiture amount मिली है, तो आपको income from other sources में taxable करना है, अगर 2014 से पहले forfeiture amount मिली होगी, तो आपको cost, fair market value या WDV में से reduce करना है, और फिर ही indexation calculate करना है, आकाश करके एक problem है, आपके module के अंदर में, जबर्दस problem में मेरी book और questionnaire के अंदर में मिल जाएगा, जबर्दस problem में इस concept के उपर जरूर देख लेज़ेगा, बिलकुल concept clear हो जाएगा, advance money received up to 31st March, previous owner का होगा, तो ignore करना है, क्योंकि section 51 previous owner की बात ही नहीं करता, सिफ assessi की बात करता है, assessi को मिला होगा, तो shall be reduced from cost, fair market value और WDV, after 2014 होगा, तो it will be taxable under the head of income from other sources, और similar amendment 56-2 के अंदर में भी हुई, is that done, yes, चलिए, slum sale, 50B, ये कुछ specific topic है, आते हैं, पिछले बार ही, पिछले attempt में ही, slum sale के उपर question आया था, बड़ा easy question था सा, बड़ा easy question था, in fact, अबने class में भी लिया आवा था, आईए समझते हैं, क्या provision है, slum sale, slum sale मतलब क्या होता है, slum sale, without individually valuing the asset, आप पूरा as is, what is basis पो उठा करके देते हैं, तो इसे हम कहते हैं, मालिक slum sale, slum sale के अंदर में computation बिल्कूल different होता है, इस पे आपके जो normal computation वाले provision में वो apply नहीं करते, slum sale altogether different compute होता है, बड़ा easy है सर, sale consideration, means net consideration minus net worth, आप net consideration में से क्या minus कर देते हैं, net worth minus कर देते हैं, net consideration कैसे निकालेंगे, बड़ा simple है सर, sale consideration minus expenses on transfer, आज तक जैसा निकालते हैं, बिल्कूल net consideration वैसे निकलेगा, सर, net worth कैसे निकलेगा, बड़ा simple है total assets minus total liability net worth आपका निकल जाएगा total assets minus total liability यहां मैंने current liability लिखा है जान मुझ करके लिखा है हाला कि आप total assets minus liability कर लेंगे तो आपको automatically क्या मिल जाएगा net worth मिल जाएगा total assets sir कैसे निकालेंगे बड़ा simple है sir total assets अगर asset depreciable asset है तो हम उसका WDV लेंगे अगर asset depreciable asset नहीं है तो हम उसका book value लेंगे अगर कोई asset है जिसका 100% deduction आप claim कर चुके हैं इसका value nil लेना होगा this is because of PGPP provision अगर को asset revalue होगा तो हमें revaluation को totally क्या करना होगा ignore sir क्यों ignore करते हैं sir ignore इसलिए करते हैं क्योंकि पूरे income tax में revaluation का कहीं पे भी impact आता नहीं पूरे income tax में revaluation ignore किया जाता है so net consideration minus net worth और since net consideration minus net worth हो रहा है indexation का तो कहीं सवाल ही नहीं आया और इसलिए हमने उपर चार्ट में पढ़ा था indexation का benefit कहीं पर भी मिलने वाला नहीं है indexation का benefit कहीं पर भी मिलने वाला नहीं है so this was the point done sir अब आते हैं कुछ deem transfer के उपर कुछ special cases almost on capital gain के end पर ही आ चुके है right capital gain के end पर आ चुके मेरे साब से hardly half hour और लगेगा capital gain पूरा का पूरा end हो जाएगा budget deep के अंदर में इंशॉरंस compensation और destruction of asset क्या है यह provision 451A काम की प्रोविजन है हाँ little काम की प्रोविजन है क्या कहता है अगर आपका asset destroy हुआ हुआ होगा reason for destruction earthquake flood typhoon hurricane riot civil war action enemy इस वजह से दो बाते हो सकते हैं आपको compensation मिला आपको compensation अगर compensation नहीं मिला section apply नहीं करता अगर compensation मिला तो again दो बाते होगी यह depreciable asset के against में है या non depreciable asset के against में है अगर depreciable asset के against में है तो full value of consideration जित्ता amount मिला minus wdv करेंगे हम क्या minus करेंगे wdv और वेसी बात है depreciable asset पर indexation नहीं मिलता तो जो हमें minus करना है वो wdv होगा और इस case में जो gain arise होगा वो always short term capital gain होगा वो always क्या होगा मालिक short term capital gain होगा यही asset अगर non depreciable asset होगा यही asset क्या होगा अगर non depreciable asset होगा तो जितना amount मिला यह full value of consideration मान लिया जाएगा expenses on transfer as usually मिलेगा indexation मिलेगा क्या answer is yes कब तक के जब तक this year में destruction हुआ उसी साल में for example 2002 में आपने acquire किया 2014 में destruction हुआ 2019 में compensation मिला कुछ important point capital gain कब आएगा capital gain arise होगा जिस साल में आपको amount receive हुई होगी amount receive हुई होगी receive हुई है मतलब 2019 के अंदर में capital gain की taxability आएगी destruction भले 2014 में हो चुका होगा लेकिन taxability 2019 के अंदर में आएगी दूसरा सवाल उटा सर indexation कब तक के मिलेगा बहुत simple है indexation मिलेगा only up to 2014 सर ऐसा क्यों asset तो 2014 में दिस्ट्रक्ट होगया ना बेटा असेट तो 2014 में destruction होगया आप capital gain differ कर रहे हो इसका मतलब यह नहीं कि आपका indexation भी differ होगा hence देखेंगे indexation is only up to the year of destruction मतलब क्या 2014 तक के मिलेगा जिस साल में asset destroy हुआ है उस साल तक के index मिलेगा बस capital gain tax आपका pay करेंगे जिस साल आपको compensation receive हुआ होगा उस साल आप पे करेंगे capital gain tax so insurance money for loss of raw material shall be treated as normal trading loss and will be covered under PGBP so अगर आपको you know stock के against में कोई compensation मिला है that compensation will be taxable under the head of PGBP if no compensation is received then there will be a proper dead loss it shall be a dead loss neither of the section get attracted अगर आपको you know compensation मिला ही नहीं है तो यह section कभी apply ही नहीं होने वाला 45-2 पहले important not important लिस्ट में फिर से आ रहा हूं मैं 45-2 इधर 45-1 इधर 45-2 important category में yes important category में क्या है बहुत simple इसाब conversion of capital asset into stock in trade जब भी capital asset stock in trade के अंदर में convert होगा दो तरह की income arise होगी एक PGBP दूसरा capital gain इसका opposite पिछले साली आया कि अगर stock in trade capital asset में convert होता है तो सिर्फ PGBP arise होगा सिर्फ क्या arise होगा PGBP तो वर देखेगा conversion of stock in trade into capital asset अगर stock capital asset में convert होगा तो PGBP arise होगा और capital asset अगर stock में convert arise होगा तो दोनों income arise होगी capital gain भी arise होगा और PGBP भी arise होगा पहली बात तो यह capital gain कौन से साल में आएगा जिस साल convert हुआ उस साल में और PGBP कौन से साल में आएगा जिस साल sale हुआ उस साल में answer is here both capital gain and PGBP will arise in the year when converted stock is sold oblique partly sold meaning समझिये मान लीजे कि आपने stock को capital asset को stock में convert कर दिया लेचे 10 flat थे आपने इसको stock के अंदर में convert कर दिया 8 ही sale किये proportionate capital gain नहीं आएगा 8 के लिए exemption भी उत्ते proportion के लिए मिलेगा बरबर है और फिर जब बचेवे दो सेल होंगे उस तहीं वापस से arise होगा so capital gain and PGPP both will arise when converted stock is sold or partly sold module में partly sold के उपर एक problem दिया वा और बहुत जबर्दस problem है जो आट और दस वाला point बोल रहा हो मैं उस ही में covered है एक बर जाकर देख लोगे आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा ठीक है दूसरा इंडेक्सेशन कब तक के मिलेगा obviously till the date it is converted मतलब only up to the year of conversion मान लीजे 2010 में मैंने लिया था 2017 में convert किया और 2019 में sale कर रहा हूँ तो कब तक का benefit मिलेगा only up to 2017 क्योंकि capital asset तो आपका transfer हो चुका है PGPP कैसे compute करेंगे जो भी आपका sale value होगा minus fair market value as on the date of conversion जो fair market value है as on the date of conversion हम लोग बोलेंगे fair market value लेंगे as on the date of conversion वाला fair market value लेंगे यही अगर you know capital gain compute करना है तो कैसे लेंगे full value of consideration क्या माना जाएगा full value of consideration will be fair market value as on the date of conversion minus expenses on transfer क्या बनेगा बिटा net consideration बनेगा इसमें से cost of acquisition और cost of improvement minus करेंगे जो मिलेगा only up to the year of conversion only up to the year of conversion मतलब इतना ज्यादा ध्यान रखाऊ मैंने notes में अगर आपने fast track book भी पढ़ लिया मेरे भाई आप उस सारी चीजे जमेंगी इमानदारी सा fast track book पढ़नेगा right plus जो amendment इस साल के रिये वाई वो पढ़नेगा game over less exempt under 54 capital gain आ जाएगा right so stock को capital asset में convert किया PGBP capital asset को stock में convert किया अब बहुत जादा relevant भी नहीं है एक बार फटा-फट कुछ से देख लेना transfer of capital asset by partner to firm अगर को capital asset firm transfer कर रहा है sorry partner transfer कर रहा है किसको firm को transfer कर रहा है सवाल एक capital gain किसको arise होगा sir capital gain arise होगा partner को capital gain किसको arise होगा sir partner को partner को capital gain arise होता है now the point is now the point is अगर किसी partner ने अपना कोई capital asset इसको transfer कर दिया firm को transfer कर दिया it is simply relinquishment of right अब वो asset firm का asset बन गया partner का asset नहीं रहा और हमने बचपन से पढ़ा है that firm's asset and partner's asset are a different concept now जब भी partner ने firm को transfer कर दिया what will be the capital gain value कैसे capital gain की law ने बड़ा clear कर दिया law ने कहा whatever is the amount recorded in books books के अंदर में जो भी amount recorded लिखी होगी हम वो ले लेंगे so whatever is the amount recorded in the books of account will be taxable in the year when it is given expression of transfer minus किया जाएगा बिल्कुल जैसे बाकी का computation निकलता है वैसे ही computation निकलेगा यहाँ जब मैंने लिख रहा हूं exemption under 54 it means 54 की पूरी series not only 54 पूरी complete series ठीक है मालिक सिंबल साह 45 3 कोई different point नहीं है 45 4 क्या कहता है जब फर्म partner को दे रहा है 3 partner firm को दे रहा है 4 firm partner को दे रहा है firm partner को कब दे सकता है maybe dissolution retirement otherwise yes or no तो जब भी firm partner को दे रहा है क्या value consider किया जाएगा whatever is the fair market value as on the date of conversion जब भी fair market not conversion fair market value as on the date it is given so fair market value as on the date it is transferred बाकि पूरा का पूरा capital gain as it is so 45 4 सिर्फ full value of consideration क्या लेना वो बता रहा है या indexation कब तक का लेना है वो बता रहा है so बाकि पूरा capital gain आप जैसे compute करते हो वैसी compute करोगे इसमें कोई नया नहीं है point यहाँ पर सिर्फ फोकस काया पर करना है what will be the full value of consideration इस point पर focus कर लिए आपका काम खतम है 45 5 आई एंपोर्टन नाद इंपोर्टन की देश में फिर से 45 3 45 4 45 5 45 5 कि वो आपके प्रिज कनाल पोर्ट एरपोर्ट बनाने के लिए भारत सरकार के पास पावर है बारत सरकार के पास पावर है कि वो आपके property को acquire कर सकते है अब यह जो property acquire होती है इसके बदले में आपको क्या मिलता है compensation मिलता है कुई बात ध्यान से सुनिएगा कही बार assessi को ऐसा लगता है कि यह compensation कम हुआ है वो court में reapply करता है compensation increase करने के लिए इस अगर future में जाके यह increase compensation उस साल में taxable है जिस साल में आपको यह compensation actually receive हुआ further compensation government का काम है late receive होता है compensation अगर late receive हो तो कई बार इसके उपर क्या मिलता है interest मिलता है तो technically हम यहाँ पर तीन तरगी बाते करें पहला जो आपको initially सरकार में compensation दिया हो दूसरा अगर compensation बढ़ गया तो तीसरा इसके उपर जो interest मिलता है उसका क्या एक एक बात कर लेते हैं compensation आपको जिस साल में मिला उस साल में taxable ना कि जिस साल में सरकार ने property ली for example मैंने property ली थी 2002 के अंदर में सरकार ने ले ली इसे 2016 के अंदर में मुझे compensation मिला 2019-20 के अंदर में capital gain किस साल में compute होगा 19-20 के अंदर में जिस साल में आपका compensation receive हुआ या partly receive हुआ यह partly receive भी बड़े काम की चीज़े देर धान दो सुनना receive हुआ या partly receive हुआ मतलब क्या है अगर आपका compensation 50 lakh decide हुआ और यह 50 lakh का compensation government आपको तीन अलग-अलग part में देने वाली है पहले part में आपको मिले 10 lakh रुपय मिले 10 lakh taxable कितना पूरे 50 lakh हाँ मिले 10 lakh taxable कितना पूरे 50 lakh taxable है येस इस इस दो प्रोविजन क्योंकि वर्ड लिखाए even if part of the amount is received whole of the amount is taxable आपको part amount में मिली तो भी whole amount taxable है पर सर ये तो गलत है ना सर मतलब ये तो गलत है ना सर मतलब आप 10 lakh रुपय दे रहे हो और पूरे 50 lakh tax कर दे रहे हो ये तो गलत है ना सर कुछ भी गलत नहीं है सर या दिराता हू accounting standard अगर सरकार से आने है मतलब revenue recognition confirm है अग अगर certainty है कि revenue recognize हो सकता है certainty है कि amount मिलेगी ही certainty है आपको कि amount मिलेगी तो आप उसको revenue तुरंत recognize कर लेते हो आपका accounting standard ने सिखाया है hence आप यहाँ पे यह चीज़ कर रहे हो point 1 point 2 compensation जो आपको मिला या part of the compensation जो आपको मिल रहा है तो भी total amount taxable है indexation कब तक का मिलेगा बोलने की बाद बिल्कुल नहीं है 2016 तक के ही मिलेगा sir क्यों भाई साब property तो आपकी 2016 में चले गए compensation आपको 2019 में मिल रहा है तो indexation 2016 तक का ही मिलेगा so check कीज़ेगा full value of consideration आपको जो total compensation मिला part भी मिला तो भी full taxable है expenses on transfer usually allowed होगे indexation का तक का मिलेगा only only up to the year of conversion only up to the year of conversion ही आपको यह मिलेगा cost of improvement जिस तरीकी से normal मिलता है only up to the year of conversion मिलेगा बाकी पूरा capital gain as it is future में चलके दो बाते हो सकती है या तो आपका compensation बढ़ भी सकता और compensation कम भी हो सकता है सर क्या compensation कम हो सकता है हाँ जी बिल्कुल हो सकता है compensation कम हो सकता है सरकार को अगर pressure आया कि कभी भी आपने compensation बहुत जादा दिया है तो इस compensation को वो कम भी कर सकते है सवाल यह उठता है कि अगर compensation कम हो गया तो आपका capital gain recompute होगा इसी point को लिखा है reduction of compensation where compensation is reduced by the central government then the capital gain shall be recomputed जो capital gain हो क्या कर दिया जाएगा recompute कर दिया जाएगा सर यही अगर compensation बढ़ गया तो compensation अगर बढ़ गया तो section 145B section 145B कहता है कि जिस साल में receive हुआ उस साल taxable taxable in the year of received जिस साल में मिला उस साल के अंदर में हम क्या कर देंगे इसको tax कर देंगे full value of consideration whatever is the amount received पर cost of acquisition और cost of improvement यहाँ पे होगा nil सर पूछो nil क्यों इसको cut किजिए यहाँ पे nil लिगे बोलिए nil क्यों सर नil क्यों आप वापस से property नहीं बेच रहे हैं सिर्फ compensation बढ़ रहा है आप property कभी भी वापस से नहीं बेच रहे हैं Hence इसको क्या रखना पड़िगा nil रखना पड़िगा अब आते next point Interest on compensation and enhanced compensation अगर आपको interest मिला चाहे वो compensation पे मिला यह enhanced compensation पे मिला यह interest taxable income from other sources में capital gain में यह interest taxable income from other sources में And, जितना भी interest मिल रहा है, इसमें से 50% is allowed as deduction. जितना भी interest मिल रहा है, इसमें से 50% is allowed as deduction. So, interest on compensation or enhanced compensation is taxable in income from other sources. And, 50% of such interest shall be allowed as deduction. जितना भी आपने विसीव किया, इसमें का 50% आपको straight away deduction मिलेगा. So, for example, आपको 5 lakh रुपे मिला, only 2 lakh 50,000 will be taxable. Game over. Compulsory Acquisition. Appoint over. 45.5A, transfer of land building both under the registered developers agreement for individual and HOF. Point समझते हैं, क्या है? बड़े काम की चीज़, practically city में 100% applicable. लोग क्या करते हैं, जो पुराने चॉल होते हैं, जो पुराने बिल्डिंग होते हैं, इसे तोड़ते हैं, और builder इसे redevelop करता है. जो owners होते हैं, उन्हें क्या मिलता है? owners जो होते हैं, जैसे अब पुराने घर है, तो यहाँ पर 1 BHK के घर है किसी को, तो नए society के अंदर में इनको 2 BHK एनांस करके दे दिया जाता है. और साथ-साथ में कुछ consideration भी दिया जाता है. जब तक कि नए building पूरी नहीं बन जाती, इन्हें rent भी दिया जाता है, ताकि यह at least 1 साल या 1.5 साल दूसरे जगह पे जाकर के रहले, यह proper agreement के तहत होता है, इसे registered development agreement कहता है, RDA, registered development agreement, site development agreement भी कहा जाता है. प्रॉपर पूरी society के साथ agreement होता है, जिसके तहत आपको consideration मिलता है, society redevelopment के अंदर में, प्लस cash भी मिलता है. अब अगर किसी ने अपना यह right transfer कर दिया society के अंदर में, under the registered redevelopment, आप relinquish कर रहे हैं अपने right को, या आप exchange कर रहे हैं, या तो 100% relinquish कर रहे हैं, या तो आप exchange कर रहे हैं, पुराना दे करके नया ले रहे हैं, this is liable to capital gain, और इसे 45 5E के अंदर में लाया गया, कहा गया, कि sir, अगर आप क्या कर रहे हैं, अगर आपने ऐसा consideration लिया है, तो it will be liable to capital gain, full value of consideration क्या मानी जाएगी, अब यसी बात है, property के बदले property मिल रहे हैं, तो stamp duty value as on the date of it is received, sorry, stamp duty value as on the date of completion certificate, जिस दिन certificate complete हुआ, उस दिन का value आपको लेना होगा, certificate of completion, plus money consideration जो आपको मिला है, in the form of rent, वो आपको consider करना होगा, so stamp duty value of his share, plus consideration received in cash, if any, बाकी computation जिस तरीके से होता, उसी तरीके से होगा, index session कब तक का मिलेगा, जिस साल आपने transfer कर दिया, for example, 2002 में आपने घर लिया था, 2016 के अंदर में आपने registered redevelopment agreement मार दिया, और 2019 के अंदर में certificate of completion आया, capital gain कब arise होगा, 2019, जिस साल में certificate of completion आया, index session कहां तक मिलेगा, 2016 क्योंकि आपने property तो 2016 में transfer कर दी, so almost 451A की series से यहां तक कि हम यही देख रहे हैं, जब property transfer होगा, index session वहीं तक का मिलेगा, उसके आगे का index session वैसे भी मिलने वाला नहीं है, right, अच्छा जी, सर्मान लिजे, certificate of completion आने से पहले ही, आपने अपना right transfer कर दिया, तो अगर certificate of completion आने से पहले ही, आपने अपना right transfer कर दिया, तो जिस साल में आपने अपना right transfer कर दिया, उस साल में capital gain computation होगा, जिस साल में आपने right transfer कर दिया, उस साल में फिर capital gain computation किया जाएगा, getting it or not, done Malik, अब क्या आ जाता है section 46 and 47 आ जाता है which is not regarded as transfer यहां क्या दियावा है ऐसे transactions दिये हैं क्या दियावा है ऐसे transactions दिये हैं जिनके उपर capital gain नहीं आता क्यों नहीं आता क्योंकि इन्हें क्या नहीं माना जा रहा है transfer ही नहीं माना जा रहा है यह पूरी लिस्ट मैंने आपको दी है, मुझे नहीं लगता यह लिस्ट इतनी जादा important है कि हम इसको यहाँ पर वापस recall करें, so यह एक part मैं आपको भर पर पढ़ने के लिए छोड़ रहा हूँ कि आप इस लिस्ट को बस एक बार देख लीजिगा फटाफट कि कौन-कौन सैसे transaction है, जिसे not regarded as transfer माना जाता है, otherwise मुझे जो topic complete करवाने हैं, वो complete नहीं होंगे, capital gain में tax rate क्या होते हैं, आईए फटाफट देख लेते हैं, अगर यह short term capital gain है, जो 111A के अंदर में आ रहा है, जो listed equity share sale करने के उपर होगा, तो यह आता है 15% के यहाप से, कितना आता है मालक, 15% के यहाप से आता है, and it is liable to tax, यही अगर 112A के अंदर में होगा, तो 10% होगा, on the amount exceeding 1 lakh रुपीज, provided STT is paid, indexation का benefit हम उसको नहीं दे रहे हैं, प्लस साथ-साथ में आपको याद दिला दू, अगर कोई transaction IFSC के अंदर में हुआ होगा, इस पर भी 10% हम लगाएंगे, 112A के अंदर में यह part amended वाला part है, यह याद रखेगा, दूसरी important बात, 112A के अंदर में enhanced charge rate applicable नहीं है, यह याद रखना, इसके अलावा जो भी 112 के अंदर में आता है, 112 के अंदर में आता है, इसके अपर generally 20% लगता है, यही अगर shares हो, जिनके अपर STT के criteria ही नहीं है, listed है, unlisted है, अगर listed security है, तो आपको एक option है, you calculate the 10% tax without indexation, और 20% with indexation, whichever is more beneficial to you, अगर shares listed हुए तो, आपने STT पे नहीं किया होगा, तो 112 लगेगा, 112 यह नहीं लगेगा, तो उस case में tax rate 10% without indexation, और 20% with indexation, whichever is more beneficial to you, यहने check करना पड़ेगा, shares अगर unlisted है, non-resident होगा, तो 10% resident होगा, तो 20% with indexation का benefit आपको दिया गया है, तो these were the tax rates, और कुछ specific point मैंने आपको दे रखे हैं, notes के तौर पे, आप एक बार देख लेंगे तो आपको बता दू, कुछ important point में बता दू, 87 A का rebate नहीं मिलता है, 112 A के अंदर में, chapter 6 A के कोई deduction नहीं मिलते, from the whole chapter of capital gain, मतलब chapter 6 A के जो deductions है वो नहीं मिलते, 80 C to 80 U वाले deductions नहीं मिलते, 80 I, I, B वाले भी नहीं मिलते, from the head capital gain, साथ साथ में, enhanced surcharge is not applicable on 111 A and 112 A, 112 के अंदर में enhanced surcharge applicable है, यह याद रखेगा, साथ साथ में कुछ MC के और कुछ questions दिये हैं, यह जो मैं मिथुन का questions बोल रहा था है, है, खुद मेरी book के अंदर में available है, sold में, तो आप एक बार देख लीजेगा, past track के अंदर में मैंने बहुत अच्छे questions रखे वे हैं, तो आप एक बार ज़रूर इसको consider कर लेना, almost शायद 5 घंटे हो चुके हैं, तीन topic अब तक हमने complete कर ले, लेकिन उसमें सबसे बड़ा topic हमने अथम कर दिया, capital gain, अब आपको बहुत ज़्यादा time लेगेगा, छोटे छोटे topic तो फटा फट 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 कम्पलीट होंगे, उसके अंदर में आपको बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, फट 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 कम्पलीट होंगे and now yes you can take the break, एक break ले लीचे, break के बाद मिलते हैं, चलो मालिक आगे बढ़ते हैं, let us start after the break, let us go to income from other sources, फट फट आ जाते हैं income from other sources के उपर, यह है आज का हमारा दूसरा है जिसके उपर हम जा रहे हैं, income from other sources, एक बहुत important topic, chapter 6, फट फट आग बुक निकाल दो फट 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 तीनी section है, important section, बहुत जादा time नहीं लगेगा, इस chapter को खतम करने के लिए बहुत छोटा सा topic है, अगर आपको कभी attempt भी लग चुका है, या आप कभी भी हारे हैं एक बार इसके पहले, तो मैं आपसे कहना चाहूँगा, कि you are the fighter, you have to fight, you don't have to, you know, just say कि गुसा कि तुमने मुझे नहीं दिया या भगमान नहीं दिया, let us work, let us go, let us put our 100% and then decide कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, at the end what matters is result, ये कोई नहीं देखेगा कि तुमने कितने बार attempt लगा है, कितना किया, क्या किया, at the end only one thing matters, result, and याद रखना, यगर कभी हार भी जाओ, तो गुसा मत होना किसी सिर्फ और से एक परसं से गुसा होना, वो है है ना तुमें कर लेता और काम हो जाता, let us start, right, सबसे पहले 56 की एकरम बात करें तो, बहुत सवारे पॉइंट इसमें से हम लोगोंने अल्रेडी कर लिये, बहुत सारे पॉइंट हम लोग फटाफट कर लेते, 56, 57, 58, किते से 3, 56, 57, 58, 3 section है, 56 के 2 parts, 56, 1, 56, 2, 56, 1 कहता है, जो नहीं कही नहीं जाती हो, इस हैड में आती है, that means, the income which is not taxable in any other head, will be taxable under the head of other sources, 56, 2 कहता है, certain income will be taxable under the head of other sources only, so certain number of income will be only taxable under the head of 56, 2 and that is given, आये, 56, 1, income of every kind which is exempt and not chargeable to tax, income of every kind which is not exempt, यहां not होना चाहिए, यह not यहां नहीं होना चाहिए, and chargeable to tax under any other head, shall be chargeable under the head of other sources, 56, 2, certain income will always be taxable under this particular head, इसमें से कुछ चीज़े आप already कर चुके और कुछ चीज़े करेंगे, जैसे, advance money forfeited, आईए इधर पढ़ते, advance money forfeited, अभी-अभी हम लोग ने देखा, अगर 2014 के बाद नहीं होगा, income from other sources में, यह हमने अभी capital gain में पढ़के आया, तो जो भी आप self-study भी कर रहा होंगे, तो capital gain के बाद IOS के पढ़ेंगे, तो ज्यादा बेटर होगा, क्योंकि है connected है, तो forfeited amount on or after 2014 will be taxable in IFOS, दूसरी बात हम लोग कर लेते हैं, director sitting fees, director को जो meeting attend करने के लिए पैसा मिलता है, apart from the director's remuneration, will be taxable under the head of other sources, will be taxable under the head of other sources, if it is not part of their parcel of their professional compensation, तीसरा agriculture income from foreign, agriculture income अगर India से आती है, तो वह section 10-1 के अंदर में exempt होती है, agriculture income अगर foreign से आ रही है, that agriculture income will be taxable under the head of income from other sources, then point no. 2, interest on compensation, enhanced compensation, जो interest on enhanced compensation होता है, अभी हम पढ़के आए है, capital gain के अंदर में, that compensation will be taxable under the head of other sources, तो बाजू माहिए, such interest is taxable in income from other sources in the year of receipt and 50% of such interest shall be allowed as reduction under 57, irrespective of the year to which it pertain, तो interest ये कपका है, compensation कपका है, इससे कोई लेनने नहीं, जिस साल receive वहा, उस साल taxable होने वाला है, and 50% will be allowed as deduction, एक मिनट, इसमें एक और पांट जो आपको याद रखना होगा, वो ये, कि जो interest आ रहा है, कि किस साल का इससे कोई फरक नहीं पड़ता है, और legal expenses आपको बिल्कुल allow नहीं होने वाले, अगर 50% का expenditure आपको allow का deduction मिला है, तो कोई अधर खर्चा आपको deduction मिलने वाले नहीं है, इस बात को याद रखिएगा, next point पे आते हैं, next point आता है हमारा income of MP और MLA, MP और MLA को जो income हो रही है, this will be taxable under the head of income of other sources, reason यह है कि यह कोई employee नहीं है, और सिंज यह employee नहीं है, salary head पे taxable होने वाला नहीं है, second, royalty income, if royalty income is not taxed under the head of PGVP, it will be taxed under the head of income from other sources, interest on income tax refund, याद रखिए, income tax refund is not an income, income tax refund is not an income, but interest on income tax refund is an income, so interest on income tax refund जब भी आया, यह income from other sources के अंदर में taxable होगा, कोई और head में taxable होने वाला नहीं है, sir, next आता है, income from undisclosed sources, what is undisclosed sources, sir, यह है 69 की series, मान लीज़े अगर RAID होती है, और RAID के हाँ, आपके हाँ कुछ assets मिलते हैं, कुछ property मिलती है, इसे हम कहते हैं, income from undisclosed sources, जिसका आप कोई reply नहीं देते, या आपने जो reply दिया, वो AO को समझ में नहीं आता, तो ऐसी income undisclosed income के अंदर आती है, अगर आप head महाँ पे clear नहीं करते, तो this will be taxable under the head of other sources, income from letting out of furniture and plant and machinery, if letting out of furniture and plant and machinery is not your business, then any such income from letting out will be taxable under the head of income from other sources, so letting out, giving it on rent will be taxable under the head of other sources, next is, any compensation on other payment received by any person in connection with the termination of his employment or modification in terms of conditions relating there to, you know, understand, many of the time, many of the time what happens is, a company agree to a particular person that you leave a particular company and come into our company, right, कई बार ऐसा होता है कि ओफर दिया जाता है कि तुम वो company छोड़ दो और यहाँ आजाओ, इसी बीच, इसी बीच क्या होता है कि आप उसे क्या नहीं कर पाते, किसी भी reason के वज़े से, किसी भी X reason के वज़े से, आप उसे जौब पे नहीं रख पाते, ऐसे cases में, ऐसे cases में उस आदमी को जो compensation दिया जाता है, अब जो उसे वो compensation मिल रहा है, ये employer के तरफ से नहीं मिल रहा है, hence salary में नहीं जाएगा, तो सवाल उठता था कि ये compensation taxable कहा होगा, 2018 में clear कर दिया गया, ऐसा कोई भी compensation आपको मिला है, जो termination of service के कारण मिला है, पर employer से नहीं मिला, इससे कहाँ tax होगा, income from other sources के अंदर में tax किया जाएगा, point number 11, some received under the keyman insurance policy, अगर keyman insurance policy के अंदर में, आपको कोई भी amount received होई होगी, if not taxable under the head of PGBP, will be taxable under the head of income from other sources, rent from a vacant plot, house property के अंदर में income को tax करने के लिए, there must be land building, a pertinent there too, मतलब land must be attached with a building, so vacant plot से अगर कोई भी क्या आता है, rent आता है, that rent will be taxable under the head of other sources, composite rent, composite rent मतलब rent of the property, along with the rent of other facility, like lift, approach area, and so on and so forth, अगर ये separable है, तो property का rent HP में जाएगा, और facilities का rent income from other sources में आएगा, अगर ये separable नहीं है, तो पूरा का पूरा rent उठा कर के कहा आ जा, पूरा का पूरा amount, including the property rent उठा कर के taxable हो जाता है, income from other sources के अंदर में, then income from subletting of house property, अगर property sublet किया, A ने B को दिया, B ने C को दिया, A की income HP में जाएगी, because one of the condition of section 22, house property is, assessi must be owner, since B is not the owner, but receiving the rent, the income will be taxable under the head of other sources, then we come to casual income, which is oftenly asked in this particular chapter, casual income on the next page, what is casual income, पूरे income tax में, सिर्फ यही पे वर्ड, income न रखके विनिंग रखा गया है, winning from any lottery, horse race, betting, card game, crossword puzzle, game of any sort, any kind of winning by game of chance, covered, point to be noted is, no deduction out of these income are taxable, because what the word use is, winning is taxable and not the income, hence, इस से related किसी भी तरे के एक खर्चे का deduction मिलने वाला नहीं है, साथ साथ में, section 115BB, section 115BB, these income, which are casual income, are taxable at the rate of 30%, so these are directly taxable at the rate of 30%, without any basic exemption limit, flat rate 30% is applicable, ATC to ATU deductions are not available, because what is taxable is winning, hence no deduction is available, from chapter 6A, if this income is net, अगर problem में यह amount net दी है, तो आपको इसे करना पड़ेगा, gross up, कैसे किया जाता है, net amount कब होती है, जब यह amount TDS कटके मिली हो, कैसे कटके मिली हो, TDS कटके मिली हो, तो यह आपको क्या करनी पड़ती है, gross करनी पड़ती है, sir, कैसे gross किया जाता है, बड़ा simple है, amount received, amount received divided by, 100 minus TDS rate, आप क्या कर लेंगे, इसे gross up कर लेंगे, और gross tax किया जाएगा, bracket में अगर net नहीं दिया है, तो इसे आपको gross assume करना है, और उतना ही amount, आपको income from other sources में taxable करना है, lottery अगर stock in trade थी, और वही stock in trade वाली lottery लग जाती है, तो in that particular case, it will be taxable as PGPP, and not income from other sources, यह याद रखिएगा, so casual income, specifically taxable at the rate of 30%, जब भी आप यह पढ़ते नहीं, इसके साथ साथ 194B, plus 194BB पढ़ लेंगे, तो बहुत easy हो जाएगा, जो कहता है, जो कहता है, कि अगर कोई भी व्यक्ती है, वो lottery distribution का income distribute कर रहा है, या horse races की winning दे रहा है, अगर यह winning 10,000 rupees के उपर चले गई, तो इसे TDS deduct करना है, obviously at the rate of 30%, so 194B lottery and other income, 194BB horse race winnings, यह अगर 10,000 rupees के उपर जाती है, तो TDS deduct होगा at the rate of 30%, तो जब भी आप यह section पढ़ते रहे, साथ-साथ में वो दो section भी पढ़ लेंगे, तो बहुत जादा easy हो जाएगी चीज़े, yes or no? आईए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, अब आते हैं gifts के उपर, सबसे पहले 56 to 10, यह ऐसा section है जो आपको याद रखना है, इसमें का बीच वाला part हमा अल्रेडी complete कर चुके है, बढ़ स्टिल मैं यहाँ पर आ करके आपको फटा-फट recall करवा देता हूँ, gift, एक ऐसा provision जो एक टाइम पर कभी सिफ individual और हुए हुआ करता था, यह बात जितने जल्दी सेट कर लेंगे उत्ता अच्छा है, gift सिर्फ tax planning का एक नाम है, बाकी कोई किसी को gift नहीं देता, एक वेक्ति दूसरे वेक्ति को देही कह सकता है, तीन चीजे, cash, immobile property या movable property, इन तीन चीजों के अंदर में हो सकता है, जो कुछ होना होगा, अगर किसी भी वेक्ति नहीं दूसरे वेक्ति को cash दिया, here cash means by way of actual cash, or by way of account fee transfer, or by way of ECS, or other electronic mode, एक वेक्ति नहीं दूसरे वेक्ति को दिया, in aggregate, from a person or persons, in aggregate exceeding 50,000, the whole of such amount is taxable, so cash, bank, ECF, in excess of 50,000, the whole, the whole amount is taxable, so let's say 5 आदमी ने 10,001 रुपे दिये, पूरे 50,005 रुपे क्या हो जाएंगे, taxable हो जाएंगे, दूसरा है immowable property, immowable property दो तरीके से मिल सकता है, एक without consideration, दूसरा inadequate consideration, अगर without consideration मिला है, and stamp duty value exceeds 50,000, whole stamp duty value is taxable, याद करो हम लोगे ने example लिया था, Vishal सर और मेरा, अगर मुझे कुछ भी पैसे नहीं लिये, और उसका stamp duty value 50,000 से उपर जा रहा है, पूरा stamp duty value taxable हो जाएगा, अगर inadequate consideration में लिये, technically ये purchase है, पर इसे नाम क्या दे दिया गया है, गिफ्ट दे दिया गया है, अगर inadequate consideration में purchase किया है, तो then if the difference between stamp duty value minus consideration exceed, if the difference between stamp duty value minus consideration exceed higher of 50,000 and 5%, I hope आप 50,000 से recall कर पा रहा होंगे, then the whole difference is taxable, right, तो वो 5% से उपर होना चिये, या 50,000 से उपर होना चिये, the whole difference will be taxable, फिर आता है movable property, movable property भी दो तरीके से मिल सकता है, या दोगा तो मैंने आपको बगा आता, 50 CA में आपको ये काम आता है, immobile property आपको दो तरीके से मिल सकता है, again without consideration, inadequate consideration, सबसे पहली बात हम समझते है, immobile property में क्या क्या आता है, क्या property का value या property word defined है, yes, income from other sources में property word defined है, property का मतलब है, property is a gel pass, capital gain में सिर्फ gel pass था, यहाँ पर is a gel pass है, is a gel pass मतलब क्या, I, immobile property, I, immobile property, S, shares, J, jewelry, archaeological, जड़ पास, पूरा का पूरा common, so, इसके उपर कई बार exam में क्वेशन आता है, वो क्वेशन में आपको बता देता हू, तो A ने B को car gift करी, क्या यह taxable है, answer is no, क्यों, car is not a capital asset, car is not a asset, which is covered under properties definition, तो property की definition आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, property is a gel pass, मान लिजे एक वेक्ति ने दूसरे वेक्ति को phone gift किया, इसका value पचास जार से उपर जा रहा है, क्या यह taxable है, answer is no, why, because mobile is not a property, याद रखेगा, gift में taxable होने के लिए, asset must be a capital asset, अगर वो capital asset ही नहीं है, तो फिर वो gift को यह provisions में taxable नहीं हो सकता, अगर without consideration मिला, and fair market value exceeds 50,000, whole fair market value is taxable, अगर आपका without consideration मिला, and fair market value exceeds 50,000, whole fair market value is taxable, अगर inadequate consideration में मिला, the difference between fair market value, minus consideration exceed 50,000, then whole difference is taxable, तो यह difference भी है, यह difference भी क्या होना चिए, exceed करना चिए, किते से exceed करना चिए, 50,000 से exceed करना चिए, then the whole difference will be taxable, एक बार यह point पढ़ लिएजे, अच्छा जी, एक amendment आया, कुछ class और classes of person के लिए, सरकार चाती है कि gift के provision, और 50C के provision ना लगे, दोनों जगे पे एक एक word insert किया गया, कहा गया, कि तू certain class और classes of person, the provisions of gift, would not be taxable, यह point, finance act 19 ने insert किया, the board shall prepare, prescribed transaction undertaken by classes of person, to which 56 to 10 and 50CA, would not be applicable with respect to determination of fair market value on unlisted shares, तो कुछ transaction जिन पर fair market value निकालना होता है, unlisted shares पे, उनके उपर यह sections नहीं apply करेंगे, ऐसा उनने कह दिया, एक और amendment हुआ, जो section 9 में भी हुआ, एक और amendment हुआ, जो section 9 में भी हुआ, तो कहता था, अब तक ही जो provisions थी, इसको सिर्फ residents तक के रखा गया था, मतलब a person, resident, giving the gift to residents, अब हुए यह राथा, कि ऐसे cases में tax planning हो रही थी, non-residents से gift करवाए जा रहे थे, provision समझ ली, सरकार को समझ में आ गया, कि ये लोग तो हमें, हाहा, बेवकूब बना रहे हैं, उनने बिल्कूल चेंज कर दिया, इस provision को provision के दिया, अब अगर कोई resident, non-resident को भी gift करता है, कोई resident, non-resident को भी gift करता है, outside India, resident, non-resident को भी gift करता है, outside India, this particular provision will be applicable in the hands of non-resident, and non-resident will be liable to tax as gift in India, so gift by resident to non-resident made outside India, shall deem to accrue or arise in India, and therefore, that non-resident will be liable to pay tax in India, with respect to this particular provision, 56 to 10 is applicable only if the property is a capital asset, if it is stock in trade, then this section is not applicable, हला कि, हर तरह के gift taxable नहीं है, कुछ gift क्या है, exempt, यहाँ पे institute आपको भूमाता है, पहला gift received from relative, relative से मिलावा gift, वैसे भी income tax department को पता है कि, या कोई relative किसी को gift देने वाला नहीं है, right, still, अगर relative से gift मिला हो, कोई occasion हो या occasion नहीं हो, कोई occasion हो, या कोई occasion नहीं हो, आपको ये gift totally exempt है, इसकी value कुछ भी हो, इससे कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है, दूसरा, gift received on the occasion of marriage of individual, a sessi के own marriage पे, अगर उसको कोई gift मिलता है, तो ये क्या है, exempt है, now don't, now don't go into the phalto and other point, कि एक शादी होई तो क्या, दो शादी होई तो क्या, ये सब regular batch की बात है, सीधे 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 शब्दों में समझी है, marriage में मिलावा gift totally क्या है, exempt है, तीसरा, gift under a will, by way of inheritance, educational university से कोई gift मिला है, for example, अब मान लीजे, निसर्क तूफान आया है, जैसे अभी, या फिर COVID-19 situation आया है, और कई लोगों ने अपने घर, you know, lost कर दिये, ऐसे cases के अंदर में, कई बार local authority ने क्या देते है, land gift करती है, या पैसे gift करती है, या money consideration gift करती है, ये gift taxable नहीं होगा, if it is given by local authority, university और education institute, which are registered under section 1023, from any trust, registered under 12AA, जो trust होंगे relief of poor के लिए, वो अब इस COVID-19 situation के अंदर में क्या कर रहे होंगे, सभी लोगों को क्या दे रहे होंगे, कुछ ना कुछ relief material दे रहे होंगे, या पैसे दे रहे होंगे, तो ऐसे trust से मिला है, जो 12AA के अंदर में registered है, ये gift taxable नहीं है, from holding company to 100% subsidiary और vice versa, यहाँ पर एक और point लिखिये, और transactions, और transaction, under section 47, so 47 के अंदर में जो restructuring वाले transaction है, amalgamation, merger, de-mergers, जिनको 47 का क्या मिला है, exemption मिला है, इनसे दूसरे वेक्ति को transfer हो रहा है, gift के provision applicable नहीं होने वाले, इनके उपर ये provision taxable नहीं होंगे, so holding ने subsidiary को दिया, subsidiary ने holding को दिया, amalgamation ने amalgamating को दिया, de-merger ने resulting company को दिया, और vice versa, ऐसे जो transactions है, इनके उपर gift के provision applicable नहीं है, in the hands of receiver, अब एक और point था, इस साल का तीसरा amendment जो gift के provision में आया है, मान लिजए अगर किसी व्यक्ति ने, कोई individual है, उसने अपने relative के लिए कोई trust बनाया, कि बस अब trust क्यों बनाया जाता है, कि बस मैंने let's say अपने lifetime में अच्छा कासा पैसा कमा लिया, मैं सोचता हूँ कि मेरे आने वाली PD, इस मेरे कमाई वे wealth को enjoy करे, मैं क्या करता हूँ, एक trust बनाता हूँ, एक property डालता हूँ trust के अंदर में, और एक trustee को रख लेता हूँ, कि वो take care करेगा, और इससे आने वाला पैसा, मेरे जो भी future PD होगे, उसको मिलेगा, अगर कोई asset है, अगर कोई individual है, उसने trust को कोई property transfer कर दी, बंद कर रहे थे, क्योंकि देने वाला तो 47 के अंदर में, क्या कर देता था, gift के तहाँ उसने transfer कर दिया, no capital gain, पर trust के हाथ में capital gain आ जा रहा था, जबकि टेकनिकली यह जो trust है, यह पैसा उस relative के लिए यूज़ करने वाला है, तो बहुत सारे लोगों ने सवाल उठाया, कि आप relative को जो benefit दे रहे हो, वो exempt है, और उस relative के लिए trust बना दिया, यह taxable है, यह क्या logic हुआ, सरकार ने इस point को समझा, और कहा, कि अगर कोई individual trust को transfer कर देता है, for the benefit of relative, यह भी क्या माना जाएगा, exemption में cover किया जाएगा, और इस पे कोई tax आने वाला नहीं है, बोल दिया सरकार ने, such class और classes of person as may be prescribed, इसके अलावा भारत सरकार कुछ और लोगों को भी, class और class of person को भी इसके अंदर में ला सकते, जिनको मिलावा gift taxable होने वाला नहीं है, so यह थे gift के provision, अब आते हैं, एक और काम का प्रोविशन जो इस चाप्टर के अंदर में बहुत ज़्यादा चलता है, dividend, आईए सर, dividend, दो एंगल समझने होंगे, जब हमें taxation of dividend समझना होगा, हमें दो एंगल समझने होंगे, पहले यहां आचाहिए, हमें दो एंगल समझने होंगे, एक company का एंगल और दूसरा shareholder की taxability क्या होगी, company, 115-0, जब भी कोई company dividend distribute करेगी, उसे dividend distribution tax देना होगा, अंडर section 115-0, यह dividend किसी भी nature का हो सकता है, चाहिए normal dividend हो, या deemed dividend हो, जो 222-A से लेकर के E में आ रहे हो, उसके लिए उसे dividend distribution tax देना होगा, इस साल इसके अंदर में एक amendment आया था, वो था कि जो 222-A वाला dividend है, that is loan and advance के उपर जो private company को दिया गया है, या private company द्वारा दिया गया है, ऐसे dividend के उपर जो DDT rate होगा, वो 30% होगा, instead of 15%. So general DDT rate is 15% plus 12% सर्चाज plus CES, पर जो 222-A वाला dividend है, इसके लिए DDT rate 30% plus सर्चाज plus CES कर दिया गया था, एक और point, जो normal dividends होता है, इसे gross up करने की जरुवत होती है, क्या करने की जरुवत होती है, gross up करने की जरुवत होती है, जबकि 222-A वाला जो dividend है, इसे हम gross up नहीं करेंगे, direct 30% पे ले के आएंगे, तो ये थी वो बात, so 115-O के दहत company पे DDT liability है, since company DDT पे कर देती थी, shareholder के हाथ में ये exempt है, under section 1034, including any dividend, be it normal dividend, और 222-A to D, ये 10 लाख रुपए तक के exempt है, 10 लाख के उपर, एक section apply कर जाता था, 115-BVDA, so let's say, एक shareholder है, shareholder को 17 लाख रुपए dividend मिले है, ये वही question है, जो ICI ने पूचा है, shareholder को 17 लाख रुपए मिले है, कितना taxable, 7 लाख रुपीज विल बी taxable in the hands of shareholder, under section 115-BVDA, हलाकि company को पूरे 17 लाख पे DDT देना है, sir तो ये तो double taxation हुआ, हाँ, double taxation है, पर मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया है ना, law के कहता है, double taxation तब होता है, जब एक आदमी दो पाल tax दे, यहाँ company is a separate person, and necessity is a separate person, hence, ये double taxation नहीं है, law की आखों में, बहुत अच्छी बात है, law की आखों में ये double taxation नहीं है, okay, जी, आगे बढ़ते हैं, sir, 115 BBDA, section कहता है, 10 lakh के उपर का जो dividend है, normal, plus 222 A to D, 10 lakh तक के tax नहीं लगेगा, और 10 lakh रुपे के उपर का जो भी dividend होगा, इसके उपर आपको 10% pay करना है, plus applicable सर्चाज, plus CES, आपको कहा दिना होगा, pay करना होगा, हला कि 222 E वाला जो dividend है, इस पर 10 lakh का limit नहीं है, मतलब 25 lakh रुपे भी 222 E वाला, loan वाला amount होगा, इसके उपर 1 रुपे भी आपको देने की ज़रत नहीं है, यह जो 10 lakh का limit है, यह सिर्फ normal dividend, plus 222 A to D के लिए है, 222 E के लिए कोई limit नहीं है, 222 E के लिए कोई limit नहीं है, और unlimited amount आपको इसके अंदर में exam नहीं है, exam नहीं नहीं है, एक एक point को समझते हैं, पहला, 115 BVD है, किसके लिए बात कर रहा है हम, बिल्कुल सही, shareholder के लिए, where the total income of specified SSE, who is resident in India, include income exceeding 10 lakh rupees by way of dividend, declared, distributed, paid by domestic company or companies, tax shall be 10% plus surcharge if any applicable, plus SSE at the rate of 4%, dividend includes the deemed dividend under 222 E, however, limit of 10 lakh is not applicable, नहीं आप लिख सकते हैं, however, limit of 10 lakh is not applicable, yes, dividend do includes deemed dividend, but यह 10 lakh का लिए में 222 E के लिए applicable नहीं है, इसके उपर इंस्टूट ने MCQ बना दिया, नहीं आपको बताता हूँ क्या हुआ, let's say 17 lakh रुपए आया, बरे बरे, तो 7 lakh रुपए आपकी income मान के आपको tax कर दिया जा रहा है, अब इंस्टूट ने एक question ऐसा frame किया MCQ में, जिसके अंदर में क्या किया 2 lakh रुपए का loss है, और इंस्टूट ने बोला, क्या ये 2 lakh रुपए का loss, dividend income के against, जो taxable dividend income है, इसके against में set off हो सकता है क्या, we all know, exempt income के against में set off नहीं हो सकता, CIT वर्स त्यागराजन का एक case है, तो क्या, ये जो dividend income taxable है, इसके against में set off permissible है क्या, answer is no, ये 10 lakh रुपए के उपर का amount taxable है, हलाकि इससे कोई losses set off allowed नहीं है, ये लिखा है second point पे, no deduction of expenditure shall be allowed, और further set off of losses not allowed, तो इसमें से कोई loss भी आप क्या नहीं कर पाएंगे, set off नहीं कर पाएंगे, dividend received by foreign company from domestic company shall be applicable, as if such foreign company is an Indian company, तो अगर कोई foreign company भी dividend receive कर रही है, तो उसके उपर 115 BBDA, normal तरीके से apply करेगा, as if it is an domestic company, तो उसको भी tax देना होगा, specified SSC does not include, ये provision किसके उपर applicable नहीं है, अगर dividend किसी domestic company को receive हो रहा है, किसी trust को receive हो रहा है, या किसी institution को जो 1023C के अंदर में है, उनके उपर ये provisions applicable नहीं है, and company shall pay CDT under section 115 O, on dividend which is getting taxed under 115 BBDA, 115 O के अंदर में company को DDT बिल्कुल वैसे ही pay करते रहना होगा, जिस तरीके से वो pay कर रही है, even though ये amount किसके हाथ में taxable है, shareholder के हाथ में taxable है, वैसे तो team dividend आपका पूरा का पूरा, क्या है, A से लेके D तक के 10 लाग तक की limit में cover है, और 222 E किसी भी limit के अंदर cover नहीं है, पर हमें ये जरूर समझना होगा, कि ये provisions है क्या, तो आईए इस provisions को समझते है, सबसे बहुते बात करते है, 222 A के दहत, any distribution to the extent of accumulated profit, resulting in release of its asset to shareholder, meaning समझे, अगर company क्या करती है, कभी भी कोई asset distribute कर देती है, किसको, shareholder को distribute कर देती है, तो ये distribution माना जाएगा, it is a deemed as dividend, और company को इस पर DDT देना होगा, और since company इसके उपर DDT देगा, shareholder के हाथ में ये, 10 लाग रुपए तक exempt मानी जाएगी, under 222 A as deemed dividend, distribute करना थोड़े न होता है, बिल्कुल सही बात, इसलिए इसे deemed as dividend माना गया है, ताकि वो discourage कर सके, ऐसे कोई situation को, क्योंकि company कई बार क्या करती थी, अपने assets उठा करके shareholder को दे देती थी, ताकि dividend ना देना पड़े, और as good as shareholder को benefit भी transfer हो जाए, इस बात को रोका गया, और 222 A को deemed as dividend के provision में लाया गया, दूसरा, any distribution to its shareholder by company of debenture, debenture stock deposit, और bonus to its preference shareholder, to the extent of accumulated profit, company ने क्या किया, अपने shareholder को उठा करके debenture बाट दिये, debenture stock बाट दिये, preference shareholders को bonus issue कर दिया, ये सीधा सीधा दिखा रहा है, that company wants to shift their profit in any of the way to the shareholder, आप बताईए, shareholder को उठा करके debenture दे देना, आपको नहीं लगता, ये reserves and surplus को use कर रहे है, accounting entry पास करके shareholder तक के profit shift करने के लिए, yes or no, shareholder क्या करेगा, debenture बेचेगा, profit रख लेगा, company बुलेगी मैंने तो dividend भी नहीं, देख लो मैंने तो debenture दिया, ऐसे cases में जब income tax को पता चला, कि लोग इस तरीके का mechanism यूज कर रहे है, accounting entry का use करके, इन्होंने एक provision लाली, 222B कहा, shareholder के हाथ में dim dividend माना जाएगा, company डब distribute कर रहे है, company तू ही pay कर दे DDT, खतम काम, दस लाग तक के shareholder के हाथ में exam, दस लाग के ऊपर taxable, 222C, just check, now, 222C, क्या है 222C, 222C, बहुत ही simple सी चीज़ है, company जब liquidate होती है, company जब क्या होती है, liquidate होती है, company अपने liquidation के time पे, shareholder को assets distribute करती है, company के हाथ में कोई capital gain नहीं आएगा, as per section 46.1, 46.1 के तहत, company जब liquidation में asset देदेगी, it will not be regarded as transfer, and not liable to capital gain, लेकिन ये amount shareholder के हाथ में, जब आएगी, ये as deemed dividend taxable होगी, to the extent of accumulated profit, और beyond अगर accumulated profit जा रहा होगा, accumulated profit मतलब reserves and surplus, beyond अगर accumulated profit जा रहा होगा, तो ये 46.2 के तहत taxability में आ जाएगा, so ध्यान से सुनिएगा, इसका meaning क्या है, let's say एक company है, ये company liquidate हो रही है, और 5 लग का asset बाटरी है, company के पास 3 लग के ही reserves and surplus है, now, 222.C के तहत, 3 लग रुपे ही dim dividend होगे, बचेवे 2 लग 46.2 के तहत, shareholder के हाथ में क्या किये जाएंगे, tax किये जाएंगे, so company DDT पे करेगी, और to the extent of accumulated profit ये dim dividend माना जा रहा है, तो company जो होगी, 3 लग के ऊपर क्या पे करेगी, DDT पे करेगी, plus shareholder के हाथ में बचेवे 2 लग पे taxability आ जाएगी, under section 46, subsection 2. So, any distribution to the shareholder of a company on its liquidation to the extent of accumulated profit, whether capitalized or not covered, in such case there will be no capital gain in the hands of company, however, the shareholder will be subject to capital gain over and above the accumulated profit. फिर आता 222D, 222D केता है, any distribution to shareholder on reduction of capital, अगर company का capital reduction होता है, shareholder को कुछ भी distribute किया, it will be treated as deemed dividend, कुछ नहीं profit shift करने का accounting method है, कि आप capital कम कर दो, और अपने reserves and surplus को क्या कर दो, repay कर दो, reserves किसी भी तरीके से कम हो गए, और shareholder के हाथ में पहुँच गए, सीदे शब्दों में, वो dim dividend के definition में आता है, आते हैं हम 222E में, हलाकि अब इसको पढ़ने का कोई sense नहीं बनता, क्योंकि company अब इसके उपर क्या pay करती है, DDT पे करती है, higher rate पे, without gross up, यह जो 115O वाला part है, यह आपको CA final पे cover है, और हम इसके लिए topic पढ़ेंगे, taxation of dividend करके, CA final के उपर, और almost 3.5 घंटा, इसी point के उपर discussion होता है, कि company की liability क्या बनती है, और shareholders की liability क्या बनती है, और उस time में हर एक point के उपर, हमें section के उपर लेना होता है, क्योंकि final में बहुत ज़्यादा relevant बन जाता है, accounting entry के साथ खेलना बहुत ज़्यादा आ जाता है, तो tax planning वाले method आ जाते है, final level पे इस पर बहुत ज़्यादा मज़ाता है, 222E, अगर कोई भी private company, point to be noted, 222E वाला provision, सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट कमपनी के योग पर applicable है, जिसे हम अलग शब्दों में closely held company भी कहते हैं, right, अगर कोई भी closely held company, loan या advance दे रही है, क्या दे रही है बुलो, loan या advance दे रही है, किसको, उस व्यक्ति को, जिसका substantial interest है company में, या उस concern को, जिसमें उस व्यक्ति का substantial interest है, या तो उस व्यक्ति को दे रही है, जिसका company में substantial interest है, या third association को दे रही है, third party को दे रही है, जिसमें उस व्यक्ति का, क्या है, interest है, तो ये loan और advance के ही amount को, हम क्या मान लेंगे, deemed dividend, ये loan और advance के ही amount को, हम क्या मान लेंगे, deemed dividend मान लिया जाएगा अच्छा जी सर दूसरी बात the section attracts the moment loan is given तो मान लीजे आप कहते हैं कि मैं April चालू होने के बाद loan देता हूँ और March से पहले ही loan वापस ले लेता हूँ चलेगा क्या? Answer is no the section attracts the moment loan is given आपने loan दिया section attract कर देगा company को इसके उपर DDT देना होगा और shareholder को क्या करना होगा shareholder के हाथ में totally exempt 10 लाग काया पर कोई कर राइट इरिया नहीं है right so check किजेगा loan and advance by private company that is closely held company is treated as dream dividend to the extent of accumulated profit and company is required to pay DDT at the rate of 30% accumulated profit mean profit act for companies act substantial interest कब माना जाएगा? companies के case में 20% of the voting rate हो और other concern की case में अगर 20% of profit होगा तो वो cover होगा Taru Latashyam versus CIT का case section is applicable at the time when loan is given hence even if loan is repaid during the year section is also applicable ये section applicable नहीं है in case of trade advances अगर आपका काम ही loan देना है ये आपका काम ही trade advances देना है तो ये section आपको applicable नहीं है right so what is accumulated profit? accumulated profit means all profit up to the date of liquidation हाला कि आपको इत्ते जादा detail में जाने के ज़रात नहीं है जब आप exam के specific points से पड़ रहोंगे dividend does not include loan advance in the ordinary course of business 222 C में आने वाले dividend में वो dividend नहीं आएंगे जो ordinary course of business में दिये जाते हैं जिनका काम ही क्या करना है loan देना है buyback of shares buyback of shares के लिए हमारे पास अलग से provision है 115 QA तो उसके उपर deemed dividend वाला provision applicable नहीं है any dividend which is set off by the company against the loan which has been deemed as dividend अगर कोई company ने loan automatic set off कर दिया होगा इस amount के तुरू तो वो deemed dividend के अंदर में cover नहीं होगा shares allotted in a dimmer and resulting company and in a distribution under 222 A to D 222 A to D में ये वाले पार्ट नहीं आते उसको totally क्या रखा गया है अलग रखा गया है अब आते हैं एक और point के उपर हला कि ये notification है notification इतना जादा काम का नहीं होगा मेरे इसाब से final level पे या CMA level पे इसके उपर notification आ सकता है हला कि मैंने notes में दिया है पर मैं अभी marathon के अंदर में सिर्फ इसका concept बता दूँगा हम इसके पूरे details में नहीं जाएंगे ना relevant है ना जाना चाहिए आते हैं point के उपर issue of share at premium क्या हुआ है amendment हुआ है क्या amendment हुआ है मैं आपको बताता हूँ sir share issue at premium जब भी कोई closely held company याने again provision किसके उपर private company के उपर अगर कोई private company share issue करती है premium पे अगर कोई private company share issue करती है किसके उपर premium पे then the consideration minus fair market value वापस कहे रहा हूँ consideration minus fair market value will be treated as income from other sources consideration minus fair market value will be treated as income from other sources generally premium face value पे होता है गौर करने वाली बात provision में लिखा है fair market value so if a closely held company issue to share issue the shares to a resident on premium then consideration minus fair market value will be income from other sources हला कि इसके दो exception थे exception क्या थे अगर कोई venture capital company venture capital company share issue कर रही है premium पे तो ये provision applicable नहीं थे दूसरा था all such person which has been specified by central government तो इसके दो ही exception थे ये section कब नहीं लगेगा एक जब venture capital company share issue कर रही है तब दूसरा हर वो company जो notify कियोगी central government ने तब आपको ये section नहीं लगेगा अब change क्या हुआ है sir central government ने सबसे पहले सिर category 1 AIF category 1 alternative investment funds को क्या किया था exempt क्या था जिसका मतलब category 1 AIF अगर share issue करता है premium के उपर तो वो income नहीं माना जाएगा सरकार ने notification ला करके category 2 AIF को भी क्या कर दिया इसके अंदर में cover कर दिया so category 1 category 2 AIF इसके अंदर से हट गए हैं मतलब अब इनके उपर ये premium वाला provision applicable नहीं है साथ-साथ में जो new eligible startups है इनको boost देने के लिए भी making in India को boost देने के लिए भी एक और word central government ने notify कर दिया कि जो new eligible startups है ये अगर share premium पे issue कर रहे हैं तो इनने ये provision applicable होने वाली नहीं है so provision क्या थी अगर कोई भी private company that is closely held company share issue करती है premium पे तो consideration minus fair market value will be income from other sources will be income from other sources बरबर है लेकिन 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 तीन cases में अब ये section applicable नहीं है नय amendment के इसाब से venture capital company category 1 and category 2 AIF and eligible startups चेक कीजेगा इतना part भी पढ़के चल जाएंगे exam point of view से तो काफी हो जाएगा इसके नीचे वाला part आप नहीं भी पढ़ोगे तो भी चलेगा क्योंकि eligible startup को बस define किया गया है और कुछ नहीं है नीचे वाले part पे हाला कि मैंने fast track में ये सब cover किया है but still marathon में बिलकुल नहीं cover करना चाहता हूं if a closely held company that is private company ये तो हमने पढ़ लिया exception क्या थे premium received by venture capital undertaking person specified by central government that is category 1 AIF category 2 AIF and notification के तहत and eligible startups भी इसके अंदर में क्या कर दिये गए है cover कर दिये गए है अब आते हैं कुछ last parts पे family pension जीते जी अगर employee को मिले it became pension मरने के बाद उसके घरवालों को वो pension दी जाये तो इसे हम कहते है family pension जीते जी employee को मिले pension taxable in salary मरने के बाद उसके घरवालों को मिले इसे हम कहते है family pension अगर ये family pension recipient of gallantry awards को मिला है जिसने gallantry award जीता था उसके घरवालों को उनकी घरवालों को मिला है obviously बात है हर देशभग चाहेगा यह taxable ना हो hence exam 10.18 a person who was working in armed forces हर देशभग चाहेगा कि इनकी pension जिनने अपनी जिन्दगी armed forces के इंदर में गुजार दी देश के लिए गुजार दी इनकी pension भी taxable नहीं होनी चाहे with this intent exempt under section 10.19 तो अगर किसी वेक्ति को gallantry award मिला है उसके घरवालों को यह pension मिल रहा है या कोई वेक्ति जो armed forces में तोर service के दौरान गुजर गया उनके घरवालों को family pension मिल रहा है यह totally exempt रहेगा under section 10.18, 10.19 बचेवे किसी भी वेक्ति को अगर family pension मिल रहा है whatever is the amount received less lower of one third of pension और 15,000 per annum lower of one third of pension और 15,000 per annum whichever is lower का आपको क्या मिलेगा benefit मिलेगा और यह benefit कहां cover किया है मेरे भाई cover किया है section number 57 में this was family pension आईए बात करते हैं deduction allowed under section 57 आदे से जादा section हम वैसे भी पड़ चुके हैं याद दिरादू पहला 50% of amount received on compensation enhanced compensation हम पड़ चुके हैं standard deduction in case of family pension one third or 15,000 whichever is lower यह हम कर चुके हैं आईए और भी कर लेते हैं 57 बात करता है कौन कौन से deduction allowed है from income from other sources जब आप income from other sources calculate करते रहेंगे कौन कौन से deduction है जो allowed है पहला expenditure on realizing the dividend other than 115 O जो dividend 115 O के अंदर में covered है उसके अलावा कोई dividend अगर होगा क्योंकि वो taxable होगा तो उसको realize करने में जित्ते खर्चे लगे होगे आप वो income from other sources में minus कर सकते हैं और example foreign company से जो dividend मिलते हैं ये totally taxable होते हैं और इनको realize करने के लिए let's say आपको dividend आया 10,000 रुपए और इसको realize करने के लिए 1,000 रुपीज expenditure लगा that 1,000 रुपीज could be claimed as an expenditure employee contribution to relevant fund before the due date अगर मान लीजे कोई employee provident fund को आपने payment किया है और ये payment before the due date किया है that will be allowed as deduction repairs and depreciation of plant and machinery as I said earlier अगर plant and machinery आप किराय पर देना आपका regular business नहीं है और ये आपके लिए income from other sources है तो उससे related repairs depreciation के जो खर्चे हैं आप हुई यहां पे income from other sources में claim कर सकते है ये है सबसे काम की चीज point number 5 जो कहता है अगर कोई भी expenditure आपने incur किया है to earn the income from other sources that will be allowed as deduction for example मुझे books के उपर मिली royalty मुझे क्या मिली books के उपर मिली royalty और मैंने books टाइपिंग के लिए 1000 रुपीज अगर खर्चा करवाया था that 1000 could be claimed as an expenditure income from other sources earn करने के लिए अगर कोई भी खर्चा किया है that will be allowed as deduction simply 58 certain deductions not allowed income from other sources में से कुछ deductions allowed नहीं होंगे पहला personal expenditure we all know personal expenditure वैसे भी कहीं से allowed नहीं है ना PGBP से ना income from other sources से any interest salary paid outside India without TDS अगर आपने कोई भी amount interest salary outside India पे किया जिस पर TDS डिड़क नहीं किया याद होगा तो PGBP भी इसे disallow करता है income from other sources भी इसे disallow करेगा any sum paid on account of wealth tax not allowed provision of 40 A shall apply mutatis mutandis 40 A मतलब क्या मतलब cash payment 10,000 के उपर नहीं होना चीए payment relative को होगा तो access payment क्या कर दिया जाएगा disallow कर दिया जाएगा provision for gratitude unapproved रही तो allow होने वाली नहीं है provision for provident fund अगर URPF होगा तो allow नहीं होगा तो 40 A वाला provision as it is यहाँ पर apply करेगा इसमें का दो ही relevant है ज़्यादा कर देखा जाए तो 40 A2 and 40 A3 10,000 से उपर का cash payment अगर हुआ होगा तो income from other sources में allowed नहीं है expenditure related to casual income हम already पढ़के आ चुके because what is taxable is winning तो casual income से related कोई भी कर्चा allowed नहीं है 30% of payment आहा यह पिछले साल का amendment है काम का है ध्यान दे सुनना यह तो हमने कर लिया मान लीजे आपको अगर PGP का एक provision याद हो तो अगर आपने resident को payment किया जिसके ओपर TDS deduct नहीं किया तो जो allowance है वो only 30% 70% would be disallowed sorry 30% would be disallowed and 70% would be allowed याद है आपको yes so 40 AIA is the provision 40 AIA कहता है अगर आपने payment किया किसको resident को pay किया जिस पर TDS deduct होना चाहिए था हुआ नहीं 30% would be disallowed same provision को यहाँ पर ला लिया गया है कहा गया आपने कोई resident को payment किया जिसके ओपर TDS deduct नहीं किया straight मालिक 30% will be disallowed game war अब आते हैं income from other sources में कुछ और points जो in fact module के अंदर में दिये हैं पर बहुत जादा काम के नहीं है पहला है dividend stripping transaction जर समझते हैं क्या था या यह provision क्या था actually tax planning थे जिसको curb up किया गया specific anti-awardence ला करके 94.7 के अंदर में लोग करते क्या थे कि लोग बड़े शातिर थे income tax न पे करने के बहुत सारे बहान है थे और भारत को तो जाना ही जाता है जुगाड के लिए किस तरीके से कुछ बच जाए किस तरीके से किज भी तरीके से कुछ बच जाए तो हम बहुत अच्छा मानते हैं लोग क्या करते थे date जिसे हम क्या करते सकते है record date record date एक वो date होती है जिसके उपर companies dividend declare करती है most of the companies की record date fix होती है कि boss इस time पर dividend declare करने वाली है लोग क्या करते थे पता है dividend shares ले लेते थे before the record date record date से 3 मेने पहले क्या कर लेते थे shares ले लेते थे और record date पर dividend receive करते थे जैसे dividend receive होता था आपको पता हो या नहीं पता हो थोड़ा बहुत stock market के बारे में पर मैं आपको पता दू अगर company क्या कर लेती है dividend declare कर दे थे थे तो उसके stock prices नीचे चले जाते है क्योंकि reserves and surplus नीचे हो जाते है और जो लोग से dividend कमाने के लिए आते है वो आते है huge investment लेके आते dividend कमाने निकल जाते है वो अपना अपना game over कर लेते dividend income earn कर लेते अब क्या करते थे लोग आते थे dividend income earn करते थे क्योंकि dividend income क्या थी exempt under section 1034 10 लाग तक के तो वैसे भी exempt है वो आते dividend earn करते totally exempt फिर बाद में जब share price down होते तो वो क्या करते shares को base डालते और बाद में इसे loss बोल करके claim कर लेते मतलब यहाँ dividend income क्या हो गई exempt और यहाँ loss भी मिल गया set off and carry forward करने के लिए कई सालों बाद सरकार को समझ में आया ये लोग तो हमें देवकूब बना रहे हैं तब जाकर के एक provision लाया गया जिसे कहा गया dividend stripping कहा गया कि आप उतना loss carry forward नहीं कर पाएंगे जितने आपने dividend income exempt करिये बड़ा simple सा तरीका था उनने कह दिया आप यहाँ dividend income exempt कर रहे हो और यहाँ loss claim कर रहे हो आप loss claim करूँ कोई problem नहीं आप उतना loss carry forward नहीं कर पाऊगे जितना आपने dividend income exempt किया है अब यह provision धरी की धरी रहे गई और लोग ऐसा करना कम कर दिया आईये if any person buy or acquire any security or unit at any time within 3 months at any time within 3 months prior to the record date and sell or transfer within 3 month after such record date or units within 9 months of the record date and dividend income are exempt under 1034 or 1035 then loss arising from transfer of such security or unit shall be ignored loss will be ignored to the extent income is exempt हम उतना loss क्या कर देंगे exempt कर देंगे उतना loss हम आपको carry forward नहीं करने देंगे जितनी आपने income exempt कर वाई है game over dividend stripping आते हैं bonus stripping bonus stripping क्या है बिलकुल सेम लोग record date से पेरे buy करते थे bonus अन करते थे बाद में जा करके units को sell कर दालते थे loss भी claim कर दालते थे same provision लेकर क्या आगए कह दिया ऐसा कुछ आपने किया है तो उतना loss आप नहीं कर पाएंगे जितना आपने bonus claim किया होगा और ये bonus unit उसकी क्या मानली जाएगी? cost of acquisition मानली जाएगी bond washing transaction क्या था ये? अगें tax planning का एक जबरदस तरीका लोग bond में invest करते हैं bond में invest करने के बाद जब interest के due date आती ये bond किसी और के नाम पे transfer कर लिया जाता interest कोई दूसरा person receive करता और बाद में उसी person से ये bond re-equire कर लिया जाता ताकि interest income किसी और के नाम पे shift हो जाए कुछ भी नहीं clubbing provision लाया गया section 94.1 लाया गया कहा bond washing transactions अगर ऐसा कुछ हुआ है तो clubbing provision लाया ट्राक की जाएगी और जिस पर टी ने transfer करके re-equire किया है उसके हात में taxability लाया जाएगी चेक किजेगा where the owner word देखेगा where the owner of any security sell or transfer those security before the due date of interest and buy back or re-equire the security after the due date then if result of transaction is that any interest became payable on those security is receivable by transferring interest shall deemed to be the income of transfer सीधे शब्दों में clubbing provision लाट की जाएगी और जिसने ऐसा कोई transaction किया होगा उसके हाथ में ये income क्या की जाएगी club कर दी जाएगी tax rate यहां पर बताये में हैं जो हम already पढ़ चुके हैं और इसी के साथ साथ हमारा income from other sources मालिक क्या होता है over होता है पढ़ने लाइक प्रोविजन dividend पढ़ने लाइक प्रोविजन gift पढ़ने लाइक प्रोविजन इस बार issue of share at premium ये तीन चीज़े पढ़ लीजे काम खतम हो जाएगा dividend stripping, bonus stripping, bond washing transaction ये आपके module में दिया है हमने यहाँ पे cover कर लिया है लेकिन इसे पूछा नहीं जाता क्योंकि अब ये बहुत ज़्यादा चलता भी नहीं तो book में दिया है there is something concept बढ़ ये चलता नहीं तो अब इसको आप इतना रदा पढ़के कोई मतलब नहीं है so हटा दीजे हमने अब तक के क्या कर लिया सर मैं आपको याद गिरा दू हमने अब तक के बहुत बड़ी-बड़ी चीजे करी है जिनमें amendments भी है return of income हम लोग ने कर लिया हम लोग ने advance tax कर लिया हम लोग ने capital gain कर लिया हम लोग ने income from other sources complete कर लिया मतलब दो head और दो ऐसे topic हम लोगों ने cover कर लिया जिसके अंदर में यूज अमेंडमेंट्मेंट्स है आईए बढ़ते हैं आगे आगे सो चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं हमारे next topic के साथ next topic है salary yes or no सो अब तक कि हम लोगों ने बहुत सारे topic का revision कर लिया है salary मैं उठा रहा हूं जान मुझ करके और मैं जिस sequence में जा रहा हूं sequence में आप लोगों को चलना है salary एक बड़ा ही important topic क्या amendment हुए है जैसे कि आप fast track note देख सकते हैं तीन जगा पर amendment एक gratitude से related clarification है standard deduction में हुआ है increase और transport allowance में एक आई है clarity right so salary क्या exam point of view से salary important है इंटर लेविल पर अगर मैं बात करूँ तो हाँ salary important होता है final level पर topic बहुत कम आता है लेकिन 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 उन्हें भी यह देख लेना चाहिए राइट आजाहिए salary के अगर मैं बात करूँ तो majorly तीन section है यहां पर 15 16 17 15 talks about the charging section 16 talks about the deduction 17 talks about the perquisite as well as valuation of perquisites yes or no read with rule 3 तो आई हम लोग फटा-फट देख लेते हैं मैं आपको बता दूंगा कौनसी चीज़े important है कौनसी चीज़े important नहीं है जैसा कि मैं अब तक क्या आपको बताते आ रहा पूछा नहीं जा सकता है ऐसा मुझे लगता है तो सबसे पहले charging section कहां से आता है अगर employer-employee relationship है if there is a employer-employee relationship then and only then salary will be chargeable to tax तो देने वाला और लेने वाले की बीच में जो relation होना चाहिए employer-employee relationship होना चाहिए the word employer and the word employee is not defined so it may include government as well as private employer part-time full-time skilled unskilled हर तरीकी के employee इसके अंदर में covered है right government company employee government employee नहीं होते इस पात को यहां पर जान लेना बहुत जरूरी है तो कुछ कुछ चीज़े जो important है मैं आपको बता दूगा कि यह चीज़ें आप पढ़ लेना आपका काम हो जाएगा दो topical length बहुत जादा है पर आपको यहां पर कहीं न कहीं अपने आपको restrict करना पड़ेगा कुछ चीज़ें आपको बहुंसे पर छोड़नी पड़ेगी ठीक है इसलिए उनकी इंकम PGBP के अंदर में taxable होती है मतलब या तो due हो जाए या received हो जाए उस basis पर earlier में taxable होगा अगर वो due basis पर taxable हो चुकी है तो receipt basis पर फिर से taxable होने वाली नहीं है इस बात को याद रखना होगा forgone of salary will be taxable मान लीज़े आपको salary मिलने वाली थी आपने forgo कर दी for example employer से आपको salary मिलने वाली थी आपने बोला नहीं COVID-19 के जितने भी लोग है जिनको affect हुआ है मेरे तरफ से आप उनको directly donate कर दीजे it is a forgone of salary due तो हो गई आपने receive नहीं किया it will be taxable surrender of salary के बारे में क्या गहींगे surrender of salary एक ऐसी चीज़ होती है जहां पर employee salary receive करता और वो surrender कर देता under the surrender of salary surrender to the central government under the surrender of salary act तो ऐसे cases में अगर आपने central government को surrender किया है it will not be taxable in your hand हाँ आपने ले करके अपने wife को surrender कर दिया that will be chargeable to tax tax free salary कई बार ऐसा होता है employer employee को salary तो देता ही और उसके उपर आने वाले tax भी साथ सात में provide करवाता है आपको याद रखना होगा there is no concept of tax free salary in fact अगर employer ने आपको tax भी दिया है तो वो tax भी आपके हाथ में salary बोल करके क्या हो जाएगा taxable हो जाएगा दो salary is taxable on due or receipt basis whichever is earlier पर तीन चीजे चार चीजे ऐसी होंगी जो receipt basis पर taxable होंगी ये पॉइंट याद रखना है चार चीजे ऐसी होंगी जो receipt basis पर taxable होंगीए ये बात याद रखना है चार चीजे ऐसी होंगी जो receipt basis पर taxable होगी advance salary, arrears of salary, bonus and commission ये receipt basis पर क्या-क्या जा रहा है tax किया जाता है तो पॉइंट को पढ़ लीजेगा, फटा फट आपको ये पॉइंट समझ में आ जाएगा, वेर देर इस एक्जिस्टा रिलेशन्चिप आफ एंप्लोयर एंप्लोयी, हो सकता है ये बड़ा हो के क्या बन जाए, यहां पर बोनस के साथ साथ कमिशन भी आ जाएगा, जब वो एक्चुली रिसीव होता है, सालेरी का जब भी कम्प्यूटेशन करते हैं, बेसिक टैक्सेबल अलाउंस एंड टैक्सेबल पर्कुजिट को इंक्लूड किया जाता है, इसमें से डिड़क्शन माइनस किया जाता है और टैक्सेबल सालेरी निकाली जाती है, अच्छा जी, सबसे पहले हम बात कर लें, अगर तो कौन-कौन से ऐसे कम्पोनेंट है, जो फुली टैक्सेबल है, फुली एक्जम्ट है और पार्टली टैक्सेबल है, मैं चاؤओंगा, आप अप अलावंसेस में आजाए, क्योंकि मैंने आप बेसिक का पर्ट भी लिए लिग दिया है, अलावंसेस में आ जाए, कौन-कौन सी चीज़े फुली टैक्सेबल में आती है, fully taxable का मतलब क्या है अगर problem में ये चीज दी है तो आपको सीधे-सीधे number of months के साथ क्या करना है multiply करना है एक-एक चीज को बहुत जादा त्यान से देखेंगे क्योंकि इन में कई जगर पे कुछ points है जो मैं आपको highlight करूँगा कि यहाँ इस तरह के adjustments आ सकते हैं ठीक है दूसरी important बात जब आप यह fully taxable component देखते रहेंगे कई बार institute आपको क्या करता है घुमाने की कोचिश करता है fully taxable का component दिया होगा और आपको लिखा होगा however actually used इतना ही याद रखें जो component fully taxable है उसको fully taxable करना होगा आपने कितना उसमें खर्चा किया या कितना official purpose के लिए खर्चा किया यहाँ पर कोई relevance नहीं रखता स्वाईए एक एक point पर चालू करते है सिधा allowances आएंगे पहला basic basic salary taxable है basic salary का वो एक component होता है जो employer employee के साथ fix होता है ध्यान दे सुनिएगा इसमें गोची है सर अगर मैं बात करूँ basic की तो basic को दो तरीके से पूछा जा सकता है एक आपको directly amount दियोगी और दूसरा आपको दिया होगा grade पे दो तरीके से exam में आपको यह दिया जा सकता है या तो आपको सीधा amount दे देंगे 20,000 पर मन या तो grade पे देंगे grade पे किस तरीके से दिया जाएगा 20,000, 2,000, 40,000 इस तरीके से आपको grade पे दिया होगा क्योंकि institute ने आपको दोनों level पे चेक किया institute आपको सिर्फ और सिर्फ amount नहीं देगा institute आपको दोनों तरीके से चेक करेगा जनरली जो government employee होते हैं या government category के employee होते हैं उनको जो payment मिलता है वो grade पे मिलता है अगर आपको amount दिया है आपको कुछ भी नहीं करना है amount लेना है into number of months से multiply करना है amount लेना है number of months से multiply करना है depending upon 12 महिने के लिए या कम है आपको multiply कर देना है यह हो जाएगी salary जब आपको grade पे आता है तब आपका calculation बहुत मज़िदार हो जाता है grade पे को check कैसे करते हैं बहुत simple है जब आप जॉइन होंगे तो आपका salary किता होगा 20,000 रुपीज जब आप जॉइन होंगे तो आपका salary किता होगा 20,000 रुपीज exactly one year from the date of joining not financial year exactly one year from the date of joining आपका salary increase होगा 2,000 रुपै से और ऐसा हर साल चलता रहेगा जब तक कि आपका basic salary कित्के तक ना पहुच जाए 40,000 तक ना पहुच जाए So this is how you have to learn it. 20,000 जब आपने join किया होगा तब आपकी salary 20,000 exactly one year from the date of joining. So let's say अगर आप 31st, let's say 1 January 2019 को आप join करते हैं at 20,000, so आपका calculation कहां से होना चीए April 2019 से होगा, लेकिन एक साल कहां कतम हो रहा है 31st December को, तो January 2020 से आप 22,000 से taxable करेंगे, जिसका meaning यह होगा 20,000 into 9 plus 22,000 into 3, यह आपका total क्या बनेगा, basic salary बनेगा, तो यह था basic के साथ-साथ calculation, so basic salary is fully taxable, दूसरा था advance salary, we all know advance salary मतलब क्या, salary जो employee क्या कर लेता है, employer से advance में ले लेता है, याद रखेगा, जो advance salary होता है, यह taxable होता है on receipt basis, तीसरा है arrears of salary, अगर यह due basis पर taxable नहीं हुआ होगा, तो receipt basis पर taxable होता है, arrears of salary क्या होता है, कई बार employer employee के बीच में, एक pact होता है कि आज तू इतने कम में काम कर ले, future में जाकर के जब profit आएगा, तो मैं तुझे arrears भी provide कर दूँगा, backdatedly arrears दे दूँगा, ऐसा कोई amount अगर आपको मिलता है, that amount is totally taxable, bonus, we all know that bonus दिया जाता है, employee को दिवाली bonus and kind of other bonuses भी दिये जाते हैं, अगर profit अच्छा हुआ गुआ तो, यह bonus employee के हाथ में totally क्या होता है, taxable होता है, then बात करते है, commission which is based on turnover, generally मिलता है salesman को, जो एक particular turnover अचीव कर लेता है, उसके बाद नहीं क्या दिया जाता है, variable commission दिया जाता है, कि fixed amount आप इतना लेंगे ही लेंगे, साथ साथ में आपको इतना क्या मिलने वाला है, variable commission मिलने वाला है, फिर आती है fees, कई जो professionals होते हैं, जो employee भी होते हैं, उनको salary नहां दे करके fees नाम रख दिया जाता है, हाला कि आपको बता दू, salary, wages और fees, salary topic के अंदर में, income tax topic के अंदर में, इनका तीनो एक ही meaning है, भले costing के अंदर में इनके meaning अलग-अलग हो, so fees is totally taxable, then dearness allowance, DA, जिसको हम प्यार से कहते हैं, DA, यह काई के लिए मिलता है, to meet the cost of inflation, अगर DA मिला है आपको, तो DA totally taxable है, यहाँ आपको institute देती है, मजे, institute देती है, यहाँ पर गोची, सर, DA जो होता है, यह होता है, totally taxable, DA जो होता है, यह क्या होता है, totally taxable, तो अगर आपको problem में सिर्फ DA दिया है, तो यह DA totally क्या हो जाएगा, taxable हो जाएगा, अच्छा, अब employer, employee के बीच में कई बार ऐसी बाती होती है, कि DA का जो कुछ part है, वो अभी salary के साथ ले लेता है, और बचावा पार्ट जो होता है, वो retirement benefits के साथ लेता है, so DA, there are many times DA forming part of retirement, many times the DA is forming part of retirement, अगर DA part of retirement में है, तो जब हम calculation करते रहेंगे, किसका, allowances का, specific allowances का, जो वहाँ पे दिया है salary के definition में, या फिर perquisite का, तब हम उतना ही DA लेंगे, जितना forming part of retirement होगा, इस बात को या दखना बहुत जरूरी है, DA generally अगर आपको दिया है, तो DA totally taxable हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है, कि problem में आपको DA दिया होगा, let's say 1000, और bracket में लिखा होगा, 50% forming part of retirement, तो ऐसे cases में, जब आप DA लेंगे salary के अंदर वो पूरा लेंगे, हला कि जब आप perquisite या allowance calculation करेंगे, तो उसमें उतना ही DA लेंगे, जितना forming part of retirement होगा, फिर आता है city compensatory allowance, कई बार इसके दो meaning है, पहला एक जब आपको गाउं से उठा करके city में ला दिया जाता है, employer द्वारा, और यहां पे आपको city की cost meet करने के ल city से उठा करके गाउं में भीज दिया जाता है, और वहां पे उसको city से related जो मजे थे, या city से related जो fun था वो नहीं मिल पाता, और ऐसे case में city compensate करने के लिए उसे allowance दिया जाता है, practical life में तीसर तरीके से भी एंगल मिलता है, नहां पे आपको आपका city छोड़ करके किसी और जग जनरली मिलता है government employees को हलाकि ऐसा कोई criteria नहीं है, अगर entertainment allowance मिला है for sacrifice of entertainment, सर यह मिलता क्यों है, बड़ी simple सी बात है, आपने कभी देखा अपने city के DGP को या collector को बाहर घूम रहा है अपने wife के साथ अच्छे से movie enjoy करने के लिए आया है, नहीं, यह लोग on duties होते हैं और बहुत सा सारी चीजे sacrifice करते हैं, कभी सोच के देखेगा कि आप खोली खेलते रहते हैं, आप दिवाली मनाते रहते हैं, लेकिन पुलिस वाला अपनी duty कर रहा होता है, what is that, that is a sacrifice for their entertainment, और इसी के लिए क्या किया जाता है, एक amount दी जाती है as a entertainment allowance, जब भी मिला totally taxable, लेकिन इसका आगे ह हमें एक exception पड़ेंगे, फिर आता है fixed medical allowance, कुछ organizations ऐसे होते हैं, जो घातक chemical के साथ deal कर रहे होते हैं, right, steel industries, like iron industries, और जब इनको galvanize किया जाता है, इसमें से sulfur बाहर आता है, यो body को बहुत heavily नुपसान पहुचाया जा सकता है, होता ये है employer, employee की health के लिए उनने fixed medical allowance देता है, त अरी family को देखते हुए, उसे apart from basic salary, एक separate allowance देता है, and this allowance is called as family allowance, totally taxable, leave and cashment during the service, IT industry की अगर हम बात करें, तो Saturday off होता है, right, कितना मस्त, IT में Saturday क्या होता है, off होता है, now, अब ऐसे cases में जिन लोगों की शादी नियुए, वो इस Saturday को क्या करेंगे, मान लीजें, उनको को ये tracking वैकि कर लेते हैं, और जो extra work कर लेते हैं, इसे हम कही बार overtime भी कहते हैं, या leave and cashment भी कहते हैं, यह लोग leave पे ना जाके उत्ते दिन काम कर लेते हैं, और extra money earn कर लेते हैं, which is called as leave and cashment, leave and cashment, leave and cashment totally taxable, फिर आता है, lunch oblique tiffin allowance, lunch oblique tiffin allowance, employer बोलता है, देख भाई, न मेरे पास canteen की facility है न मैं तुझे खाना दे सकता हूँ, तो मैं तुझे food vouchers दे देता हूँ, या lunch or tiffin allowance दे देता हूँ, तू अपने खाने की रक्षा कुद कर, lunch or tiffin allowance totally taxable, फिर आता है uncommuted pension, जिसे आप प्यार से कह सकते हो monthly pension, जो monthly pension मिलता है, retired लोगों को इसे हम uncommuted pension भी कहते हैं, और यह pension totally tax in salaries, सवाल, क्या इस pension से, अगर आपको सिफ pension मिली है, तो क्या आपको standard deduction भी मिलेगा, answer is yes, क्योंकि pension को आप salary बोल करके treat कर रहे हो, तो इसको standard deduction भी देना होगा, non practicing allowance, कई बार employer employee को non practicing allowance देता है, to leave your existing practice and do, आपने बचपन में, that is CPT या foundation के अंदर में पढ़ा होगा, contract for not doing something is also a valid contract, non practicing allowance, employer employee को कुछ चीजे करने से रोग देता है, और इसके बदले में क्या देता है, compensation देता है, which is called as non practicing allowance, next is overtime allowance and servant allowance, नाम बहुत clear है, overtime allowance, extra work करने के लिए कुछ extra money मिलता है, that amount is taxable as salary, फिर आता है servant allowance, कई बार employer employee को क्या देता है, servant facility के लिए cash देता है, वो से servant नहीं देता, अ आप अपना servant रख लीजे, रखना है, तो मैं आपको cash दे रहा हूं, salary के साथ, game over, this is called as servant allowance, totally taxable, warden allowance and interim allowance, warden allowance is a part of employee salary, अगर उसको मिला उसकी security या देखरेक करने के लिए that amount is totally taxable, interim allowance, what is interim allowance, generally यह कोई fixed allowance नहीं होता, पर employer employee को क्या करता है, in the middle time, right, या let's say एक महीने, दो महीने म एक allowance दे देता है, generally उसके खर्चे पूरे करने के लिए that is called as an interim allowance, project allowance, now what is project allowance, कई बार employee को specific project के उपर work करता है, कहां होता है, automobile industry के अंदर में, जब उनको कोई नया design धुनना हो, नया part धुनना हो, ऐसे cases में वो एक project के उपर work करते है, IT industry में जब वो किसी software के उपर, या software testing के उ वो ओन रखते हैं, वो उस project को ओन करते हैं, अगर employee को ऐसा कोई project allowance मिला है, that allowance is totally taxable, फिर आता है telephone allowance, याद रखे, telephone allowance is taxable, but telephone at residence is not taxable, यहाँ पर यह point लिखके रखे, telephone at residence is not taxable, telephone at residence is not taxable, so telephone at residence का मतलब क्या होता है, landline facility आपको employer क्या करता है, आपके घर पर provide करता है, वो taxable नहीं है, शुरुवात से ही, फिर आता है transport allowance, transport allowance को tax कर दिया गया है, पिछले सालों में amendment आये थे, जिसके तहट, transport allowance को tax कर दिया गया है, हलांकि इसका एक exception है, जो हम लोग थोड़ी देर बाद देखेंगे, इसके अलावा, नाम बदल के कोई और allowance आपने लिया होगा, that allowance is altogether taxable, यह याद रखना है क्या, yes यह वाला point important है, यह in fact पूरा chart important है, इस chart को बिलकुल याद रख लेना, इसके बाद आता है, fully exempt allowance, यह fully exempt allowance में यह point के उपर specifically रहान देना, जो कहता है, यह उतना ही exempt होगा, जितना आपने actually spent किया होगा, यह उतना ही exempt होगा, जितना आपने actually spent किया होगा, मतलब यह जो point यहाँ पे लिखेवे हैं, let's say आपको मिलता है, convenience allowance 5000 और problem के अंदर में लिखा है, actually spent 3000, तो tax कित्ता करेंगे, only 2000, यह fully exempt category के लिए, एक exception के साथ दिये वे हैं, सबसे पहले traveling allowance, sir, traveling और transport के अंदर में क्या फरक है, sir, बहुत बड़ा फरक है, traveling मतलब to a different city, different city travel करने के लिए, for example, Mumbai से पूने, पूने से मुंबई, different city travel करने के लिए जो allowance मिलता है, generally these are official purposes, right, generally these are official purposes and therefore totally exempt, अगर यह official purpose नहीं है, तो यह totally taxable हो जाएगा, daily allowance, मान लीजे हमने अपने एक employee को क्या किया, पूने से मुंबई सेंटर भेजा, वी स्मार्ट के मुंबई सेंटर के उपर भेजा, और कहा कि आप वहाँ जा करके अलग-अलग जगा हमारी book distribute करेंगे, अब अगर हमने उसको पूने से मुंबई भेजा है, यह क्या traveling allowance, अब जाएगा तो उसके daily के खर्चे होंगे, for example, मुंबई में अलग-अलग जगा उसे गूमना है, जब उसे अलग-अलग जगा गूमना, distribute करना है तो उसके daily के खर्चे होंगे, traveling होगा, food होगा, whatsoever, उसको यह day-to-day expenses meet करने के लिए allowance दिया जाता है, इसे हम कहते है daily allowance, फिर आता ह है, convenience allowance, convenience allowance, employer, employee को provide करता है, right, अब यह जो convenience allowance होता है, that convenience allowance, for official purpose, होता क्या है यह, within the city, official purpose गूमने के लिए, maybe a delivery, for example, domino's delivery के लिए जो गाड़या गूमती है, is this called as convenience allowance, जो official purpose के लिए गूम रहे हैं, यह allowance totally exempt होता है, because generally they are incurred for official purposes, helper allowance, employer, अब समझेगा, हमने हमारे employee को पूने से कहां बेजा, मुंबई से बेजा और मुंबई से बेजा और मुंबई सेंटर के उपर 200 book उठा करके उसे अंधीरी में कहीं तो भी deliver करना है, imagine कीजेगा, अब वो 200 book खुद तो उठा नहीं सकता, उसे किसी helper की ज़रूत पड़ेगी, तो हम उसे communicate करते हैं कि वहाँ आप कोई भी एक आदमी के help ले लीजे और उसे आप पैसे दे दीजे, हम आपको reverse कर देंगे, यह जो employee को पैसा मिला है, that is totally for official purpose and hence totally exempt, academic allowance, मान लीजे आप CA बन गए, क्या आप ready हो गए industry के लिए, नहीं, कई बार आपको और भी study करनी होती है, जिसका खर्चा company उठाती है, आपको बोलती है, आप अपने skill set बढ़ाई है, for example, SAP और ERP के training modules company करवा करके देती है, आज के तारीक में company के खुद के training department होते हैं, बट अगर कोई company छूटी है, वो क्या करेगी, आपको पैसे देदेगी और बोलेगी, आपका academics upgrade कीजे, और आपके साथ एक bond sign कर लिया जाता है, तीन साल का कि आपको हम सिखा रहे हैं, आपके उपर खर्चा कर रहे हैं, लेकिन आप तीन साल ये company छोड़ नहीं सकते हैं, ऐसे cases में जो training के लिए उसे पैसा दिया जा रहा है, इसे हम कही बार कहते है, academic allowance, और ये allowance होता है, since official purpose, totally exempt, uniform allowance, uniform खरीदने के लिए और इसे maintain करने के लिए, आज कल हम लोग हर बार देखते हैं, कि हम लोग कही न कोई uniform पैने, जैसे example, मैं proud से वी smart टेक uniform पैनावा हूँ, police पैनती है, you know, airport authorities पैनते हैं, ऐसे cases में uniform खरीदने के लिए और इसे maintain करने के लिए allowance दिया जाता है, जिसे हम कहते है, uniform allowance, since official purpose, totally exempt, amount received from UN United Nations organizations के अंदर आप work कर रहे हैं, और आपको वहां से कोई amount मिल रही है, that amount is totally exempt, allowance to high court और supreme court judge, इसे कई books के अंदर में, sum tree allowance के नाम से भी कहा गया है, high court और supreme court judges को एक special allowance मिलता है, जिसे हम कहते है, sum tree allowance, and that allowance is totally exempt, generally, यह उनके reading and other research के लिए किया गया खर्चा होता है, hence, generally for official purpose, totally exempt, अब आता हूं में, तीसरे part के उपर, जो आपको यहां भी देखने को मिलेगा, right, यहां भी आपको देखने को मिलेगा, जिसे हम कहते हैं, partly exempted allowance, तो यहां पर सिब उसका नाम लिखा है, और इसके उपर वाले page पर इसकी detail लिखी है, आईए एक एक part पर चलते हैं, सबसे पह अब आपको हम कहते हैं, children education allowance, इस allowance को हम लोग कहते है, children education allowance, employer, employer को जब children education allowance देता है, इस में से कुछ amount exempt होती है, कितनी amount exempt होती है, this is covered under section 10 sub section 14, section 10 sub section 14 इसकी amount देता है, और वह amount है, hundred rupees per child per month subject to two child, hundred rupees per child per month, एक बच्चे के लिए hundred rupees per month के लिए, मतलब पर बच्चा 1200 रुपे, इन टोटल 2,400 रूपीज का ही exemption अविलेबल होता है सर अगर बच्चा ही एक हुआ तो हलाकि जन्रली ऐसी चीज़े अब तक के तो institute ने पूची नहीं है पट फिर आपको accordingly क्या होगा करना होगा proportional deduction देना होगा सर मान लीजे अगर मुझे amount ही उससे कम मिली तो पूरा का पूरा एक्जाम्ट हो जाएगा तो 100 रूपीज पर चैल पर मन subject to two child यहाँ पर institute क्या घुमाता है मैं यह मैं आपको बता देता हूँ institute क्या करता है 100 रूपीज for two children's लिखता है अगर 100 रूपीज for two children's है तो वो पूरा एक्जाम्ट है दिया है के नहीं और accordingly आपको क्या करना होगा exemption क्लेम करना होगा फिर आता है hostel generally यह दो ऐसे partly exempted allowance है जो problem में मिरे भाई तिरको दिये ही होंगे so hostel expenditure allowance employer employee के वच्चे को hostel में रहने के लिए एक allowance देता है हाला कि मैं तक खुशनी हूँ जो exemption यह दे रहे है क्योंकि आज के तारीक में कोई education 100 रुपय में नहीं होता और कोई hostel 300 रुपय में नहीं होता we all know सरकार को यह exemption बढ़ाना चाहिए but for the timing इसको ध्यान में रखते हुए अभी marathon पर बात कर लेते है objective marathon का बड़ा simple है फटा फट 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 चीजों को क्या करना recall करना नहीं तो हम इसमें मजे भी करते हैं और मजा मस्ती भी करते हैं जो बच्चे regular या fast track देख चुके हैं उन्हें पता होगा हम इसके उपर अच्छा खासा time invest करते हैं क्यों पर जाते हैं इसके बाद क्या आता है इसके बाद आता है अभी थोड़े देर पहले हम लोग देख रहे थे ट्रांसपोर्ट अलावन्स इस ट्यक्सेबल हो चुका है मैं आपको पहले हिस्ट्री समझा देता हूँ आपको प्रोविजन समझ मैं आ जाएगे ट्रांसपोर्ट अलावन्स पहले क्या था 1,600 रुपीज पर मन्त का exemption था और अगर हैंडिकेप एंप्लॉई है तो 3,200 रुपीज पर मन्त का क्या गया था exemption दिया गया था पर पिछले साल 2018 के अंदर में क्या किया गया एक amendment लाया और आपको standard deduction इंट्रोड्यूश किया 40,000 रुपीज से अब ये standard deduction जैसे आया वैसे transport allowance को withdraw कर दिया गया हालागे सिर्फ वो transport allowance को withdraw किया गया जो other than handicap के लिए था मतलब अगर employee handicap है तो exemption अभी भी अविलेबल है पर अगर employee handicap नहीं है तो transport allowance totally क्या हो जाएगा taxable हो जाएगा तो जो हम taxable transport allowance पढ़किया है वो normal employee के लिए था और अब जो हम partly exempt पढ़ने जा रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ handicap employee के लिए है कब क्यू लाया था जैसे deduction लाया था वैसी इसको क्या कर दिया गया था विड्रॉव कर दिया गया था so transport allowance granted to an employee for commuting between place office duty and house घर से office office से घर के लिए जो amount होती है जिसे हम कहते है transport allowance in case of handicap employee 3200 per month is still available is still available RTP में इसके उपर clarification भी है कि बॉस ये जो 3200 है employee के लिए आज भी बरकरार है जो handicap employee है अगर employee handicap नहीं है तो आपको यह amount totally क्या होगी taxable होगी सर क्या हम assumption लिखते हैं salary को solve करते वक्त answer is no यहाँ इस पर कोई assumption मत लिखना purely अगर problem में handicap दिया है तो ही apply करना otherwise इसे taxable कर देना राइट बिलकुल याद रखना मेरियस point को फिर आता है underground allowance underground allowance क्या होता है कई चीजें कई नौकरी ऐसी होती जहां underground होना पड़ता है for example coal mines, lignite mines, marble mines जहां पर आपको underground जाना होता है और बहुत जादा अपने life को risk में रखा जाता है और इसी के लिए आपको special allowance दिया जाता है जिसे हम कहते है underground allowance यह जो underground allowance आप receive कर रहे है इसमें से 800 रुपीज पर मंत क्या है exemption है 800 रुपीज पर मंत क्या दिया गया है exemption प्रोवाइड क्या गया है फिर आता है high altitude allowance practically अगर मैं आप बात करूँ जो मैं lecture में भी बोलता हूँ ऐसे बहुत सारे allowance है जो partly taxable है जिन में से सिर्फ एक example है high altitude allowance हला कि आज तक के 20 साल 40 अट्रेम्ट में इसे कभी भी पूछा नहीं गया है लेकिन law में है और सिर्फ उसका एक example मैंने आप दे करके रखा है कि अगर altitude इतना हुआ तो इतना exempt और altitude इससे उपर गया तो इतना exempt हला कि अब तक यह पूछा नहीं गया है बट still right next is tribal area allowance कई बार employee को tribal area में भीज दिया जाता है और ऐसे cases में उससे क्या दिया जाता है compensation दिया जाता है तो जहां भी ट्राइबल area जो specified tribal area से आप वहां जा रहे हैं तो ऐसे cases में आपको जो भी amount मिल रहा है उसमें से 200 पर month का exemption दिया जाता है मेरे हिसाब से यह जाधा होना चाहिए बट दिया से 200 पर month का है अब आते हैं allowance for transport employee इसे अलग शब्दों में एक और चीज़ कहा जाता है running allowance इसे मेरे भाई अलग शब्दों में एक और चीज़ कहा जाता है running allowance now running allowance क्या होता है see train में जो TTs होते हैं bus में जो conductors होते हैं drivers होते हैं they are continuously running मतलब कई बार तो आपने देखा होगा दिवाली के दिन भी truck और गारिया चल रही है now यह क्या है they are continuously running और अपने family के part को sacrifice करते हैं और ऐसे cases में इन employees को मिलता है running allowance apart from basic another salary यह जो running allowance होता है यह जो running allowance होता है यह taxable होता है और इसमें से amount का deduction मिलता है कितनी amount का deduction मिलेगा 70% of such allowance or 10,000 per month whichever is lower 70% of allowance और 10,000 per month इसमें से जो भी कम होगा वो आपको deduction मिलेगा और बचावा amount आपको क्या करना होगा taxable करना होगा तो यह थे तीन पार्ट आप लोगों के पहला fully taxable fully exempt and partly taxable allowances कौन कौन से बिलकुल याद रखने हैं जो एक्जाम में जन्रली आते हैं education allowance, hostel allowance, traveling allowance, helper allowance, academic allowance, uniform allowance, obviously basic, advance salary, bonus commission, dearness allowance, entertainment allowance, leave and cashment, uncommuted pension, overtime allowance, project allowance, transport allowance यह वो वाले पार्ट है जो आपको एक्जाम के अंदर में बहुत जादा पूछे जाते हैं बहुत frequent पूछे जाते हैं तो इनको तो आपने confirm एक बार देख करके चले जाना है यह वो चीज़ है जो बहुत frequently पूछी जाती है तो देख लेना एक बार यह एक और चीज़ है जो बहुत जादा पूछी जाती है जिसे हम जानते हैं हाउस रेंट अलांस एच आर एक के नाम से आपने देखा होगा इसके ओपर इंडिविजूल कोश्टन भी बनते हैं और जब यह टोटल सालरी का कंप्यूटेशन आता है तब भी आता है जब भी हें चारे रिलेटट प्रॉब्लम आए आपको एक बात प्रिक्स रखने एक वर्किंग नोट सेपरेटली बना लेना एक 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 चरे का सेक्षन याद रखने का तरीका बढ़ा सिंपल है 1013A एक तेरा आशियाना घर तेरा आशियाना ए तेरा ए तेरा आशियाना हाउस अप्रेशन खुद देख ले हर्य कैश दे दिया घर दे दिया आरेफे इसको क्या किया गया एक्जम्शन प्रोवाइड़े जितना आप आप एक्छुली रिसीव कर रहे हैं Less, lower of 3 things, lower of 3 things, 3 चीजों में का lower आपको exemption मिलेगा, पहला, actual HR, जितना आपने HR receive किया है, उतना exemption आपको मिलेगा, दूसरा, 50 और 40% of salary, 50 और 40, आप पुछेंगे सर, 50 या 40, 50, अगर जो घर है, वो provide किया गया है, मुंबई, दिल्ली, कोलकता, चेन नहीं, बहुत easily याद रख सकते हो, इंडिया का map imagine करो, इधर क्या है, मुंबई, उपर क्या है, दिल्ली, इधर क्या है, कोलकता, नीचे क्या है, चेन नहीं, तो अगर मुंबई, दिल्ली, कोलकता, चेन नहीं में दिया है, 50%, rest of India कहीं पे भी accommodation दिया है, 40%, ये बात याद रखना, तो जितना HR ही मिला, इसमे सब कुछ ले लू, answer is na, यहाँ से चालू होता है, आपका salary के meaning, और बहुत ध्यान रखना, हर जगा मैंने lip करके दिया है, salary का meaning क्या होगा, salary का meaning है यहाँ पे, salary का meaning है, basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे, basic आपको लेना है, DA लेना है, retirement purpose के लिए, मतलब प या नहीं है, तो क्या assume करें, assume कर लिजे कि वो DA retirement के लिए नहीं है, और ऐसा assumption कहीं लिखानी होगा, आपके module में भी, पर हर problem इसी assumption के साथ solve किया गया है, तो अगर DA के बाजू में यह नहीं लिखा है, कि वो retirement purpose के लिए है या नहीं है, तो आपने बिलकुल assume कर लेना कि यह DA retirement purpose के लिए नहीं है, तो basic plus DA for retirement plus commission which is based on turnover, यहाँ पर एक और चीज़ लिखिए, for specific period, यह for specific period का मतलब क्या है, हम HRA का calculation उतने ही महिनों के लिए करते हैं, जितने महिनों के लिए HRA मिल रहा होता है, for example, अगर HRA 9 months के लिए मिला है, तो यह जो salary का computation होगा, यह भी 9 months के लिए होग तो relevant period, जिसको हम सिधे शब्दों में बोल सकते है, salary has to be taken for relevant period, जितने period के लिए salary यह चारे दिया होगा, उतने ही period के लिए आपको इसे क्या करना होगा, consider करना होगा, so accommodation, तीन चीज़ का lower का exemption मिलेगा, पहला actual, दूसरा 50% और 40% of salary, 50% कप कप जल्दी से बोलो, मुंबाई, तिल्ली, कुलकाता, चिन्नाई, 40 कप कप, rest of India के लिए, salary का meaning क्या है, basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, एक और point, सर्मान लीजे, work office है, मुंबाई में, लेकिन रहने के लिए लोनावला में, so place of office is important or place of residence is important, याद रखना होगा, place of residence is important and not place of office is important, ये बात याद रखनी होगी, और अब आजाते है थी सरे के उपर, थर्दा, rent paid minus 10% of salary, what is rent paid, rent paid मतलब जिता आप rent pay कर रहे है, minus 10% of salary हम लोग को consider करना पड़ेगा, so HRE की अगर हम बात करें, so lower of 3 thing, again एक बार recall कर लेता है, lower of 3 thing, पहला actual, दूसरा 50 और 40% of salary, salary मतलब क्या basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, तीसरा rent paid minus 10% of salary, salary का meaning यहाँ पे clear है, एक बात याद रखे, अगर कोई भी factor change होता है, चाहे salary change हो, place change हो, salary का amount change हो, कोई भी factor अगर change होता है, तो calculation हमें क्या करना होगा, separate करना होगा, module में और मेरे note scanner में इस पे एक problem दियावा है, मोहित नाम का, वो देखना बिलकुल मत बुलना, त्योंकि मोहित एक ऐसा problem है, जो इसक कुछ conditions भी है, पहले वो conditions भी हम लोग पढ़ लेते हैं, और फिर हम लोग ये बात सारी चीज़े देखेंगे, पहला दियावा है, exemption is not available if accommodation is owned by him, और वेसी बात है, अगर वो खुद के घर में रह रहा होगा, तो उस वो ऐसे भी rent pay नहीं कर रहा होगा, और he has not paid the rent, अगर उसन 50% of salary in any other place, ये इस बात को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है, if there is any change in the factor, namely salary, HRA paid period, HRA calculation has to be made separately, HRA का पूरा calculation कैसे होगा, separately, यहां तक के हम लोग basic का part खतम कर चुके हैं, allowances का part खतम कर चुके हैं, पूरा का पूरा, अब दो चीज़े बचती है, actually तीन चीज़े, deduction, retirement, benefit और perquisite, ठीक है, चलो फटापर ध्यान देते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं, deductions की, deductions में हुआ है amendment, deductions बात करता है section 16 के अंदर, 16 के अंदर के 3 part, 161, 162, 163, 161 बात करता है standard deduction की, जो standard deduction पिछले साल तक 40,000 हुआ करता था, इस साल amendment करके 50,000 कर दिया गया है, so that finance act 2019 has been amended to to provide that, the deduction will now be available to be 50,000 rupees, so अगर आपको सिर्फ problem में, जैसे आप set off के problem solve कर रहे हैं, total income के problem solve कर रहे हैं, या residential status के problem solve कर रहे हैं, अगर वहाँ पे सिर्फ salary लिखा है, तो आपकी duty बनती है कि salary में से standard deduction minus करें और फिर यह लें, इस पर कोई criteria नहीं है कि employee किस तरीके का होना चाहिए, हाँ, अगर total taxable salary ही 50,000 के नीचे की होगी, तो deduction फिर उतना restrict हो जाएगा, 161, standard deduction मिलता है, standard deduction कितना, right, actual salary और 50,000 whichever is lower, यह पहले 40 हुआ करता था, amendment लाकर के इसको कर दिया गया है 50, तो यह है काम की चीज, दूसरा है 162, entertainment allowance, अभी हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि entertainment allowance totally taxable है, जी हाँ, यह बात बिल्कुल सही है, entertainment allowance totally taxable है, जब आप salary compute करते रहेंगे, तो entertainment allowance जो लिखा होगा, सबसे पहले salary में add करेंगे, और फिर deduction आ करके लेंगे, हाला कि एक बात को आपको याद रखना होगा, entertainment allowance का deduction सिर्फ और सिर्फ government employee को मिलता है, non-government employee को entertainment allowance का benefit मिलने व of three things, पहला, actual entertainment allowance, दूसरा 5000 per annum और तीसरा 20% of basic salary, तो इन तीनों में से जो भी lower होगा, उसका deduction government employee को मिल जाएगा, चेक करेंगे, non-government employee not available, if it is a government employee lower of three things, पहला actual, दूसरा 20% of basic salary, तीसरा 5000 per annum, जो काम की बात है वो, entertainment allowance जब भी मिले, सबसे पहले उसे क्या करें, salary में add करें, औ और फिर यहाँ आ करके उसका क्या लें, deduction लें, तीसरा आता है professional tax, professional tax क्या है, सब professional tax आपको employment पे लगाया जाना वाला एक tax है, जो state government इंकर करती है, as of now, गुजरात और महराश्टा ही कैसी जगह है, जो इंकर करती है, अगर इनका practical application देखें, तो maximum 2500 रूपीज तक के professional tax होते है लेकिन income tax में ऐसी कोई limit नहीं है, 2500 के, income tax कहता है, जितना professional tax आप लोगों ने pay किया है, उतना आप क्या करेंगे, deduction ले लेंगे, so whatever is the amount of professional tax paid will be allowed as deduction, is simply 16,3, so if employer has paid the professional tax on behalf of employee, first it will be added in salary and then you have to take the deduction, अगर आपको सीधा सीधा लिखा है that employee has paid the professional tax, you don't need to add it in salary, सीधा आप क्या करेंगे deduction ले लेंगे, professional tax को employment tax के नाम से भी जाना जाता है, तो कई बार आपको problem में ये professional tax के जगए employment tax के नाम से भी मिल सकता है, ध्यान रखिएगा, so professional tax means a tax on employment as per the article 276 of the constitution, deduction is equals to actual amount paid, आप उतना deduction लेंगे, जितना आपने actually क्या किया होगा, paid क्या होगा, so deduction 16,1, 16,2, 16,3, क्या याद है, हाँ, 16,1 हर case में याद रखना होगा, standard deduction 40,000 से 50,000 हो चुका है, ये amendment भी था, amendment lecture मैंने बहुत अच्छे से compile किया हुआ है, करीब करीब, if I am not wrong, 10 घंटे के उपर का amendment lecture था, जिसमें मैंने section में क्या था, क्या है, amendment क्यू हुआ, इन सब को बहुत detail से किया है, मैं आपसे उमी की speed को fast रखा है, ताकि हम लोग जादा से जादा topic कवर कर सके, और आप क्या करें, इस marathon का completely मजा उटा रखे, क्योंकि मैं जानता हूँ, marathon की सबसे जादा ज़रत exam से एक दिन पहले होती है, जहां पर आपको फटा-फट syllabus पूरा का पूरा complete करना होता है, और फिर ही, आप क्य retirement benefits की अगर बात करूँ, तो सबसे पहले है gratitude, दूसरा है pension, तीसरा है VRS, चौता है leave and cashment, पाचवा है provident fund and मैं एक और मिस करा हूँ, yes, नाम नहीं यादा रहता, retirement compensation, तो यह 6 retirement benefit है, इस में से सबसे जादा चलता है gratitude और PF, यह दो ऐसी चीज़ है जो सबसे जादा चलती है और यह दो ऐसी चीज़ है जिनको by heart आपको याद रखना है, बाकी सबको आप एक बार फटा-फट देख लें तो पहला gratitude, दूसरा PF और तीसरा आपका pension, यह ऐसी चीज़ है जो आपको exam में maximum of the time पूछी ही जाती है, generally best combination होता है, HR और gratitude को mix कर दिया जाता है, और आपको इसके साथ add कर दिया जाता है, salary के बड़े problem के साथ add कर दिया जाता है, तो एक-एक point के उपर ध्यान देते हैं, सब से famous, section याद रखने तरीका ग्राचूटी मिलती कब है, जब employer employee से खुश हो, या employee की services से खुश हो, तो वो उसे क्या provide करता है, ग्राचूटी provide करता है, इसका मतलब यह हुआ कि employer employee से खुश है, मतलब employer ने employee को 10 out of 10 दिये, तो उसको क्या दिया, ग्राचूटी के तीन आंगल सम पे मिली या ग्राचुटी आफ्टर देथ मिली अगर सर्विस के दौरान मिली ये टोटली टक्सिबल है if it is received during the service it is totally taxable if it is received after retirement if it is received after after the death of employee after the death of employee it is not taxable during the service taxable after the death not taxable on retirement on retirement हमें दो पाथ देखने होंगे whether he is a government employee or a non-government employee if he is a government employee gratuity received is totally exempt if it is a government employee gratuity received is fully exempt if it is non-government employee we have to see whether he is covered under the gratuity act or not covered under the gratuity act so gratuity during the service taxable after the death not taxable on retirement government employee non-government employee government employee fully exempt non-government employee covered under the gratuity act not covered under the gratuity act if it is covered under the gratuity act lower of three thing is allowed as exemption lower of three thing is allowed as exemption what are the three thing pahla actual jitna amount of gratuity mila utna doosra half doosra 15 by 26 into last drawn salary into number of years of completed service 15 by 26 this formula came from the gratitude act half months pay so 15 by 26 into why 26 4 दिन संडे के काटे जाते है so 15 by 26 into last drawn salary last drawn salary means the salary which you have drawn just prior to retirement last drawn salary sir what do you mean by salary यहां salary का meaning ध्यान रखना है क्योंकि हम retirement benefits में है salary के हर एक के meaning अलग होंगे और यहां salary के meaning धाना बहुत जरूरी है अगर आप gratitude act के अंदर में cover है अगर आप gratitude act के अंदर में covered है तो आपका salary का meaning होता है basic plus DA अगर आप gratitude act के अंदर में covered है तो आपके salary का meaning होता है basic plus DA राइट so if you are covered under the gratitude act lower of three things पहला actual दूसरा 15 by 26 into last drawn salary into number of years of completed service और part thereof in excess of six months number of year of completed service मतलब आपने कितने साल की service complete कर ली है यह हमेशा problem में दिया होगा and part thereof in excess of six months so let's say अगर वहाँ पे लिखा है 32 years and seven months तो आपको लेना होगा 33 years six months से उपर का जित्ता period होगा उसे complete साल मान लेना है so पहला lower of three things पहला actual दूसरा 15 by 26 into last drawn salary into number of years of completed service और तीसरा maximum limit एक समय था जब हुआ करता था 10 lakh rupees इसको दो साल पहले बढ़ा करके 20 lakh rupees कर दिया गया है so अब maximum limit of graduate which is exempt is 20 lakh rupees whether you received it from one employer or more than one employer the maximum limit is fixed that is 20 lakh rupees so if you are इस चार्ट को देखेगा इस चार्ट को मैंने बहुत जादा महनत से बनाया है if it is received during the employment it is totally taxable if it is received after the death it is not taxable on retirement government employee fully exempt non-government employee it is covered under the Gratuity Act or not covered under the Gratuity Act you have to divide it in two parts right if it is covered under the Gratuity Act minimum of that is lower of 3 thing what are the lower of 3 thing पहला actual जूसरा 15 by 26 into last drawn salary now what is salary you can hear it as under DA अच्छा ये DA सर रेटार्मेंट के लिए होना चाहिए या नहीं होना चाहिए ऐसा कुछ प्रॉब्लम में नहीं लिया है कि वो DA के लिए रेटार्मेंट के लिए होना चाहिए या नहीं सिर्फ DA लिया है तो रेटार्मेंट के लिए हो या ना हो आपको है अगर आप ग्रैचुटी अक्ट के अंदर कवर नहीं है तो अगें लोर ओफ थ्री तिंग पहला एक्च्छल दूसरा हाफ इंटू एवरेज सालेरी अफ 10 मनस प्रीसीडिंग न मनत ओफ रेटार्मेंट इंटू नंबर आफ ए रॉफ को तूरते है सबसे पहले हाफ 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 का यह क्या मीनिंग है यहाँ पे हाफ का मीनिंग है 15 वाइ-30 with a straight मीनिंग हाफ इंटू average salary you have to take average average of what average of 10 months of salary so average salary of 10 months यह 10 months कब से count करने है retirement के बाद obviously no retirement वाला जो month है इसे छोड़ दे उसके पहले वाले month preceding the month of retirement so let's say आप अगर फरवरी के अंदर में retire हो रहा है 10 months आपको January से count करने होंगे so 10 months preceding the month of retirement इसका जो भी salary होगा इसका average लेना होगा आपको 10 months का into number of years of completed service याद रखे यहां पर part there of word लिखावा नहीं है तो 32 years and 8 months भी हुआ तो आपको 32 years ही लेने है वो covered वाले में part there of को full लेना है यहां लेने की ज़रत नहीं है यही है गोची जो आपको institute देता है और तीसरा यहां पर maximum limit 10 lakhs हुआ करती थी notification number 16 2019 नहीं इसकी भी limit को increase करके 20 lakhs कर दिया so अब जो amendment वाले पालते है वो यह है कि अगर आप covered हो gratitude act के अंदर में या not covered हो under the gratitude act के अंदर में the maximum limit that is exempt is 20 lakh and not 10 lakh आईये पड़ते है minimum of पहला actual दूसरा half into average salary of 10 months into number of year of completed service maximum limit 20 lakh as per the notification number 16 2019 and no difference in case of seasonal employee यह line यह आपे बहुत सोच के लिखी गई है इसका मैं reason बता देता हूँ if you are covered under the gratitude act and you are a seasonal employee instead of 15 by 26 you have to take 7 by 26 so in case of seasonal employee you will take you will take 7 by 7 by 26 instead of 15 by 26 right sir आपने कहा यहां पे half into average salary of 10 months यहां भी क्या salary का meaning same है answer is no if you are not covered under the gratitude act if you are not covered under the gratitude act your salary would be basic plus da for retirement plus commission based on turnover so as you all can see if you are covered in gratitude act or not covered in gratitude act your calculation of salary would change so if you are covered in gratitude act you will take basic plus da if you are not covered in gratitude act you will take basic plus da for retirement plus commission based on turnover यह आपको लेना होगा अच्छा जी sir क्या 89 1 का relief मिलेगा yes 89 1 का relief is available from calculation of gratitude exam point of view से मुझे ऐसा लगता है July 20 November 20 के लिए not covered under the gratitude act वाला part आ जाएगा sir problem में अगर यह नहीं बताया हो covered under the gratitude act या not covered under the gratitude act तो हम क्या assume करें you will take not covered under the gratitude act अगर problem में यह नहीं बताया है कि covered है या uncovered है always take uncovered game over मेरे भाई so यह था आपका पहला gratitude game over अब हम आते हैं दूसरे पार्ट पर दूसरा पार्ट आपका दिया है pension pension का pension section 1010a याद रखने का बड़ा simple तरीका है मैं अब क्या ले रहा हूं retirement ले रहा हूं और अब मैं आराम करूंगा pension की जियोंगा याद रखने का simple तरीका इस words के पीछे को लॉजिक नहीं है बट अगर किसी भी तरीके से मेरे बच्चे को याद हो सकता है तो I think मेरे लिए इस सबसे अच्छी बात है so pension pension क्या होता है जन्रली retirement के बाद मिलता है एक सवाल आपके मन में आना चाहिए कि retirement के बाद मिल रहा है तो employer employee relationship तो है नहीं तो यह taxable क्यों होना चाहिए sir employer means any kind of employer including present employer as well as past employer तो past employer से भी कुछ मिलता है तो वो salary का part बनता है pension तीन time पर मिल सकता है एक during the service दूसरा on retirement और तीसरा after the death आपके घरवालों को मिल सकता है yes or no कुछ याद दिरा देता हूँ अगर मरने के बाद आपके घरवालों को मिले तो इसे हम pension कहते हैं या family pension कहते हैं आप बिल्कुल सही है family pension कहते हैं yes जिसे हम IFOS में पढ़के आ चुके हैं already और इसलिए मैंने income from other sources के बाद आपका salary का topic लिया right दूसरा अगर during the service मिल रहा है तो yes it is totally taxable service के दौरार आपको जो भी कुछ मिल रहा है वो totally taxable होता है अब आते हैं retirement पे जो आपको pension मिल रही है याने retirement होने के बाद जो pension मिल रही है ये pension का taxability किस तरीके से होगा ये depends करता है ये commuted pension है या uncomuted pension है अब आप ये पूछेंगे ये commuted और uncomuted क्या है सर हमेशा से हमको इसके अंदर में doubt रहा है ये वर्ड committed बहुत simple सब्दों में समझाता हो commuted का मतलब होता है lump sum uncomutt enslaved का मतलब होता है monthly फीर से एक बार Commuted का मतलब होता है Lumsumु और Uncommuted का मतलब होता है Monthly, right ? So Commuted Pension अगर मिल रहा है, Commuted Pension मिल रहा है, Commuted Pension मिल रहा है, It is taxable to all whether Government Employee और Non-Government Employee, right ? So if it is, sorry, If it is Uncommuted Pension, it is taxable to all. If it is Uncommuted Pension, it is taxable to all. मतलब अगर यह Monthly Pension हैよう, तो government employee हो या non-government employee हो फरक नहीं पड़ता, Uncommuted pension is taxable to all. Institute यहाँ पर क्या करता है? गोची देता है, गोची क्या होती है? गोची यह होती है कि वो आपको pension provide करेगा और आपको pension provide करेगा और pension provide करने के साथ साथ वो यह नहीं बताएगा है कि मंतली है, आपको सिफ यह बोल देगा कि वो फरवरी में retire हुआ है और फरवरी और मार्च का उसको pension मिला है. अगर आपको ऐसा कुछ बताया है, तो आपको clear cut assume कर लेना है कि यह uncommuted pension है, यह कोई lumsum pension नहीं है. यही अगर pension lumsum मिले, एक बड़ी amount मिले तो हम इसे कहते हैं commuted pension. Commuted pension के दो पार्ट, whether receive to a government employee or receive to a non-government employee. If it is receive to a government employee, then it is fully exempt. So, commuted pension receive to a government employee is fully exempt. Commuted pension receive to a government employee is fully exempt. यही अगर non-government employee हुआ, तो you have to see whether he is also in receipt of gratuity or not in receipt of gratuity. क्या उसे gratuity भी मिल रही है या उसे gratuity नहीं मिल रही है. जब आप pension का calculation करते हैं उसके exemption के लिए ये देखा जाता है कि क्या आपको ग्रैचुटी भी मिली है या नहीं मिली है सर ये कैसे पता चलेगा problem में clear cut होगा दिख जाएगा आपको कि exemption कम हो जाता है कितना होता है exemption whatever is the amount of pension less one third of full value of pension इस word के उपर थोड़ा focus कीजेगा one third of full value of pension now what is one third of full value of pension full value of pension कैसे निकालते हैं मैं आपको बताता हूँ ये भी notes में आपको दे रखाया है आपने sir full value of pension कैसे निकालेंगे whatever is the amount received divided by percentage of commutation amount received divided by percentage of commutation sir amount received divided by percentage of commutation मान लीजे आपको problem में किस तरह के words दिये होंगे the employer retire in February and commute his pension 60% and receive 3 lakh rupees अब full value of pension कैसे निकलेगा 3 lakh rupees उसने receive किया है 60% commute करके जिसका meaning ये होगा 3 lakh divided by 60% ये होगा आपका full value of pension और full value of pension का one third आपका क्या होगा exemption होगा I repeat again let's say आपको problem में दिया होगा he is retired in February and received 3 lakh rupees after commuting 60% of his pension तो full value of pension कैसे निकालेंगे amount received 3 lakh divided by percentage of commutation 60% तो 3 lakh divided by 60% ये होगा आपका full value of pension और इसका one third आपको क्या मिलेगा exemption क्योंकि word क्या लिखाए ध्यान दीजे word लिखावा है amount received minus one third of full value of pension याने जब भी pension आ जाए और ये commuted pension हो और non-government employee हो एक working note आपकी हमेशा answer में बननी ही चाहिए मतलब चाहिए और वो working note होगी full value of pension की working note अगर आप full value of pension की working note नहीं बनाते तो यहां आपके marks कटेंगे ये बात याद रखना so non-government employee and has received the gratuity then actual less one third of full value of pension actual less one third of full value of pension suppose अगर gratuity receive नहीं हुई होगी तो he has not received the gratuity अगर gratuity receive नहीं हुई होगी तो one half of full value of pension is exempt तो अगर gratuity नहीं रिसीड हुई होगी तो by default में आपका exemption increase हो जाता है then sir पूरे चार्ट को एक बार फटाफट recall करते हैं pension section 1010a अब मैं आराम करूंगा pension की जिन्दगी जिऊंगा तीन पड़ बना लीजे और मेर साथ बाक आयदा आप कहीं पे भी बैठे हो अपने घर में बैठे हो marathon देख रहो ऐसा हाथ उठा है और डांस करें during the service totally taxable after the day taxable in IFOS taxable in IFOS on retirement uncommuted commuted uncommuted is taxable to all commuted commuted government employee non-government employee government employee fully exempt non-government employee in receipt of gratitude not in receipt of gratitude in receipt of gratitude actual less one third of full value of pension otherwise actual less one half of full value of pension इतना आपको exempt मिलेगा sir full value of pension कैसे निकालेंगे amount received divided by percentage of commutation निकालना होगा sir pension आने से तो हमारी income increase हो जाएगी तो क्या 89.1 का भी relief मिलेगा answer is yes relief under section 89.1 is also available यही pension अगर उनों से received होगी तो यह amount taxable नहीं है यह बड़ा हो करके क्या बन सकता है mcq बन सकता है ग्राचूटी के बाद हमने किया pension pension के बाद आता है retrenchment compensation याद रखने का तरीका retrenchment करना मतलब क्या करना employees को बाहर निकाल देना अब covid-19 के situations में कई company क्या कर रही होगी अपने employees को बिना कोई further notice या बिना कोई reason के वज़े से बाहर निकाल दे रही होगी ऐसे cases में employee क्या कर सकते है उनके पास labor loss के अंदर एक power है they can go to industrial dispute act और उस employer के खिलाफ compensation की मांग करते वे case किया जा सकता है ऐसे cases में industrial dispute act में जो courts होते हैं यह courts compensation avoid करते हैं and this compensation employer जो pay कर रहा है यह employee के हाथ में taxable होते है in the name of retrenchment compensation तो section को याद रखने का तरीका 1010B जब employer ने employee को बाहर निकाला रिट्रेंज किया before बाहर निकाला employer ने employee को अगर बाहर निकाल दिया we call it as a retrenchment compensation now if retrenchment is as per the scheme of central government अगर यह retrenchment central government की scheme के तहत हुआ होगा then it is totally exempt it is not taxable it is totally exempt so if it is as per the scheme of central government निल otherwise lower of three thing otherwise lower of three thing what is lower of three thing पहला actual दूसरा amount calculated as per industrial dispute act हला कि आपको amount calculated as per industrial dispute act याद रखने की ज़रूत नहीं है आप वो directly recall कर सकते हैं problem में दिया हो सकता है हला कि दो बार ऐसा भी हुआ जब institute ने आपसे expect किया कि आप निकाले amount calculation as per industrial dispute act दरने की ज़रूत नहीं अभी हम discuss करेंगे तो पहला actual दूसरा amount determined as per industrial dispute act या तो दिया होगा या तो compute करना होगा तीसरा maximum limit 5 lakh रुपीज so अगर others है चेक कीज़ेगा अगर others है lower of lower of treating पहला actual amount decided as per industrial dispute act और maximum limit 5 lakh क्या ये आने से income receive होने से मेरी income का slab बढ़ जाएगा येस तो क्या 89-1 का relief मिलेगा बिल्कुल हाँ 89-1 का relief उस हर जगा मिल सकता है जहां पर क्या हो सकता है आप क्यों अच्छानक amount मिलने के कारण आपका slab increase हो गया छोटा से example दे रहता हूं मान लिजे मेरी salary overall salary 4 lakh रुपए है और मुझे मिल गया gratitude 5 lakh रुपए अब 4 lakh रुपए तक के था तो मुझे तो कोई tax देने की ज़रती नहीं थी क्योंकि मुझे rebate मिल जाता था लेकिन यह 5 lakh extra receive होने के कारण मैं automatically tax labs में आ गया 5% वाले अब ऐसे cases में मुझे 89 one का relief मिल जाता है यहाँ पे भी मिल जाएगा नौ यहाँ पे आपने कहा amount calculated as per industrial dispute act सर इसका formula क्या है amount calculated as per industrial dispute act एक चीज़ तो आपको comment करके जरूर बोलना होगा कि सर आपके note शानदार है क्यों क्योंकि इसमें मैंने सब कुछ explain करके दिया है बताइए what is amount calculated as per industrial dispute act 15 by 26 यह formula तो वही formula है जो हम salary के लिए gratitude के लिए use करते थे 15 by 26 into average salary of last 3 months यहाँ पे average salary हो लेना होगा आपको last 3 months का into number of years of completed service और part there of in excess of 6 months का criteria दिया है इस तरीके से आप amount determined as per industrial dispute act क्या कर सकते हो निकाल सकते हो यहाँ पे जब बात आती है average salary की तो एक और सवाल उठता है right so यह था retrenchment compensation sum up करते है section 10 10 b section 10 10 b हम से क्या करता है दो चीजे पर बात करता है अगर यह compensation central government की scheme के कारण बना होगा totally exam otherwise lower of three things पहला actual दूसरा amount determined as per industrial dispute act और तीसरा maximum limit कितना बिटा file है रुपीज industrial dispute act नहीं दिया हो तो आपको निकालने का formula मैंने बता दिया 15 by 26 into average salary of 3 months into number of years of completed service और part there of in excess of 6 months salary का meaning होगा basic plus दिये अगर आप लोग न अपने salary को बहुत बहतर बनाना चाते हो या बिल्कुल इसमें कोई error free काम करना चाते हो न मैं आपसे कहूंगा एक page ले और page के ओपर लिख के रख दे कौन सी चीज के लिए salary का क्या meaning है जित्ते लोगों ने मेरे साथ fast track किया होगा या regular batch क्या होगा आपक अब आते हैं नेक्स पार्ट पर एंद नेक्स पार्ट पर एंद नेक्स पार्ट इस V.R.S. V.R.S. voluntary retirement scheme practical life को चलते हैं practical life क्या होता है see understand कई बार employee is not ready to change as per the circumstances of organization और वो change नहीं होना चाता या वो काफी बुड़ा हो चुका है अब उसके अंदर में वो energy नहीं रही जो पहले रहा करती थी ऐसे cases के अंदर में क्या किया जाता है मेरे वाई ऐसे cases के अंदर में उसे company एक offer देती है कि तुम जो retirement की age तुमारी 60 है तुम एक काम करो 50 pay retirement लेलो और हमसे compensation लेलो और नए employee को इसके जगह पर रख लिया जाता है कई बार ऐसा भी होता है कि company अपना overall employee numbers कम करना चाती है और इ compensation को भी exemption मिलेगा section को यहाद रखनेगा simple तरीका 1010C मैं काम करना छोड़ रहा हूं मैं voluntary retirement ले रहा हूं मैं voluntary retirement ले रहा हूं मैं काम करना छोड़ रहा हूं so lower of three thing पहला actual दूसरा 5 lakh rupees तीसरा amount which is higher of amount which is higher of last drawn salary into three into number of years of completed service or last drawn salary into balance number of months left for service this M here stands for months so last drawn salary into three into number of year of completed service और last drawn salary into balance number of month left for service सवाल पहला यहाँ पर word use क्या है last drawn salary तो salary का meaning क्या होगा salary का meaning बिल्कुल हमने यहाँ पर दे रखा है जैसा हर बार दे के रखते हैं salary is equals to basic plus DA for retirement plus commission based on turnover यहाँ पर सर आपको नहीं लगता है बहुत ज्यादा confused करके रखा है in fact हर एक के साथ में salary का same meaning हो जाना चीए था बिल्कुल सही मुझे भी ऐसा ही लगता है कि salary का simple meaning देते हर जगा पर इन्होंने इस तरह से ही दे रखाया and which has to be adopted deduction under this section is available only once in the lifetime यह जो retirement VRS का benefit है आप सिर्फ एक ही बार क्लेम कर सकते है पूरे life के अंदर में so lower of three thing पहला actual दूसरा file act तीसरा amount higher of last drawn salary salary मतलब क्या basic plus DA for retirement plus commission based on turnover into three into number of years of completed service part there of word लिखावा नहीं है and last drawn salary into balance number of months left for service अब यह कैसे निकालेंगे balance number of month left for service let's say company में generally age of retirement है 60 company का general age of retirement कितना है 60 आप 55 पे ही क्या कर रहे हो retirement ले रहे हो आपके कितने balance number of years बचे balance number of years बचे 5 हर साल में 12 महिने होते है in total 60 months these are balance number of months left for service so general age of retirement minus employees age यह आपको मिल जाएगा balance number of years इसको number of months के साथ multiply कर देंगे तो आपको सीधा सीधा balance number of months मिल जाएगा याद होगा तो class के अंदर में हम लोगों ने इसके उपर बहुत जादा problem solve किये ते करीब तीन problem हमने इसके उपर solve किये है regular batch के अंदर में ओके सर क्या relief under 891 claim किया जा सकता है यहां पर बहुत बड़ा twist है जो हर बच्चे को यार रखना है दिल से सर क्या अगर आप 1010C claim करते हैं तो 891 का relief नहीं मिलेगा 891 का relief मिला तो 1010C नहीं मिलेगा तो आपको select कर लेना है कौन सा लेना है मेरी opinion मानेंगे तो बहुत clear है 1010C लेना कभी भी बहतर है तो यह पसेसी claims relief under 891 then he cannot claim exemption under 1010C in that year और any other assessment year तो आपको बिल्कुल select कर लेना है या तो आपको 891 लेना है this is only in case of VRS this is only in case of VRS क्योंकि बात simple है VRS का only one time exemption मिलता है तो यह one time आपको select कर लेना है या तो 891 लेना है या तो tendency लेना है मेरा opinion मानेंगे तो tendency कभी भी बहतर है हाला कि इसके उपर कोई question नहीं आ सकता कि दोनों में से क्या लेना चाहिए then आते हैं leave salary बच्चों को परिशान करने में सबसे बड़ा हाथ जाता है leave salary का क्योंकि इसमें calculation में तीन के जगए चार पाड़ आ जाते हैं दो बातों पर discuss कर लेते हैं leave salary जो service के दौरान मिली अगर service के दौरान leave salary मिली तो हम इसे कहते है leave and cashment during the service जो totally taxable है जो हम पीछे पढ़के आ चुके हैं तो leave and cashment during the service is totally taxable दूसरा होता है after the death अगर death के बाद जो आपके बचे वे leaves थी इसके बदले में company पैसे दे देती आपके घरवालों को क्या यह taxable है answer is no it is not taxable in the hands of legal hair so during the service taxable after the death not taxable on retirement अगर retirement के time पर leave salary मिली है तो हम सबसे पहले यह देखेंगे कि वो government employee है या non government employee है अगर वो government employee है तो यह fully exempt है और अगर वो non government employee है तो lower of four things lower of four things lower of four things अब तक जितने retirement benefit देखें उनमें lower of three था यहां lower of four है पहला actual maximum limit 3 lakh actual maximum limit 3 lakh अब तक जितने आए जहां पर 5 lakh यह था यहां तो 20 lakhs था यहां maximum limit 3 lakh अविलेबल है तीसरा average salary into 10 months जो भी average salary होगा into 10 months फिर से वही पायट आगई salary का meaning क्या होगा और जैसे कि आपको पता ही यह मैंने दिया होगा salary means basic plus DA for retirement plus commission based on turnover तो actual दूसरा maximum limit 3 lakh तीसरा average salary into 10 months यहां इसे बोल सकते 10 months average salary और चौथा leave credit यह निकालना सबसे जबर्दस काम होता है ज़र ध्यान से सुनिया leave credit कैसे निकालते है leave credit is into average salary divided by 30 leave credit into average salary divided by 30 is the formula तो यहां से सबसे पहले तो यह जोड दें this is how this point is calculated leave credit into average salary divided by 30 यह पॉइंट यहां से जोड दें सबसे पहले तो जोड दिया let's start now leave credit कैसे निकाले मैं आपको इसका formula बता देता हूँ हाला कि मैं आपको request करूँगा कि इसके उपर आप अपना एक बार टेक्सबुक जरूर देखिएगा leave credit कैसे निकाला जाता है see organization to organization depend करता है कुछ organization में leave more than 30 days की मिलती है जबकि labor loss clear है कि आपको apart from the public holiday and national holiday 30 days का एक leave allowed है 30 days का एक leave आपको allowed है now कुछ organization 30 से ज़ादा देते हैं कुछ organization 30 से कम देते हैं जो organization 30 से ज़ादा दे रहे हैं आपको calculation करते वक्त हमेशा 30 का ही calculation करना हुगा अगर leave 30 से ज़ादा भी मिल रही है तो भी calculation कितने पे होगा 30 पे ही होगा यह आपको याद रखना है 30 से कम दे रही है तो जितने number of days दे रही है into number of years of completed service problem में कई बार number of leave days available होता है अगर number of leave days available नहीं है तो आपको निकालना है कैसे निकालेंगे total leave allowed minus leave taken total leave allowed minus leave taken आपको मिल जाएगा balance leave balance leave into average salary divided by 30 बनेगा leave credit so sum up करता हूँ leave credit कैसे निकालेंगे number of days leave दियावा है या तो निकालना है number of days अगर leaves दियावा है तो leaves into average salary divided by 30 गेम ओवर अगर leaves number नहीं दिये वे हैं तो निकालो कैसे निकालोगे depending upon the leaves 30 days total leave allowed during his service minus leave already taken if any जो बच जाएगा वो जाएगा balance leave balance leave into average salary divided by 30 ये बन जाएगा आपका leave credit so leave salary तीन चीजे during the service on retirement after the death during the service होगा totally taxable after the death होगा not taxable on retirement मिला government employee fully exam non-government employee lower of lower of three thing पहला actual lower of four thing पहला actual दूसरा maximum limit 3 लाग तीसरा average salary into 10 months और चोथा leave credit for 30 days game over sir क्या यहां पर relief available है answer is yes relief under section 89 1 is available relief credit कैसे निकालते हैं उसका पूरा formula मैंने आप दे दिया shortcut में आप एक बार इसको भी check कर सकते हैं बहुत ताकत लगती है मेर भाई बहुत ताकत लगती है मतलब continuously बोलते जाना खड़े रहना ... continuously बोलते जाना बहुत मेहनत लगती है ... पड़ इसके बवजूद भी पता है क्या होता है इसके बवजूद भी आप देख लेना .. कुछ लोग आएंगे .. तो आएगा देखेगा मैं लाइक भी ना करें वह आएगा देखेगा आपने दोस्तों को पासओन कर देगा कि यह देखेगा बहुत अच्छे से चल रहा है तू यह देख ले बत लोग को कि मैं हमें को अपने सिर्फ और सिर्फ अपनी पढाई करनां में अपको आप आप सब्सक्राइब आसे जूड़ना चाहे क्या रहा ह। हमें यहीं पे नहीं हमें CA final पे भी जुड़ना है CA final पे दो subject में आपके अंडल कर रहा हूं एक international tax 100 marks का और दूसरा direct tax paper 7 तो मुझे again आपको वहां पे भी deal करना होगा क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि marathon कहीं ऐसे बच्चे देखते होते हैं जिनको मेरे बारे में idea नहीं होता और आप अगर मुझे मुझे जानना चाते हैं मेरे बारे में जानना चाते हैं मैं आपको request करूँगा आईए वहां पे discuss करते हैं So gratitude done, pension done, leave and cashment done क्या बचा? provident fund जो सबसे ज़्यादा आता है आईए provident fund के उपर चलते हैं page number 8 पे दिया है provident fund पेज नमबर 8 के उपर दिया है provident fund आईए इस बारे में बात करते हैं provident fund एक act है provident fund act I am not aware कि आपके new syllabus में law के अंदर यह है या नहीं है बट old syllabus में थाम है तो old syllabus के अंदर में तो थाए लिए now provident fund क्या होता है employer और employee employer और employee को क्या करना पड़ता है contribution करना पड़ता है mandatingly दो option दिये जाते हैं या तो government का बनाया fund है उसमें account open करो उसमें दोनों जन डालो या employer खुद का एक account open करेगा commissioner से अपरूब करवा लेगा इसे हम कहते है recognize provident fund तो government के बनाया अपने फंड में आप लोग पैसे डाल रहे हैं इसे हम कहते है strategy provident fund employer ने खुद का फंड बनाया मोला कि मैं मेरा खुद का फंड बनाऊंगा इसे commissioner से अपरूब करवा दूँगा इसे हम कहते है recognize provident fund आपने फंड तो बता है लेकिन commissioner से approval नहीं ली इसे हम कहते है अपने फंड तो बनाया लेकिन commissioner से अपरूबल नहीं ली इसे हम कहते है अन रिकागनाइस प्रवाडेंड फंड और लास्ट में आता है पब्लिक प्रवाडेंड फंड पब्लिक प्रवाडेंड फंड एक actually employer और employee का इसमें कोई relation नहीं एक आम आदमी भी जो self-employed है वो भी ले सकता है हालाकि हमने यापर consider对 अब कोई भी प्रवाडेंड फंड ओ इसमें contribution कैसा होता है employer employer employee की भी आप में एक amount contribute करता है employee खुद की भी आप में amount contribute करता है इस fund में fund एक technically account होता है जिसके ओपर interest भी मिलता है तो इसके ओछ आप कोई भी provident fund पढ़ रहे हो, SPF, RPF, URPF या PPF, आपको इन में चार एंगल सोचने है, employer से जो contribution आया, इसका taxable क्या, आप जो own contribution कर रहे हैं, इसका क्या, interest जो मिल रहा है, इसका क्या, और final amount जो होगी, इसका क्या, सबसे पहले बात कर लेते SPF की, statutory provident fund, एक ऐसा provident fund जो government का बनाया वा fund है, और employer उसी के अंदर contribute कर रहा है, खुद का भी और employee का भी, अब employer ने जो employee की भीहाफ ते statutory provident fund में डाला, technically तो ये employee के लिए benefit है, पर इसे taxable नहीं किया गया है, exempt किया गया है, तो employer अगर government में खाता, open करवाता है, और वहाँ contribute करता है, तो it is exempt from tax, employee year contribution, employee जो खुद का contribution कर रहा है, it is allowed as deduction under 80C, so provident fund जो contribute कर रहा है, it is allowed as deduction under 80C, तीसरा, interest जो मिल रहा है statutory provident fund पे, वो totally exempt है, so interest on statutory provident fund is totally exempt, और final amount at the time of retirement जो भी मिलेगी, ये भी पूरी की पूरी exempt है, तो अगर मैं सीधे शब्दों में कहना चाहूं, तो SPF एक all together win-win package होता है, employer और employee दूनों के लिए, क्योंकि इसके अंदर में interest भी exempt, final amount भी exempt, employee को भी reduction मिलता है, plus employer का जो amount है, वो भी क्या हो जाता है, fully exempt, हलाकि जो बड़ी-बड़ी companies है, like Tata, you know, Bajaj, जो बड़ी-बड़ी companies हैं, इंडिया के अंदर में, वो अपना खुद का recognized provident fund भी रखती है, employer से जितना मिला इस fund के अंदर में, up to 12% of salary, up to 12% of salary, exempt beyond 12% of salary taxable, beyond 12% of salary is taxable, अब इसका adjustment problem में दिया कैसे जाता है, आपको लिखा होगा, employer's contribution to recognize provident fund 15% of salary, आपको याद रखना है, up to 12% is exempt, 3% जो होगा, यह taxable हो जाएगा, सर, salary का क्या meaning है यहाँ पे, आईए, यहीं पे लिखा है, salary means basic plus DA for retirement plus commission based on turnover, और बिलकुल याद रखना क्योंकि examiner का favorite part है RPF, examiner का favorite part है RPF, right, इसी के साथ साथ बता दू, आपको 12% के उपर का जो contribution होता है, इसे dim to be received in India माना जाता है, और section 7 इसे tax करता है, residential status में section 7 में मैं फिर से यह याद दिरा हूँगा आपको, employee जो खुद का contribution कर रहा है, it is allowed as deduction under 80C, interest जो RPF पर मिल रहा है, वो 9.5% तक exempt है, 9.5% के उपर का interest आ रहा होगा, तो यह taxable है, deemed to be received in India माना जाता है, as per section 7, for example, rate of interest is bank account का 12% हुआ, 9.5% तक के exempt है, उसके उपर जो balance है, वो taxable हो जाएगा, final amount जो भी विली, after fulfillment of certain condition, यह क्या हो जाता है, exempt हो जाता है, so final amount जो receive हो रही है, किसमें, RPF के अंदर में, यह totally exempt होगी, फिर आता है, URPF, URPF एक ऐसा fund है, जो employer employee बना तो लेते हैं, लेकिन secretively बनाते हैं, और income tax को इसके बारे में, कोई भी idea नहीं होता, अब जब employer contribute करेगा, तो this amount is not taxable, in the hands of employee, at the time of contribution, जिस साल वो contribute कर रहा है, उस साल, वो taxable ही नहीं है, पूछो क्यों, अरे बहुत सिद्धा है, जब income tax को पता ही नहीं है, ऐसा कोई fund है, तो tax कहां से करेंगे, पता तो होना ऐसा कोई fund है, not taxable, employee को ATC का deduction मिलेगा, क्या answer is no, पूछो क्यों, अरे पता ही नहीं है, ऐसा कोई fund है, तो कुछ employee ही, अपने ITR में, इस deduction को claim नहीं करेगा, तीसरा, इसके उपर जो interest मिल रहा है, interest is not taxable, at the time it is received, क्यों, अरे पता ही नहीं है, ऐसा कोई fund है, उसके उपर interest आ रहा है, तो income tax, my taxability कहां से आएगी, लेकिन final amount का, income tax department को पता चल जाएगा, because of TDS provision, yes, because of TDS provision, जब trustee of provident fund, कभी भी एक amount देने वाला होगा, तो इसके उपर TDS deduction करना, उसको mandatory है, नहीं तो उसको यहां के तो penalties लगेंगे, लगेंगे, plus undisclosed income की भी penalty लग जाएगी, plus TDS न काटनी की भी penalty लग जाएगी, इसलिए वो TDS ज़रूर करेगा, और इस time पे, सोचिए इस fund में क्या क्या होगा, employer का contribution पढ़ा होगा, employee का contribution पढ़ा होगा, interest on employer contribution, interest on employee contribution, यह चार चीज़ का समावेश इसके अंदर में होगा, right at the end, अब employer का contribution जो है, employer का contribution जो है, यह आ जाएगा under the head of salary, interest on employer contribution, taxable under the head of salary, यह employer से मिला है, own contribution will not be taxable, sir क्यों कैसी बाते कर रहे हो, यह पैसा मेरा, मैं गुल्लक में डाल देता हूँ, कुछ सालों बाद इस गुल्लक को फोड़ता हूँ, पैसे निकले, क्या यह वापस से मेरी income मानी जाएगी, no, not at all, so own contribution not taxable, अब बचता है interest, interest is taxable under the head of other sources, क्योंकि यह आपके investment करने से आएवा interest है, so, यह चेक ही जगा इस वर्ड को, employee own contribution is exempt, employee own contribution is exempt, दूसरा, interest on employers contribution, interest on employees contribution is taxable in other sources, बाकि कोई भी amount taxable in salary, इसमें क्या क्या आगे, employer contribution, प्लस interest on employer contribution, employer contribution, प्लस interest on employer contribution, यह इसके साथ साथ cover होता है, अब आते हैं, PPF पे, PPF, employer employee का कोई relation ही नहीं है, employer employee के भीयाफ पे इने डालता, खुद का जो contribution, PPF में किया जा रहा है, deduction under section 80C, deduction under section 80C, interest जो मिल रहा है, exempt final amount exempt, तो employer employee का relationship, अगर मैं हटा दू, तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, SPF और PPF में कोई फरक नहीं होने वाला, अगर मैं employer employee relationship वाला word, हटा दू तो, SPF और PPF की taxability बिल्कुल एक जैसी हो जानी है, बाद में, is that done? चलो, let's start, यहां हमारा retirement benefit भी खतम होता है, आप सभी को बहुत बहुत बदाई, आपने basic खतम कर दिया, allowance कर दिया, retirement benefits कर दिया मेरे भाई, retirement benefits में हैना आपको बता दिया, provident fund और gratuity ऐसी चीज़ है, जो याद रखना है, provident fund के अंदर में भी, RPF और SPF वाला point दिल से याद कर लेना, बागे कुछ भी याद करने की ज़ौरत नहीं है, RPF और SPF exam में दिल से याद कर लेना, बागे कुछ भी करने की ज़ौरत नहीं है, यह था आपका retirement benefit, और क्या क्या हो चुका है salary में, हमने basic कर दिया, allowance कर दिया, retirement benefit कर दिया, deductions कर दिये, याने अब सिर्फ और सिर्फ last part बचता है, जो सबसे बड़ा है, जिसे हम कहते है perquisite, perquisite अगर कर लिया, तो आपका salary भी खतम हो जाएगा, और हमारे तीन head खतम हो जाएगे मेरे भाई, कौन कौन से, salary, other sources, capital gain खतम हो जाएगे हमारे, चलो, रुके मिना आगे बढ़ते हैं, फटा फट और बहुत छोटे में, Sir, आप कोई भी बुक उठा लो, इस से short, इस से easy, और इस से simple language में नहीं मिलने वाला, यह मेरा guarantee, क्योंकि इस पर मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली, बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली, तो आपके पास अगर यह notes भी है, आपका काम खतम हो जाएगा, आपके पास बस यह notes होने चाहिए, आपके पास notes से everything, मतलब everything covered, बस काम खतम, इसके अलावा सिर्फ वो स्रिफ questions उटाना, solve करना, जीस book से मिल रहा हूँ, उस book से question उटाना, solve कर लेना, provisions यहां से दना दन कर लेना, क्योंकि इस से बहतरीन past track book आपको नहीं मिल सकती, यह मेरा assumption है, आपको जो पसंद आया, ultimately आपका point, सबसे पहले बात कर लेते हैं, gift की, और मैं इसके पहले आपको other sources पढ़ा चुका हूँ, तो gift provision यहां पर बहुत easily समझ में आएगी, employer employee से जो मिलावा gift है, वो हमेशा salary में आएगा, income from other sources में नहीं जाएगा, पहले यह point clear कर ले, क्या, कि employer से जब भी आपको कोई gift मिलता है, वो salary में आएगा, income from other sources में नहीं जाएगा, point one, point two, employer ने employee को अगर कोई gift दिया, अगर value 5000 तक की होगी, तो यह gift taxable नहीं है, अगर value 5000 तक की होगी, तो यह gift taxable नहीं है, अगर value 5000 से उपर जारी है, अगर value 5000 से क्या जारी है, उपर जारी है, तो आपको यहाँ पे दो अलग-अलग opinion है, हाँ, there are two different thoughts of opinion, first opinion, amount beyond 5000 is totally taxable, beyond 5000 is totally taxable, and if the amount exceeds 5000, the whole amount is taxable, meaning of thoughts समझे, समझे लिए 10,000 रुपे का gift एंपलाईर ने employee को दिया, may be in marriage or whatsoever, वो यहीं के provision में cover होगा, income from other sources अभी दर लाने का नहीं, मान लिए 10,000 रुपे का gift दिया, एक thought क्या कहता है, 10,000 minus 5000, that is difference 5000 is taxable, दूसरा thought क्या कहता है, 5000 is not an exemption limit, it is an attraction limit, the moment आप 5000 से exceed कर गए, खतब, whole amount is taxable, sir, thought A, thought B, यह बताओ, करना क्या है, ICAI, क्योंकि answer तीनी प्रकार के होते हैं, right, wrong, ICAI, करना क्या है, sir, यह बताओ, दोनों, institute जब भी ऐसे problem को solve करती है, आप salary का कोई भी problem उठा करके देख लो, institute ने क्या किया वा है, सबसे पहले gift को 5000 से उपर जा रहा है, मतलब अगर 10,000 रुपए का gift है, तो total 10,000 रुपए salary में add कर दिये, और नीचे alternative solution दिया, कहा, only balance, only balance is taxable, alternative solution दिया, आपको क्या करना है, बिल्कुल वही, अगर gift 5000 से उपर जाए, पूरा salary के अंदर में add कर दो, और नीचे में alternate solution दे दो, पूरा solve नहीं करना, सिर्फ note दाल देना, that alternatively, only balance amount of gift could be taxable, इतना note दाल देना, तो भी हो जाएगा, पूरा salary वापस compute करने के ज़रत नहीं है, so gift, if God does not exceed Rs. 5000 per annum, nil, if it exceeds Rs. 5000 रुपी, alternative one which is followed by ICAI, amount exceeding 5000 is fully taxable, alternative two, ICAI provides alternative that, if it exceeds 5000, only excess portion is, taxable, ठीक है, मैं आपको ये भी बताते जाऊँगा, perquisite में कौन-कौन सा important है, gift को important मात कर लीजे, ये आता है, दंजर, next point पर आते हैं, next point पर आते हैं, credit card facility, not so important category, credit card, अगर official purpose के लिए दिया होगा, employer employee को credit card देता है, ताकि वो खर्चा कर सके, अगर उसने ये खर्चा, official purpose के लिए किया होगा, totally tax free, कोई भी tax लगने वाला नहीं है, क्योंकि employee को कोई personal benefit हुआ ही नहीं, अगर ये उसने personal purpose के लिए किया है, तो whatever is the cost to employer, minus anything recovered from employee, employer ने उसके उपर जितना खर्चा बेर किया, minus employee से अगर कुछ recover किया होगा, उसके salary से कुछ काटा होगा, वो minus कर दीजे, balance amount taxable as salary, बड़ा simple सा calculation है, sir, यहाँ पर employer, employee को एक certificate देता है, कि उसने कितना official purpose के लिए है, कितना official purpose के लिए नहीं है, हाला कि एक्जाम में आपको if any यह हमेशा दिया होगा, चेक कर लेते हैं, credit card, official purpose nil, other purpose, other than मतलब other than official purpose, whatever is the actual cost to employer, less anything recovered from employee, simply will become perquisite, इत्ता amount क्या होगा, add होगा, कहा add होगा, obviously salary में add किया जाएगा, important है, बिल्कुल नहीं not important, फिर आता है club facility, club facility, बिल्कुल not important की category में है, club अगर official purpose के लिए दिया है, recreational clubs, official purpose के लिए होगा nil, personal purpose के लिए होगा, actual cost minus anything recovered, simple, so official purpose nil, given uniformly to all employee nil, corporate membership अगर दिया है, initial fees pay किया होगा, उसकी nil, other than initial fees, actual cost minus anything recovered, आज तक के कभी पूचा नहीं है, मेरे इसाब से आएगा भी नहीं, ESOPS important, employer employee को क्या provide करता है, ESOPS provide करता है, यह important category में है, employer ने employee को अगर ESOPS दिये, तो employee के हाथ में यह perquisite बोल करके taxable है, यह कैसे taxable है, perquisite बोल करके taxable है, कैसे calculate करेंगे, option fair market value, minus amount recovered, so whatever is the option price, exercise price, minus amount recovered from employee, will be taxable as perquisite, fair market value के basis पर क्या किया जाएगा, taxable किया जाएगा, सीधे शब्दों में, fair market value, minus consideration into number of shares, आपका क्या बन सकता है, perquisite बन सकता है, याद दिरा देता हूं, capital gain में हम लोगों नहीं यह point पढ़ा था, क्या point था, याद करो, मालो employer से मुझे मिला, V smart से मुझे मिला, बरे बरे, मेरे हाथ में तो आज perquisite बोल करके tax होगा, जब मैं इसे sell करूँगा, क्या capital gain आएगा, yes capital gain आएगा, cost of acquisition क्या पकड़ा जाएगा, उतना amount जितना perquisite calculation के लिए use किया गया था, उतना ही amount जितना perquisite calculation के लिए use किया था, thereby you are avoiding the double taxation effect, तुम यहाँ पे double taxation effect भी कतम कर रहे हो, next, approved superannuation fund, important या not important, not important, employer ने employee के बिहाफ के अगर approved superannuation fund में invest किया, up to 1,50,000 तक का contribution nil, beyond 1,50,000 taxable, so 2,00,000 रुपए अगर contribute किया होगा, तो 50,000 would be taxable amount, meal facility, again not important category, see perquisite बहुत लंबा है, इसमें से आपको कितना आता है उसके उपर ध्यान देना होगा, तो वो important जो नहीं है, मैं उसको straight away आपको बता देना हूँ, यह important नहीं है, देखना, पढ़ना, छोड़ देना, आगे बढ़ना, जो मैं important बोल रहा हूँ, exam से एक दिन पहले इस चीज़ को पढ़ना है, बस यह बात समझ लेना, meal facility, ज़र समझते हैं, tea and coffee during the office hours, tea and coffee during the office hours जो होता है, office के दौरान जो चाय नाश्ता दिया जाता है, totally exam, अगर आप remote area में हैं या offshore unit में हैं, remote area मतलब let's say राजस्तान के अंदर में, पोकरन के अंदर में आप क्या डूंड़ हो, एक base बना रहे हूँ वहाँ पे, remote area में दिया जा रहा है, totally exam, उसका value कुछ भी हो, offshore unit, मान लीजे, आप crude oil ढूंड़ने के लिए कहां गए हो, oil rigs के अंदर में गए हो, समुदर के अंदर में गए हो, ये totally offshore units है, यहाँ पे आपको जो food दिया जा रहा है, that is totally exam, अब आते है other area, मतलब normal city area के अंदर में, आपको अगर food facility दिया जा रहा है, तो, आप ये चेक करेंगे, per meal की cost कितनी है, ये problem में हमेशा दिया होगा, per meal की cost कितनी है, अगर per meal की cost, 50 रुपए से कम है, nothing is taxable, per meal की cost, मतलब एक meal का cost आपको चेक करना पड़ेगा, 50 रुपए से कम है, जिसे हम कहते है थाली का cost, एक थाली का cost, into number of meals, जितनी भी प्रुवाइड कियोंगे, वो, so, चेक कीजिएगा, meal, tea and coffee during office hours, nil, remote area, offshore area, nil, other दिया होगा, तो, actual cost, minus 50 रुपीज, per meal a day, अब कितने number of days के लिए दिया है, अगर ये problem में नहीं दिया है, तो, आपको लेना है, generally 300 days, अगर आपको ये नहीं बताए, कि meal कितने दिन लिया, तो, आपको assume करना है, कितने दिन, 300 days, आपको ये assume करना है, यहाँ पर लिखके रख दीजे, if number of days are not given, if number of days are not given, then, then, take 300 days in a year, take 300 days in a year, then, बीच बीच में बीटा, पानी पीते रहना, जब आप सिल्स टड़ी करने बेट रहे हो, पानी बहुत ज़्यादा पीना, पानी बार बार oxygen डालता है, बोडी के अंदर में भाई, यूज़ अफ मूवेबल असेट, इम्पॉर्टन्ट, यूज़ अफ मूवेबल असेट, इम्पॉर्टन्ट, कई बार employer, employee को, असेट्स यूज़ करने के लिए देता है, computer और laptop दिया, maybe for official purpose, और personal purpose, totally nil, computer या laptop दिया, totally nil, whether it is for official purpose, और personal purpose, इंस्टिटूट आपको घुमानी की कोशिश करेगा, बुलेगा, official purpose, personal purpose, बुलाती है, मगर जाने का नहीं, इस बात को याद रखने का, computer या laptop दिया, totally exempt, अब, जो आपको यूज़ करने के लिए, असेट दिया है, हो सकता है, इसेट ओन्ड बाइ एंप्लाइर हो, या एंप्लाइर ने भी खुद किराय से लेकर के आपको दिया हो, if it is ओन्ड बाइ एंप्लाइर, ओन्ड बाइ एंप्लाइर, what is the perquisite, 10% of actual cost, what is the perquisite, 10% of actual cost, इसे सबसे जादा पूचा जाता है, कि अगर एंप्लाइर ने खरीद करके आपको दिया है, तो जो भी उसका cost होगा, यह हमेशा प्रोब्लम में दिया होगा, इसका 10% perquisite, minus anything recovered from employee, अगर एंप्लाइर ने खुद भी कहीं से किराय से लेकर के दिया होगा, तो whatever is the cost to employer, minus anything recovered, तो actual cost to employer, less anything recovered, चेक कर लीजे, use of movable asset, computer laptop दिया होगा, personal हो या official हो nil, owned होगा, तो 10% of actual cost, hired होगा, तो actual higher charges minus anything recovered, उसी के नीचे आईए, sale of movable asset, जब भी salary का प्रोब्लम आता है, again यह आता ही आता है sale, इसके उपर हमने use देखा था, अब employer employee को direct base ही दे रहा है, obviously वात है employer employee को अगर base दे रहा है, तो हमेशा एक शक होगा, कि यहाँ पर tax planning हो सकती है, हुई हो, now, employer employee को अगर कुछ sale कर देता है, तो यह 3 category में डाला है, पहला computer and electronics, दूसरा car, तीसरा any other assets, सबसे पहले तो जानना, यह electronics में क्या cover होता है, यहाँ पर electronics में clear cut explanation दिया है, only the electronic related to computer, मतलग, it may be a keyboard, it may be a monitor, it may be a printer, it may be a UPS, which is related to computer, it may be a scanning machine, पर employer ने employee को अगर AC दे दिया, तो वो यहाँ नहीं आएगा, employer ने employee को अगर AC दे दिया, तो वो other के category में आएगा, clear है, वो कहाएगा, other के category में आएगा, तो यहाँ पर पहले, इस बात को clear कर दे, electronics को arrow करके लिख दे, related to computer, this electronics means an electronics related to computer, now, यहाँ एक और चीज़ है, जो आपको institute confuse करता है, depreciation rate, यहाँ वो depreciation rate नहीं लेना है, जो PGBP में दिये होते हैं, यहाँ इस perquisit के लिए, depreciation rate अल्रेडी rules के अंदर में लिखे हैं, rule 3 के अंदर में, इसके खुद के rate लिखे हैं, suppose, employer में employee को क्या कर दिया, computer and electronics sale किया, the rate of depreciation is 50%, car दिया, sale 20%, other assets के लिए 10%, साथ साथ में यह पर कोईज़े, depreciation method भी बताता है, electronics के लिए, WDV, car के लिए, WDV, और other assets के लिए, SLM method, जी हाँ, यहाँ पर आप depreciation जो calculate करेंगे, PGBP के depreciation का, कोई भी part आपको यहाँ पर याद रखने की जोरत, नहीं है, यह बात याद रखना, ठीक है मालिक, ओके, so depreciation rate 50, 20 और 10, आपको यही लेना है, PGBP वाले नहीं लेना है, depreciation method, WDV, WDV, SLM, यह वाला part exam में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, यह वाला part exam में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, कैसे निकालेंगे, सबसे पहले actual cost, employer ने इसे जितने में लिया था, employer ने इसे जितने में लिया था, आपको वो लेना है, minus depreciation for each completed year from the date of acquisition, आपको depreciation minus करना है for each completed year, कैसा बटा, each completed year, कब से, financial year, from the date of acquisition, दो बात हैं, institute आपका knowledge test करता है, yes, institute has checked your knowledge, each completed year, 11 साल 9 महिने, कितने साल का depreciation minus करेंगे, only 11 साल, completed year मतलब completed year, एक बार तो एक प्रब्लम ऐसा था, जिसमें institute ने साल में सिर्फ एक दिन कम पढ़ रहा था, और maximum बच्चों नहीं गलती करी, एक दिन भी अगर कम पढ़ रहा होगा, तो आपको नहीं लेना है, completed year means completed year, game over, so actual cost to employer minus depreciation for each completed year, जो भी निकलेगा यह होगा, WDV, WDV में से sale value minus कर दीज़े, आपको क्या मल जाएगा, perquisite मिल जाएगा, बताने की ज़रूत नहीं है, जब sale value WDV से कम होगा, तभी यह perquisite calculate किया जाएगा, तभी यह perquisite क्या होगा, calculate किया जाएगा, so use of movable asset, sale of movable asset, page number 7.5 पे आई है, सबसे ज़्यादा important perquisite valuation, RFA, हम थोड़ी देर पहले HR पढ़ रहे थे, अब हम पढ़ने वाले RFA, Rent Free Accommodation, Now, Rent Free Accommodation की बात करें, Employer, Employee को क्या दे देता है, Accommodation दे देता है, Cash दे दिया HR, घर दे दिया RF, Employer, Employee को क्या दे देता है, घर दे देता है, सबसे पहले आपको यह देखना होगा, Whether it is Furnished और Unfurnished, क्योंकि इसके Calculation में बहुत ज़्यादा फरक पड़ता है, वो Furnished हो या Unfurnished हो, Furnished है या Unfurnished है, सबसे पहले आपको यह चेक करना पड़ेगा, जैसी आप Furnished या Unfurnished चेक करेंगे, Furnished भी अगर है, तो आपको Value S पर Unfurnished निकालनी होगी, तो Unfurnished का Rules बहुत अच्छे से याद रख लेना, इसलिए मैंने आपको सबसे पहले दो पार्ट किये, It is Unfurnished, It is Furnished, Furnished या Unfurnished है, Unfurnished, चलिए पहले Unfurnished का देख लेते, जैसी आप Unfurnished में जाएंगे, आपसे दो बाते पूछी जाएगी, या दो बाते आपको प्रॉब्लम में चेक करनी होगी, Whether is a Government Employee और Non-Government Employee, If is a Government Employee, Government जो Quartus देती है बेटा, वो उसका License Fees recover करती है, क्योंकि ये Lease Land होती है, और Lease का License Fees होता है, तो License Fees minus anything recovered, डरने की कोई बात नहीं है, License Fees हमेशा प्रॉब्लम में दी होगी, Just put the value, get the answer, So, in case of Government Employee, In case of Government Employee, License Fees minus anything recovered will be the perquisite, License Fees minus anything recovered will be the perquisite, दूसरा है, Non-Government Employee अगर है, तो Accommodation के 3 Criteria हो सकते हैं, Owned, Hired या Hotel, क्या क्या हो सकता है बोलो बाता, Owned, Hired या Hotel, अगर owned है, मतलब जहां वो Accommodation दे रहा है, This premises is owned by employer, This premises is owned by employer, In that particular case, You have to check the population of that area, You have to check the population of that area, कि वो कहां situated है, Consist City में situated है, अब ध्यारा ध्यान दे सुनिएगा, अगर वहां की population, अगर वहां की population 25 lakh से exceed कर रही है, तो perquisite is 15% of salary, अगर वहां की population 10 to 25 lakh है, तो 10% of salary you have to take as perquisite, और अगर वहां की population 10 lakh से भी कम है, तो 7.5% of salary has to be taken, अगर अगर accommodation owned है, तो क्या check करो, population, population 25 lakh रुपीज से उपर है, 15% of salary, 10 to 25 lakh है, 10% of salary, below 10 lakh है, 7.5% of salary, you have to take as perquisite, minus anything recovered, sir, तो चेक कीजे, accommodation owned by him, तो चेक करो, population as per last census, अब 2011 का census यूज हो चुका है, तो 2001 वाला कट हो जाएगा, as per last census, population, beyond 25 lakh, 15% of salary, 10 to 25 lakh, 10% of salary, and below 10 lakh, 7.5% of salary, any amount paid by employees, में से क्या किया जाएगा, minus कर दिया जाएगा, एक सवाल, जहां हम salary के meaning ढून रहे हैं, यहाँ salary का क्या meaning होगा, यहाँ salary का definition सबसे बड़ा है, और आपको इसी लिए, जब RFE calculate करते होंगे, तो आपको इसे सबसे end में करना चीए, इस RFE वाले calculation को सबसे end में करना चीए, और इसका एक separate working node भी आपने बनान लेना चीए, salary क्या है, तर चो, जिन लोगोंने regular batch या फास्टाक batch देखी होगी, याद करो अचो, salary बोले तो, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances, क्या क्या लेना है इसके अंदर में, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances, याने RFA जब भी आ जाया आपको, तो आपको सीधा end में solve करना है, क्योंकि definition यह ऐसी है, कोई भी एक point छूड़ गया, तो आपका RFA का calculation गलत हो सकता है, इसलिए problem में सबसे end में solve करे RFA, gross total salary बनाने से पहले, so, salary मतलब क्या, basic plus DA plus bonus plus commission plus all taxable allowances का जोड़ी, यह तो हुआ, अगर आप owned कर रहे हैं तो, अगर आपने hire किया होगा तो, यह है institute का सबसे favorite point, जो confirm, confirm, confirm देते ही है, 10 में से 6 जग़ा पर यह adjustment है ही है, तो चेक करिएगा, अगर hired होगा, मतलब accommodation खुद employer नहीं भी hire पे लिया, और किसको दिया, employee को दिया, hire पे दिया तो आपको तो पता है, actual cost to employer, or 15% of salary, whichever is lower, so, accommodation is hired, then 15% of salary, or actual amount paid, whichever is lower, यह सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, इस में से अगर कोई amount employee ने दिया होगा, तो आप minus करते हैंगे, hired, अगर hotel में provide किया है, तो कई बार ऐसा होता है, employer employee को accommodation जो देता है, वो hotel में देता है, क्योंकि company क्या करती है, साल भर के लिए, AMC contract, AMC बोलाँ, annual contract कर लेती है, hotels के साथ, कि एक कमरा हमारे लिए occupied रहेगा, हमारा कोई न कोई employee इस city में आता ही रहता है, ऐसा कोई contract कर दिया, तो जो accommodation प्रोवाइड किया जाता है, वो hotel में provide किया जाता है, इन्हे service apartments भी आप कह सकते हो, ऐसे cases में, जब employer ने employee को hotel में accommodation प्रोवाइड किया, up to 15 days, up to 15 days, there is no perquisite, beyond 15 days, perquisite is 24% of salary, हला कि इसे आज तक पूछा नहीं गया है, इस पूरे calculation में, अगर सबसे ज़्यादा कुछ पूछा जाएगा, तो वो होगा hired या तो होगा furnished, सबसे ज़्यादा यही पूछे जाते हैं, हला कि कई बार owned वाला भी point पूछा जाता है, लेकिन famous सबसे ज़्यादा यह है, owned में भी, अगर problem ने आपको population नहीं दिया, तो आपको खुद से चेक करना होगा कि city कौन से लिखी है, अगर city लिखी होगी Mr. Prakash lived in Mumbai, तो obviously आप 10 लाग के निच्चे अजूम नहीं करेंगे, तो थोड़ा common sense वहाँ पे लगा लेना यह आप से expected होगा, अब के सर, तो in hotel up to 15 days nil, beyond 15 days 24% of salary has to be considered, अब आते हैं value as per furnished, अब आते हैं value as per furnished के उपर, अगर furnished का भी value लेना है आपको, तो खाली घर का value उसमें furniture का value add कर दो, खाली घर का value अभी हम देख किया है, unfurnished का value कैसे निकालेंगे, depending upon whether it is owned, hired, or government employee, or non-government employee, तो आपको सबसे पहले value as per furnished लेना है, इसमें value of furniture डाल देना है, अब furniture दो बात हो सकती है, या तो employer ने, खुद का owned furniture दिया होगा, या तो उसने भी किराय से लेके दिया होगा, owned दिया होगा, use करने तो 10%, याद आ रहा है अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, 10% of actual cost, higher दिया होगा, तो actual higher charges, तो value as per unfurnished, plus value of furniture, depending upon owned और hired, minus anything recovered, will be the value of requisite, चेक लिजे, value as per unfurnished, add, खाली घर में furniture add कर दो, owned होगा तो 10%, higher होगा तो actual higher, minus anything recovered, will, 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 will became बाबू requisite, जैसे कि मैंने कहा था, accommodation कोई service apartment भी हो सकता है, guest house भी हो सकता है, caravan भी हो सकता है, anything, it could be anything, अच्छा जी, अगर employee एक जगे से दूसरे जगे शिफ्ट होता है, तो accommodation का पहले 90 days क्या किया जाता है, exam किया जाता है, for example, मान लीजे हमने हमने हमारे, let's say हम villa cements है, हम लोगोंने क्या किया, 36 गड़ से उठा करके, किसी employee को चितोड़ गड़ में transfer कर दिया, तो ऐसे cases में चितोड़ गड़ में जो उसको accommodation दिया जा रहा है, होता यह है कि उसको यहां का accommodation भी उसी के पास रहता है, और वहां का accommodation भी उसके पास ही रहता है, तो जो नया accommodation है, इसका 90 days तक के कोई valuation नहीं किया जाता, परकुजिट का, चितोड़ गड़ का राइट क्यूंकि सबसे पहले क्या होता है जब employee कभी भी shift होता है प्राक्टिकल अंडरस्टांड करके देखना है employee जब भी shift होता है तो सबसे पहले वो खुद shift होता है और बाद में उसके घर वाले वहां पे आते हैं तो उसके हाथ में ये घर भी दिया जाता है और ये घर भी दिया जाता है 90 days तक कोई प्रक्विजेट वैल्यूएशन नहीं होता पर 90 days के बाद फिर इसको एक घर का cost taxable होना शुरू हो जाता है दूसरे घर का भी यही लिखा है third point के अंदनर में पढ़ लीजेगा अब आते हैं motor card थोड़ा सवान में लेता हूँ नहीं तो ये बड़ा हो जाएगा आपको as of now interest free concessional loan के उपर interest free or concessional loan interest free or concessional loan sir अगर ये loan 20,000 रुपे तक का है या ये loan specified disease के treatment के लिए होगा तो ये totally nil है इस पर कोई perquisite charge नहीं होता so loan is given for specified disease और it is up to rupees 20,000 perquisite is nil अगर ये loan 20,000 से उपर का है तो हमें check करना पड़ेगा rate of interest किता है क्या ये rate of interest SBI से जादा है या rate of interest SBI से कम है अगर rate of interest SBI से जादा हुआ तो हमें कोई perquisite calculation नहीं करना क्योंकि employee को तो वह benefit ही नहीं हुआ इस से अच्छा तो वह SBI से ले लेता अगर rate of interest SBI से कम हुआ तो perquisite calculation करेंगे maximum monthly outstanding balance के उपर किस के उपर वेड़ा maximum monthly outstanding balance के उपर so check कीजेगा if it is equal to or higher than SBI rate if the rate of interest is equal to or higher than SBI rate then nil if it is lower than SBI rate then maximum monthly outstanding balance के हिसाब से calculation किये जाएंगे सर वो कैसे होता है उसके लिए आपको fast track देखना होगा या regular देखना होगा अभी यह वो point नहीं है जब मैं आपको बहुत जादा detail में समझा सकूँ next अब आते हैं हम लोग medical facility पे यह वो चीज़ है जो बिलकुल पूची ही जाती है मैं इसे डाल रहा हूं important category के list में medical facility employer employee को क्या provide करता है medical facility provide करता है उसके treatment के लिए उसके लिए या उसके घरवालों के treatment के लिए medical facility क्या की जाती है प्रोवाइड की जाती है यह इंडिया में करवाया या outside इंडिया करवाया लॉजिकली अगर मैं बात करूँ एक चीज़ याद रखना अगर medical reimbursement हुआ है private hospital का reimbursement reimbursement हुआ है totally taxable reimbursement हुआ है totally taxable यहां exempt वाला criteria याद रखना है own hospital में करवाया exempt exempt की list बड़ी है यहाँ पर exempt की list बड़ी है own hospital में करवाया exempt government hospital में करवाया exempt approved hospital में करवाया exempt या कोई group insurance policy दिया exempt taxable क्या है री इंबर्समेंट is totally taxable और समय हुआ करता था जब reimbursement taxable हुआ करता था एक्जम्ट हुआ करता था 15,000 रुपए तक फिर आता है medical treatment पिर आता है medical treatment आउटसाइड इंडिया अगर medical treatment आउटसाइड इंडिया हुआ है तो हमें तीन बातों कहीं रखना पड़ेगा एक तो travel दूसरा stay तीसरा medical तीन बाते ध्यान रखना travel stay medical अगर आप बाहर जा रहे हैं तो अगर medical और stay उतना एक्जम जितना RBI ने बोला मान लीजे आप medical और stay के उपर खचा करते 2,20,000 रुपए and RBI 2,20,000 रुपई and RBI specified that 2,000,000 रुपई is exempt then 20,000 will be taxable रही बात travel की whether travel amount is taxable or not if your gross total income is beyond 2,00,000 then travel is also taxable otherwise travel is not taxable so if GTI is up to 2,00,000 nil if GTI is beyond 2,00,000 the travel amount would be totally taxable last three perquisites अब आते हैं motor car के उपपर is it an important category obviously this is an important category valuation of motor and other vehicle valuation of motor and other vehicle आई ये इस point के उपर ध्यान देते हैं first of all you have to check whether the motor car is owned by employer और owned by employee जितने regular और fast track वाले बच्चे उनने दीखा होगा हमने एक बहुत बढ़ा चार्ट बनाया है इस पर और वही चार्ट अगर आप रफर करोगे तो बहुत जादा easy हो जाएगा if it is owned by employer और owned by employee इसके उपर depend करता है if it is owned by employer if it is owned by employer तो क्या किया जाता है दो पार्ट के अंदर में divide किया जाता है it is maintained by employer और it is maintained by employee सबसे पहले owned का criteria देखो फिर owned करने के बाद क्या होता है maintain का criteria देखो right so if it is owned by employer maintained by employer देखा जाता है फिर purpose क्या है if the purpose is personal purpose, sorry, official purpose, totally nil, if the purpose is personal purpose, then 10% of actual cost will be considered, किकि employer, employer अपनी कार आपको use करने के लिए दे रहा है, और maintain भी खुदी कर रहा है, तो 10% of actual cost, plus any repairs and maintenance charges, minus anything recovered, अगर purpose बोथ हुए, कौन से, personal as well as official, तो इस case में कार का CC चेक करेंगे, इस case में क्या चेक करेंगे, कार का CC चेक करेंगे, CC, cubic capacity चेक करेंगे, अगर cubic capacity up to 1600 होगा, जिसे अलग शब्दों में 1.6 liters भी कहा जाता है, अगर cubic capacity, जैसे आपन मोलते हैं ना, मारोती 800, that 800 is a cubic capacity, 900 होगा, perquisite is, perquisite is, perquisite is, 1800 per month, plus 900 per month for chauffeur if given, what is chauffeur, driver, driver का value हमें तभी add करना होता है, when, when and when, it is, बोलो मेरे भाई, provided, अगर problem में driver नहीं बताया हो, आपको लेने के ज़रूत नहीं है, ये बात यात रखना, ठीक है, अच्छा जी, so, car owned and maintained by employer, ध्यान दे सुनना, car owned भी किस ने करी है, employer ने, maintain भी कौन कर रहा है, employer, car owned and maintained by employer, तो ऐसे cases में, official purpose, nil, private purpose, 10% of actual cost, plus running and maintenance charges, minus anything recovered, और partly official और partly personal purpose, ये है जो exam में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ये वो पार्ट है, जो exam में confirm पूछा जाता है, up to below 1.6 liter, 1800 per month, above 1.6 liter, 2400 per month, nothing is to be deductible on account of this recovery, कुछ इसमें से recover करने का नहीं, ये amount directly perquisite बोल करके taxable है, इसमें 900 per month add कर दिया जाएगा, अगर driver भी provided है, जब तक problem में नहीं बोला driver provided है, तब तक के assumption लेने का नहीं, if car is owned by employer, but maintained by employee, again we have to see if it is off for official purpose exam, private purpose 10% of actual cost, but यह maintenance charges add नहीं क्या जाएगा, minus anything recovered, if it is for official and personal purpose, below 1.6 liter, 600 per month, above 1.6 liter, 900 per month, plus अगर chauffeur provide किया है, तो ही chauffeur को क्या करना है, add कर दिना है, 900 per month in either of the case, so step 1, हमेशा देखे, car किसकी है, who owns it, step 2, who maintain it, step 3, purpose, sir, अगर problem में purpose नहीं दिया हो, तो क्या assume करें, assume both the purpose, official as well as personal, और उस जिसाब से, आपको accordingly क्या करना होगा, perquisite calculate करना होगा, यह हुआ, car is owned by employer, अब हम दूसरे पार्क पर आते है, car is maintained, car is owned by employee, if car is owned by employee, and it is maintained by employee, nothing is taxable, मेरी ही car मैं ही manage कर रहा हूँ, तो employer से तो मुझे कोई benefit नहीं मिला, और जब employer से मुझे कोई benefit नहीं मिला, तो nothing is taxable in salary, car is owned by employee, and maintained by employee, यहाँ पर यह word को आपको थोड़ा से rectify करना होगा, car is owned by employee, and maintained by employer, if car is owned by employee, and maintained by employer, again हम चेक करेंगे purpose क्या है, official, personal या both, अगर official purpose होगा, private purpose होगा, तो amount of expenditure, और अगर both purpose होगा, तो यहाँ पर actual cost, यह point याद रखेगा, यहाँ actual cost में से, minus करना है, 1800 और 2400 depending upon CC, and further 900, अगर चॉफर प्रोवाइड क्या होगा, तो, एक बात आपको गौर करनी होगी, यहाँ जितना taxable amount था, यहाँ उतना exempt amount है, यहाँ उतना exempt amount है, यह बात याद रखना, इसके अलावा, अगर कोई भी other automotive, automotive प्रोवाइड क्या होगा, whatever is the actual cost, minus 900 पर मन, तो इस तरीके से क्या होगा, perquisite calculation होगा, चेक कर लिजएगा सावब एक बार, पॉइंट पर फोकस का ना मत बुलना, चॉफर is added only if it is provided, अब जो पर्कुजट हम लोग पढने जा रहे हैं, अब जो पर्कुजट हम लोग पढने जा रहे हैं, या जिसका कंपणी के अंबर में substantial interest होगा वो, या फिर जिसका annual salary पचास अजार से उपर जाता है, आज के तारिक में हर employee specified employee होता है, क्योंकि पचास अजार से उपर basic वेसे भी पहुँच जाता है, so check, gas, electricity, water, अगर employer ने employee को gas, water या electricity दी, तो सबसे पहले हम लोग यह देखेंगे कि connection किसके नाम से है, the first thing you need to check is, in whose name the connection is, connection is in the name of employer, or connection is in the name of employee, if connection is in the name of employer, or in the name of employee, employer के नाम पे है, तो यह perquisite उसी को taxable होगा, जो specified employee है, otherwise नहीं होगा, और गर connection employee के नाम पे है, employer reimbursement कर रहा है, तो यह हर तरह के employee के लिए taxable होगा, whether he is a specified employee, or not a specified employee, कित्ता लेंगे, अगर आगे बढ़ें, तो यह देखना होगा, क्या gas, electricity, water, तर हम खुद manufacture करते हैं, यानि, if employer himself manufacture it, if employer himself manufacture it, whatever is the manufacturing cost per unit, minus anything recovered, और अगर यह आपने, खुद भी दूसरों से ले करके दिया है, तो whatever is the actual cost to employer, minus anything recovered, education facility, important, education facility, employer employee को क्या provide करता है, employee के बच्चों का education facility provide करता है, अब यह education facility, यह education facility, किस तरीके से provide की जाती है, मैं आपको बताता हूँ, employer का अगर खुद का school होगा, तो ऐसे cases में, यहाँ पर अलग-अलग opinion है, institute के भी, if the cost per month, cost per month does not exceed rupees 1000, it is not a taxable perquisite, however, if cost per month exceed 1000, इसमें दो opinion है, only difference is taxable, or the whole amount is taxable, just like gift, institute क्या follow करता है, अगर 1000 से उपर जा रहा है, तो आपको यह taxable amount के अंदर में आएगा, fully taxable amount के अंदर में आएगा, check कीजिए, so, check करिया, school maintained by employer, cost does not exceed 1000 per month, then nil, cost exceed 1000 rupees per month, then cost in similar school, minus anything recover, minus anything recover, education cost आपने recover किया, cost to employer minus anything recover, straight away, travel facility में आ जाते हैं, इसके अंदर में आ जाते हैं, travel facility के अंदर में आते हैं, आज है में आपने बाइं, travel facility, employer employee को travel facility देता है, गूमने के लिए जाने बोलता है, यह जो facility है, यह दो साल में मिलती है, in a span of 4 years, आप 4 साल में, कोई भी 2 साल के अंदर में इसे claim कर सकते हैं, याने एक block, जिसे हम 4 साल का block कहते हैं, block के अंदर में आप कोई भी 2 बार इसे claim कर सकते हो, employer ने employee को अगर दिया, railway से दिया, तो याद रखेगा, up to economy class तक के exempt है, अगर, sorry, air से दिया, up to economy class तक के exempt है, railway से provide किया, up to first class AC तक के exempt है, और अगर, other than railway दिया, तो हम चेक करेंगे, कि क्या, वहाँ पे rail जाती है या नहीं जाती, अगर railway वहाँ जाती है, तो up to first class AC तक का exempt, otherwise, डिलस्ट क्लास तक का cost exempt है, यहीं पर एक और point हमें देखने को मिलता है, number of childs का, यह जो travel facility है, कितने लोगों के लिए exempt है, यह exempt है employee के लिए, उसके wife के लिए, and any two children after October 1998, कोई भी दो बच्चे जो 1998 के बाद हुए होंगे, उन के लिए, इसमें एक और point आया था, point था, multiple birth after single birth will be considered as one, मतलब, एक बच्चे के बाद अगर multiple birth हो जाए, तो इसमें तीनों बच्चों का exemption मिलेगा, for example, मन लीजए employer ने employee के पूरी family के लिए, travel प्रोवाइड गया, एकनॉमी क्लास में, उसके तीन बच्चे थे, एक पहले ललका हुआ, और बाद में twins हो गये, ऐसे cases में, यह जो twins हुए है, इसे भी one consider किया जाता, और पूरे तीनों के लिए benefit मिलेगा, हाला कि अगर पहले ही twin होगा, और बाद में single हुआ, तो ऐसे cases में, सिर्फ कोई भी दो का benefit मिलेगा, तीसरे का benefit मिलने वाला नहीं है, वर्ट सिंपल है, multiple birth after single birth, एक समय ता जब इसके उपर question भी उटाता, लड़का होना चीए, लड़की होना चीए, अब यह सारे criteria हट गए है, multiple birth after single birth, विल बी regarded as one, यही एक criteria है, जो आपको याद रखना है, I think, सारे perquisite भी हम लोगों ने खतम कर दिये है, और मैंने आपको important क्या है, not important क्या है, यह भी आपको clear cut बता दिया, तीन amendments होने वाले थे, gratitude, transport and standard deduction, यह तीनों हम लोगों ने complete कर लिया, साथ साथ में valuation of perquisite, including chargeability and retirement benefit भी हम लोगों ने देख लिया, and I declare, salary is over, साहब, देखो सिर्फ topic की length देखना, capital gain, salary, income from other sources, advanced tax, return of income, मतलब सारे बड़े बड़े topic में दना दन उठाए जा रहा हूँ, अगर अब देखें जाए, तो सिर्फ एक बड़ा topic बचता है, PGBP, दूसरा deduction and TDS, यह तीन ऐसे topic है, जिन में बहुत कुछ length कवर होगी, आगे अब कोई भी topic बड़ा उठाने से पहले, मैं थोड़ इसे छोटे छोटे topic भी cover करवा देता हूँ, so that आपको एक confidence आए कि हाँ, marathon है तो हमने बहुत सारे topic cover की हैं, नहीं तो ऐसा होगा कि बड़े बड़े topics तो अभी हमने बहुत बड़े topics ले लिए, अब हमको छोटे topics उठाते हैं, so आपको चाहिए तो आप एक छोटा सा break ले सकते हैं, अब, आप फटाफट अब चलते हैं छोटे topic के उपर, जैसा कि मैंने कहा था, दो तीन छोटे topic फटाफट निप्टाते हैं, so that हम एक बड़े topic के और, और एक head के और, आपको सेम बुक मिल जाएगा, छोटा सा topic है, section 10 के बारे में बात कर रहा हूं, इसके उपर, दो माक या तीन माक माक्स आ सकता है, उससे उपर आ नहीं सकता, तो आप इस topic को एक बार फटापट देख लेंगे, मेरे साथ, so let us start, agricultural income, मैं आपको कुछ बेसिक बाते याद दिरा दू, agriculture is defined in section 21A, आज तक इसके definition आई नहीं है, नहां आगे आएगी, second, agriculture income जो होती है, ये exam to the section 10, under section 10, 1, but income tax indirectly tax the agricultural income, agriculture के उपर indirectly tax किया जाता है, agriculture पर tax collect करने का power, state government के पास है, by entry number 46 to the state list, agriculture की since income exempt है section 14, ये कहता है, इससे related खर्चे हमें allowed नहीं होने वाले, so यही point आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे, that agriculture is defined in this particular section, and agriculture income is exempt, ये true or false बोल करके आया जा सकता है, तो आप इसको एक बार देख लीजेगा, 2, 1, A, define करता है, agriculture income में क्या होगा, कोई भी rent और revenue जो agricultural land से आया होगा, which is situated in India, will be treated as agricultural income, so any rent और revenue derived from an agricultural land, income from agricultural operation, agricultural operations से अगर कोई income आती है, तो yes, वो agricultural income बनती है, and income from any farmhouse, farmland, explanation 3 अगर देखेंगे, इस definition का तो कहता है, income from nursery sampling and settling, will always be an agricultural income, चाहे आपने basic activity की हो या basic activity नहीं की हो, तो नरसरी plant पौधे उगाने से जो आने वाली income है, उसे भी हम क्या मानेंगे, हमेशा agricultural income मानेंगे, यह definition को बस एक बार पढ़ ली जगा, छोड़ दी जगा, यह definition इतनी जादा काम की नहीं है, आते है agricultural operation पे, यह वो बात है जिसके उपर बहुत सारे cases हुए, और कई high court और supreme court ने अपनी माथा पच्ची की, that is it an agricultural activity और not an agricultural activity, अगर आप notes देखेंगे, तो notes के अंदर में, जो मेरे regular notes है, regular notes के अंदर में, मैंने इसके उपर बहुत ज़्यादा time लगाया है, और एक-एक activity को हम लोग ने explain भी किया है, कि यह why it is an agriculture and why it is not an agriculture, हलां कि जब आप self study करते रहेंगे, तो आप सिर्फ एक बार list देख लीजेगा, is it an agriculture or not an agriculture वाली, हलां कि इस point से आप आगे का भी decision ले सकते हैं, कोई agricultural operation कब मानेगा, agricultural operation तब होता है, जब कोई supreme court judgment, agriculture operation की case में supreme court judgment आया, राजा बिनोई सहाइग ने और उसने guidelines दी, अगर कोई assesses सिर्फ और सिर्फ basic operation के अंदर में engaged है, तो आने वाली income, agricultural income मानी जाएगी, अब आप पूछेंगे basic operation मतलब क्या होता है, basic operation means all activity prior to germination, germination होने से पहले के सारी activity आपने करी है, और उसके बाद आपने उगा करके इसे बीचा है, yes, it will be a basic operation, और इससे आने वाली income को agriculture कहा दिया जाएगा, subsequent operation, after germination जितनी भी activity होती है, उसे हम subsequent operation में कहते हैं, जैसे pack करना, pack करके इसको coloring करना, या इसका molding करना, non-agriculture और basic as well as subsequent operation के अंदर में है, तो हम इसे मान लेते हैं agricultural income, और यही था राजा बिनोय सहाय का एक judgment, जिसके उपर बहुत सारे case laws भी arise हुए, वर्ड अगर देखेंगे, तो वर्ड बेसिक, the word agricultural operation is not defined in the act, however, it has been considered in the court of राजा बिनोय सहाय case, merely basic operation, यहाँ लिखिए agricultural income, merely subsequent operation not an agricultural income, subsequent operation with basic operation will become an agricultural income, यह यहाँ पर लिख के रखिएगा, नीचे basic and subsequent operation के definition मैंने दे रखिएगा, जिसको पढ़ना बिल्कुल भी काम का नहीं है, छोड़ दीजेगा, यह वो चीज़ है जो आपको PGBP में और agriculture में एक साथ पूची जाती है, बहुत सारा बड़ा जगड़ा था और यह जगड़ा था उन लोगों के बीच में जो यह सोचते थे कि चाए, एक agricultural activity है या फिर यह business activity है, उसी तरीके से coffee यह agricultural activity है या यह non agricultural activity है, इस बात को rule 7 and 8 ला करके CBDT द्वारा clear कर दिया गया और कहा अगर SSC growing and manufacturing में है, अगर सिफ going agriculture, सिफ manufacturing PGBP, growing and manufacturing होगा तो rule 7 and 8 लगेगा, जो तीन चीज़ों को divide करता है by giving a percentage, अगर SSC engaged है manufacturing of rubber के अंदर में, किसके अंदर में manufacturing of rubber, growing and manufacturing of rubber, so 65% of the income will be treated as agriculture and 35% of the income will be treated as non agricultural income, हम सब नहीं यह पड़ावा है, दूसरा, coffee grown and curd, coffee grown and curd, 75% will be agriculture income while 25% will be non agricultural income, coffee grown, curd and roasted, coffee grown, curd and roasted, 60 and 40%, so 60 will be agriculture, 40 will be non agriculture, in case of tea, chai, 60 agriculture, 40 non agriculture, यह section आपको यह provision आपको बिल्कुल याद रखने पड़ेगी, division करते वक्त आपके यह बहुत काम आने वाली है, institute ने कई बारे से problem भी पूछे हैं, जहांपे आपको यह income देधी हैं और बोला है अससे इन चीज़ों में engage दे, business income निकालो और agriculture income निकालो, मतलब यह composite problem हो सकता है, PGP निकालने का, as well as agriculture income निकालने का, यह percentage आपको mandatory याद रखना है, problem में नहीं दिये होते, तो एक बार इन percentage को देख लीजे और इस chapter के अंदर में important mark कर लीजे, यहां से शुरू हुआ एक और जगड़ा, क्योंकि growing as well as manufacturing में तो बहुत सारी activities थी, जैसे कि आप sugar के शुगर देखेंगे, तो लोग जो companies थी, वो सबसे पहले agriculturalist को पैसे देती थी गन्ने उगाने के लिए, और उसी गन्नों से sugar यह sugar juice बना के दिया जाता था, ठीक उसी तरह से sunflower oil, सनफ्लार उगाये जाते थे और उसके बाद में उसे sunflower oil में प्रसेस किया जाता था, तो उसी तरह से paddy and rice, paddy उगाये जाता था और उसके rice में convert किया जाता था, दो बार institute ने इस concept पे भी question पूछा है, और आपका knowledge को जबरदस तरीके से test करने की कोशिश की गई है, ऐसा कोई percentage नहीं है, हाँ, पर इन्होंने एक mechanism जरूर दियावा है कि किस तरीके से निकाला जा सकता है, एक, आप suppose करते हैं हमें sugarcane से sugar बनानी है, एक, आपने sugarcane उठाया और directly पूरा का पूरा sugarcane बेज दिया, अगर आप directly बेज दे रहे हैं without any processing, अगर आपने directly sold कर दिया, तो whatever is the sale value जितने में आप बेच रहे हैं, minus cost of cultivation will become your agricultural income, so sale value minus cost of cultivation को क्या मान लिया जाएगा, आपका agricultural income मान लिया जाएगा, मान लिजे यही आप sugarcane को sugarcane के लिए process करते हैं, तो ऐसे cases में दो components सामने आते हैं, CBTT यहाँ पर criteria देता है, rule देता है कि दो component करिया आप, इसे agriculture as well as PGVP बनाई है, अब इसमें agricultural income कैसे rise होगी, क्योंकि agricultural product तो आप कहीं sell नहीं कर रहे हैं, law ने कहा आप यहाँ पर deeming fiction डालिए, आप यह समझे हैं कि आप as good as अपनी company को ही sell कर रहे हैं, किसे value पर sale करेंगे, fair market value पर sale करेंगे, और वही आपको लेने बूला है, अगर agricultural income लेना है आपको, you have to take fair market value of the product minus cost of cultivation as your agricultural income, डरिये मत, हमेशा fair market value आपके problem में दी होगी, आपको just put the value and get the answer करना है, अब PGVP income कैसे निकाले, बड़ा simple है, जितने में ये sugar sale हुई होगी, जितने में ये sugar sale हुई होगी, sale value minus, अगर ये कही न कहीं से purchase करतें, तो obviously बात है, fair market value पर ही purchase करतें, यही fair market value यहाँ पर cost बोल के minus कर दिया जाएगा, so minus fair market value of the product, minus expenses on sales if any, ये बन जाएगा आपका PGVP income, so simple है, अगर आप tea, coffee और rubber के अलावा कोई चीज देना चाहरे हैं, tea, coffee और rubber के अलावा कोई चीज देना चाहरे हैं, तो ये देखना होगा, directly sale क्या, तो sale value minus cost of cultivation will be agricultural income, और अगर आप sale कर रहे हैं after processing, so दो part में divide होगा, agriculture as well as PGVP, और fair market value problem में डूढ़ना होगा, जिससे आपका problem बहुत ज़्यादा आसान हो सकता है, exam point of view, ये काम की चीज, ये वाला part specifically, अगर आप fast track book देखेंगे, तो fast track book में भी मैंने इसके ओपर question रखा है, that to solve question रखा है, तो आप वो देख लेंगे, तो भी आपको point clear हो जाएगा, for example, question number one, जो sugar can and sugar वाला problem है, वो इसी concept के साथ deal करता है, एक problem देख लोगे, तो भी सारी चीज़े complete हो जाएगे, last part पर आते हैं, इस chapter के method of aggregation, जैसा कि हमने कहा, थोड़ी देर पहले, agriculture income is not directly taxable, but agricultural income is indirectly taxable, और वो होता है इस तरीके से, method of aggregation, इसको लाने के पीछे की history समझ लोगे, तो बहुत easily समझ में आजागा, यह concept है क्यों, direct tax is बहुत बड़ा समंदर है, और final level पे भी मैं हर बच्चे को एकी चीज़ बोलता हूँ, कि तो concept के उपर focus कर, कि provision आई क्यू, the moment तुझे समझ में आगए, यह provision के पीछे यह logic था, तो तुझे बहुत easily समझ में आजाएगा, कि यह provision के wording आसे क्यों है, और आप भी सिर्फ और concept पे focus करो, क्योंकि पढ़ो तो हद कर दो, वरना program रद कर दो, as a, you know, CACA, CMA student, we should know कि यह provision exists थी क्यों करती है, there has to be a logic behind everything, और वो logic मैं बताऊँगा आपको, logic क्या था, Sir, understand किजिएगा, हो यह रहा था, कि अब जो अमीर लोग थे, let's say basic necessities जिनकी पूरी हो गई, घर लेली, कार लेली, etc., income आ रही है, अब यह income को करेंगे क्या, या black money था, यह क्या करते थे, यह क्या करते थे, कोई ना कोई agricultural land परचेस कर लेते थे, और अपना जितना भी black money था, वो agricultural income के root से दिखाते थे, आप full time business में engaged है, और agricultural activity से भी income आ रही है, जब assessment किया तो पता चला, कि यह बहुत simple तरीका था, अपनी agricultural income को क्या करवा लेने का, exempt करवा लेने का, बहुत सारी income जो cash में होती थी, उसको agriculture income दिखा करके exempt कर लिया जाता था, income tax department को समझ में आ गया, कि लोग क्या कर रहे हैं, एक जो provision है government का, कि agriculture income exempt, लोग इसका गलत फायदा उठा रहे हैं, और एक provision लाई गया method of aggregation, जिसके तहट बोला गया, कि अगर आपकी agriculture income 5000 से उपर है, और other income basic exemption limit से उपर है, तो यह law यहाँ पर clear cut देख लेगा, कि आप pure farmer नहीं है, और law का intention बड़ा clear था, कि यह सिर्फ benefit pure farmer को दिया जाए, आपकी agriculture income 5000 से उपर है, और other income basic exemption limit से उपर है, बात clear है, कि आपका business की ओफोकस है, and you are not a pure farmer, और ऐसे cases में, tax calculation का तरीका बदल जाता है, वापस repeat कर रहा हूँ, tax calculation का तरीका बदल जाता है, क्या हो जाता है नहीं tax calculation का तरीका, कुछ steps follow करनी होगी, step number one, agriculture प्लस non agriculture income को mix करना होगा, agriculture प्लस non agriculture income को क्या करना होगा, mix करना होगा, और इस पे normal tax जैसे निकालते हो, वैसे tax निकालना होगा, step two, step three, agriculture income प्लस basic exemption limit को mix करना होगा, agriculture income प्लस basic exemption limit को mix करना होगा, step four, इस पे tax निकालना होगा, step one, हमने agriculture और non-agriculture income को मिलाया, इस पर tax निकाला, step 3 agriculture और basic exemption limit को मिलाया, इस पर tax निकाला, जो difference है दोनों के tax का, इसको हमने कर दिया as a relief, इसको जो difference था, इसको हमने कर दिया actually payable, और इस पर surcharge और assess लगा करके हमने final tax liability निकाली, चेक कीजेगा steps को, it is applicable only to individual HOF, AOP, BY, AJP, not applicable to firm or company, ये बड़ा हो करके आपका MCQ बन सकता है, कब applicable है, agricultural income should exceed 5000, other income should exceed 250,000, मतलब basic exemption limit, यहाँ 3 lakh भी लिख दिजे और 5 lakh भी लिख दिजे, क्योंकि depend करता है, assessi की age क्या है, step 1, step 1, agriculture plus non agricultural income, step 2, tax on step 1, step 3, agricultural income plus basic exemption limit, agricultural income plus basic exemption limit, step 4, tax on step 3, step 5 difference, that is step 2 minus step 4, इसमें, surcharge और rebate add कर देंगे, और अपनी final tax liability निकाल देंगे, that is all, method of aggregation, is that done, yes मेरे बाई, so यहाँ होता है, आपका straight away, game over, agricultural income का topic हम लोग ने complete कर दिया, दो चीजे, example of user पढ़ लेना, एक composite income वाला point और दूसरा method of aggregation, method of aggregation को भी important कर दिया, मतलब overall topic में, इस page का बस ये वाला part आप पढ़ लेंगे, तो आपका पूरा concept clear हो जाएगा, यहाँ हम खतम करते हैं, हमारे छोट असा topic, agricultural income, झाल झाल